हेलो हेलो, क्या मेरी आवाज आ रही है? क्या मैं आप सभी लोगों को सुनाई दिखाई दे रहा हूं? जल्दी से बताइए please. Yes yes yes, chat की स्पीड थोड़ी बढ़ा दो। क्या मैं आप सभी लोगों को सुनाई दिखाई दे रहा हूं? बताओ बेटा जल्दी से। Is everything is all right? जल्दी जल्दी जल्दी। बहुत सही सर, आप सुनाई तो दे रहे हो बट दिखाई नहीं दे रहे थे। आई होप एंड बिलीव अब मैं आपको दिखाई भी दे रहा हूं, जल्दी से बता दो। Good evening, good evening, good evening. स्वागत है आप सभी का to one and only unicorn platform PhysicsWallah। स्वागत है आप सभी का टू द लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म या लार्जेस्ट एडटेक प्लेटफॉर्म PhysicsWallah। स्वागत है आप सभी का to this most lovable platform PhysicsWallah। समझ में आया? बहुत अलग अलग तरीके से मैंने आपका स्वागत कर लिया है। आई होप एंड बिलीव मैं आप सभी लोगों को सुनाई दिखाई दे रहा हूं और मेरी आवाज आप तक अच्छे से आ रही है और आप सभी लोग उतने ही जोश में हैं जितने जोश में मैं हूं, है ना? <clears throat> Good evening, good evening, good evening. स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है। आ जाइए सभी लोग, आ जाइए। फिर स्टार्ट करते हैं धमाकेदार लेक्चर। अपनी चैट की स्पीड थोड़ी बढ़ाइए प्लीज। क्या मैं अच्छे से दिखाई दे रहा हूं? थम्स अप भेजिए प्लीज। ओपी ओपी ओपी, जल्दी से OP, thumbs up, love you, दिल, आग, ये सब भेज दो ताकि बात समझ में आ जाएगी। Everything is right, now we can start this lecture. बहुत सही, बहुत सही। हाँ, feeling proud to be a PWN, very good, same here. चलिए स्टार्ट करें। और क्या, इतना बहुत है, है ना? कैसे हो आप सब लोग? काफी दिन हो गए। ठीक है, चलिए, मैंने सुना कि रिकॉर्डेड की जगह लाइव मिल लेते ज़्यादा अच्छा है, इंटरेक्शन भी हो जाएगा, तुम्हारे मन की बातें भी पता चल जाएगी, तुम्हारी प्रिपरेशन कैसे चल रही है वो भी पता चल जाएगा। ठीक है, प्रिपरेशन में चार चांद लगाने ही आए हैं हम लोग, टेंशन ना लो। ओपी ओपी ओपी, यस बेटा, love you love you love you all, बहुत बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का धमाकेदार सेशन। आज हम बात करने वाले हैं Continuity and Differentiability की। ठीक है, इससे पहले जो इसका कनेक्टेड चैप्टर होता है that is limits. Limits already recorded uploaded है और आई होप एंड बिलीव सबने देख लिया होगा। जिस जिसने देख लिया फटाफट थम्स अप लिख के भेजो या थम्स अप भेज दो कि हाँ सर देख लिया, या फिर ओके लिख के भेज दो, जल्दी से ओके लिख के भेज दो कि हाँ सर हमने देख लिया लिमिट्स और अब हम Continuity Differentiability देख रहे हैं। कोई एक आधा कोई भूला भटका ऐसा भी है जिसने नहीं देखा हो तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कोई बात नहीं, आज के बाद में देख लेना आराम से, पर जेई से पहले देख लेना बेटा, ठीक है, आया ना? बहुत सही।
हाँ नहीं देखा तो कोई बात नहीं बेटा, देख लेना आराम से, ठीक है। चलिए आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं Continuity, Differentiability, मतलब Continuity, पहले Continuity क्या होती है, फिर Differentiability क्या होती है, उसके बाद में ये दो सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम पूरी गणित की, that is L.M.V.T and Rolle's Theorem, yes और नो, ठीक है। तो ये हमारा आज का कंटेंट रहेगा, टुडेज गोल रहेगा। I hope आपको समझ में आ गई होगी बात। चलिए सबसे पहला पार्ट that is Continuity. फटाफट अगर मैं फॉर्मली डिफाइन करूं कि कॉन्टिन्यूअस फंक्शन किसको बोलते हैं, ठीक है, पहले आप आराम सोचो ऐसे कि कॉन्टिन्यूअस फंक्शन किसको बोलते हैं, ध्यान सुनना। यस सर, ये ध्यान से सुनना हमें थोड़ा कम जमता है। मैंने कहा फिर क्या जमता है वो बता दे। बोले सर वो <laughs> वो वाला क्या क्या H H S P, hello hello, नजरें स्क्रीन पर, एन एस पी सॉरी, ठीक है, आ जाइए। तो कॉन्टिन्यूअस में मतलब उस ग्राफ को हम कॉन्टिन्यूअस बोलते हैं जिसको ड्रॉ करते वक्त आपको पेन उठाने की जरूरत ना पड़े, जिसको ड्रॉ करते वक्त आपको पेन उठाने की जरूरत ना पड़े। और ऐसे ग्राफ को जिसको ड्रॉ करते वक्त आपको पेन उठाने की जरूरत पड़े, इसको हम बोलते हैं डिसकॉन्टिन्यूअस। ये टूटा हुआ ग्राफ है, ये कॉन्टिन्यूअस ग्राफ है। मेरे ख्याल से सरल भाषा में ये समझ में आती है बात, है ना। नाउ अब इसको टेक्निकली डिफाइन कर लेते हैं कि भैया सर थ्योरेटिकली क्या बोलोगे। अगर आप अब ध्यान सुनना प्लीज, सामने देखो <clears throat> बहुत बढ़िया। अगर मान लो आपको फंक्शन की Continuity चेक करनी है x बराबर a पर, तो आप क्या करोगे, उस पॉइंट पर फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट निकालोगे, ठीक है, उस पॉइंट पे फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट निकालोगे, फंक्शन की राइट हैंड लिमिट निकालोगे और फंक्शन की वैल्यू निकालोगे। जब हम लिमिट चैप्टर पढ़ रहे थे या पढ़ते हैं तो हम इस चीज को डिस्कस नहीं करते, समझ में आया कि फंक्शन का बिहेवियर पॉइंट ए पर कैसा है ये हम नहीं देखते हैं जी, बट उसके आजू बाजू देखते हैं, मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट तो देखते ही हैं। अब सर जब Continuity की बात होगी तो left hand limit, right hand limit, function की वैल्यू, ये तीनों निकालेंगे। अगर ये तीनों बराबर हो और साथ साथ में फाइनाइट हो, तब हम बोलेंगे कि जो फंक्शन है वो x बराबर a पर क्या है, कॉन्टिन्यूअस। x बराबर a पर क्या है बेटा जी, कॉन्टिन्यूअस। क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ है ना? जल्दी से बताओ, है ना। तो मतलब किसी भी पॉइंट पे आपको फटाफट देखना जरा, किसी भी पॉइंट पर अगर आपको Continuity चेक करनी है तो left hand limit, right hand limit, function की वैल्यू और इन तीनों में कंपैरिजन, समझ में आया? अगर ये तीनों बराबर हो तो कॉन्टिन्यूअस है, अदरवाइज नॉन कॉन्टिन्यूअस। जिस जिसको बात समझ में आई लिख के भेजो स्वैग, एस डब्ल्यू ए जी। हाँ जल्दी से, बहुत बढ़िया, आया ना, ठीक है। अब जरा देखना, मैंने कुछ ग्राफ आपको दिए हैं, ध्यान सुनना। सभी में ही हम डिस्कस कर रहे हैं x बराबर a वाला पॉइंट, ये भी x इक्वल्स टू a है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, first second third fourth fifth है। कौन कौन से कॉन्टिन्यूअस है? अगर आपको सारे कॉन्टिन्यूअस लिख रहे हैं तो सी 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 लिख के भेज दो, हाँ, वरना फिर आप एक काम करो सर, कॉन्टिन्यूअस फिर डिसकॉन्टिन्यूअस तो डी सी, हाँ कहीं तो सी सी डी, <laughs> वाह सर ये तो हमारे मन का भाव यहां निकल आएगा, कोई बात नहीं, फटाफट लिख के भेजो। सर ए बराबर यहां पर बताओ कॉन्टिन्यूअस है कि डिसकॉन्टिन्यूअस? एक्स बराबर ए पर यहां पर, एक्स बराबर ए यहां पर और एक्स बराबर ए यहां पर, ठीक है ना। इन सभी ग्राफ्स की अगर मैं बात करूं तो मेरी बात ध्यान सुनिएगा। जैसे मान लो ये वाली जो वैल्यू आ रही है, ये वैल्यू आ रही है टू, तो इस पर आप देख सकते हो ग्राफ यहां से आया, ये डार्क सर्कल है, यहां पर चला गया। क्या यहां पर ग्राफ टूटा क्या? तो आंसर इज सर नो। अगर ग्राफ नहीं टूटा तो इस पर क्या कहलाएगा बेटा? कॉन्टिन्यूअस। कॉन्ट लिख रहा हूं, इसका मतलब कॉन्टिन्यूअस है। हाँ जी, left hand limit right hand limit, हाँ दोनों बराबर है और फंक्शन की वैल्यू के बराबर है। सर यहां पर आप बोल सकते हो कि फंक्शन की वैल्यू तो आ रही है टू, लेफ्ट हैंड लिमिट भी जब आप एक्स एक्सिस पर ए की तरफ जाओगे तो लेफ्ट साइड से ग्राफ जो है ना वो इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है टू। और अगर आप ये बोलते हो कि ये वन है तो आप यहां बोल सकते हो कि लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी आ रही है, एक्स एक्सिस पर ए की तरफ अप्रोच कर, ग्राफ इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इस पॉइंट का जो वाई कोऑर्डिनेट है दैट इज टू। फंक्शन की वैल्यू ए पर कितनी है सर, वो भी टू। राइट हैंड लिमिट की बात करूं तो ए को एक्स एक्सिस पर राइट साइड से अप्रोच कर, राइट साइड से अप्रोच कर, जो ग्राफ है वो इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इसका y coordinate is one. Sir left hand limit और फंक्शन की वैल्यू तो बराबर है बट तीनों बराबर नहीं है, तो हम इसके लिए क्या बोलेंगे सर, इसमें हम बोलेंगे दिस इज डिसकॉन्टिन्यूअस। समझ में आया? है ना। यहां पर आप देख सकते हो ए पर फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है, तो आप बोलोगे f of a is not defined, है ना। तो क्या बोला जाएगा सर यहां पर भी डिसकॉन्टिन्यूअस। मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई यार, है ना। फटाफट लिख देता हूं सर। अब की बार आप ऐसा बोल सकते हो, मान लो ये वैल्यू वन है और ये वैल्यू टू है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट तो वन आएगी और राइट हैंड लिमिट भी वन आएगी। आप x बराबर a को लेफ्ट साइड से अप्रोच करो तो जो फंक्शन का ग्राफ है वो इस पॉइंट की तरफ जा रहा है और इस पॉइंट का y कोऑर्डिनेट इज वन। आप राइट साइड से अप्रोच करो, इस पॉइंट का y coordinate is also one. तो यहां पर आप बोल सकते हो कि L H L R H L दोनों वन है, बट फंक्शन की वैल्यू जो है वो कितनी है, टू। तो इसको हम क्या बोलेंगे बेटा सर, इसको भी हम डीसी बोल देंगे। डीसी मतलब डिसकॉन्टिन्यूअस। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ ना। एंड लास्ट वाला बता दे फटाफट, लास्ट ये कौन है बीच में लिख रहा, आ गई सर। <laughs> क्या आ गई? <laughs> अरे भाई साहब गणित जो है वो फीमेल नहीं है, समझ में आया? वैसे कुछ लोगों को गणित जो है वो फीमेल भी लग सकती है, क्यों? क्योंकि सर ये समझ में कम आती है। हम्म जस्ट लाइक लेडीज, ठीक है। तो आ गई अगर तुझे समझ में है तो आगे चलते हैं बेटा। यहां बता सर, यहां पर भी x बराबर a पर फंक्शन का ग्राफ टूट रहा है, टूटता हुआ देखकर भी आप डिसकंटिन्यूअस बोल सकते हो, हाँ है ना? क्या मेरी बात समझ में आई? हाँ है ना? ईमानदारी से बताइए। बहुत बढ़िया। अब यहां आ जाओ, अगले वाले पर आएंगे फटाफट। <clears throat> कई कई बार हमें एक पॉइंट पर चर्चा ना करके हमें पूरे एक Interval में चर्चा करनी होती है। कई कई बार हमें एक पॉइंट पर चर्चा ना करके पूरे एक Interval में चर्चा करनी होती है। जैसे ओपन ब्रैकेट ए से लेकर बी तक हमें चेक करना है कि बताओ इस पूरे में ग्राफ कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं। तो ओपन ब्रैकेट ए से बी में अगर आपको चेक करना हो तो रूल ये बोलता है function should be continuous A और बी के बीच में लाई करने वाले हर वैल्यू पर, ए और बी के बीच में लाई करने वाले, ए को छोड़ दो बी को छोड़ दो, ए और बी के बीच में लाई करने वाले हर वैल्यू पर ग्राफ कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, अगर आप Interval के लिए कॉन्टिन्यूअस बोलना चाह रहे हो तो, ठीक है। अगर आप इंटरनेट के इंटरनेट बोल रहा हूं, Interval के लिए, इस Interval के लिए ओपन ओपन Interval के लिए कॉन्टिन्यूअस बोलना चाह रहे हो तो, ठीक है। क्लोज्ड वाले में क्या कहानी है, अब ए और बी, यहां पर ए और बी का डिस्कशन नहीं होता है, यहां पर ए और बी हम दोनों डिस्कस भी करेंगे। तो उसमें क्या करना है सर, पहली कंडीशन तो यही है, इन दोनों के बीच में लाई करने वाले हर एक्स पर फंक्शन कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, पहला पॉइंट। उसके साथ साथ अगर आप x बराबर a की चर्चा करना चाहते हो, अगर आप x बराबर a की चर्चा करना चाहते हो, ये हमारी x axis है, ध्यान रखना, जो फंक्शन का ग्राफ है या फिर हम जो पोर्शन डिस्कस कर रहे हैं, सामने देखते रहना, जो हम पोर्शन डिस्कस कर रहे हैं वो a और b के बीच में, तो बीच में तो ग्राफ कॉन्टिन्यूअस होना ही चाहिए। मान लो इस टाइप का a और b की हर वैल्यू के लिए कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए। सर a पर हम लेफ्ट हैंड लिमिट नहीं निकाल सकते, क्या आपको ये डायग्राम देखकर पता चल रहा है? A पर आप लेफ्ट हैंड लिमिट नहीं निकाल सकते। लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए ए के लेफ्ट में आना पड़ेगा ना, लेफ्ट में ग्राफ ही नहीं है, डोमेन से बाहर चले गए। और बी पर आप राइट हैंड लिमिट नहीं निकाल सकते, बस फिर तो फिर हम क्या करेंगे सर, ए और बी जो एंड points हैं डोमेन के, इसलिए बोला गया कि ए पर आप क्या करो, फंक्शन की वैल्यू और राइट हैंड लिमिट, मतलब फंक्शन को राइट से अप्रोच करो, ये दोनों कैलकुलेट करो, और अगर ये दोनों फाइनाइट आ जाए तो फंक्शन को आप राइट कॉन्टिन्यूअस बोल दो। राइट कॉन्टिन्यूअस बोलने का मतलब है कि x बराबर a पर कॉन्टिन्यूअस है, समझ गए? x बराबर a पर क्या है, कॉन्टिन्यूअस। वन साइडेड हम कैलकुलेट करेंगे लिमिट और फंक्शन की वैल्यू। सिमिलरली ये जो आपका ये वाला एंड पॉइंट है x बराबर b वाला, इसमें क्या होगा, एक तो फंक्शन की वैल्यू कैलकुलेट हो जाएगी जी, एक लेफ्ट हैंड लिमिट भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। क्या कर सकते हो, लेफ्ट हैंड लिमिट। तो फंक्शन की वैल्यू एट b और b पर लेफ्ट हैंड लिमिट, ये दोनों बराबर हो और फाइनाइट हो। फाइनाइट से क्या मतलब है, ऐसा नहीं है कि सर इसकी वैल्यू भी इंफिनिटी और इसकी वैल्यू भी इंफिनिटी और तुम बोल दो कि सर दोनों इंफिनिटी इंफिनिटी बराबर हैं, चलो खेल खत्म। नहीं जी, बराबर होने के साथ साथ फाइनाइट भी होने चाहिए। क्या मेरी बात समझ गए?
यस और नो? बहुत बढ़िया, ठीक है, मेरे ख्याल से ये दोनों बातें समझ में आती है, ठीक है। ये क्लोज Interval पे है जिसमें हम ए और बी एंड points में भी चेक करेंगे, ये ओपन Interval की कहानी है। अब इधर आओ <clears throat> फटाफट दो चार छोटी छोटी बातें और देखते हैं। ये कुछ बातें आपको पता होनी चाहिए, जैसे कि पॉलिनोमियल फंक्शंस जो होते हैं वो continuous for every real number. Every real number से मेरा मतलब है कि for x belongs to R. क्या मतलब है बेटा एवरी रियल नंबर से? किसी भी पॉलिनोमियल का ग्राफ कभी भी ड्रॉ करो वो हमेशा कॉन्टिन्यूअस होता है जी, बीच में टूटता नहीं। चाहे आप स्ट्रेट लाइन बना लो, पैराबोला बना लो, क्यूबिक का ग्राफ बना लो, बाई क्वाड्रेटिक का ग्राफ बना लो। कितने लोगों को बात समझ में आती है? है ना, है ना। फिर उसके बाद में साइन एक्स हो गया, कॉस एक्स हो गया, साइन इनवर्स ऑफ एक्स हो गया, ई की पावर एक्स हो गया, tan inverse of x, cot x, mod x, ये सब लोगों के जो ग्राफ है ये भी कॉन्टिन्यूअस होते हैं। This is also for every real number, this is also for every real number. Her x की वैल्यू के लिए कॉन्टिन्यूअस होता है, कभी ग्राफ टूटता नहीं है। I hope and believe आपने आईटीएफ पढ़ लिया होगा, ठीक है। तो tan इनवर्स ऑफ एक्स का ग्राफ जो है वो ऐसा होता है, कॉट इनवर्स ऑफ एक्स का ग्राफ जो है वो ऐसा होता है, मॉड एक्स का जो ग्राफ है सर वो ऐसा होता है। ये सारे ग्राफ कभी भी टूटते नहीं। जिस जिसको बात ये समझ में आ रही है, क्योंकि ये सब चीजें ना आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि हमें जो फंक्शंस पता है उनका नेचर तो पता हो ना भैया, ये कॉन्टिन्यूअस है कि डिसकॉन्टिन्यूअस है। तो हमें लगभग इतने फंक्शंस पता है, इनका हम नेचर चेक कर रहे हैं, है ना, है ना, ठीक है। अब इधर आ जाओ सर, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट, ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट, जैसा कि आप ग्रेटेस्ट इंटीजर जानते हो, ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ हर इंटीग्रल वैल्यू पे टूटता है, हर इंटीग्रल वैल्यू पे टूटता है, समझ पा रहे हो? तो ये वाला डिसकॉन्टिन्यूअस एट एवरी इंटीजर, कोई भी इंटीजर लोगे उस पर ये डिसकॉन्टिन्यूअस होता है, उस पर टूटता है। जिस जिसको बात समझ में आ गई फटाफट साथ साथ में आप मुझे भेजेंगे क्या, बीएमडब्ल्यू। <laughs> सर बीएमडब्ल्यू आपको हम गिफ्ट करें? अबे नहीं, चैट में लिख के भेजो, ठीक है। वैसे ही sir fractional part of x का जो ग्राफ होता है वो, वो भी हर इंटीजर पे टूटता है। वाह सर ये तो अच्छी बात है। क्या आप ये बात याद रखोगे? हाँ है ना, क्या आप ये बात याद रखोगे? हाँ सर, समझ में आया। तो ये मैंने आपको दोनों, अब tan x और sec x दोनों का डिनोमिनेटर होता है cos x, जहां पर cos x आ जाएगा डिनोमिनेटर में तो वो odd multiples of pi by two पर क्या होता है बेटा जी, odd multiples of pi by two पर वो क्या होता है, जीरो हो जाता है। तो ये लोग टूटते हैं discontinuous at odd multiples of pi by two, बिल्कुल सही, हाँ है ना। ये जो है tan x का ग्राफ देखा है, फटाफट दिखा देता हूं, ध्यान सुनना। हाँ चोरी चोरी चुपके चुपके, यस जल्दी से देख। तो ये कहां टूट रहा है अगर मैं आपसे पूछूं तो आप बोलोगे सर x बराबर odd multiples of pi by two, ठीक है, पाई बाय टू, फिर थ्री पाई बाय टू, फिर फाइव पाई बाय टू, ऐसे। सिमिलरली कॉट एक्स और कॉसेक एक्स, ये मल्टीपल्स ऑफ, यहां पर ऑड नहीं आएगा, यहां पर सिर्फ मल्टीपल्स ऑफ पाई आएगा, ठीक है, यहां पर सिर्फ क्या आएगा, मल्टीपल्स ऑफ पाई, ऑड नहीं, simple at multiples of pi, क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर कौन है बेटा, कॉट ले लो चाहे कॉसेक ले लो, यस, दोनों का डिनोमिनेटर कौन है सर, दोनों का डिनोमिनेटर है कौन, साइन, और दोनों का डिनोमिनेटर अगर साइन है तो वो मल्टीपल्स ऑफ पाई पे जीरो हो जाता है, ठीक है। ऑड जो है वो गलती से छपा गया, हटा दिया मैंने। और सिग्नम ऑफ एक्स कहां जीरो होता है सर, कहां डिसकंटिन्यूअस होता है, जीरो पर। सिग्नम ऑफ एक्स का ग्राफ आपने देखा होगा, हाँ, सिग्नम सुनने में तो सर <laughs> अरे वाह, ये तो सर लगता है किसी लड़की का नाम है, अबे नहीं, ये फंक्शन होता है, ठीक है, ये फंक्शन होता है, जीरो पर ये ग्राफ टूट रहा है, यहां पर देख रहे हो ये जो कट आया है वो जीरो पर आया, उसके बाद में कॉन्टिन्यूअस है, जीरो से पहले कॉन्टिन्यूअस है। तो ये एक जनरल इंफॉर्मेशन है जो आपको क्या करनी है, याद रखनी है, ठीक है। क्या करना है बेटा, इसे याद रखना, हाँ बस राह तकने की जरूरत नहीं है। मेरे ख्याल से ये सबको पता होगा, हाँ है ना, मेरे ख्याल से ये सबको पता होगा। एक छोटी सी चीज और मैं बता दूं, नोट करके ध्यान सुनना, मॉड ऑफ कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, इस बात को और ध्यान दोगे फटाफट। मॉड ऑफ कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का जो मॉड होता है, ठीक है, इज ऑल्सो कॉन्टिन्यूअस, ठीक है, ये भी क्या होता है बेटा, दिस इज ऑल्सो कॉन्टिन्यूअस। हाँ, आप किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन पे मॉड लगा दो, पूरे फंक्शन पे मॉड लगा दो, ऑल्दो जिन लोगों को पता है कि ग्राफिकली क्या होता है मॉड लगाने के बाद में तो बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता तो मैं अभी आज इसमें कुछ ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशंस भी आपको सिखाऊंगा, कुछ आपको ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन भी सिखाऊंगा, तो वहां से आप सीख सकते हैं, समझ में आया? हाँ बेटा, ठीक है। बट आप एक बार इस बात को याद रखिए कि कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का मॉड भी क्या होता है, कॉन्टिन्यूअस होता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया, ठीक है, इसको याद रखना। कोई सा भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन ले लो, उस पूरे में मॉड लगाओगे तो वो हमेशा क्या रहेगा, कॉन्टिन्यूअस रहेगा, ठीक है। अब यहां पर दो स्टेटमेंट लिखी जाती है एनसीईआरटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। अभी सवालों पे आते हैं, चिंता ना कीजिएगा, चिंता बिल्कुल नहीं करनी है, समझ में आया? हाँ, यहां पर दो बातें लिखी हुई है, आप मुझे बताइए कि दोनों बातें टी टी मतलब ट्रू ट्रू, टी एफ मतलब ट्रू फॉल्स, एफ टी मतलब फॉल्स ट्रू, एफ एफ, हाँ है ना? हाँ, बीच में कोई अपने मन का <laughs> दर्द ना लिख देना, ठीक है, जल्दी से।
एक बार पढ़ के दिखाओ फटाफट, पढ़ के देखो और मुझे जवाब बताओ कि क्या आ रहा है। दोनों ट्रू है कि दोनों फॉल्स है कि एक ट्रू है कि एक फॉल्स है। पहले वाली स्टेटमेंट बोल रही है कि y बराबर tan x is continuous in its domain, ठीक है। जब इसने ऐसा बोला, जब इसने ऐसा बोला तो आप ऐसा बोलोगे कि सर डोमेन मतलब x equals to odd multiples of pi by two, या फिर odd multiples of pi by two कैसे लिखते हैं बेटा, two n plus one pi by two की बात नहीं हो रही, की बात नहीं हो रही। वाओ, तो अगर सर इन सब की बात हो ही नहीं रही, ध्यान सुनना मेरी बात, इन सब की अगर बात हो ही नहीं रही तो ये तो कॉन्टिन्यूअस है। मैंने कहा बहुत बढ़िया, मैंने कहा बहुत बढ़िया, तुमने भी कहा क्या ऐसा, बहुत बढ़िया, सुना ही नहीं दिया। अबे टेन एक्स का ग्राफ बना रहा हूं, कुछ लोग सोच रहे हैं <laughs> सर ये क्या कर रहे हो। This is the graph of y बराबर टेन एक्स, ये वाली वैल्यू पाई बाई टू, ये वाली value three pi by two, ये वाली value minus pi by two, सुनता जाना, ये वाली value minus three pi by two. मैं आपको बोलूं कि ये ग्राफ कहां टूट रहा है तो तुम बोलोगे odd multiples of pi by two. बेहतरीन, आपने एकदम सही बोला, ठीक है। तो डोमेन में ये वाले जो नंबर्स हैं ये है ही नहीं, because इन पे फंक्शन नॉट डिफाइंड होता है। तो मैं बोलूं कि अगर इन points को छोड़ दिया जाए, मतलब ये वाला कट मत देखो, तो उसके अलावा ये फंक्शन हमेशा कॉन्टिन्यूअस है, तो आंसर इज यस। तो डोमेन में ये फंक्शन हमेशा कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है। तो दिस स्टेटमेंट इज ट्रू, बिल्कुल सही बोल रहा है सर ये। ये स्टेटमेंट कैसी है बेटा जी, ट्रू। अब यहां पर आओ, दूसरी स्टेटमेंट, अब की बात डोमेन वोमेन का कोई नाम नहीं ले रहा। Y बराबर tan x is discontinuous at odd multiples of pi by two. जो tan x का जो ग्राफ होता है वो पाई बाय टू के ऑड मल्टीपल्स पे डिसकंटिन्यूअस होता है। तो आंसर इज सर ये भी सही बोल रहा है। ग्राफ देखो odd multiples of pi by two पर टूट रहा है कि नहीं, आया ना। अब एक मेन मुद्दा छिड़ता है, समझ में आया। बच्चे जब हम पढ़ाते हैं ऑनलाइन में या फिर रेगुलर क्लासेस में, तो बच्चे जो हमसे ये पूछते हैं कि सर जब फंक्शन आएगा Continuity चेक करने के लिए, जैसे मान लो टेन एक्स ही आ जाए, तो हमें उसकी डोमेन में जाकर जवाब देना है कि डोमेन से बाहर रहकर। तो मैंने कहा टेंशन ना लो, अगर वो स्पेसिफिकली मेंशन करे, मेरी बात ध्यान सुनना और ध्यान से लिख लीजिएगा प्लीज, अगर वो स्पेसिफिकली डोमेन वाली बात मेंशन करे, मैं एक एग्जांपल करवाऊंगा अभी, डोमेन वाली बात स्पेसिफिकली मेंशन करे तो जिन फंक्शन, जिन points पर फंक्शन नॉट डिफाइंड है वो points हटा देना, उनके अलावा बचे हुए points पर देखिएगा कि कॉन्टिन्यूअस है कि डिसकंटिन्यूअस है। अगर वो मेंशन नहीं करता है इस शब्द को, डोमेन वाले को, अगर वो मेंशन नहीं करता है इस शब्द को डोमेन वाले को, तो फिर आप सारे points बताएंगे, फिर आप सारे points बताएंगे। जैसे मान लो मैं आपसे पूछूं कि भैया टेन एक्स कहां कहां टूट रहा है, तो आप बताओगे odd multiples of pi by two पर। बिल्कुल सही। क्या मेरी बात समझ गए? तो डोमेन वाली चीज मेंशन करे तो वो वाले points हटा देने हैं जहां पर function not defined हो। अगर मेंशन नहीं करे तो आपको सारे points बताने हैं। और मैं आपको बता देता हूं, Continuity या Differentiability के जो Questions आते हैं ना बेटा जी, Continuity और Differentiability के जो क्वेश्चन आते हैं ना बेटा जी, <clears throat> उनमें एक Interval दिया होता है या फिर पॉइंट दिया होता है, बोले इस पे चेक करके बताओ, इस Interval में चेक करके बताओ, तो हमें वो सारे points लेने होते हैं। क्या मेरी बात समझ गए? हाँ है ना, बहुत सही। दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, ध्यान रखना, दोनों स्टेटमेंट जो है वो ट्रू है। समझ गए? कितने लोगों को बात समझ में आ गई? वाह, जिसने समझ में आ गई है, स्टीव जी हैं, उन्होंने लिख के भेजा फरारी, हाँ एफ एफ आर लिख के भेजो, आ जाइए। नाउ कुछ बेसिक Questions ऑफ Continuity, बहुत ही बेसिक Questions. ये वैरायटी jee mains में आती है, ये वाली जो वैरायटी है, दिस वैरायटी या फिर this format, this is loved by JEE Mains. ध्यान सुनना मेरी बात sir, loved by JEE Mains का क्या मतलब है कि ऐसे एक function दे देगा, बीच में एक अननोन छोड़ देगा और बोलेगा, ऐसे एक function दे देगा और बीच में एक अननोन छोड़ देगा, बोलेगा इस अननोन की वैल्यू बताओ यदि ये पूरा function कॉन्टिन्यूअस हो तो। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो उसने अब टुकड़ों, इसको बोलते हैं बेटा पीस वाइज डिफाइंड function. इसको क्या बोलते हैं बेटा? पीस वाइज डिफाइंड function, टुकड़ों टुकड़ों में परिभाषित function. वाओ, और हिंदी में बताऊं तो टुकड़ों टुकड़ों में परिभाषित फलन। सर हिंदी रहने दो, इंग्लिश ठीक है, मैंने कहा ठीक है। नाउ अब यहां पर मुद्दा ही खत्म हो गया। मैंने पूछा कैसे? भैया खुद चिल्ला चिल्ला के बोल रहे हैं कि x बराबर जीरो पर हमें Continuity की बात करनी है, ठीक है। तो सर x बराबर जीरो पर, ध्यान सुनना, at x equals to zero क्या बोलोगे sir? Left hand limit LHL, right hand limit और function की वैल्यू एट जीरो, ये तीनों बराबर होनी चाहिए क्या सर? बिंदास बराबर होनी चाहिए। मैंने कहा फटाफट मुझसे पहले सॉल्व करके दिखाओ तो मानू। हाँ सर, लेफ्ट हैंड लिमिट कहां से निकलेगी? मतलब left hand limit x, x equals to zero, समझ में आया? लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब है limit x approaches to zero minus, मतलब जीरो के लेफ्ट में मैं वैल्यू चेक करना चाह रहा हूं। जीरो के लेफ्ट में मतलब जीरो से थोड़ा सा छोटा। एक बार बता, जीरो से थोड़े से छोटे के लिए ये परिभाषा, मतलब ये वाला पार्ट उठाऊं, बी को उठाऊं कि इसको उठाऊं? तो ऑब्वियसली जीरो से छोटे के लिए वो वाली व्यवस्था हमें दे रखी है, मतलब जीरो से छोटा जो भी नंबर रखोगे वो आप इसमें रखोगे, हाँ है ना? ठीक है, बोलो, वो आप यहीं रखोगे क्या?
अरे कुछ तो बोलो। बहुत बढ़िया। तो सर ये वाली डेफिनेशन उठा लाओ, बिल्कुल सही। साइन के अंदर a plus two multiplied by x plus sine x upon x. मैंने फटाफट देखा और चेक किया ये कौन सा फॉर्मेट है। x को जीरो की तरफ ले जाओगे, ये जीरो साइन जीरो जीरो होता है, ये भी जीरो। सर आप बोल सकते हो ये जो फॉर्म है ये जीरो बाय जीरो की फॉर्म है। मैंने बोला जीरो बाय जीरो फॉर्म कैसे सॉल्व करते हो? बोले सर अगर किसी के सामने पॉइंट बनाना हो, मान लो हमारा घर वाले रिश्ता लेके जाएं लड़की वालों के यहां, और लड़की का पिताजी अगर हमें ये क्वेश्चन देता है जीरो बाय जीरो फॉर्म का और बोले कि सॉल्व करके दिखा, तो आप उसके सामने एल हॉस्पिटल से नहीं सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि समझदार लोग टेक्निकल तरीके से इसमें एक्सपेंशन वगैरह लगा के करते हैं। बट सर यही सवाल अगर हमारे से कोई दोस्त पूछता है पार्क के नुक्कड़ में, तो बिंदास एल हॉस्पिटल लगाओ, किसके सामने किसको दिखाना है, समझ में आया ना? <clears throat> वहां पे तो सर अपनी बोलते ना पर्सनैलिटी बनानी है, बिल्कुल सही। इसका डिफरेंशिएशन समझ में एल हॉस्पिटल पता है ना, ऊपर वाले का डेरिवेटिव और नीचे वाले का डेरिवेटिव अलग, जैसा आप बिना एल एच रूल, ठीक है। तो cos of a plus two x, a plus two into x का डेरिवेटिव a plus two, उड़ी बाबा सर ये कैसे, मल्टीपल, समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा, ठीक है। और साइन एक्स का डेरिवेटिव फिर से यहां पर cos x, और डिनोमिनेटर में सर x का डेरिवेटिव वन, ऊपर वाले का डेरिवेटिव अलग, नीचे वाले का डेरिवेटिव अलग। फटाफट मुझे बता ये वैल्यू पूरी कितनी आ गई जिसको आप लेफ्ट हैंड लिमिट बोल रहे हो। सर अगर आप a को जीरो की, x को जीरो की तरफ लेके जाओगे, ये पूरा बनेगा cos जीरो, cos जीरो होता है वन, ये भी होता है वन, तो यहां बचेगा a plus two into one plus ये भी cos zero that is one, मतलब सर ये आ गई वैल्यू a प्लस थ्री। तो लेफ्ट हैंड लिमिट आ रही है a प्लस थ्री। कितने लोग एग्री करते हैं? हाँ है ना? अरे बोलो यार, तुम लोग कहां गायब हो गए? What about right hand limit? Right hand, अच्छा सर हम सवाल सॉल्व करने में बिजी हैं। राइट हैंड लिमिट कैसे निकालेंगे sir? Right hand limit, limit x approaches to zero plus, zero से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, तो जीरो से थोड़े से बड़े के लिए ये वाली डेफिनेशन उठेगी जी। पहले ही बोल रहा हूं ध्यान सुनना, इसमें से x कॉमन ले सकते हो, तो आंसर इज सर यस। जैसे ही आप इसमें से x कॉमन लोगे, ध्यान सुनना, तो x की पावर वन बाई थ्री कॉमन आ जाएगा, यहां बचेगा वन प्लस थ्री एक्स की whole power one by three minus sir यहां पर भी x की power one by three whole divided by x की पावर फोर बाई थ्री। क्या ये बात समझ में आती है? पहले ही मुझे दिख रहा है x कॉमन आ सकता है, one by three one by three ये सब उड़ाओ। फटाफट बताना जरा, कहां बचो सर? ये वन बाई थ्री एक्स की पावर वन बाई थ्री यहां से जाएगा तो पावर बचेगी वन, क्योंकि फोर बाई थ्री में से वन बाई थ्री हटा दो तो वन बचता है। तो मतलब सर ये चीज हमारे पास ये बच गई। कोई वैल्यू बताना चाहेगा क्या?
हाँ सेशन को इंटरेस्टिंग रखना है, डिस्कशन होता रहना चाहिए। कोई वैल्यू बताएगा क्या? जल्दी से जल्दी से। ये कौन है बेटा? करण बत्रा। सर आपकी याद आ रही है फ्रॉम लक्ष्य जेई। अभी कल ही तो क्लास करके आया हूं, परसों, आज तुझे याद भी आ गई। सर इसमें अब पहले फॉर्म चेक करो। हमेशा जब भी लिमिट का सवाल बने, Continuity और Differentiability के Questions लिमिट के सवालों पे जाकर रुकते हैं। लिमिट के सवालों में मैक्सिमम जगह जीरो बाय जीरो और इन्फिनिटी बाय इन्फिनिटी की फॉर्म बनती है। मेरी बात स्पष्ट शब्दों में सुनने की कोशिश करना और जवाब देना प्लीज। सर फॉर्म चेक किया, एक्स को जीरो की तरफ लेके जाओगे जीरो, वन की power one by three one, one minus one zero. Sir ये जीरो बाय जीरो फॉर्म है। मैंने कहा कैसे निपटाएं? बोले सर जैसे ऊपर वाले को निपटाया था और जैसे आजकल PhysicsWallah हर एक को निपटा दे रहा है कंपिटिटर को, वैसे निपटाओ खट खट। मैंने कहा ठीक है। ऊपर वाले का डेरिवेटिव वन बाई थ्री, ठीक है देख लेना भाई, वन प्लस थ्री एक्स का डेरिवेटिव, इसकी पावर जो है वो कितना हो जाएगा one by three minus one, तो minus two by three multiplied by one plus three x का डेरिवेटिव थ्री होता है और डिनोमिनेटर का वन, ठीक है। अब सुनते जाना, ये वैल्यू आ गई क्या? बिल्कुल सही सर। ये ये अब आप x को अगर जीरो की तरफ लेके जाओगे तो one plus zero, one plus zero की पावर कुछ भी रखो तो वन प्लस जीरो वन होता है, वन की पावर कुछ भी, तो ये पूरा आ रहा है वन। तो भाई साहब हमारे पास तीन जवाब आ चुके हैं, left hand limit, right hand limit, function की वैल्यू। कैसे पता सर फंक्शन की वैल्यू यही है? बोल रहे हैं जीरो पर वैल्यू बी आएगी ऑब्वियसली, हाँ ना। जवाब बता दोगे क्या कुछ और? भाई साहब एकदम चुप पड़े हैं। चुप माही चुप है रांझा जैसे तूने पी लिया। <clears throat> कुछ नहीं, यहां आ जाओ। बी की वैल्यू कितनी आएगी सर? बी की वैल्यू वन आएगी ऑब्वियसली, क्योंकि बी और फंक्शन की वैल्यू और राइट हैंड लिमिट बराबर होनी चाहिए सर। मैंने कहा ठीक है। और ए की वैल्यू माइनस टू। अब सर ए की जगह माइनस टू, बी की जगह वन, दोनों को जोड़ दोगे सर ये क्या हो गया? लो सर जीरो। <laughs> कैसा? पर ये मैं वापस बोल रहा हूं, दिस वेराइटी इज आसान है, दिस वेराइटी आसान है, ये फेवरेट है, ध्यान रखना, ये jee mains की फेवरेट है, आया ना? समझ गए तुम? हाँ समझना ही है, बस बोलना नहीं होता आज के जमाने में। <laughs> आ जाइए, ठीक है। ये वैरायटी ध्यान रखना, ऐसे अलग अलग डिफाइन करेगा और हमें क्या करना है, वैल्यू उठा के रखनी है। बहुत सही, आ जाओ। <clears throat> एक और करोगे क्या? मैं बोलता रहा हूं jee mains मतलब ये वाली वैरायटी, जैसे उनके पास सवाल खत्म हो गए, जल्दी से जल्दी से जल्दी से।
भैया कभी कभी तो तुम्हारी चैट है ना एकदम आग पकड़ लेती है, कभी कभी तुम लोग एकदम धरती में घुस जाते हो। दोनों काम पैरेलल में करो। अब एक बार चैट को रोक दो और अपनी नजरें स्क्रीन पे ठोक दो और इसका जवाब बताओ। वापस टुकड़ों में हिसाब से फंक्शन को डिफाइन किया गया है और भैया बोल रहे हैं कि ये फंक्शन जो है कॉन्टिन्यूअस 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 की बात हो रही है, फिर ए और बी निकाला गया है। मतलब आप सरल शब्दों में ये बोल सकते हैं कि ए और बी बताओ अगर पूरा फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है तो। मैं आपको इस बात की गारंटी दे सकता हूं कि आज अगर आप पैरेलल में मूव करके आप अगर ये जितने भी क्वेश्चंस करवाए जाएंगे तो ना सिर्फ JEE Mains, jee advanced तक की आपकी Continuity और Differentiability की चिंता खत्म हो जाएगी। सिर्फ आपको एक बार नोट्स पलट के देखने होंगे बस, कोई प्रैक्टिस नहीं करनी, कोई कुछ नहीं करना। समझ पा रहे हो? अब ध्यान सुनना सर, यहां पर जो टुकड़े हैं वन से छोटे के लिए फाइव है, वन से बड़े के लिए, तो फटाफट अगर मैं आपसे पूछूं कि आप इसको कहां कहां चेक करोगे तो जहां जहां पे टूट रहा है, तो at x equals to one, ध्यान सुनना, at x equals to one, one के लेफ्ट में लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी आएगी? वन से छोटे के लिए सर वैल्यू आ रही है फंक्शन की फाइव, इक्वालिटी लगी हुई है मतलब फंक्शन की वैल्यू वन पर भी फाइव है। मैंने पूछा राइट हैंड लिमिट कितनी आ जाएगी? आर एच एल, वन पर राइट हैंड लिमिट कितनी आएगी? सर वन पर राइट हैंड लिमिट का मतलब वन के आप राइट में वैल्यू पता करना चाहते हैं तो वन से थोड़ा सा बड़ा मतलब, और वन से थोड़ा सा बड़ा मतलब कि आप वैल्यू यहां से उठाएंगे। मैंने कहा ठीक है भाई, फंक्शन ये है, अगर आपको वन से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू यहां रखनी है तो रखो x की जगह वन की थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, तो ये हो जाएगा b into one plus a. तो राइट हैंड लिमिट कितने लोग एग्री करते हैं कि a प्लस बी या b प्लस ए आ रही है? ये x बराबर वन की कहानी। फटाफट मैंने बोला x बराबर टू की कहानी बता दे, जल्दी से बता दे यार। हाँ सेम सर, सेम लॉजिक से मैंने कहा हाँ सर टू पे तो कोई टेंशन ही नहीं है, टू पे तो एक ही डेफिनेशन चल रही है, कॉन्टिन्यूअस है फंक्शन। मैंने कहा अच्छा थ्री पर चेक करो आप। मैंने कहा ठीक है, तो फटाफट थ्री पर बता। थ्री से छोटे के लिए वैल्यू यहां से उठेगी, थ्री से छोटे के लिए, तो लेफ्ट हैंड लिमिट कितने लोगों को यह चीज देखनी आती है, सही से बताना यार, ठीक है। कहीं मैं फटाफट यहां पे छापता जाऊं तुम बोलो <laughs> सर नहीं समझ में आया। थ्री से छोटे के लिए, थ्री से छोटे के लिए ये डेफिनेशन है, तो आप इसमें रखेंगे थ्री से छोटा नंबर, तो थ्री से थोड़ा सा छोटा नंबर रखोगे तो ये पूरी वैल्यू किस तरफ जाएगी सर? ये लगभग ए प्लस थ्री बी बन जाएगी। और थ्री पर इक्वालिटी यहां लगी हुई है, मतलब फंक्शन की वैल्यू एट थ्री और राइट हैंड लिमिट एक ही जगह से आएगी, क्योंकि थ्री के बराबर और थ्री से बड़े के लिए ये परिभाषा है। तो यहां पर थ्री रख दे, ये आ जाएगा बी प्लस पंद्रह। सर हमें एक जगह और टूटता हुआ दिखाई दे रहा है, उसको भी नहीं छोड़ना है भैया। फटाफट x बराबर पांच पे, x बराबर पांच पे बता दे जल्दी से, लेफ्ट हैंड लिमिट क्या आएगी सर? फाइव से छोटे के लिए यहां से वैल्यू उठेगी, x की जगह फाइव रखोगे पच्चीस प्लस बी हो गया, हाँ है ना।
और फाइव या फाइव से बड़े के लिए आप वैल्यू यहां से निकालोगे। तो इसमें तो सर एक्स रख ही नहीं सकते, दिस इज कांस्टेंट। मैंने कहा बहुत बढ़िया। अब यहां पर एक गणित की बहुत अमेजिंग सिचुएशन बनी है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, है ना, ठीक है, ध्यान से क्या देखना है आपको, जब जब गणित में दो इक्वेशन या तीन इक्वेशन और अननोन दो ही हो, समझ में आया? गणित में एक पैरेलल हिसाब चलता है, पैरेलल हिसाब मतलब जितने अननोन हो उतनी इक्वेशन होनी चाहिए। हाँ, इक्वेशन कम हो सकती है, अननोन ज्यादा हो सकते हैं, ये एक देखी हुई है चीजें। बट सर ये एक रेयर सिचुएशन है जब इक्वेशन ज्यादा होती है अननोन कम होते हैं। मैंने पूछा अननोन कौन कौन है सर, ए और बी। आपने इक्वेशन कितनी बना ली, तीन। कैसे बनी सर तीन? पहली इक्वेशन तो यहां से बन रही है, देखना जरा, ये तीनों बराबर करोगे, ये ये और ये बराबर, तो ए प्लस बी बराबर पांच। सर इन तीनों को बराबर करोगे, ए प्लस थ्री बी बराबर बी प्लस फिफ्टीन, और इन तीनों को बराबर करोगे ट्वेंटी फाइव प्लस बी बराबर थर्टी। तो मैंने पूछा कौन सी सिचुएशन है, अननोन दो इक्वेशन तीन। वाओ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि किन्हीं भी दो को सॉल्व करके आगे बढ़ जाओ, आपको किन्हीं भी दो को सॉल्व करके, जब जब ऐसी सिचुएशन बने, मेरी बात ध्यान सुनना, जब जब ऐसी सिचुएशन बने कि अननोन तो कम है इक्वेशन ज्यादा बन गई, तो ऐसा नहीं है कि किन्हीं भी दो को सॉल्व करके खुश हो जा रहे हैं, नहीं, आप दो को सॉल्व करो, तीसरे में वैल्यू पुट करके देखो सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। अगर तीसरे को भी सेटिस्फाई कर दे तब तो जवाब कुछ आएगा, अदरवाइज उसका नो सॉल्यूशन कहलाता है। अब किन दो को आप सॉल्व कर रहे हो, दैट डिपेंड्स ऑन यू। <clears throat> मैंने कहा भैया यहां से साफ साफ मैं तो इस इक्वेशन और इसको सॉल्व कर रहा हूं, मैं इसको नहीं सॉल्व कर रहा। मैंने कहा ठीक है भाई। सर यहां से b की वैल्यू जो है वो फाइव आ रही है, ठीक है, यहां पर b की वैल्यू अगर मैं फाइव पटकूंगा तो a की वैल्यू जीरो आ रही है। तो मैंने यहां पे क्या किया, a बराबर जीरो और b की वैल्यू फाइव पुट की, ठीक है। तो जब मैं a की b की वैल्यू फाइव पुट करता हूं तो लेफ्ट हैंड साइड आ जा रही है फिफ्टीन, और fifteen plus five, five plus fifteen sir ये आ जा रही है ट्वेंटी, और ये दोनों बराबर नहीं होते। तो ये जो आपने वैल्यूज निकाली ये सेटिस्फाई नहीं कर रही, इस वजह से हम क्या बोलेंगे, नो सॉल्यूशन। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, जब भी कभी अननोन कम इक्वेशन ज्यादा बने तो भैया किन्हीं भी दो को सॉल्व करके तीसरी इक्वेशन में वैल्यू रख के देखो सेटिस्फाई कर रही है कि नहीं, और अगर सेटिस्फाई कर रही हो तब आप एक जवाब दोगे, अगर सेटिस्फाई नहीं कर रही जैसा इस केस में है तो आप बोलोगे नो सॉल्यूशन, मतलब ये कभी भी कॉन्टिन्यूअस हो ही नहीं सकता, ये तीनों चीजें कभी भी बराबर हो ही नहीं सकती, ये तीनों बराबर नहीं होंगी तो ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं। हाँ है ना, समझे कि नहीं समझे? चलो एक और कर लो, मैंने बोला था फेवरेट वैरायटी है, फटाफट इस पे एकदम इतना पक्का कर लीजिए इस चीज को, ये फेवरेट वैरायटी, फिर आगे चलेंगे। हाँ लव यू, फेवरेट वैरायटी को एकदम पक्का कर लो। <coughs> Crystal clear, very good. Surya Tyagi ji हैं हमारे साथ, प्रतीक जी जुड़ चुके हैं, बहुत बढ़िया। फनी क्लिप्स भी जुड़ चुके हैं। <laughs> वाह, फनी क्लिप्स का क्या मतलब है बे? <laughs> अपनी फोटो डालता रहता है क्या इंटरनेट पे? <laughs> Yes sir, I am so funny, लोग मेरे को देखकर हंसते हैं। सर कहाँ चले गए बीच में ही आप, मोबाइल में सॉल्यूशन देखने गए हो क्या? अरे नहीं भैया, इतने तो ये तोपचीन सवाल भी नहीं आए जिसके सॉल्यूशन देखने की जरूरत पड़े। एक स्माइली भेज रहा बहुत, वो दूसरे वाली गुस्से वाली, बोले स्क्रीन के आगे खड़ा हो गया या खड़े हो जाते हो साइड में हटो। ये आई गया, मैं तब से सोच रहा था आया नहीं यार, वो आ गया है, आ गया है, मेरा फेवरेट स्टूडेंट आ गया है। कहां पर है वो? सर समझ नहीं आ रहा। वाह वेरी गुड। एक बोल रहा है एडवांस कर दो सर इसको। <laughs> इसको कैसे एडवांस करूं भाई, सवाल आएंगे एडवांस की, क्या टेंशन ले रहा है। हाँ मैं वही सोचूं, काफी देर से सभी लोग बोल रहे हैं समझ में आ गया, समझ में आ गया, आया नहीं, वो आ गया, आ गया, वो आ गया। <laughs> चलिए sir, f is defined from minus one by three से लेके वन बाई थ्री, ये रहा फंक्शन। जीरो अगर वैल्यू नहीं लोगे तो ये वैल्यू लेनी है, जीरो लोगे तो ये वैल्यू लेनी है। बहुत सही, मतलब सर जीरो से बड़े के लिए और जीरो से छोटे के लिए, दोनों के लिए ये परिभाषा है और जीरो पर ये वाली परिभाषा है। आ, ये फंक्शन हमेशा कॉन्टिन्यूअस है, बोले बहुत बढ़िया, ये सही है। अगर ये हमेशा कॉन्टिन्यूअस है तो ये कहां टूट रहा है? टूटा टूटा एक परिंदा कहां टूटा, x बराबर जीरो पर। तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट करेंगे। That is left hand limit और राइट हैंड लिमिट, ये दोनों एक ही तरीके से कैलकुलेट हो जाएंगी अब की बार। कैसे? आप जीरो प्लस पर भी यही चीज उठाओगे, जीरो माइनस पर भी यही चीज उठाओगे, तो एक साथ लिख लो ना, ना ही यहां पर मैंने प्लस लगाया ना ही माइनस लगाया, ठीक है। तो मैंने क्या किया, यहां पे लिख दिया, ये लिखा हुआ बेटा एल एन लॉग जिसका नेचुरल बेस होता है e one plus three x upon one minus two x, this whole divided by x. कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं कि आपको राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट अलग अलग कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं पड़ती है, आप ऐसे कंबाइंडली कैलकुलेट कर सकते हो। फिर मैंने पूछा कि यार अलग अलग लिमिट कब कैलकुलेट करते हैं? जब सर उसके अंदर greatest integer, modulus, fractional part, signum या कोई Discontinuity आए, तो इसमें तो कुछ भी नहीं है, एक साथ कैलकुलेट करते हैं। मैंने कहा बहुत बढ़िया, कैसे कैलकुलेट करोगे? कितने लोगों को यह बात समझ में आ गई कि this chapter is nothing but extension of limits. मतलब अगर आपको लिमिट वाली चीज आती है तो इसमें कुछ नहीं, बस एडिशनल दो चार चीजें और हैं। <clears throat> सर जब आप x को जीरो की तरफ लेके जाओगे, zero zero one upon one, L N one होता है सर जीरो, ठीक है, और डिनोमिनेटर भी जा रहा है जीरो की तरफ, ठीक है, हाँ सही। सर जीरो बाय जीरो फॉर्म बन रही है, कौन सा?
कौन सा रूल लगाना है सर? एल एच रूल लगाना है, मतलब डिफरेंशिएशन पे लो और क्या है, और यहां पे मतलब का ही ढूंढ रहे हो। चलिए sir, limit x approaches to zero, denominator का डेरिवेटिव वन, ठीक है, हाँ न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव अलग अलग लिखते हैं। एल एन ऑफ समथिंग का डेरिवेटिव होता है बेटा वन अपॉन, मतलब जो भी अंदर लिखा हुआ ना उसका रेसिप्रोकल उसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं, तो आप इसको लिख सकते हो one minus two x upon one plus three x, है ना। अभी भी इसे कहानी खत्म नहीं होगी, जिसको आप चेन रूल बोलते हो, अंदर वाले का डिफरेंशिएशन भी तो करना है। मैंने कहा बिल्कुल सही, ध्यान सुनना। अब इसमें भैया u अपॉन we rule लगेगा, इसमें मत बोल देना सर इसका डिफरेंशिएशन थ्री अपॉन माइनस टू। मैंने पूछा कैसे, बोले सर आपने बोला तो सीधा सीधा डेरिवेट करो। भैया जब आप पहला हॉस्पिटल लगाते हो तो न्यूमरेटर अलग दिखाई देता है, डिनोमिनेटर में अलग दिखाई देते हैं, समझ रहे हो भैया? ओ भैया समझ रहे हो? डिनोमिनेटर न्यूमरेटर अलग अलग दिखाई देते हैं, उनके अलग अलग डिफरेंशिएशन लिखने हैं। अब जब इसको डिफरेंशिएट करने जाओगे तो अंदर यार you we rule लगेगा ही। बोले सर हमें तो कोई डाउट नहीं था, आप जबरदस्ती समझा रहे हो। मैंने कहा ठीक है। डिनोमिनेटर का स्क्वायर, न्यूमरेटर का derivative three, denominator as it is minus numerator as it is और डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव माइनस टू। ये ठीक है, बस काम खत्म। और जल्दी से बता दो जवाब कितना आ रहा है। सर अगर आप x को जीरो की तरफ लेके जाओगे ये कितना आएगा सर? ये वाला पार्ट जीरो जीरो, बहुत बढ़िया, शाबाश, यस यस होगा, तुमसे भी होगा, सबसे होगा, टेंशन ना ले। सर यहां बच गया वन मल्टीप्लाइड बाय थ्री और ये माइनस इंटू माइनस टू तो थ्री प्लस टू, बाकी सारी सामग्री की वैल्यू आ रही है सर फाइव, मतलब बाकी सबकी वैल्यू आ रही है वन, तो इसका जवाब आया पांच। मेरे ख्याल से कोई परेशानी होगी नहीं किसी को, अगर कुछ है तो बता दीजिए। जिस जिसको अच्छे से बात समझ में आ गई, पूरी एकदम डिटेल में दिमाग तक गई है, <clears throat> थम्स अप भेजो, थम्स अप भेजिए प्लीज, ठीक है। तो ये जो है ये बेसिक क्वेश्चन है, इस फॉर्मेट पे सवाल आ रहे हैं भैया। देखो आपकी किस्मत बहुत अच्छी हो सकती है कि आपकी शिफ्ट में ऐसा ही कोई सवाल निकले, टिक करो आगे बढ़ो, और क्या है। बट ऐसे सवालों को पहले ढूंढना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। हाँ लिख के भेजो थम्स अप, ओपी भेजो, ओपी ओपी, ठीक है। अब जो लोग नहीं भेज रहे हैं ओपी, मतलब <laughs> सर बात सीधी दिमाग में नहीं गई। मैंने पूछा कैसे, दिमाग को पेनिट्रेट करते हुए इस तरफ से निकल गई। मैंने कहा वो कैसे, बोले सर जगह खाली है। ओ my गॉड, आ जाओ आ जाओ भाई आ जाओ, <clears throat> ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ Discontinuity की। आपने हमें एक ग्राफ दिखाया, ध्यान सुनना मेरी बात। आपने शुरू शुरू में बड़े बढ़िया बढ़िया ग्राफ बनाए थे सर, मैंने कहा बहुत बढ़िया, आपने ध्यान से देखा क्या? हाँ, यहां पर इसको छोड़कर बाकी सारे डिसकॉन्टिन्यूअस हैं। अब इन डिसकॉन्टिन्यूटीज का कुछ नाम होता है, ठीक है। इन डिसकॉन्टिन्यूटीज का जो है वो कुछ नाम होता है, वो नाम मैं आपसे पूछना चाहूंगा। सर पूछोगे तो तब ना जब आप हमें बता दोगे। मैंने कहा बिल्कुल सही, ठीक है।
ध्यान सुनना। Now we are discussing types of discontinuity. किस किस प्रकार की Discontinuity होती है। टाइप वन रिमूवेबल। रिमूवेबल मतलब जिसको हटाया जा सकता है। इसके तीन, दो पार्ट हैं, ठीक है। जिसका, जिस Discontinuity को हटाया जा सकता है उसको हम बोलते हैं बेटा रिमूवेबल। सर ये हटाया जा सकता है और नहीं हटाया जा सकता ये तो हमें समझ में नहीं आता। आपको कैसे पता चलेगा कि टाइप ऑफ Discontinuity है वो रिमूवेबल है? तो उसका सबसे पहला हिंट, वहां पर लिमिट एग्जिस्ट करेगी। मतलब देखो, आपको, आपको ये वाला फॉर्मूला बताया गया कि left hand limit, right hand limit, function की वैल्यू और फाइनाइट, है ना। तो सर रिमूवेबल टाइप वहां पैदा होता है या उन डिसकंटिन्यूटीज को बोलते हैं जहां पर ये दोनों तो बराबर होंगे। मतलब left hand limit two I, right hand limit two I, function की वैल्यू थ्री आ गई। Left hand limit two I, right hand limit two I, function की वैल्यू नॉट डिफाइंड आ गई। समझ पा रहे हो? Left hand limit minus one I, right hand limit minus one I, function की वैल्यू जो है वो आ रही है सर सिक्स। इस टाइप से, मतलब ये दोनों तो बराबर हैं परंतु function की वैल्यू गड़बड़ कर दे रही है। उस टाइप में हम क्या बोलेंगे? रिमूवेबल टाइप Discontinuity. समझ गए? तो सबसे पहला हिंट क्या है? लिमिट एग्जिस्ट करेगी जी, बिल्कुल सही। पहले वाली, इसकी जो पहली वैरायटी है that is isolated point. Graph से समझाता हूं क्योंकि जो पिक्टोरियल है ना, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन होती है वो अच्छे से समझ में आती है। आइसोलेटेड पॉइंट का मतलब होता है, पहले अपने आप में दिमाग में समझो एक बार, इसको मत देखो। आइसोलेटेड पॉइंट मतलब पॉइंट वहां से उठकर कहीं और चला गया। तो अगर आप इसको ग्राफिकली समझोगे तो जैसे ये वाला, जैसे x इक्वल्स टू ए, ये वाली वैल्यू बोल देते हैं वन, ये वाली वैल्यू बोल देते हैं टू। तो इस पर हम बोलेंगे, इसका एग्जाम्पल ये है जी, आइसोलेटेड पॉइंट मतलब यहां पर होना चाहिए था, अगर ये पॉइंट यहां होता तो सर ग्राफ एकदम बिंदास कॉन्टिन्यूअस बनता, बट ये पॉइंट यहां से उठकर ऊपर चला गया, ऊपर चला गया मतलब कहीं और जाकर शिफ्ट हो गया, तो इसको हम बोलते हैं आइसोलेटेड पॉइंट Discontinuity. इसमें अगर आप देखते हो ध्यान से, तो अगर आप इस पे लेफ्ट हैंड लिमिट निकालोगे और राइट हैंड लिमिट निकालोगे, दोनों वैल्यूज वन आ रही है, क्योंकि function को लेफ्ट साइड से एक ही तरफ अप्रोच किया तो ग्राफ इधर जाएगा इस पॉइंट की तरफ, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट ये रहा। राइट साइड से एक ही तरफ जाओगे तो ग्राफ इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट ये रहा। कुछ लोग बोलेंगे सर यहां पर पॉइंट नहीं है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। बट अगर मैं आपसे पूछूं what is the function की वैल्यू एट ए, तो that is to. इसको बोलते हैं isolated point discontinuity. LHL RHL तो बराबर होगी, बट वो function की वैल्यू के बराबर नहीं होंगे। क्या मेरी बात समझ गए? वो जो है वो function की वैल्यू के बराबर नहीं होंगे। हाँ है ना? अरे बोलो कुछ, इज दिस क्लियर थिंग? एकदम चीजें क्लियर है। अब आते हैं सर <clears throat> मिसिंग पॉइंट।
मिसिंग पॉइंट मतलब वहां से पॉइंट ही गायब है। यहां पर पॉइंट उठकर कहीं और चला गया था, यहां पर सर पॉइंट ही गायब है। जिस जिसको बात समझ में आ गई है मेरे ग्राफ ड्रॉ करने से पहले ही मुझे बताइएगा जरूर। सर ये हमारी जिंदगी से बड़ा इत्तेफाक रखती है। मैंने पूछा कैसे, बोले वो भी हमारी जिंदगी से एकदम गायब है। कुछ कुछ अच्छा यहां पर अब आप जैसे बोलते हो ना गणित जो है सर वो रियल लाइफ से कनेक्ट नहीं होती, होती है भैया, होती है। ये वो वाली Discontinuity है जिसमें वो <laughs> तुम्हारे साथ छोड़कर कहीं और शिफ्ट हो गई। सर ये वो वाली Discontinuity है हमारी जिंदगी में, ये वाला खांचा ही खाली है, अब तक आई ही नहीं, छोड़ के तो बाद में शिफ्ट होगी। तो मिसिंग पॉइंट है कि ये वाली है, या सर हमारा ग्राफ तो बढ़िया कॉन्टिन्यूअस चल रहा है। कौन सी कैटेगरी में लिख के बताएंगे जरा एक बार, ठीक है। मिसिंग पॉइंट मतलब सर अब की बार लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट तो दोनों बराबर हैं, परंतु यहां पर function की वैल्यू ही गायब है, f of a is not defined, ठीक है। हाँ ठीक है भाई, तो ये मैंने ग्राफ बना दिए हैं। मान लो अब आगे चल के मैं कहीं पर आपसे इस टाइप का आता है, मैं आपसे पूछूं कि x बराबर a पर कौन सी Discontinuity है। एक बोल रहे सर मेरा ग्राफ तो कॉन्टिन्यूअस है, एक बोल रहे सर जगह जगह से टूटा हुआ है। बहुत बढ़िया, वो जगह जगह से इसलिए टूटा हुआ उनके भाइयों ने पकड़ लिया होगा उसके, है ना। यस <laughs> सर हर जगह से तोड़ दिया उन्होंने, डिसकॉन्टिन्यूअस बना दिया मुझे, कोई बात नहीं छोड़ो। तो अगर मान लो ऐसा कुछ ग्राफ पे पॉइंट आता है, ऐसा कुछ ग्राफ पे पॉइंट आता है, मैं पूछूं कि इस Discontinuity का मुझे नाम बता, तो आप ये मत बोल देना मिसिंग पॉइंट, पूरा बोलना एकदम एड्रेस के साथ। Sir missing point removable type discontinuity, missing point removable type discontinuity, ऐसा कुछ आ जाए तो आइसोलेटेड पॉइंट रिमूवेबल टाइप। अब यहां पर मैं तुरंत समझा देता हूं फटाफट, इनको रिमूवेबल क्यों बोलते हैं, इनको रिमूवेबल क्यों बोलते हैं, ध्यान सुनना। रिमूवेबल टाइप उसको बोलते हैं, सिर्फ सुनने वाली बात है, आपसे कोई पूछेगा नहीं कि रिमूवेबल क्यों बोलते हैं, बट फिर भी सुन लो, ज्ञान की बात है। <clears throat> उस Discontinuity को रिमूवेबल बोलते हैं जहां पर आप function को एक पॉइंट पर रीडिफाइन करके उसको कॉन्टिन्यूअस बना सको। वापस सुनना, function को रीडिफाइन कर रहे हैं बट आपके पास पावर है कि आप सिर्फ एक ही पॉइंट पे function की वैल्यू बदल सकते हो, और वो बदलने के बाद में क्या आप उस function को कॉन्टिन्यूअस बना पाओ, तो ऐसी सारी डिसकॉन्टिन्यूटीज रिमूवेबल कहलाती है। जैसे मान लो मैं आपको पावर दूं कि x बराबर a पर function को आपको रीडिफाइन करना है, तो ठीक है सर हम इस पॉइंट को उठाकर यहां ले आएंगे। एक पॉइंट पर वैल्यू चेंज करने की पावर आपने दी, तो जब मैं इस वॉइड को भर दूंगा इस पॉइंट से तो अब ये कॉन्टिन्यूअस हो गया, ठीक है, एक पॉइंट पे चेंज करने की। फिर मान लो यहां पर आपके पास एक पॉइंट पर वैल्यू चेंज करने की है, अभी ये ए पर डिफाइंड ही नहीं है, तो हम वैल्यू क्या करेंगे सर, हम यहां पर इसकी वैल्यू फिर से भर देंगे।
तो मैंने जो बदलाव किया वो एक ही पॉइंट पर किया, तो एक पॉइंट पर बदलाव करके अगर आप Continuity, Discontinuity हटा सको तो उसको रिमूवेबल टाइप बोलते हैं। इसका जो अगला है वो है नॉन रिमूवेबल टाइप, जिसको आप कभी हटा नहीं सकते, ठीक है। और सबसे बढ़िया हिंट क्या है कि सर इसमें लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती, इसमें लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं करती। मतलब आप बोल सकते हो कि एलएचएल और आरएचएल ही बराबर नहीं होंगी आपस में, और अगर बराबर हैं तो वो फाइनाइट नहीं होंगी, समझ गए। तो पिछले वाले में लिमिट एग्जिस्ट करती है, इसमें लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। क्या मेरी बात समझ गए? हाँ है ना, ठीक है। अब इसमें भी सिर्फ तीन वैरायटी है, पिछले वाले में दो थी, missing point and isolated point, इसमें तीन वैरायटी है, that is finite type, infinite type and oscillatory type, ठीक है। फाइनाइट टाइप में क्या होगा, दोनों फाइनाइट होंगी, एलएचएल और आरएचएल, बल दोनों बराबर नहीं होंगी, ठीक है। दोनों फाइनाइट होंगी परंतु दोनों बराबर नहीं होंगी। जैसे कि ऐसा, ध्यान सुनना, मेरी बात ध्यान सुनना। ओ देखता रहे सामने, ठीक है, साथ साथ में ग्राफ बना दे रहा हूं यार, और क्या है। जैसे कि एक ये वाला, ये वाली जो वैल्यू आ रही है दिस इज वन, ये वाली जो वैल्यू आ रही है दिस इज फोर, ठीक है। फिर सेम मैंने एक ग्राफ बनाया, ये वाली जो वैल्यू आ रही है दिस इज अगेन वन एंड ये वाली जो वैल्यू आ रही है दिस इज फोर, ठीक है। नाउ अगर आप ग्राफ पे ध्यान से देख सकते हो तो भैया इसमें जो लेफ्ट हैंड लिमिट आएगी वो है वन। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? हाँ है ना। ये कौन है एक बीच में बोल रहा है सर आवाज तेज करो, सारी चीजें ठीक है क्या बेटा? एक बार सभी लोग बता दो मुझे, क्योंकि यहां पर थोड़ी सी गर्मी बढ़ गई है। हाय गर्मी, हाँ। ये बीच में कौन है बे? इंटीग्रेशन पढ़ा दो सर अभी। वाह <laughs> सर हैं कि ऑक्टोपस हैं कि एक हाथ से इधर Continuity Differentiability, दूसरे हाथ से उधर इंटीग्रेशन। हाँ बहुत बढ़िया, आवाज एकदम सही है क्या? तो जो मुझे बोल रहा था कि भैया आवाज बढ़ा दो, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ा <clears throat> वो येलो येलो जो होता है ना, डर्टी फेलो, वो सुबह निकाल लिया करो नहाते वक्त। हाँ जी, नाउ मैं यहां पर बोलना चाह रहा हूं, दोनों में ग्राफ में डिफरेंस समझ में आया सर? यहां पर तो ए पर फंक्शन डिफाइंड है, यहां पर फंक्शन ए पर डिफाइंड ही नहीं है, उस बात से फर्क ही नहीं पड़ता। आप तो ये देखो कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट कितनी आ रही है। मैंने बोला कि जैसे यहां पर लेफ्ट हैंड लिमिट कितनी है, ध्यान से बता। लेफ्ट हैंड लिमिट है सर वन, क्योंकि लेफ्ट साइड से अगर आप पॉइंट की तरफ जाओगे तो फंक्शन का ग्राफ इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इसका वाई कोऑर्डिनेट ये है। मैंने पूछा राइट हैंड लिमिट कितनी है, राइट साइड से पॉइंट की तरफ जाओ ए की तरफ, सर जो ग्राफ है वो इस पॉइंट की तरफ जाएगा, इसका वाई कोऑर्डिनेट फोर।
सिमिलरली यहां पर अगर मैं लेफ्ट हैंड लिमिट पूछूं तो दैट इज वन, और यहां पर भी राइट हैंड लिमिट पूछूं तो दैट इज फोर। तो यहां पर सर ये लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही, समझ में आया? तो इसको हम बोलते हैं non removable finite type, non removable finite type, ठीक है। अब इस वैरायटी में एक आपसे एक्स्ट्रा चीज पूछी जाती है, that is jump of a discontinuity. क्या पूछा जाता है बेटा? जंप। हाँ, मैंने बोला जंप, समझे कि नहीं समझे? तो जंप क्या होता है? Non negative difference of LHL and RHL, ठीक है। नॉन नेगेटिव डिफरेंस मतलब कि चाहे एलएचएल में से आरएचएल घटा दो, चाहे आरएचएल में से एलएचएल घटा दो, जो भी जवाब आए उसका मॉड लगा के जवाब देना। और ये सिर्फ इसी में होगा, देख पा रहे हो कि यहां से यहां कितना जंप हुआ ग्राफ में, यहां से यहां कितना ग्राफ में जंप हुआ, उसको हम बोलते हैं जंप। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि यहां पर जंप कितना है, तो जंप यहां पर आप बोलोगे सर प्लस थ्री, ठीक है। चाहे वन में से फोर को घटाओ, चाहे फोर में से वन को घटाओ। सिमिलरली सर यहां पर भी जंप कितना है, तो यहां भी आप जंप बोलोगे दैट इज प्लस थ्री, ठीक है। तो इस वैरायटी में आपसे कई कई बार यह भी पूछ लेता है find the jump of discontinuity, find the jump of discontinuity. क्या मेरी बात समझ में आ गई? हाँ है ना, समझ में आएगी नहीं समझ में? क्या मेरी बात समझ में आ गई? ठीक है। नाउ अब इनफाइनाइट टाइप में क्या है सर? इनफाइनाइट टाइप में वो वाली मतलब है जब एक कोई भी लिमिट या दोनों कहां चली जाए, इन्फिनिटी की ओर चली जाए। ग्राफिकली समझाऊं? सर ग्राफिकली सही फील आती है। कितने लोग एग्री करेंगे इस बात से कि ग्राफिकली सही फील आती है? हाँ है ना। देखना जरा ध्यान से, जैसे एक ग्राफ आप ये वाला, ठीक है, अब इन दोनों ही points पे अगर मैं आपसे x बराबर a पर पूछता हूं कि इन दोनों ही points, यहां पर ये वाले एग्जांपल्स है, ध्यान रखिएगा प्लीज, ये वाली Discontinuity, इसमें अगर लेफ्ट हैंड लिमिट निकालूंगा, अगर मैं x बराबर a को लेफ्ट साइड से अप्रोच करूं तो ये ग्राफ कहां जा रहा है सर? ये ग्राफ जा रहा है सर ऊपर की तरफ, मतलब प्लस इंफिनिटी, तो left hand limit plus infinity. वैसे ही राइट हैंड लिमिट क्या आएगी सर? वो भी प्लस इंफिनिटी। तो अब की बार दोनों ही लिमिट्स, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट कहां चलेगी? इंफिनिटी की ओर। तो ये वाला जो ग्राफ है और वो वाला जो ग्राफ है, उसने बोला कोई भी एक या दोनों, at least one of LHL और आरएचएल प्लस इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी चली जाए, तो वो होती है Discontinuity. कौन से टाइप की? इनफाइनाइट टाइप की Discontinuity. कौन सी होती है बेटा? इनफाइनाइट टाइप की। समझ गए कि नहीं समझे? इसमें function a पर डिफाइंड नहीं है, इसमें function a पर डिफाइंड है। क्या मेरी बात समझ गए? नेक्स्ट इज ऑसिलेटरी टाइप. इसका ग्राफ मैं अलग से बना देता हूं, ठीक है, ये सुनना जरा ध्यान से। ऑसिलेटरी लिमिट याद है? ऑसिलेटरी टाइप का मतलब होता है जब ऑसिलेटरी लिमिट बन जाए। जैसे मान लो ये वाला function है, F x is equal to sine of one upon x when x is not equal to zero और this is equal to zero when x is equal to zero. तो मैंने एक function डिफाइन किया, मेरी बात ध्यान सुनना, ऑसिलेटरी टाइप का आप बोल सकते हो, ऐसा ही एक एग्जांपल याद है, ठीक है, ऐसा एग्जांपल होता है। सर ऑसिलेटरी टाइप का क्या मतलब है? जैसे मान लो मैं आपको बोलूं कि डिस्कस करो continuity at x equals to zero, आप x बराबर जीरो पर इसकी CONTINUITY डिस्कस करो, ध्यान सुनना। तो अगर आप इसकी CONTINUITY डिस्कस करने जाओगे तो सर function की वैल्यू जीरो पर तो जीरो है, तो लेफ्ट हैंड लिमिट या राइट हैंड लिमिट, अगर आप जीरो से बड़ी वैल्यू या जीरो से छोटी वैल्यू लेते हो तो आपको इसी डेफिनेशन को यूज करना है। मैंने कहा बहुत बढ़िया, तो मैं यही तो करूंगा, limit x approaches to zero, या तो प्लस या माइनस दोनों, समझ में आया? और sine of one upon x, सुनते जाना। अब एक बात बता सर, जब x zero plus या जीरो माइनस है तो वन अपॉन एक्स जो है वो या तो प्लस इंफिनिटी होगा या माइनस इंफिनिटी होगा, दोनों में से एक ही तो होगा। मुझे अब एक बात बता, साइन की वैल्यू प्लस इंफिनिटी पर या माइनस इंफिनिटी पर क्या आती है? तो आपका जवाब यह होगा कि सर एग्जैक्ट कौन सा नंबर आएगी वो मुझे नहीं पता। आपका जवाब क्या होगा? क्योंकि आपने साइन के अंदर अब की बार बहुत बड़ा एक आर्ग्यूमेंट रख दिया है, मतलब अंदर जो आप एंगल रख रहे हो वो बहुत बड़ा है, या तो प्लस इंफिनिटी है या बहुत छोटा है माइनस इंफिनिटी है, हाँ है ना। तो सर उसकी वैल्यू क्या आएगी एग्जैक्ट वो मुझे नहीं पता, बट हाँ आप ये बोल सकते हो कि इसकी जो भी वैल्यू होगी वो इन दो नंबर्स के बीच में झूल रही होगी, माइनस वन और वन के बीच में, इन दोनों नंबर्स के बीच में झूल रही होगी, माइनस वन और वन के बीच में। तो मैंने बोला कि आप ये लिमिट निकाल पाए, तो आंसर is sir no, नहीं निकाल पाए, नहीं निकाल पाए, क्योंकि वैल्यू एग्जैक्ट बतानी चाहिए लिमिट में, तो समझ में आया। तो इस वजह से जब आप ये नहीं कैलकुलेट कर पा रहे हो तो ये क्या है सर? डिसकंटिन्यूअस function है। ये कैसा function है? डिसकंटिन्यूअस। और इसमें सर कैसी बन रही है, आ, और उसका हम क्या रीजन देंगे? क्योंकि लिमिट जो है वो पर्टिकुलर नंबर की तरफ ना जाने की बजाय ऑसिलेट कर रही है माइनस वन और वन के बीच में, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, अगर मैं इसका ग्राफ आपको समझाने की कोशिश करूं तो इसका ग्राफ बाकी जगह तो ठीक रहता है भैया, ठीक है, हाँ आगे चलकर तो ऐसा नॉर्मल हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। इधर भी ऐसा नॉर्मल आप बोल सकते हो हो जाता है। समस्या आती है जैसे जैसे आप जीरो के नजदीक जाते हो, एक तो जीरो के नजदीक जाते हो तो ये साइकिल्स ऐसे बहुत जल्दी जल्दी ऑसिलेट होती हैं और ऐसे, तो जीरो के नजदीक जो है वो वैल्यू ऐसा कुछ होती है। ये इसका एक रफ ग्राफ है, रफ ग्राफ, क्योंकि एग्जैक्ट ग्राफ तो कोई बना ही नहीं सकता। क्यों? जैसे जैसे आप जीरो के नजदीक जाओगे, एक्स को जीरो की तरफ लेके जाओगे, एग्जैक्ट एक्स बराबर जीरो तो function not defined, but zero के नजदीक क्या वैल्यू आएगी we don't know. तो ये ऑसिलेट करता है बहुत तेजी से माइनस वन और वन के बीच में, ये ऑसिलेट करता है बहुत तेजी से वन और माइनस वन के बीच में। समझ गए मेरी बात? तो यहां पर हम बोलेंगे this is discontinuous at x equals to zero. इसके लिए क्या बोलेंगे बेटा? Discontinuous at x equals to zero.
ठीक है। और रीजन क्या है, कौन सी टाइप की Discontinuity है? ऑसिलेटरी टाइप नॉन रिमूवेबल। अब सर इनको नॉन रिमूवेबल क्यों बोलते हैं? बिकॉज आप एक पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू, एक पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू बदलकर फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस नहीं बना सकते। जैसे मैं बोलूं कि इस ग्राफ को आपको कॉन्टिन्यूअस बनाना है, इस ग्राफ को क्या बनाना है, कॉन्टिन्यूअस, तो आप बोलोगे सर ये पूरी लाइन है ना यहां ले आओ। जब तू इस लाइन को नीचे लेके आया तो तूने एक पॉइंट पे फंक्शन की वैल्यू नहीं बदली, इन्फिनाइट पॉइंट्स पे फंक्शन की वैल्यू बदल दी। समझ में आया? तो एक पॉइंट पर जहां पर आप फंक्शन की वैल्यू बदलकर फंक्शन को कॉन्टिन्यूअस बना सको उसको हम बोलते हैं रिमूवेबल टाइप। ये सारे नॉन रिमूवेबल है। टोटल पांच टाइप की हो गई। अब मैं आपके सामने एक ग्राफ लेके आ रहा हूं, उसमें कुछ सवाल पूछूंगा, उन सवालों के मुझे सीधे सीधे जल्दी से जवाब दीजिएगा प्लीज। आ जाओ। <clears throat> ग्राफ दिखाई दे रहा है आपको? देख लीजिए एक। अब आपको क्या करना है, सभी पहले तो मुझे ये बताओ Discontinuity और मतलब Continuity या फिर Discontinuity वाले कितने points हैं, इन दोनों सवालों के जवाब दो। एक बार साइड से मैं हट जाता हूं, ठीक है। ये कौन है भाई? ब्राइटनेस ज्यादा है, ऊटी, ये ऊटी कौन जा रहा है? <laughs> ऊटी सर, कौन सी ऊटी? अबे ऊटी ऊटी नहीं है बेटा, अपने गर्मी में यहाँ पे बहुत भयंकर पसीने आ रहे हैं, काहे की ऊटी? यस, सामने देखो, पहले सवाल का जवाब जो जो मुझे कमेंट करके बताएगा मजा आ जाएगा भाई। समझ में आया? ये सब फालतू की बातें रहने दो यार, पढ़ने वाले लोग आगे आए और इस सेशन का बेहतरीन फायदा उठाएं। समझ में आया? हाँ, पहले वाले का जवाब बोल रहा है the number of points of Discontinuity। जैसा कि मैंने बोला था, ऐसा ही खुला देकर नहीं बोलेगा वो, आपको एक Interval देगा। बोल रहा है जीरो से लेकर छह तक बता दो कहां कहां पर कॉन्टिन्यूअस और कहां कहां डिसकॉन्टिन्यूअस है। बात आती है जीरो पर, चलो फटाफट बताओ, वन पर कॉन्टिन्यूअस है कि डिसकॉन्टिन्यूअस? यहीं पे लिखना स्टार्ट करते हैं। वन पर से ग्राफ टूट रहा है, दिख रहा है सबको? बिल्कुल डिसकॉन्टिन्यूअस। सर टू पर ऑब्वियसली फंक्शन डिफाइंड ही नहीं है, this is also discontinuous. Sir three पर this is also discontinuous. Four पर कॉन्टिन्यूअस, फाइव पर function is not defined, this is also discontinuous. अब बात आती है छह पर और एक्स बराबर जीरो पर। सर जीरो इसका लेफ्ट एंड पॉइंट है और छह इसका राइट वाला एंड पॉइंट है डोमेन का। तो जीरो पर आप सिर्फ दो चीजें चेक कर सकते हो, एक तो राइट हैंड लिमिट सॉरी हाँ राइट हैंड लिमिट। तो अगर मैं जीरो की तरफ जाऊं तो जो ग्राफ है वो इस पॉइंट की तरफ जा रहा है, इस पॉइंट का y coordinate is one. और मैंने पूछा एंड फंक्शन की वैल्यू कितनी है जीरो पर? सर टू। या वैसे ही देख सकते हो यार, जीरो पर ग्राफ बनाने के लिए पेन उठाना पड़ेगा कि नहीं? उठाना पड़ेगा सर, ठीक है, हाँ ना, <clears throat> उठाकर फिर ही तो यहां रखोगे। तो सर इस पे ये कैसा है? इस पर है डिसकॉन्टिन्यूअस, समझ गए। छह पर अगर मैं बात करूं, छह पर अगर मैं बात करता हूं तो सर फंक्शन की वैल्यू छह पर कितनी आ रही है? That is minus one. और जब आप एक ही साइड की लिमिट निकाल सकते हो वो है लेफ्ट हैंड लिमिट। जब आप ऐसे जाओगे तो ग्राफ जाएगा इस पॉइंट की ओर, इस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट है वो भी माइनस वन। तो x बराबर सिक्स पर फंक्शन कैसा है सर? कॉन्टिन्यूअस है। फाइव पर डिसकॉन्टिन्यूअस, छह पर कॉन्टिन्यूअस। कितने points दिखाई दे रहे हैं आपको जहां पर जीरो से लेके छह पर, ये जीरो से लेके क्लोज ब्रैकेट सिक्स तक ये डिसकॉन्टिन्यूअस है। तो कितने हो जाएंगे सर? एक, दो, तीन, चार और पांच। फाइव लॉक कर दूं, ठीक है। पहला जवाब जिस जिसका फाइव है फटाफट एक बार मुझे लिख के भेजो, ओपी। फाइव लॉक कर दूं एकदम सही है ना? अरे भाई एक ये डिसकॉन्टिन्यूटी, एक ये, एक ये, तीन, चार और एक ये पांच। इस पे और इस पे फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है जी। लॉक कर दिया जाए, बिल्कुल सही। अगला बताओ। अब उसने पूछा ध्यान से, अब मैंने बोला था स्पेसिफिकली अगर पूछेगा the number of points of discontinuity in domain, अब की बात डोमेन की बात कर रहा है, तो अगर मैं यहां से पूछूं कि डोमेन में कौन कौन नहीं है, that is function not defined at, function not defined at, कौन कौन से पॉइंट पे फंक्शन नॉट डिफाइंड है सर? एक इस पर और एक इस पर। तो x बराबर दो और पांच, फंक्शन दो और पांच पर नॉट डिफाइंड है, ठीक है, फंक्शन दो और पांच पर नॉट डिफाइंड है। तो हम इन दोनों को काउंट नहीं करेंगे क्योंकि ये वाले दोनों ही लोग डोमेन में नहीं है जी, ठीक है। तो सर दो और पांच को छोड़ दो तो जीरो एक तीन, बस जीरो एक तीन ही तो बचा, जीरो एक तीन, तो इसका आंसर आ गया थ्री। दूसरे वाले का आंसर थ्री बोलोगे क्या? चार कौन से पॉइंट बोल रहे हो यार? मैं लिख देता हूं भैया, देख लेना यहां पर कौन कौन से हैं। x बराबर जीरो वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फाइव, ये पांच लोग थे। और यहां पर जो तीन लोग हैं वो है जीरो, फिर वन और फिर थ्री। टू और फाइव हटा दो, ठीक है। क्या आप सभी लोग एग्री करते हैं इस बात से? बोलो भाई, समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है ना?
क्योंकि डोमेन वाले पार्ट ये अब ये दोनों डोमेन में है ही नहीं, तो फिर इनको क्यों हम बोलेंगे। फटाफट आते हैं, x बराबर जीरो पर कौन सी Discontinuity है? X बराबर जीरो पर कौन सी Discontinuity है? X बराबर जीरो पर कौन सी Discontinuity है, क्या ख्याल है? सर पॉइंट उठकर यहां से वहां गया है, आइसोलेटेड टाइप, आइसोलेटेड टाइप, फटाफट लिख दो ताकि याद हो जाए। Isolated point, sorry isolated point, removable type, removable type. क्या मेरी बात समझ गए? अगर मेरी बात समझ गए हो तो जल्दी से बता दो, हाँ है ना? हाँ, isolated type, isolated point, removable type, removable है। बात आती है वन पर, सर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ही बराबर नहीं है, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ही बराबर नहीं है। लेफ्ट हैंड लिमिट है बेटा जीरो, राइट हैंड लिमिट है वन, ठीक है। इसमें आप क्या बोलोगे? इसमें हम बोलेंगे finite type, finite type non removable. यहां पर रिमूवेबल Discontinuity और यहां पर नॉन रिमूवेबल Discontinuity. क्यों सर? क्योंकि यहां पर आप बोल सकते हो एलएचएल और आरएचएल दोनों बराबर नहीं है। टू पर सर पॉइंट मिस है एकदम, <laughs> फंक्शन ही डिफाइंड नहीं है, तो हम क्या बोलेंगे टू पर? दिस इज मिसिंग पॉइंट. और वो मिसिंग पॉइंट कौन सी होती है? रिमूवेबल टाइप, ठीक है। अब कुछ लोग बोलेंगे सर फाइव पर भी फिर मिसिंग पॉइंट बोलना चाहिए, ले आओ ले आओ दे दो। फिर कुछ लोग ये बोलेंगे कि सर फाइव पर भी तो मिसिंग पॉइंट होना चाहिए। नहीं जी, आपको जब रिमूवेबल और नॉन रिमूवेबल वाली बातें मैंने बताई, जब मैंने रिमूवेबल और नॉन रिमूवेबल वाली बातें बताई तो साथ में बताया था लिमिट। तो आप देखोगे कि फाइव टू पर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है बेटा, लेफ्ट लिमिट भी वन है और राइट हैंड लिमिट भी वन है, ठीक है। बट फाइव पर सर लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही, समझ में आया? तो इसलिए फाइव पर मत बोल देना मिसिंग पॉइंट। क्या मेरी बात समझ में आ रही है क्या? मिसिंग पॉइंट रिमूवेबल। अगला चलते हैं, थ्री पर क्या कहानी है सर? थ्री पर वापस से आइसोलेटेड पॉइंट, और कैसी आइसोलेटेड पॉइंट कौन सी होती है sir? Removable type, removable discontinuity. Four पर sir function is continuous, damn continuous. X बराबर फाइव पर sir left hand limit plus infinity, right hand limit minus infinity, देख लीजिए प्लीज। तो आप इसको बोलोगे infinite type non removable, infinite type non removable, ठीक है। और छह पर सर, छह पर ऑब्वियसली कॉन्टिन्यूअस, छह पर कैसा है ग्राफ? सर कॉन्टिन्यूअस है। कितने लोगों को बात समझ में आती है? क्या आपको ये सारे पॉइंट समझ में आए? एकदम क्लियर है पॉइंट? आपको Discontinuity याद होगी? एक बार बता दो। हाँ, इनफाइनाइट टाइप नॉन रिमूवेबल, ठीक है, बहुत सही। X बराबर वन पे कैसे चेक किया? तो बेटा x बराबर वन पे और देख ले यार, x बराबर वन पे अगर मैं लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करता हूं, ध्यान सुनना, तो सर आप x axis पे वन की तरफ जाओ, ग्राफ जो है वो ऐसे आएगा, लेफ्ट से राइट की तरफ जाना होता है, वन को अप्रोच करना होता है, इस पॉइंट की तरफ जा रहा है, इस पॉइंट का y coordinate कितना है, जो y coordinate है वही लेफ्ट हैंड लिमिट कहलाती है वन पर। राइट हैंड लिमिट निकालना चाहते हो तो पॉइंट को वन को राइट साइड से अप्रोच करो, जो करस्पॉन्डिंग ग्राफ है वो इस पॉइंट की तरफ जा रहा है और इस पॉइंट का जो y coordinate है वो हमारा जवाब है। तो राइट हैंड लिमिट आ गई बेटा वन। ये दोनों लिमिट फाइनाइट हैं, दोनों लिमिट फाइनाइट है बट बराबर नहीं है, इस वजह से finite type non removable discontinuity. अब यहां पर पहुंच ही गया है तो मैं यहां पर जंप भी आपसे पूछ सकता हूं। जंप होता है non negative difference, zero minus one करोगे तो माइनस वन आएगा, उसका मॉड इज ऑल्सो वन, और वन माइनस जीरो करोगे तो वो भी। हाँ है ना, बोल तो दिया x बराबर सिक्स पर क्या होगा, ये बताया तो यार, कॉन्टिन्यूअस है ग्राफ, कोई Discontinuity है ही नहीं। X बराबर सिक्स पर ग्राफ इज कॉन्टिन्यूअस, क्योंकि हम एक ही साइड की लिमिट चेक करेंगे और फंक्शन की वैल्यू से उसको मैच करेंगे, बराबर आ रही है। क्या मेरी बात समझ गए? आया ना? प्लीज बी पार्टिसिपेटेड, मतलब पार्टिसिपेट करते रहें, आया ना? चलिए सवाल में आगे मूव करने से पहले मैं आपको कुछ अलजेब्रा के पॉइंट बताना चाहता हूं। अलजेब्रा के पॉइंट मतलब क्या है कि आगे जब कुछ क्वेश्चंस हम चेक करेंगे किसी पॉइंट पर, तो ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ ये एलएचएल और आरएचएल वाला झंडा उठा रखते हैं, मतलब कि हर में जाकर हम एलएचएल और आरएचएल चेक करेंगे। हमारे पास कुछ बेसिक points है, अगर हम उनको याद रखें तो हमारे लिए सवाल बहुत सारे बहुत आसान हो जाते हैं। रूल नंबर वन ये बोलता है, पहले इससे पहले आप ये देख लो, सी जहां पर मैंने यूज किया है नीचे वाले Results में, that means continuous function है कोई, और डीसी जहां पर यूज किया है डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है। रिजल्ट नंबर वन जो है वो सबसे आसान है, सुनते ही बात सीधी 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 बात जो है वो दिमाग तक जाएगी, ठीक है? हाँ है ना, हाँ है ना। क्या है जरा देखना, sum of difference of sum and, भाई साहब एकदम हाई लेवल है ये तो, यहां पर आपको लिखना चाहिए and, sum and difference of two continuous functions. अगर आपको दो अलग अलग, C1 मतलब एक अलग कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, C2 मतलब एक अलग कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, उनको जोड़ो या घटाओ तो इनका एडिशन और सब्ट्रैक्शन हमेशा क्या आता है, कॉन्टिन्यूअस।
ठीक है, ये हुआ रिजल्ट नंबर वन। ये छोटी छोटी बातें हैं जो आपको याद रखनी है। कोई भी दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस है उनको ऐड करोगे तो ठीक है, उनको ऐड करोगे तो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन आएगा, घटाओगे तो भी एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन आएगा। ठीक है, दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस को अगर प्रोडक्ट करते हो, दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस को मल्टीप्लाई करते हो, सी सी यूज हो रहा है, सी वन मतलब एक अलग कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, सी टू मतलब एक अलग कॉन्टिन्यूअस है, दिस इज ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस। ठीक है, ये भी कॉन्टिन्यूअस होता है। अब आ जाओ लास्ट पे। जब भी हम डिवीजन करते हैं, जब भी हम पूरे गणित में कहीं भी डिवीजन करते हैं तो हमारे बैक ऑफ द माइंड में रहता है कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। ध्यान सुनना, तो C one upon C two is always continuous, ये भी हमेशा कॉन्टिन्यूअस होगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट किन points को छोड़कर जहां पर C2 जो है, except all the points where C2 is equal to zero. ठीक है, वापस तो इसमें भी आप बोल सकते हो हमेशा कॉन्टिन्यूअस होगा, बस उन points को छोड़ देंगे जहां पर C2 जीरो होता हो, क्योंकि जहां पर C2 जीरो होगा तो पूरा फंक्शन ही नॉट डिफाइंड हो जाएगा, तो फिर वहां का आएगा कॉन्टिन्यूअस। इन तीनों रिजल्ट्स को पढ़कर आपके दिमाग में क्या आया, मेरी बात समझ में, सामने देखते रहना प्लीज, मेरी बात सामने देखते रहना। ठीक है, एक है बेचारा उल्टे अंगूठे भेज रहा है, बेटा आपने स्क्रीन उल्टी पकड़ी हुई है मोबाइल की, सीधा कर इसको बेटा, छोटा बच्चा है, छोटी बच्ची हो गया। <laughs> हाँ सर छोटी बच्ची है, हम तो उल्टा भेज दिए सारे, सीधा करके देख बेटा फिर थम्स अप आएगा, वो तो थम्स डाउन भेज रहा है। ठीक है, बोला है ना बेचारा, बड़ा हो जा फटाफट जल्दी जल्दी से, वरना ये जो लोग है ना ये खा जाएंगे। हाँ आजकल की दुनिया बड़ा ही बदमाश बेकार टाइप की है, तो तू तब तक ये सीधे उल्टे में ही कंफ्यूज हुआ पड़ा है। शाबाश, सामने देखो। तो इन तीनों points को पढ़कर आप क्या ये बोल सकते हो सीधा सीधा, इन तीनों points को पढ़कर क्या आप ये सीधा सीधा बोल सकते हो कि कोई भी दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन दो सर, चाहे उनको जोड़ दो, चाहे उनको घटा दो, चाहे उनको गुणा कर दो, चाहे उनको डिवाइड कर दो। डिवाइड करते वक्त हम ये ध्यान रखेंगे कि वो जीरो कब होता है, अदरवाइज वो हमेशा कॉन्टिन्यूअस होता है। कितने लोग एग्री करते हैं? सही से बता देना। शाबाश। ये हुआ रूल नंबर वन, मतलब एक दो तीन, तीन रूल। रूल नंबर चार सबसे मजेदार है, रूल नंबर चार सबसे मजेदार है, ठीक है, सबसे जोरदार, सबसे मजेदार। एक हमें दिया गया कॉन्टिन्यूअस फंक्शन, एक है discontinuous function. C stands for continuous and DC stands for direct current. अबे नहीं, डिसकंटिन्यूअस क्या करता है यार? ओके सर, अगर आप ध्यान सुनना, यहां पे सिर्फ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन की बात हो रही है, सम और डिफरेंस की बात हो रही है, ठीक है। ये कौन है? <laughs> एक पूछ रहा था कितने देर का सेशन और है, सेशन। वाह बेटा, अगर समझ में आ रहा तो कितनी भी देर चले, और नहीं समझ में आ रहा तो भी कितनी भी देर चले, एक ही बात है। जो तू समझे तो कॉन्सेप्ट है, जो ना समझे तो कहानी है। अगली ही वीडियो में पानी पानी है। हाँ कोई और वीडियो देख ले यार, ठीक है, <laughs> अभी तो शुरू हुआ है, टाइम लगेगा थोड़ा, आ जाओ। एक कॉन्टिन्यूअस एक डिसकॉन्टिन्यूअस, इसका एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ध्यान सुनना, मजेदार जवाब लिख रहा हूं। This is always discontinuous. ये कई कई जगह डिसाइडिंग फैक्टर बनता है सवाल को सॉल्व करते वक्त, अगर आपको ये वाला पॉइंट पता हो तो। एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन ले लो और एक डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन ले लो, उनका सिर्फ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन, उनका सिर्फ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन। फंक्शन जाने बगैर हम जवाब लिख रहे हैं। मैं अभी फंक्शन को नहीं जानता हूं कि आप मुझे कौन सा फंक्शन दोगे, but answer is fixed. Sir इसमें जो और वेराइटी बनती है ध्यान सुनना, continuous multiplied by discontinuous, continuous divided by discontinuous और डिसकॉन्टिन्यूअस डिवाइडेड बाय कॉन्टिन्यूअस, ठीक है। इसमें हम बोलेंगे कांट से, मैंने एक बार ऐसे ही लिखवा दिया क्लास में, कांट से, ठीक है। तो अब फिर एक सवाल आ गया बच्चे के सामने, बोले x into greatest integer of x at x बराबर जीरो, कि इसको चेक करो, ठीक है। मैंने ये बात लिखवाई, ध्यान सुनना, बच्चे कितने मासूम होते हैं आज के जमाने में भी। कॉन्टिन्यूअस और डिसकॉन्टिन्यूअस के दो कॉम्बिनेशन आपके सामने लिखे हैं, प्लस और माइनस वाला। ये जवाब हमेशा डिसकॉन्टिन्यूअस होगा, चाहे आप फंक्शन आप हमें दें या ना दें, बिना देखे हम बता सकते हैं। बट उनका मल्टीप्लीकेशन, डिवीजन, दोनों टाइप का डिवीजन लिख दिया है। जैसे मैंने एक ये दिया, ये कॉन्टिन्यूअस है एक्स बराबर जीरो पर और ये डिसकॉन्टिन्यूअस है। उसने जवाब लिखा है कांट से <laughs> मतलब मैं नहीं बता सकता। बोले सर ने यही लिखवाया कि कांट से। अरे महाराज, कांट से का मतलब है कि आप तब तक नहीं बता सकते जब तक आपको फंक्शन ना दिया जाए। जैसे मैं यहां पर लिख रहा हूं ना एकदम फर्मली रिजल्ट बिना फंक्शन जाने, तो ऐसे आप सॉलिड रिजल्ट नहीं बता सकते। तो इसलिए मैंने उस दिन के बाद में <laughs> उस दिन के बाद में से कांट से लिखवाना छोड़ दिया। इसमें फिर क्या लिखना स्टार्ट किया सर आपने, टीचर्स भी धीरे धीरे ग्रो करते हैं ना, हाँ, तो इसमें हम लिखते हैं वी नीड टू चेक, हमें चेक करना पड़ेगा। हम हर एक कॉम्बिनेशन को चेक करके बताएंगे भैया, ठीक है, हम एक कॉम्बिनेशन को चेक करके बताएंगे, ठीक है, कि ये क्या है। चेक करना है मतलब आप ऐसा नहीं बोल सकते सीधा सीधा। यहां आओ, अब ये वाला जो पॉइंट है दिस इज ऑल्सो, इसमें सर दो डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शंस आपको दिए गए हैं, दो डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन, एक है डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन वन और एक है डिसकॉन्टिन्यूअस फंक्शन टू। उन दोनों को आप जोड़ो, घटाओ, मल्टीप्लाई करो या डिवाइड करो।
इन सभी कॉम्बिनेशंस के बारे में हम क्या बोलते हैं? We need to check. कोई भी कंफर्म आंसर हम नहीं दे सकते। सबसे कंफर्म हम कब दे सकते हैं? या तो दोनों कॉन्टिन्यूअस हो, तब उनका मल्टीप्लीकेशन, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन, एडिशन सब कॉन्टिन्यूअस, और एक कॉन्टिन्यूअस एक डिसकॉन्टिन्यूअस तो उनका डिफरेंस और एडिशन, मतलब डिफरेंस माइनस और प्लस, सिर्फ ये क्या होता है डिसकॉन्टिन्यूअस, बाकी सबके लिए वी नीड टू चेक। क्या आप लोग तैयार हैं? हाँ है ना? क्या आप लोग तैयार हैं? आ जाइए। <clears throat> ठीक है, जैसे ये वाले एग्जाम्पल्स है, देखना फटाफट फटाफट, हाँ छोटे छोटे एग्जाम्पल लेके आया हूं, फटाफट बात करते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। जैसे सुनते जाना अब, क्या आपको अभी अभी जो लिस्ट बनाई थी उसमें बताया था हमने? यस, हेलो हेलो हेलो, नजरें एकदम स्क्रीन पर, यस एवरीबॉडी, सामने देखना। वो बोल रहा है एक्स बिलोंग्स टू आर के लिए चेक करके बताओ। सर कैसी बात कर रहे हो? This is always continuous, always continuous. Sir ये जो होता है ये डिसकॉन्टिन्यूअस एट इंटीजर्स है ना, ये बात आपको लिखवाई थी, x इक्वल्स टू आई। तो इन दोनों का जो एडिशन है, अगर आप इंटीजर की बात करोगे तो ये डिसकॉन्टिन्यूअस, ये कॉन्टिन्यूअस, और अगर आप इंटीजर की बात नहीं कर रहे तो ये भी कॉन्टिन्यूअस, ये भी कॉन्टिन्यूअस। इसके बारे में कमेंट करके बताओ, कमेंट करो, yes, like share subscribe comment सुना है ना आपने, वो करके बताओ। तो आप बोलोगे complete composition is discontinuous at integers, discontinuous at all integers. ठीक है, बिना चेक करे, हमें रूल पता है, हम उसके मुताबिक खेल रहे हैं। कितने लोग बोल सकते हैं इस बात को? हमेशा डिसकॉन्टिन्यूअस नहीं, आपको बताना पड़ेगा ना डिसकॉन्टिन्यूअस कहां है। अब मान ले मैं तुझे ये ग्राफ दूं और तू बोल देगी सर ये हमेशा डिसकॉन्टिन्यूअस है, गलत बोल रहा है ना भाई, इस पॉइंट पर तो कॉन्टिन्यूअस है, यहां पर कोई पॉइंट लेगा तो इस पर भी कॉन्टिन्यूअस है। तो जब आपको यह बोला जाता है कि कमेंट ऑन Continuity, इसका मतलब आप हमें वो वाले पॉइंट बताओ जहां पर ये डिसकॉन्टिन्यूअस होगा या जहां पर ये कॉन्टिन्यूअस होगा। तो अगर आप ऐसा लिख रहे हो तो this is discontinuous at all integers, ये सारे इंटीजर्स पे क्या होगा, डिसकॉन्टिन्यूअस। या फिर आप बोल सकते हो कॉन्टिन्यूअस एक्सेप्ट ऑल इंटीजर्स, सब जगह कॉन्टिन्यूअस है, बस इंटीजर्स को छोड़ दो। फिर अब यहां आए, जरा देखना ये वाला सवाल है ना, अब आपको एकदम नॉर्मल तरीके से बताया जा रहा है, इसलिए आप आराम से इसको कर पा रहे हो। बट ये पेपर में आ जाए ना, आधे लोग तो इसको चेक करने लग जाएंगे, हालत खराब हो जाती है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, e की पावर माइनस एक्स का ग्राफ बेटा ऐसा होता है, ठीक है, e की पावर माइनस एक्स का जो ग्राफ है ना वो ऐसा होता है, भूत बंगला भाई साहब, ठीक है, मतलब मैं ये बोलना चाह रहा हूं दिस इज ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस, ठीक है। फाइव एक्स स्क्वायर प्लस टू, ये इतना फंक्शन कैसा फंक्शन है बेटा, पॉलिनोमियल फंक्शन है, और ये भी always continuous. Sir mod of x minus three, हाँ है ना? What about mod of x minus three? Sir mod of x minus three is also always continuous. कैसे सर, कैसे? बिकॉज y बराबर x माइनस थ्री एक स्ट्रेट लाइन का ग्राफ होता है, कॉन्टिन्यूअस होता है, बिल्कुल सही। आपने बोला था अगर पूरे फंक्शन पे मॉड लगाओ तो वो कॉन्टिन्यूअस ही रहता है, ठीक है। अब ये भी ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस, ये भी ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस, ये भी ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस, इसके लिए क्या कमेंट करेंगे आप? सर हम इस पूरे फंक्शन के लिए कमेंट करेंगे this is always continuous for all x belongs to R. X की आप कोई सी भी वैल्यू ले लो सर, ये हमेशा कॉन्टिन्यूअस होगा। क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ, चेक करने की जरूरत नहीं है, बहुत सही यार, ठीक है। हाँ, आजा x बराबर जीरो पर, ध्यान सुनना। अब सर ये जो अगला एग्जांपल है ना, इसमें ये तो हमेशा कॉन्टिन्यूअस है और x बराबर जीरो पर ही बात कर रहा है और ये डिसकॉन्टिन्यूअस है। इन दोनों का प्रोडक्ट उस भोले बच्चे की तरह है, ऑप्शन में अगर कांट से हो तो वो मत टिक कराना भाई। अब यहां पर हमें चेक करना पड़ेगा, ठीक है। चेक कैसे करेंगे सर? चेक करने का एक ही तरीका है हमें हमारे पास, that is x into greatest integer of x. Sir at x equals to zero आप निकालिए लेफ्ट हैंड लिमिट, आप निकालिए राइट हैंड लिमिट और आप निकालिए फंक्शन की वैल्यू। मैंने फंक्शन की वैल्यू जीरो पर निकाली, x की जगह जीरो रखोगे ये पूरा जीरो आएगा। राइट हैंड लिमिट का मतलब है limit x approaches to zero plus, ध्यान सुनना, और ये और ये, अगर आप x को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो तो ये वाली वैल्यू जीरो की तरफ जाएगी, मल्टीप्लाइड बाय जीरो से जस्ट थोड़े से बड़े नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर, वो भी जीरो इंटू जीरो जीरो। फिर आते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट पर। लेफ्ट हैंड लिमिट का मतलब है sir limit x approaches to zero minus x into greatest integer of x. मैंने पूछा इसका जवाब क्या आएगा, बोले बहुत आसान है सर, जब आप x को जीरो की तरफ लेके जा रहे हो तो ये जीरो, जीरो माइनस मतलब minus zero point something, minus zero point zero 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 one, ऐसे नंबर्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है बेटा minus one. Minus one into zero is zero. क्या ये तीनों बराबर हैं? तो आंसर इज सर यस। क्या कमेंट करोगे इस पे? Continuous at x equals to zero. समझ में आया? एक कॉन्टिन्यूअस है, एक डिसकॉन्टिन्यूअस है, हमने चेक किया तो मुझे कॉन्टिन्यूअस पता चला। जिस जिसको कॉन्टिन्यूअस पता चल गया है फटाफट कमेंट करके बताएं, लिखकर भेजो वाई एस, जल्दी से लिखकर भेजो वाई एस, ठीक है। अगला जो है वो वापस दिखने में डरावना, जो कि आईआईटी एडवांस वाले यूज करते हैं, ठीक है, आईआईटी एडवांस वाले यूज करते हैं, ठीक है। वापस सुन लो आराम से। ये फंक्शन आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये कहीं डिसकॉन्टिन्यूअस है, ध्यान सुनना। पहले x माइनस थ्री लिया, उस पर मॉड लगाया, x माइनस थ्री कॉन्टिन्यूअस तो उसका मॉड भी कॉन्टिन्यूअस, माइनस साइन लगाया, किसी फंक्शन के आगे माइनस साइन लगाने से कॉन्टिन्यूअस डिसकॉन्टिन्यूअस थोड़ी होता है, हाँ। फिर उसमें टू और जोड़ दिया, अभी भी कॉन्टिन्यूअस, फिर वापस मॉड लगा दिया तो ये अभी भी कॉन्टिन्यूअस। तो ये जो ग्राफ है ना, ये एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन पर मॉड लगा लगा कर बना है, तो this is always C.
And here C stands for continuous. अब जिसको ये बात सी वाली नहीं समझ में आए तो वो कोई बात नहीं। <laughs> चलिए, tan inverse of x sir आपने बताया था ऑलवेज सी है, ठीक है सर। माइनस टाइम्स ये वापस क्वाड्रेटिक एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, उस पर मॉड लगाया है, दिस इज ऑलवेज सी। वो पूछ रहा है कि भैया एट इन तीन points पे सर ये जो आपने फंक्शन बनाया ना, दिस इज ऑलवेज सी, ये हमेशा कॉन्टिन्यूअस है। कितने लोगों को बात समझ में आई है ना? समझे कि नहीं समझे? ये कौन है भाई वी नीड टू चेक वाला? इसमें कहां पे चेक करना है? सारे कॉन्टिन्यूअस है, दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस का एडिशन कॉन्टिन्यूअस, डिफरेंस वो भी कॉन्टिन्यूअस। मेरे ख्याल से बात समझ में आती है, बिंदास कोई तरीका सर यही है। ध्यान सुनना, <clears throat> for composite function, composite function का मतलब होता है बेटा जी एक फंक्शन के अंदर जब दूसरा फंक्शन टिका दिया जाए। जैसे कि आपका ध्यान मैं इस बात की ओर ले जाना चाहूंगा, यहां देखो, बाकी जो लिखी हुई बातें हैं उनकी तरफ मत देखो, मैं ही लिख के लाया हूं। इसमें आप हमेशा चेक करेंगे, इसमें आप हमेशा चेक करेंगे, एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन पटक दिया जाए ना। अब मैं सारे कंपोजिशन लाया हूं, बाहर वाला कॉन्टिन्यूअस अंदर वाला कॉन्टिन्यूअस चेक करना पड़ेगा। हाँ, बाहर वाला कॉन्टिन्यूअस अंदर वाला कॉन्टिन्यूअस। कुछ किताबें ऐसा लिख देती है, पता नहीं किस होश में थी, कॉन्टिन्यूअस के अंदर कॉन्टिन्यूअस, बोले जवाब हमेशा कॉन्टिन्यूअस। अभी एग्जांपल बताऊंगा, टेंशन नहीं लेने का, है ना। अभी ये कौन है यार बीच में, हैप्पी बर्थडे सचिन सर। भाई साहब देखो इस कमरे में पहले ही गर्मी हो रखी है, ठीक है, एक्सटर्नल गर्मी सही जा सकती है, बट ये जो तुम ये कर रहे हो ना, इससे क्या है, अंदरूनी गर्मी पैदा हो जाएगी। फिर फिर कुछ नहीं, <laughs> फिर पता नहीं, पता नहीं जी कैसे कैसे पढ़ाता है, अचानक से ही थैंक यू वाली स्लाइड पे आता है, समझे? वो गर्मी पैदा होती कुछ नहीं, टीचर फिर इस स्लाइड की तरफ भागता है, पता नहीं जी कैसे कैसे पढ़ाता है, अचानक से थैंक यू वाली स्लाइड पे आ जाता है। हाँ, अगर आप चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप चाहते हैं पूरा पढ़ना, अरे भाई तो फिर साथ दें, ठीक है। हाँ, मैं आपको क्या समझा रहा था, वापस आ जाओ। <clears throat> कंपोजिशन की बात कर रहा था, ठीक है। कंपोजिशन वाली बात क्या थी कि जब आपको एक फंक्शन के अंदर दूसरा फंक्शन लिखा हुआ दिखाई दी, जैसे मैंने यहां पर दिया, ध्यान सुनना, एफ एक्स के अंदर जी एक्स, तो आप हमेशा क्या करेंगे, for every possible combination you should check. क्या करना चाहिए आपको, always check, no direct result.
कोई डायरेक्ट रिजल्ट आपको नहीं लिखना चाहिए, समझ में आया? हाँ, मैंने अभी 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 हाँ अभी आपको बताया था कि बाहर कॉन्टिन्यूअस अंदर कॉन्टिन्यूअस हो तो बहुत सारी किताबें ऐसा लिख देती है कि ये कंपोजिशन कॉन्टिन्यूअस होती है, ये गलत बात है। जैसे एग्जांपल ये रहा, मैंने आपको एक फंक्शन दिया जी एक्स बराबर एक्स माइनस वन, है ना, एफ एक्स बराबर सिग्नम ऑफ एक्स, है ना। मैं आपसे एक छोटी सी चीज पूछूंगा, ध्यान सुनना। जी एक्स जो है वो एक्स माइनस वन है, है ना? क्या आप ये बोल सकते हो this is continuous at x equals to one? Sir ये तो हमेशा कॉन्टिन्यूअस होता है, स्ट्रेट लाइन का ग्राफ है। मैंने कहा बहुत बढ़िया। फिर f x signum of x को देखते ही एक बच्चा चिल्ला पड़ा कि सर डिसकॉन्टिन्यूअस। मैंने कहा ऐसे किसी फंक्शन के बारे में नहीं बोलते हैं भैया कॉन्टिन्यूअस या डिसकॉन्टिन्यूअस। जब आप बोलते हो तो साथ में पॉइंट भी मेंशन करो। तो अगर आप इसको डिसकॉन्टिन्यूअस बोलोगे तो आप बगल में लिखोगे एक्स बराबर जीरो पर। बट मैं एक बात लिख रहा हूं, आप मुझे बताइएगा कि वो सही है कि गलत। This is continuous at x equals to one. हाँ, सिग्नम ऑफ एक्स का जो ग्राफ है वो जीरो पर जाकर टूटता है। अगर मैं वन के ऊपर बात करूं तो सर वन के ऊपर नहीं टूटता है। तो मैं आपको यह बोल रहा हूं कि x बराबर वन पर सिग्नम ऑफ x नहीं टूटता, हाँ है ना। अब ये दोनों कॉन्टिन्यूअस है, इनका कंपोजिशन बना, इनका कंपोजिशन बना, मतलब एफ एक्स के अंदर जी एक्स रख दे, मतलब सिग्नम के अंदर एक्स माइनस वन रख दे, तो signum of x minus one. अब ये जो है ये x equals to at x equals to one, ये डिसकॉन्टिन्यूअस है। कैसे सर डिसकॉन्टिन्यूअस कैसे है? डिसकॉन्टिन्यूअस कैसे है? x की वैल्यू वन से बड़ी लोगे ये हमेशा प्लस वन आएगा, x की वैल्यू वन लोगे ये जीरो आएगा, x की वैल्यू वन से छोटी लोगे ये माइनस वन आएगा। अब की बार ये वन पर टूट रहा है। तो दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस का कंपोजिशन डिसकॉन्टिन्यूअस होता है, इसीलिए क्या लिखा गया, ऑलवेज चेक। बट फिर भी कुछ किताबें ऐसी बातें लिखती है तो वो तो बात सिंपल सी है। अगर आप चाहते हो कि ये पूरा कंपोजिशन कॉन्टिन्यूअस आए, या कब आएगा, जब आप इसमें x बराबर a रखोगे, जिसपे जी ए क्या होगा, कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए। फिर f जो है वो उस a पर कॉन्टिन्यूअस नहीं, वो अंदर जो इसके क्या बनेगा, जी ऑफ ए, उस पे कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, उस पे कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, है ना, समझ में आया? तो ये बात क्या बोल रही है कि x इक्वल्स टू ए पर अगर जी एक्स कॉन्टिन्यूअस है एंड एफ एक्स जो है वो जी ऑफ ए पर कॉन्टिन्यूअस है। जी ऑफ ए कहां से आ गया सर पिक्चर में? आप इसमें x की जगह a रखोगे, f के अंदर क्या बन जाएगा, जी ऑफ ए। तो फंक्शन के लिए f के लिए इनपुट कौन है, जी ऑफ ए। तो f of g of a वो कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, तब जाकर ये पूरी कंपोजिशन कॉन्टिन्यूअस होती है। अदरवाइज सर हमने क्या कहा, हम तो जब भी कोई कंपोजिट फंक्शन आएगा हमने तो ये वाली बात याद कर ली कि हम तो हमेशा चेक करेंगे। जैसे ये देख लो, बाहर वाला ग्रेटेस्ट इंटीजर है, बाहर वाला जो फंक्शन है वो जी I F है, और अंदर वाला जो है वो that is F P F है, फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन है। सर आप सभी को पता होगा कि इसकी वैल्यू जीरो होती है, ठीक है। अब fractional part function is discontinuous at integers, greatest integer function is also discontinuous at integers. इन दोनों का जो कंपोजिशन है वो आया zero, this is always continuous, constant function है ना। तो दो डिसकंटिन्यूअस फंक्शन का कंपोजिशन भी कैसा आ सकता है, हमेशा कॉन्टिन्यूअस, हाँ है ना, ठीक है, समझ में आई ये बात। तो हम सिर्फ इस बात को ध्यान रखेंगे, हम तो अलग से चेक करेंगे भैया, बाकी सब टेंशन नहीं लेंगे। चेक करने का मतलब left hand limit, right hand limit सब निकालो। अब आते हैं सबसे मेन मुद्दे पर, दैट इज सस्पिशियस पॉइंट। वैसे तो मैक्सिमम क्वेश्चंस में या 70% क्वेश्चंस में आप ये बोल दोगे कि जब आपके सामने एक फंक्शन दिया जाएगा तो वो बोलेगा कि इस पॉइंट, इस पॉइंट, इस पॉइंट और इस पॉइंट पे मुझे CONTINUITY चेक करके बता, ठीक है, इस पॉइंट, इस पॉइंट, इस पॉइंट और इस पॉइंट पे CONTINUITY चेक करके बता। बट सर कई कई बार है ना फंक्शन सीधा ही खुला छोड़ देता है वो हवा में और एक Interval दे देगा जीरो से लेके टू तक, जीरो से लेके थ्री तक। कमेंट ऑन या find number of points of discontinuity, ऐसा एक सवाल आता है, number of points of discontinuity, number of points of discontinuity. Sir जैसे ही आपने कोई भी Interval दिया, चाहे छोटे से छोटा चाहे बड़े से बड़ा, इसमें कितने नंबर्स आ रहे हैं सर? इस Interval में इनफाइनाइट नंबर्स आ रहे हैं। अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन कौन से points पे मुझे CONTINUITY चेक करनी चाहिए? ठीक है, इसमें तो बहुत सारे पॉइंट आगे, सब पे चेक करने बैठेंगे क्या? सर हम तो निपट जाएंगे, है ना। तो इसीलिए आपको बताया जा रहा है सस्पिशियस पॉइंट। सस्पिशियस मतलब संदिग्ध पॉइंट, जहां पर आपको उन पर CONTINUITY चेक करनी चाहिए। अगर कोई डिसकंटिन्यूटी वाला पॉइंट होगा तो इनमें से निकल आएगा, अदरवाइज नहीं होगा। क्या मेरी बात समझ गए? क्या मेरी बात समझ गए कि नहीं समझे? सीधी बताना ईमानदारी से। चलिए सर, पहली चीज क्या है, where definition of function changes, कहां कहां पे आपको CONTINUITY चेक करनी है। डेफिनेशन ऑफ फंक्शन चेंजेस मतलब अभी जितने सवाल आप करके आए हो, जैसे मान लो ये लिख दिया for x greater than equal to one, फिर आपको सर एक डेफिनेशन और दी गई for x less than one, समझ में आया? तो जैसे ही आपको ये फंक्शन दिया तो यहां से समझ में आ गया at x equal to one function की परिभाषा बदल रही है। कितने लोगों को ये बात समझ में आती है? हाँ, x बराबर वन पे सर फंक्शन की परिभाषा बदल रही है, कभी कभी ये है कभी कभी ये है, तो आपको x बराबर वन पे चेक करना पड़ेगा, आया ना? ये बात समझ में आई? ये हुआ पहला पॉइंट। इन केस ऑफ, ये इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट आ जाए। ये करली ब्रैकेट फ्रैक्शनल पार्ट है और ये ग्रेटेस्ट इंटीजर है, ये सिग्नम है और ये मॉडुलस है। तो जब फंक्शन पर ग्रेटेस्ट इंटीजर और फ्रैक्शनल पार्ट लग जाए, वेयर ध्यान रखना कहां पर चेक करना है, where fx becomes integer, where fx becomes integer. इस बात को कुछ लोग समझ नहीं पाते हैं, ठीक है। जैसे मान लो मैंने एक एग्जांपल दिया आपको, greatest integer of cos x, ध्यान सुनना, मैंने इसकी CONTINUITY के बारे में आपको कमेंट करने के लिए बोला या points ऑफ Discontinuity निकालने के लिए बोले जीरो से लेके टू पाई में। अब इस बात को बहुत सारे बच्चे ये सोचते हैं कि जहां पर हम जब x integer रखेंगे, नहीं जी, फंक्शन जो आपने ये ब्रैकेट लगाया है ना, इसके अंदर जो लिखा हुआ है वो कब इंटीजर हो रहा है वो वाले points चेक करें। Fx जो अंदर लिखा हुआ जो फंक्शन है वो कब इंटीजर हो रहा है वो आप चेक करें। समझे कि नहीं समझे? ठीक है, मतलब सर यहां पर हमें क्या चेक करना है, अब इसके लिए हमें क्या चेक करना है, where cos x becomes integer, where cos x becomes integer. इस Interval में कौन कौन से ऐसे points हैं जहां पर cos x integer बनेगा? तो सर एक तो है x बराबर जीरो, पाई और टू पाई, ये तीन वैल्यूज है और ये खुद इंटीजर नहीं है, देख लो ये एक इंटीजर है, बाकी दोनों इरेशनल है। तो अंदर जो लिखा हुआ होता है उसको चेक करना होता है कि वो इंटीजर कब बन रहा है, उन्हीं points पे चेक करना है। तो जीरो पाई और टू पाई पे हम चेक करेंगे, जीरो पाई और टू पाई पर, ठीक है। हाँ पाई बाई टू भी आ जाएगा, सॉरी पाई बाई टू और थ्री पाई बाई टू भी, बिल्कुल सही, क्योंकि उस पर भी ये इंटीजर बनता है, ठीक है। हाँ है ना, क्या मेरी बात समझ गए? कितने लोगों को बात समझ में आती है, सही सी बताओ यार। ये कौन है? I am from NEET. Ramesh Yadav ji बोल रहे हैं सोनाली को I love you. ठीक है बेटा, जैसे ही ये अगस्त वाला महीना पास आने लगता है तो सोनाली बेटा आपके एक भाई है रमेश यादव जी, वो आपसे बड़ा प्यार करते हैं और ऐसा प्यार भाई बहन का कहाँ पर इतने खुले में दिखने को मिलता है भाई। सभी अपनी बहनों से प्यार करते हैं सभी भाई, बट कोई ऐसे एक्सप्रेस नहीं करता है, ठीक है। हाँ, बट वो यहाँ लिख रहे हैं तो जो भी सोनाली बेटा जी हैं मैं आप तक पहुँचा दूँ, रमेश जी हैं वो आपसे बहुत प्यार करते हैं और वो <clears throat> आपको आने वाली रक्षाबंधन जो होगी उसमें आपके लिए भिजवाएंगे राखी, नहीं सॉरी आपको भिजवानी है, वो आपके लिए गिफ्ट भिजवाएंगे, ठीक है, बहुत जोरदार ऑब्वियसली, ठीक है। हाँ राखी बांधनी है और आप जो भी आपका गिफ्ट है वो आप डिमांड करके लिख सकती हैं। आईफोन थर्टीन प्रो चाहिए या फिर आपको रमेश जैसा ब्रो चाहिए, ऑब्वियसली। बाकी लोग सामने देखो, ये ठीक है। नाउ जब सिग्नम या मॉड के अंदर फंक्शन फंसा हो तो वेयर एफ एक्स changes its sign, where fx becomes zero. आप ऐसे समझो, जहां पर अंदर वाली चीज जो है वो जीरो बन जाए, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव पर ये वैल्यू बदलता है ना, <laughs> पॉजिटिव नेगेटिव वैल्यू पर ये वैल्यू बदलता है। तो आप ये देखो कि अंदर वाली चीज जीरो कब है, अंदर वाली चीज जो है वो जीरो कब है। समझ गए कि नहीं समझे? ठीक है, आ जाइए सर। किसी भी डिनोमिनेटर में जहां पर डिनोमिनेटर टेंड्स टू जीरो, बहुत सही, ठीक है। अगला पॉइंट जो है, जहां पर डिनोमिनेटर अगर किसी फंक्शन का आपको दिखाई दे रहा है जहां पर वो डिनोमिनेटर जीरो की तरफ जाने की कोशिश करें, ऑब्वियसली उन पे तो नॉट डिफाइंड, मतलब उन पे तो डिसकंटिन्यूअस होगा ही होगा। At the end points of the interval और द डोमेन, मान लो आपको जो Interval है वो ऐसे दे रखा है कि जीरो से लेके सिक्स, जीरो से लेके सिक्स क्लोज। अब एक बार बताओ, अब साथ साथ में आपको सस्पिशियस पॉइंट की कैटेगरी में end points of the interval भी आ गए। अब यहां पर बताओ मुझे किस पे चेक करोगे, एट x इक्वल्स टू जीरो या फिर एट x इक्वल्स टू सिक्स या दोनों? सर इस पे नो नीड। क्यों नो नीड? क्योंकि उस पे ओपन ब्रैकेट है। एंड पॉइंट तो आपको उठाने ही उठाने हैं Interval के, बट वो डोमेन में भी तो होनी चाहिए। जीरो पे उसने पहले ही ओपन ब्रैकेट लगा दिया, मतलब वहां पर आपको चेक करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हम इस पे चेक करेंगे। समझ गए? जीरो पर क्यों मैंने चेक नहीं करना है, क्योंकि जीरो पर क्या है, ओपन ब्रैकेट। अगर यहां पर क्लोज होता तो मैं जीरो और सिक्स दोनों पर चेक करता। किस बात के चेक करने की बात कर रहा हूं? सस्पिशियस points की बात कर रहा हूं, जहां पर हम Continuity चेक करते हैं। नहीं जी, जीरो पर नहीं चेक होगी, उसने पहले ही ओपन लगा दिया, पहले ही ओपन लगा दिया मतलब वो जीरो की बात कर ही नहीं रहा है। और जब वो जीरो की बात कर ही नहीं रहा है तो फिर क्यों कंट्रोल, उसको क्यों चेक कर रहे हो? मैं आपको बोलूं एक फंक्शन दूं, उसकी Continuity चेक करो माइनस हाफ से लेके टू के बीच में, आप जबरदस्ती माइनस हाफ पे उसकी Continuity चेक करने पर लगे हुए हो। माइनस हाफ पे Continuity तब चेक होती जब यहां पर क्लोज ब्रैकेट होता, तब मैं जरूर चेक करता, कोई दिक्कत नहीं है दोनों पर। समझ पा रहे हो? कितने लोगों को बात समझ में आई? हाँ है ना? ओनली ऑन सिक्स, क्योंकि सिक्स ही उसकी डोमेन में है, वहीं चेक करना, वही Interval का पार्ट है, जीरो तो है ही नहीं Interval का पार्ट। तो जब उसने कोई एक्स दिया ही नहीं, आप उससे ऐसे तो फिर तुम बोल दोगे सर एक्स बराबर माइनस वन पे भी चेक करो। मैंने पूछा क्यों, बोले वो भी इस Interval में नहीं है, तो जो इस Interval में है ही नहीं उस पर क्यों चेक करना। समझ गए? तो इस बात का ध्यान रखिएगा प्लीज। अब सबसे इंपॉर्टेंट और मजेदार सवाल, हाँ ये आप बोल सकते हो jee advanced फॉर्मेट का है, बिल्कुल सही, मतलब मजेदार सवाल है। पहले आप मुझे बताओ कितने इसके ससी ससीस बोल रहा हूं, सस्पिशियस points हैं।
कितने points आपको दिखाई दे रहे हैं जहां पर आपको function की जो है वो CONTINUITY चेक करनी चाहिए, ठीक है। पहले ही बोल दे रहा हूं भैया, ये जो ब्रैकेट लगा हुआ है ना, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर वाला है। This is nothing but nothing but अरे nothing but greatest integer function. और ये जो लंबी लाइन है ये मॉड है। हाँ सर एसी चला लो। हाँ बेटा एसी अभी आई है लाइट, अभी चला रहा हूं। हाँ आ जा जल्दी से एक बार काउंट करो। सस्पिशियस पॉइंट का जवाब आने लगा, एक लिख रहा है टू, एक लिख रहा है थ्री। भाई साहब गजब कर दिया तुमने। और मुझे इस बात का अच्छे अच्छे अंदाजा हो गया कि मुझे फटाफट पी वाई क्यूज करा के निकल लेना चाहिए था। मैंने ये सवाल फिर तुम्हें गलती है ना, सस्पिशियस points वगैरह ये कोई नहीं पढ़ाता है भाई, इतनी डिटेलिंग में कोई नहीं जाता है। थोड़ा सोच तो लेते यार। थ्री वन टू सब गलत जवाब है, अब और सोचो, मजा नहीं, मजा किरकिरा कर दिया तुमने एकदम यार। हाँ, और वो सस्पिशियस points हैं कौन कौन से वो बताओ। अच्छा तुम्हें तीन दिखाई दे रहे हैं सर, एक तो end points of the interval और एक जहां पर डेफिनेशन बदल रही है। बहुत बढ़िया, बस बोलते हैं ना भगवान ने एकदम लिमिटेड दे के भेजा था और हमने लिमिटेड ही यूज किया। तो भाई साहब ये बीच वाले पॉइंट के खेलने के लिए लिखवाए थे, function चेंज और एंड points ऑफ द, ये बीच वाले, ये ये ग्रेटेस्ट इंटीजर या मॉड वहां पे आता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। गजब भैया गजब। ध्यान सुनना, सस्पिशियस points लिख रहा हूं, पहले ही बोल दे रहा हूं, ध्यान रखिएगा प्लीज। जहां पर आपको CONTINUITY चेक करनी चाहिए, पहली चीज x बराबर वन, फिर आप बोल सकते हो x बराबर जीरो एंड टू। रीजन लिखता जा रहा हूं, ध्यान सुनना। These are end points of interval, दोनों पर क्लोज ब्रैकेट है, एंड points. यहां पर function की डेफिनेशन चेंज हो रही है, ठीक है। हम्म फिर cos पाई x को पकड़ के लाइए please, greatest integer of cos pi x। अब आप ये देखो कि इसके अंदर वाला ये इंटीजर कब बनता है, cos पाई x इंटीजर कब हो जाएगा। और ये वन से छोटे के लिए है, मतलब जीरो और वन दो ही वैल्यूज ले सकते हो आप। तो आप यहां पर समझ में आ गया, यहां पर x बराबर जीरो भी चलेगा सर, और जीरो ऑलरेडी काउंट हो चुका है, वेरी गुड। और सर वन पर भी ये अंदर वाला इंटीजर बन जाएगा तो भी ठीक है। बस फिर समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? एक तो वन हो गया और एक जीरो हो गया, ठीक है।
एक वन और एक जीरो जो ऑलरेडी काउंट हो चुका है। फिर मैं आया मॉडुलस पर, टू एक्स माइनस थ्री का मॉड, अंदर वाली चीज आपने बताई थी मॉड आ जाए ना, अंदर वाली चीज आपने बताई थी जहां पर जीरो होती है, तो मैंने अंदर वाली चीज को जीरो किया, अंदर वाला फंक्शन है टू एक्स माइनस थ्री, यहां से एक्स की वैल्यू आ गई थ्री बाई टू। एक सस्पिशियस पॉइंट ये रहा, दो ये रहे, एक ये रहा। और सुनो अभी, और सुनो, पूरा दिमाग लगेगा, ध्यान रखना। अच्छा यहां पर एक रह गया, बिल्कुल सही, अभी किसी ने बोला, very good very good, half also, बहुत सही। यहां पर जो x की वैल्यू जीरो वन और ये रहा हाफ, क्योंकि जब आप x की वैल्यू हाफ रखोगे तो ये बनेगा cos pi by two और cos pi by two zero होता है, इंटीजर होता है। वेरी गुड यार, ठीक है। तो कितने हो गए सर? तीन, चार और एक पांच। अभी और सुनो, ग्रेटेस्ट इंटीजर वाला एक पार्ट और है, एक्स स्क्वायर माइनस टू। इसमें आपने हमें क्या बताया, जहां पर अंदर वाली चीज इंटीजर बने, जहां पर एक्स स्क्वायर माइनस टू क्या बन जाएगा, इंटीजर। अच्छा ये वाली डेफिनेशन आपको तब लेनी है जब x की वैल्यू वन या वन, मतलब वन से बड़ी हो, तो इक्वालिटी होल्ड नहीं कर रही, वन से बड़ी और टू या टू से छोटी, ऐसी कौन कौन सी x की वैल्यूज है जिस पर ये इंटीजर बनेगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि आप इसमें कौन कौन सी इंटीजर वैल्यू रख सकते हो, मैं ये पूछ रहा हूं ये इंटीजर कब कब बनेगा। ध्यान सुनना, हाँ लिखते ही जवाब सबके अभी चमक जाएगा। सर ये इंटीजर बनेगा एट, ये पूरा इंटीजर बनेगा at x equals to root two and root three. हाँ आप टू भी ले सकते हैं, रूट टू रूट थ्री। कैसे? जब आप x की वैल्यू रूट टू रखोगे तो रूट टू का square two, two minus two zero, अंदर वाला इंटीजर बना कि नहीं उस फंक्शन को पकड़। हाँ वेरी गुड। और कौन सा x है सर? रूट थ्री रखोगे, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, थ्री माइनस टू। एक बच्चा अभी भी सर खुजा रहा है, बोले सर आपने जो x रखे हैं वो तो इंटीजर है ही नहीं। मैंने कहा तू अभी भी बात गलत सोच रहा है बेटा, मैं जो x रख रहा हूं वो इंटीजर नहीं चेक करने हैं, अंदर वाला जो फंक्शन है वो कब इंटीजर बनेगा, कौन कौन सी x की वैल्यूज के लिए, उन x को हम सस्पिशियस points बोलते हैं। समझ गए? तो हमारे पास रूट टू, रूट थ्री और टू। तो फाइनली अगर मैं आपसे पूछूं कितने आए सस्पिशियस पॉइंट सारा मिलाने के बाद में, तो शुरू हो जाओ, जीरो वन टू, ठीक है, हाफ, रूट टू और रूट थ्री, है ना, तीन और तीन छह, और तो कोई नहीं है।
और एक और है थ्री बाई टू, है ना। तो total number of suspicious points कितने हो जाएंगे सिर्फ अगर मैं आपसे पूछूं तो आपका जवाब होगा sir seven suspicious points are there. समझ में आया? अब जो लोग दो या तीन बोल के निकल गए थे, <laughs> भाई साहब गड़बड़ कर दी ना आपने। अब उसने पूछा number of points of discontinuity, इसीलिए मैंने बोला मजेदार सवाल है, ठीक है, इसीलिए मैंने बोला मजेदार सवाल है। क्यों? क्योंकि अभी तो आपने सिर्फ सस्पिशियस पॉइंट काउंट किए हैं, इनमें से किस किस पर वो कॉन्टिन्यूअस है और किस किस पे नहीं है वो चेक करना होगा। जैसे कि एक दो पर चेक करके दिखा देता हूं, एक या दो पर, जैसे रूट टू पर चेक कर लेते हैं, ठीक है। एक काम कर, इसी का ही कॉपी कर लिया, ध्यान सुनना मेरी बात, यहां आ जाओ, ठीक है, हम्म, घबराए नहीं। हाँ ये सारा मैंने लिख लिया है, मतलब ये स्लाइड कॉपी की है तो टेंशन ना ले। अब किसी एक पर मैं चेक करके दिखा दे रहा हूं भाई, या एक या दो पर, बाकी तुम्हें खुद जिम्मेवारी लेनी पड़ेगी, ठीक है। जैसे मान लो रूट टू की बात करता हूं, कितने लोग बता सकते हैं जरा बताना, आप कितने लोग मुझे चेक करके बता सकते हैं, कितने लोग मुझे चेक करके बता सकते हैं कि हाँ sir at x equals to root two मुझे इसकी CONTINUITY चेक करनी है, टू नहीं सिर्फ रूट टू। अब ध्यान सुनना, इसी चीज को आपको सीखना है और इस फॉर्मेट पे jee advanced में सवाल आए हैं। अभी आप ये सवाल कर लोगे तो jee advanced वाला सवाल हल्का लगेगा, अभी मैं आता हूं उन सवालों पे, समझ में आया? <clears throat> अब रूट टू पे चेक करने के लिए क्या करना होगा, पहले तो ये बताओ रूट टू जो है वो इस वैरायटी में लाई करता है, तो जो फंक्शन की डेफिनेशन इस्तेमाल होगी वो ये वाली होगी, टू एक्स माइनस थ्री और greatest integer of x square minus two, ठीक है। मैंने बोला इस पे लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल, L H L. L H L का मतलब है रूट टू से थोड़ी सी छोटी वैल्यू। फिर मैंने बोला इस पे राइट हैंड लिमिट निकाल, इस पूरे में आप रूट टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू पुट करो और इस पे तू फंक्शन की वैल्यू निकाल, फंक्शन की value at root two, f of root two कितना आ रहा है दिख रहा है, रूट टू का square two, two minus two zero, greatest integer of zero is zero, zero into something is zero, ठीक है। तो ये तो ये हुआ। अब मैं रूट टू से थोड़ी सी छोटी वैल्यू, तो आप देख सकते हो जब आप रूट टू से छोटी वैल्यू रख रहे हो तो इसका जो स्क्वायर होगा वो टू से छोटा होगा, समझ, ऐसे इसको आप इमेजिन कर सकते हो, ध्यान सुनना, रूट टू से थोड़ी सी छोटी वैल्यू यहां रख रहे हो, इसका जो स्क्वायर होगा वो टू से थोड़ा छोटा होगा, क्योंकि अगर आपने x रूट टू से छोटा लिया है तो स्क्वायर उसका टू से छोटा, तो ये टू से छोटा मतलब 1.9 माइनस टू, तो ये वाली जो वैल्यू लिखी हुई है सर ये लगभग जीरो बट नेगेटिव, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर आएगा, ये वाली वैल्यू बन जाएगी माइनस वन। और जब आप यहां रखोगे तो ये बन जाएगा two root two minus three का मॉड। ठीक है, मैं आपको लेफ्ट हैंड लिमिट बता रहा हूं जी। ये बताओ इन दोनों में से पॉजिटिव, इन दोनों में से बड़ा कौन होता है, टू रूट टू और थ्री में से? सर टू रूट टू ही होता है, तो मतलब ये लिखा हुआ है two root two minus three into minus one, तो ये पूरी वैल्यू आ रही है three minus two root two. Sir right left hand limit ये है, फंक्शन की वैल्यू ये है, तो पहले ही दिखाई दे रहा है दिस इज डिसकंटिन्यूअस, आया ना। एक और देख लो, ये चेक करना आना चाहिए वाला एनालिसिस। रूट टू से बड़ी वैल्यू निकला चाह रहे हो आप, रूट टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, तो इसका जो स्क्वायर है, मतलब रूट टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू का स्क्वायर ऑब्वियसली टू से थोड़ा सा बड़ा होगा, टू प्लस मतलब समझ पा रहे हो ना, टू से थोड़ा सा बड़ा, उसमें से अगर आपने टू सब्ट्रैक्ट किया तो this is zero point something का ग्रेटेस्ट इंटीजर, तो ये वाली जो वैल्यू है ये आ जाएगी जीरो, और सर ये again two root two minus three का मॉड। ठीक है, तो आप देख सकते हो आप x equals to root two पे फंक्शन को क्या बोलेंगे मुझे ये बताओ। ये हमारे पास लेफ्ट हैंड लिमिट है, ये इसकी राइट हैंड लिमिट है, और ये फंक्शन की वैल्यू है। जल्दी से कमेंट करके बताइए क्या बोलोगे। Sir this is called as discontinuous, इसको हम डिसकंटिन्यूअस बोलेंगे, है ना। ठीक है, कहां पर प्रिंटिंग मिस्टेक, कहां पर पीएम, कहां कर दिया मैंने प्रिंटिंग मिस्टेक? जीडीबीडी, हाँ वही पूछ रहा हूं, अगर कहीं पे जीडीबीडी हो तो जल्दी बताओ। अच्छा <laughs> जीडीबीडी इसमें ना ये टू रूट टू और थ्री में से कौन बड़ा होता है? सॉरी टू रूट टू और थ्री में से ऑब्वियसली सर थ्री बड़ा होता है, तो यहां पर एक नेगेटिव साइन और आएगा, तो ये वाली जो वैल्यू है ये समझ में आया, ये नेगेटिव साइन के साथ ओपन होगा, तो ये हो जाएगा हमारे पास two root two minus three, यही हमारा आंसर है। और सर इसको तो चाहे कुछ भी कर लो तो यही रहेगा। अब ठीक है क्या, जरा देखना, हाँ थ्री बड़ा है, बिल्कुल सही, आप सही बोल रहे हैं, ये बड़ा है ये छोटा है, इसका स्क्वायर एट इसका स्क्वायर नाइन। जल्दीबाजी <laughs> मैं चेक कर रहा था, आप लोग प्रिंटिंग मिस्टेक पकड़ सकते हो नहीं, ठीक है। तो आप इस पर डिसकंटिन्यूअस बोलोगे, बाकी ऐसे बहुत सारे हैं जिस पे आपको खुद चेक करना पड़ेगा भैया, चेक कर लोगे, आया ना। ऐसी left hand limit right hand limit calculate करनी होती है। एक और कोई भी पॉइंट बोलो उस पर चेक करते हैं। अब इस पे चलते चलो, कॉस एक एक्स बराबर हाफ पे चेक कर लेते हैं। हाँ ऐसे सवाल आए हैं jee advanced में, अभी उस पे चलते हैं क्योंकि वहां पर नीचे टैग लिखा हुआ दिखेगा ना, तब तुम्हें थोड़ी सी तसल्ली हो जाएगी। चलिए चलो x इक्वल्स टू हाफ पर फटाफट चेक करें। हाँ sir, x equals to half पर मुझे फंक्शन की वैल्यू बताओ, what is f of half? Sir जब आप हाफ रखोगे ये बनेगा cos pi by two, cos pi by two होता है जीरो, जीरो का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं f of half plus, half से थोड़े से बड़े पर, तो ध्यान सुनना, तो ये क्या बनेगा सर? ये आप ऐसे बोल सकते हो, ये बनेगा कॉस, अगर आप यहां पर हाफ से थोड़ा बड़ा रख रहे हो तो ये बन जाएगा पाई बाय टू से थोड़ा सा बड़ा। एक बात बता, कॉस के अंदर पाई बाय टू से थोड़ा सा बड़ा वैल्यू कौन सा क्वाड्रेंट है पाई बाय टू से थोड़ा सा बड़ा? सर सेकंड क्वाड्रेंट, मतलब ये वाली जो वैल्यू है this is approximately zero but negative, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली जीरो बट नेगेटिव। मेरे ख्याल से आप सभी ने कॉस एक्स का ग्राफ देखा है। पाई बाय टू से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू पर क्या वैल्यू आती है सर? लगभग तो जीरो आती है बट होती है नेगेटिव। तो ऐसा कोई भी नंबर जो लगभग जीरो हो बट उसकी वैल्यू नेगेटिव आए तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस वन होता है कि नहीं? बिल्कुल सही, सेकंड क्वाड्रेंट में वैल्यू नेगेटिव, बिल्कुल सही। अब मेरी बात ध्यान सुनना, ये आपने निकाली लेफ्ट हैंड लिमिट, अब निकालो राइट हैंड लिमिट। वैसे हमारा काम हो चुका है, डिसकंटिन्यूअस है सर फंक्शन। हाफ से थोड़ी सी छोटी वैल्यू, तो ये अंदर बनेगा सर पाई बाय टू से थोड़ी सी छोटी वैल्यू। अब की बार लगभग पाई बाय टू से थोड़ा सा छोटा, मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही हो, तो वैल्यू इज लगभग जीरो बट पॉजिटिव, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है बेटा जीरो। तो left hand limit, right hand limit, sorry function की value, right hand limit and left hand limit. तो आप क्या बोलोगे, इस पे भी ये डिसकंटिन्यूअस है, इस पे भी ये क्या है, डिसकंटिन्यूअस। तो भैया हाफ और रूट टू पर मैंने चेक करके दिखा दी, root three, three by two, half, two, sorry zero, one और टू, इस पे आप खुद चेक करेंगे। कितने लोगों को बात समझ में आती है? है ना? वैसे आप ये बोल सकते हो कि जहां पर इसमें चेक करने की जरूरत थी नहीं, ठीक है, जहां पर इसमें वैसे चेक कर लेना चाहिए, चेक कर लो, ठीक है, चेक करोगे बचत में रहोगे, क्योंकि मैं ऐसा बोल दूंगा कि जब जब ये अंदर वाला इंटीजर होगा तब तब ये डिसकंटिन्यूअस होता है, दिस स्टेटमेंट इज फॉल्स। अभी आगे चलकर एग्जांपल पता चलेगा, ठीक है, क्रिस्टल क्लियर है एकदम, बिल्कुल सही, ठीक है। तो मैंने सिर्फ सस्पिशियस पॉइंट लिखवाए हैं, समझ में आया? देयर इज डिफरेंस। कितने लोगों को मेरी बात समझ में आती है? देयर इज डिफरेंस। मैं आपसे पूछूं नंबर ऑफ सस्पिशियस points, आपने बोल दिए सात। मैं पूछूं number of points of discontinuity, आप मुंह उठाकर बोल दो सात, आपने चेक थोड़ी किया है। सस्पिशियस पॉइंट मतलब हम सिर्फ इन पे चेक करेंगे, जीरो से लेके टू वाले Interval में लाखों करोड़ों points आते हैं, सब पे नहीं चेक करेंगे सर, इन सात पे चेक करेंगे। इनमें से जिस जिस पे कॉन्टिन्यूअस डिसकंटिन्यूअस होगा उस हिसाब से जवाब देंगे। क्या मेरी बात समझ में आई?
है ना? हाँ ब्रेक देंगे बेटा, अभी टेंशन ना लो। आ गई? किस किस को बात समझ में आ गई? लिख के भेजो। <clears throat> आग, आग लिख के भेजो, आ गई, समझ गए? हम्म। चलिए सर, बहुत ही स्पेशल टाइप के फंक्शन, हाँ बहुत ही स्पेशल टाइप के फंक्शन पहले देख लो। ये वाले वो फंक्शंस होते हैं जो सेपरेटली डिफाइंड होते हैं, ये वाले वो फंक्शंस होते हैं जो सेपरेटली डिफाइंड होते हैं। किस किस के लिए? रैशनल नंबर्स के लिए अलग होंगे। रैशनल नंबर्स को क्यू से डिनोट करते हैं, इररेशनल नंबर को क्यू बार से डिनोट करते हैं। रैशनल नंबर को क्यू से डिनोट करते हैं, इररेशनल नंबर को क्यू बार से डिनोट करते हैं। क्या मेरी बात समझ गए? आया ना? तो क्यू और क्यू बार हो गया, बिल्कुल सही। <clears throat> ये फंक्शन इस तरीके से डिफाइंड होंगे, Q Q bar Q Q bar Q Q bar, ठीक है। अब वो आपको ये ऐसा बोलोगे कि ये फंक्शन सब पे डिफाइंड है क्या? हाँ सर, क्योंकि पूरी रियल एक्सिस में दो ही वैरायटी होती है, या तो रैशनल या इररेशनल। तो आपने पूरी रियल एक्सिस कवर कर ली, मतलब these functions are defined everywhere. समझ में आया? डिफाइंड एवरीवेयर। अब वो आपसे इसकी Continuity Discontinuity डिस्कस करने के लिए बोलेगा ऐसे सवालों की। बताओ कि ये कहां कहां पर कॉन्टिन्यूअस है। नीचे ऑप्शन दे दिए कि this is continuous at x equals to half, discontinuous at x equals to minus half, ऐसे करके चार पांच ऑप्शन मैं बना दूंगा। अब मेरी बात ध्यान सुनना, जब भी इस वैरायटी को आप अच्छे से देख लो, आंखों में बसा लो, जब भी ये वैरायटी आए, these functions are continuous at that values of x, ये उन एक्स की वैल्यू पर कॉन्टिन्यूअस होते हैं जहां पर दोनों डेफिनेशन बराबर हो जाएं, जहां पर दोनों डेफिनेशन बराबर हो जाएं। जैसे मैं अगर कटाकट आपको फटाफट कटाकट फटाफट जवाब निकालने के लिए बोलूं तो आप बोलोगे भैया यहां पर दोनों डेफिनेशन बराबर कब होंगी? सर वन माइनस एक्स बराबर एक्स, दोनों को बराबर रख दें। सर यहां से वन बराबर आ गया टू एक्स, मैंने पूछा एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? सर एक्स की वैल्यू आ गई हाफ। तो ये जो फंक्शन है ये only continuous at, only continuous at x equals to half, x बराबर हाफ पर ये कॉन्टिन्यूअस है। क्या मेरी बात समझ गए? दोनों डेफिनेशंस को बराबर रख दो, ठीक है। ये कौन है बीच में हाथ जोड़ने वाला? भैया नेता वेता हो क्या? है? हाँ, अगले वाला बता दे तुरंत। हाँ, ये सिर्फ जहां पर दोनों डेफिनेशन बराबर होती है वहीं पर ही ये कॉन्टिन्यूअस होते हैं। सर यहां आ जाइए, दोनों डेफिनेशंस एक्स स्क्वायर बराबर वन, एक रैशनल और एक इरेशनल के लिए थी। सर यहां से एक्स की वैल्यू आ जाएगी प्लस माइनस वन, तो वापस आप पूरा यही लिखोगे, ओनली कॉन्टिन्यूअस एट एक्स बराबर प्लस माइनस हाफ, एक्स बराबर प्लस माइनस हाफ।
ठीक है, अगले वाले में बता दे जल्दी से। सर इसके लिए तो बहुत आसान है, एक डेफिनेशन है माइनस एक्स माइनस वन और दूसरी डेफिनेशन है एक्स स्क्वायर, बराबर किया सभी टर्म्स को एक तरफ लेके जाऊंगा तो यहां बचेगा जीरो और यहां बचेगा x square plus x plus one, है ना। अब एक बार बताओ इसका कोई रियल रूट होता है क्या? तो आंसर इज सर नो। यहां से एक्स बिलोंग्स टू फाइव, तो इसके लिए आप बोलोगे this is always discontinuous, always discontinuous. इसमें आप चाहे कोई सा भी पॉइंट उठा लो, ये हमेशा डिसकंटिन्यूअस है। ये एक मजेदार रिजल्ट आया, ध्यान सुनना। ये जो फंक्शन आपके सामने स्क्रीन पर लिखे हुए हैं ना, ये वो वैरायटी ऑफ फंक्शंस हैं, ठीक है। ये अच्छा, ये कौन है बे? ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। महाराज रैशनल और इररेशनल नंबर में नहीं आते बेटा ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर, समझे शंभू? हाँ ठीक है, हाँ छोटे भोलो है ना, भोलो एकदम। बोले अभी अभी कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ो तो, अभी अभी पढ़ो तो जवाब आ गया सर ओमेगा ओमेगा स्क्वायर। भाई साहब वो रैशनल इरेशनल में काउंट नहीं होते हैं, ठीक है। ना ये जो सामने आपके फंक्शंस लिखे हुए हैं बेटा, ये एक बहुत मजेदार वैरायटी है। मैं पूछूं कि ये फंक्शन हर जगह डिफाइंड है, देखो ध्यान से, जैसे ये वाला फंक्शन है, ये हर एक्स की वैल्यू पे आपको जवाब देगा, डिफाइंड एवरीवेयर, और हर जगह डिसकंटिन्यूअस है। Imagine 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 just imagine this thing. एक तो ये फंक्शन हर जगह डिफाइंड है, कोई सा भी एक्स रख के देख, टू रख, थ्री रख, रूट थ्री रख, रूट फाइव रख, जो भी रखेगा जवाब मिलेगा तेरे को, और ये हर जगह डिसकंटिन्यूअस है। सोच सकते हो ऐसा फंक्शन, तो बढ़िया मजेदार फंक्शन है, है ना? हाँ छोटा बच्चा हो क्या? <laughs> ये कौन है? ब्रेक। मास्टर को लग ही रहा होता है कि मैं अब बहुत जोरदार पढ़ा रहा हूं, सभी बच्चे यस सर बोलेंगे और कोई भी ब्रेक के लिए नहीं बोलेगा। इतने में दो चार आ जाते हैं, sir break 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 दे दो। अच्छा अबे जेई है भैया तुम्हारी थोड़े दिन बाद में, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? तुम्हें ऐसा लग रहा है कि जैसे किसी ने मिलने बुलाया है उसकी तैयारी कर रहे हो। मैंने पूछा तैयारी हो गई? बोले हाँ सर, बढ़िया ड्रेस खरीद ली, टी शर्ट खरीद ली है बढ़िया रेड कलर की, और नीचे ब्लू कलर की जीन्स और व्हाइट कलर के स्नीकर्स, और सर बढ़िया एकदम बिंदास जेल पेन ले लिया है ब्लू कलर का। मैंने कहा वाह। पासपोर्ट साइज फोटो भी खिंचवा ली है। मैंने कहा वाह ठीक है। और सर सेंटर में आपको बताऊं अंदर की बात, जानबूझ के दूर का भरा है मुंबई का, ताकि कई दिन घूम के तो आए, समुंदर की तो सैर करके आए। मैंने कहा बहुत बढ़िया यार। बोले जब सेंटर मुंबई वाला आ ही जाएगा तो पिताजी ये थोड़ी बोलेंगे बेटा यही छोड़ दे, चलेंगे देने। मैंने कहा बहुत बढ़िया। ये सारी तैयारियां तो सर हमने एकदम पुख्ता कर ली है।
अब सर ये <laughs> बोले सर बस यही रह गया, बाकी सब चीजें एकदम अलाइंड है। वहां पर हमने सोच भी लिया कि कहां पर मूवी देखेंगे, कौन सा किस स्टार के घर के बाहर जाना है और फिर क्या करना है। ठीक है, चलिए जी फटाफट एक दो सवाल देखते हैं, फिर मैं आपको ब्रेक दूंगा, घबराइए नहीं। ठीक है, <clears throat> अब मेरी बात ध्यान सुनना। कुछ ग्राफ से भी देखने वाले फंक्शंस, इसको अगर आप बिना ग्राफ के करना चाहते हो तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, बिल्कुल सही। उसने बोला माइनस टू पाई से लेके टू पाई के बीच में discuss continuity of the function. Discuss हम क्लासरूम लैंग्वेज में बोल देते हैं, वरना मैं अगर आपको जनरल लैंग्वेज में बात करूं तो जनरल लैंग्वेज में मैं आपसे पूछता find number of points of discontinuity. General language में मैं पूछता find number of points of discontinuity, find number of points of discontinuity. ठीक है, तो पहली चीज इसमें आप सस्पिशियस पॉइंट निकाल लें और हर एक पे चेक करें। मेथड वन क्या है? सस्पिशियस पॉइंट। आप सही सही बता देना यार प्लीज। सस्पिशियस points निकाल लो। सर इस Interval में साइन एक्स कहां कहां पे इंटीजर होता है? मैंने कहा बहुत सही सर, ये होता है माइनस पाई पर, फिर माइनस पाई बाई टू पर, फिर जीरो पर, फिर पाई बाई टू पर। ठीक है, हम्म, वो सारे एक्स लिख दे रहा हूं जहां पर ये <clears throat> क्या होता है, इंटीजर। बहुत सही। आ, भूल गए क्या सर आगे? अरे नहीं, पाई, फिर थ्री पाई बाई टू, फिर टू पाई। ठीक है, आपको एक दो तीन चार पांच छह सात, इन सात points पे चेक करना होगा मेथड वन के हिसाब से। मेरे ख्याल से आप सभी लोग जानते हैं। ठीक है ना, ये हुआ मेथड वन, चेक करें आप बताएंगे। Method two, that is we are going graphically. कैसे जा रहे हैं बेटा? ग्राफ से जा रहे हैं। मैं समझ सकता हूं कि ये जो पार्ट है ये बहुत सारे लोगों का <clears throat> दुखती रग है, है ना। एक ऐसा होता है ना हमारे, जैसे हम घर से निकलते हैं तो यार वो ना मिल जाए, बोले मूड किरकिरा हो जाएगा। वो होता है ना एक इस टाइप का वैरायटी, इस टाइप का बच्चा, इस टाइप का इंसान, दोस्त, है ना, कि वो नहीं दिखना चाहिए आज। वैसे ही बहुत सारे लोग जो है वो ग्राफ को अवॉइड करते हैं। तो बेटा मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दूं, jee mains और एडवांस में ऐसे बहुत सारे Questions आए हैं। अगर आपको ग्राफ की बातें याद हों तो आप उन सवालों का जवाब बहुत सरल तरीके से दे सकते हो यार, खटाखट कैलकुलेशन बच जाती है और प्रिसीजन बच जाता है। मतलब precision in the sense graph से ज्यादा सही जवाब आता है। अब कुछ लोग बोलेंगे सर हमें तो ग्राफ नहीं पता, हमें बहुत सारी चीजें सीखनी पड़ेगी। नहीं जी, मैं आपको ये लिख के दे सकता हूं कि आज वाली ग्राफ में जितनी ट्रांसफॉर्मेशन सिखाऊंगा, जो जो बातें बताऊंगा, वो अगर तू एक एक करके लिखता जाएगा कॉपी में और उनको याद रखेगा तो तेरा ग्राफ का आने वाला कोई भी सवाल नहीं अटकेगा। ठीक है, अब यहां पर हम ड्रॉ करने जा रहे हैं, ध्यान सुनना, this is important and in fact very important. हम एक ऐसे फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं, मतलब एक फंक्शन के ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ, एक फंक्शन के ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ, ठीक है, एक फंक्शन के ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ, ध्यान सुनना बहुत बढ़िया, ठीक है, ध्यान सुनना बहुत बढ़िया। पहले आप क्या करें, डॉटेड लाइन से अंदर वाले फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ कर लें। मैं आपको सारी बातें बता रहा हूं, समझने वाला इंसान और पढ़ने वाला बच्चा लिख लेगा इस बात को। मैंने कहा ठीक है, साइन एक्स का ग्राफ डॉटेड लाइन से ड्रॉ कर लें भैया, और जहां तक चाहिए वहीं तक ही। क्या ये बात एकदम क्रिस्टल क्लियर है क्या? बिल्कुल सही सर। ये वाला पॉइंट है pi, this point is three pi by two, ये वाला पॉइंट है टू पाई। हाँ, बेसिक ग्राफ्स जो हैं, बेसिक जो ग्राफ्स होते हैं वो आपको पता होनी चाहिए, बिल्कुल सही, ठीक है, यहां तक सही है, ढांचा तैयार। अब रेंज में जो इंटीजर्स हैं उनके करस्पॉन्डिंग हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ करें। रेंज में जो इंटीजर्स हैं, सर किसकी रेंज में आपने ये ग्राफ किसका ड्रॉ किया है? साइन एक्स का। साइन एक्स की अगर मैं रेंज की बात करूं तो रेंज होती है माइनस वन से वन। रेंज में कौन कौन से इंटीजर हैं? सर ये रहे तीन, मतलब रेंज में जो इसके इंटीजर्स हैं वहां पर आप हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ करें। सर ये रही y बराबर वन वाली लाइन, ये रही y बराबर माइनस वन वाली लाइन, और ये रही y बराबर जीरो वाली लाइन। समझ में आया? जहां पर जितने रेंज में इंटीजर्स हैं वहां पर हमने हॉरिजॉन्टल लाइंस ड्रॉ कर ली, ठीक है, हाँ है ना, समझ में आया? अब बारी आती है greatest integer of x sine x के ग्राफ की, greatest integer of sine x के ग्राफ की। ध्यान सुनते जाना, इसमें एनालिसिस कर करके हमें ग्राफ ड्रॉ करना होता है, ठीक है। रेंज वाले सारे इंटीजर्स मार्क कर लिए, तो सर ये रहा एक इंटीजर, दूसरा इंटीजर ये रहा, इसके बीच में ग्राफ ये रहा। मैंने पूछा कि जब आप ग्राफ यहां से यहां जा रहा है, मतलब साइन एक्स जब यहां से यहां जाएगा तो ये वैल्यू साइन एक्स की वैल्यू किन दो नंबर्स के बीच में है? बोले सर जीरो और वन के बीच में है। साइन एक्स की वैल्यू किन दो नंबर्स के बीच में है? बोले सर जीरो और वन के बीच में है। जीरो और वन के बीच में लाई करने वाले किसी भी नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर बता दे। जीरो और वन के बीच में लाई करने वाले किसी भी नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर सर जीरो। मतलब जब आप यहां से यहां जाएगा ग्राफ, या फिर एक्स एक्सिस पे जब आप इतना पोर्शन लोगे तो ग्राफ इतना बनेगा, और ये वैल्यू जीरो से वन के बीच में है और इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जो है वो जीरो हो जाएगा। मतलब जीरो से लेके पाई बाय टू तक एक लाइन आएगी y बराबर जीरो वाली।
जीरो से लेके पाई बाई टू तक एक लाइन आएगी y बराबर जीरो वाली। क्या आपको ये बात समझ में आती है? है ना? क्योंकि ये इतना पोर्शन है और ये इतना पोर्शन y axis पे कितना कवर कर रहा है, सामने देख के समझता जाएगा, किसी चीज की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस इतने पोर्शन की वैल्यू है जीरो से वन के बीच में, ये जीरो से वन है, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर सर जीरो, ठीक है। फिर मैंने बोला अगर तू पाई बाई टू रखता है, पाई बाई टू, तो ये बन जाएगा sir sine pi by two वो होता है वन, और वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर वन, मतलब पाई बाई टू पर एग्जैक्ट वैल्यू आ रही है वन, और पाई बाई टू पर सर जब वैल्यू वन आ रही है तो यहां पर हॉलो सर्कल, समझ में आया? पाई बाई टू पर एग्जैक्ट वैल्यू वन क्यों आ रही है? क्योंकि अंदर बनेगा वन, वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर वन। अब आगे चल, पाई बाई टू से लेके पाई तक चल, खुद बनाने की कोशिश कर। जब आप एक्स एक्सिस में पाई बाई टू से लेके पाई तक जा रहे हो, अब ग्राफ देख सर, ग्राफ बनेगा इतना, बहुत बढ़िया। ग्राफ जो है वो किन दोनों इंटीजर्स के बीच में है? जीरो और वन के बीच में। अगर साइन एक्स जीरो और वन के बीच में है तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फिर से क्या हो जाएगा? ग्रेटेस्ट इंटीजर फिर से क्या हो जाएगा सर? जीरो, ठीक है। तो इस पूरे की वैल्यू जीरो आ जाएगी इतने पोर्शन के लिए, ठीक है। फिर मैंने बोला इसमें पाई रख के देख, साइन पाई होता है सर जीरो, जीरो का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो, तो पाई पर वैल्यू जीरो आ रही है। ये जो येलो वाला ग्राफ आपको तैयार होता हुआ दिखाई दे रहा है, this is the graph of greatest integer of sine x, है ना? आ जाओ, ये ठीक है। अब सुनना जरा ध्यान से, पाई से लेके थ्री पाई बाई टू तक गया, पाई से लेके थ्री पाई बाई टू तक गया, तो ग्राफ कितना बना? इतना बना सर। ये इतना ग्राफ किन दो इंटीजर्स के बीच में है सर? माइनस वन और जीरो के बीच में। ये इतना ग्राफ साइन एक्स का माइनस वन और जीरो के बीच में है। माइनस वन और जीरो के बीच में लिखा गया किसी भी नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर, माइनस वन और जीरो के बीच में लिखा गया किसी भी नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होता है बेटा? माइनस वन। तो इतने पार्ट के लिए y बराबर माइनस वन वाली लाइन ड्रॉ कर दे सर। इसके तुरंत बाद में, पाई के तुरंत बाद, जैसे ही साइन एक्स नेगेटिव हुआ, जैसे ही साइन एक्स नेगेटिव हुआ, इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर तुरंत माइनस वन हो गया, मतलब वो सीधा कूद के यहां आएगा। थ्री पाई बाई टू रखोगे, थ्री पाई बाई टू पर ये माइनस वन होता है, माइनस वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस वन, ठीक है, ऐसे। अब इधर आ जाओ, जब आप थ्री पाई बाई टू से टू पाई जाओगे, ध्यान सुनना, तो ग्राफ बना इतना, और ये इतना ग्राफ फिर से माइनस वन और जीरो के बीच में है, तो माइनस वन और जीरो के बीच में ग्रेटेस्ट इंटीजर सर वापस y बराबर माइनस वन के ही बराबर है ना। और टू पाई जब आप रखोगे, आप x की वैल्यू टू पाई रखते हो तो साइन टू पाई होता है जीरो, तो साइन टू पाई होता है अगर जीरो, तो यहां पर वैल्यू नहीं आएगी, यहां पर वैल्यू आएगी, है ना। क्या मेरी बात समझ में आ गई?
हम्म वापस अब ये जितने भी तेरे points हैं ना इन पे अलग अलग रख के भी देख सकता है। जीरो पर वैल्यू कितनी आ रही है सर? जीरो, जीरो का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो। <clears throat> यहां चला फटाफट सर, जब आप इतने पोर्शन को लोगे एक्स एक्सिस में तो ग्राफ बनेगा इतना, इतना पोर्शन माइनस वन और जीरो के बीच में आ रहा है। मैंने कहा बहुत बढ़िया, माइनस वन और जीरो के बीच में अगर कोई नंबर लेते हो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है माइनस वन, तो y बराबर माइनस वन वाला एंटर कर दे। जीरो पर यहां, जीरो पर अगर यहां डार्क सर्कल है तो ऑब्वियसली यहां हॉलो सर्कल होगा और ये माइनस वन वाला पॉइंट है। माइनस पाई बाई टू पर यह आएगा माइनस वन, माइनस वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर माइनस वन। अब इधर आ जाओ सर वापस, जब आप इतना एक्स एक्सिस का पोर्शन लोगे तो ग्राफ बनेगा इतना, और जब ये इतना पोर्शन बनेगा तो ये जीरो और माइनस वन के बीच में, इसके लिए भी y बराबर माइनस वन बन जाएगा। जब आपने पाई लिया या माइनस पाई लिया तो ये बन जाएगा जीरो, जीरो का ग्रेटेस्ट इंटीजर ये रहा। ठीक है, तो ये जो आपको येलो वाला ग्राफ दिखाई दे रहा है, डॉटेड ग्राफ को छोड़ दो, येलो वाला जो ग्राफ दिखाई दे रहा है, फटाफट बताना जरा, येलो वाला जो ग्राफ दिखाई दे रहा है, this is the graph of greatest integer of sine x. ठीक है, Continuity Discontinuity की बात करते हैं टिक लगाकर। जीरो पर सर डिसकॉन्टिन्यूअस, मतलब क्रॉस का मतलब डिसकॉन्टिन्यूअस, पाई बाय टू पर भी डिसकॉन्टिन्यूअस। ठीक है, पर ऐसे अलग से लिख लेते हैं। ठीक है, points ऑफ Discontinuity कहां कहां पर डिसकॉन्टिन्यूअस है ध्यान सुनना, लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं। सर माइनस पाई पर बिल्कुल सही, ये पॉइंट यहां उठ के आया हुआ है, माइनस पाई पर है। फिर माइनस पाई बाई टू पर नहीं है, माइनस पाई बाई टू पर नहीं है, माइनस पाई बाई टू पर कॉन्टिन्यूअस ग्राफ है सर एकदम। फिर जीरो पर है सर, बिल्कुल सही। फिर सर उसके बाद में पाई बाई टू पर है, बिल्कुल सही। फिर पाई पर है, बिल्कुल सही। फिर थ्री पाई बाई टू पर डिसकॉन्टिन्यूअस नहीं है, कॉन्टिन्यूअस है। फिर टू पाई पर है। तो कितने points आए? एक दो तीन चार पांच। कितने points आए बेटा? Points ऑफ Discontinuity कितने आए? पांच। ठीक है, अब यह बात आपको यहां पर देखकर एक और भी समझ में आना चाहिए। ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर लिखा हुआ जब जब इंटीजर बनता है, जब जब इंटीजर बनता है जरूरी नहीं वो डिसकॉन्टिन्यूअस हो। जैसे आप देख रहे हो कि x की वैल्यू अगर आप थ्री पाई बाई टू लेते हो तो ये बनेगा माइनस वन, तो थ्री पाई बाई टू पे अगर ये माइनस वन बन रहा है मतलब ये इंटीजर है, और अगर ये इंटीजर है तो ये तो नहीं टूटा सर, देखो ग्राफ कॉन्टिन्यूअस आ रहा है। तो हमें चेक करना होता है, हमें चेक करना होता है। कितने लोगों को बात समझ में आई आया ना? कितने लोग greatest integer of cos x का भी ग्राफ बनाकर ऐसे ही कमेंट कर सकते हैं आराम से। तो प्रैक्टिस के लिए आप greatest integer of cos x का ग्राफ बनाएंगे, ठीक है, प्रैक्टिस के लिए आप greatest integer of cos x का ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। <clears throat> एक और सवाल फटाफट। हाँ, greatest integer of cos x, इसको भी आप ग्राफिकली भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने ग्रेटेस्ट इंटीजर में बताया, ध्यान सुनना, जहां पर, अच्छा एक ग्राफ और बनवा दूं क्या, ताकि तुम्हें, क्योंकि ये वाले ग्राफ आते हैं यार, ऐसे ही मेरे को शौक नहीं पड़ा है। एक बोल रहा है माइनस पाई बाई टू क्यों नहीं काउंट हुआ, माइनस पाई बाई टू के ऊपर बेटा कॉन्टिन्यूअस है ग्राफ, ठीक है, हाँ कोई हॉलो सर्कल नहीं है इस वजह से, क्योंकि इसके इधर भी माइनस वन, इसके इधर भी माइनस वन, इस पे भी माइनस वन। हाँ ब्रेक दे रहा हूं बेटा, पर कुछ कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा यार, ऐसे थोड़ी होता है। मैं आपको एक सिंपल सा ग्राफ बनाने के लिए बोलता हूं, जैसे y बराबर एक्स स्क्वायर का, ठीक है, और इसका भी ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ x। हाँ इसकी प्रैक्टिस थोड़ी हो जाएगी ना तो आपको अपने आप अच्छा लगेगा। वापस एक बार स्टेप्स रिपीट कर दूं। Cos x का ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ आप खुद बनाएंगे, cos x के ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ आप खुद बनाएंगे, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, अंदर वाले फंक्शन का ग्राफ बना लो, ढांचा तैयार कर लो, डॉटेड। अंदर वाले फंक्शन का ग्राफ तैयार कर लो, ढांचा तैयार कर लो, समझ गए। एक्स स्क्वायर का ग्राफ सबको पता है, सामने देखते जाओ सीख जाओगे। ये जो मैंने ग्राफ बनाया, this is the graph of x square, ठीक है, है ना। मुझे ग्रेटेस्ट इंटीजर का ग्राफ चाहिए यार, ये ब्रेक वाले ज्यादा हैं, पढ़ने वाले कम लग रहे हैं, लगता है ब्रेक दे ही देना चाहिए। सर अब इसकी रेंज में जो जो इंटीजर्स आते हैं उन सब पे डॉटेड हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो, जो जो रेंज में इंटीजर्स आते हैं। सर एक्स स्क्वायर की रेंज तो ऊपर तक चलती जाएगी, तो आप एक y बराबर वन वाली लाइन खींचो, फिर आप एक y बराबर टू वाली लाइन खींचो, फिर आप एक y बराबर थ्री वाली लाइन खींचो, जहां जहां पर रेंज में जो जो इंटीजर्स हैं। अब कोई बच्चा अगर ये सोच रहा हो कि सर आपने ये सब लाइन साइन एक्स और कॉस एक्स के टर्म्स में क्यों नहीं खींची, वो इसलिए नहीं खींची, नहीं ब्रेक दूंगा मैं, ये नहीं बोल रहा हूं कि आप सब लोग ये बोलो कि नो ब्रेक, ब्रेक मैं दे दूंगा, बट मैं पहले एक इंपॉर्टेंट चीज सिखा रहा हूं यार, इस पे सवाल करेंगे, ध्यान रखना, ये आपको बात समझ में आनी चाहिए, ठीक है। अब कोई बच्चा सोचे कि सर आपने यहां पर क्यों नहीं खींची ग्राफ पे लाइन वन के बाद में टू, क्योंकि उसकी रेंज में ही नहीं है, ठीक है, यहां पर कोई नेगेटिव लाइन नहीं आएगी, समझ पा रहे हो, ठीक है। तो आप बोल सकते हो दिस वैल्यू इज जीरो, ये वाली वैल्यू है वन, ये वाली वैल्यू है टू, ये वाली वैल्यू है थ्री, ये वाली वैल्यू है फोर, इसके ऊपर आप बात समझ जाओगे, ठीक है, हाँ है ना। अब फटाफट y axis में रेंज पर डॉटेड लाइन खींचने के बाद में x axis पर वैल्यू लिख लिया करो, corresponding values of x axis. मुझे ये वाली वैल्यूज बताओ, मुझे ये वाली वैल्यूज बताओ, मुझे ये वाली वैल्यूज बताओ।
सुनते जाना आराम आराम से, कहानी समझ में आ जाएगी अचानक से। मतलब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि एक्स स्क्वायर की वैल्यू वन कब होगी, तो सर एक्स स्क्वायर की वैल्यू वन तब होगी जब आप एक्स की वैल्यू वन या माइनस वन लोगे। फिर मैं आपसे पूछ रहा हूं कि एक्स स्क्वायर फंक्शन की वैल्यू टू कब होगी, मतलब एक्स स्क्वायर टू कब होगा। यहां पे एक्स बराबर टू मत बोल देना सर, एक्स स्क्वायर टू होने का मतलब है जब एक्स रूट टू होगा या फिर एक्स माइनस रूट टू होगा। फिर मैं पूछ रहा हूं कि एक्स स्क्वायर की वैल्यू थ्री कब होगी, मतलब एक्स स्क्वायर थ्री कब होगा, जब एक्स सर रूट थ्री होगा। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? आया ना। फिर मैंने पूछा एक्स स्क्वायर फोर कब होगा, फोर के बराबर कब होगा, जब आप एक्स की वैल्यू रूट फोर या टू लोगे, तो यहां पर माइनस टू। समझ गए? ये यहां तक हमने अभी सिर्फ ढांचा तैयार किया है। हमने क्या किया बेटा? ढांचा तैयार किया है, ठीक है। अब ग्रेटेस्ट इंटीजर के ग्राफ की बारी, जीरो से लेके वन तक जाओ, जो भी Interval है उनमें लेना स्टार्ट करो। अगर आप एक्स जीरो से वन लेते हो तो ग्राफ बन रहा है इतना। मैंने कहा बहुत बढ़िया, इतना ग्राफ जो है वो कहां से कहां तक है सर? जीरो से वन के बीच में। ग्राफ इतना है वो जीरो से वन के बीच में। जीरो से वन तक के किसी भी नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर सर जीरो होता है। अगर आप x की वैल्यू जीरो से वन लेते हो तो ग्राफ बनेगा इतना, इतना मतलब जीरो से वन और उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो, ठीक है। वन और जीरो पे हम वैल्यू अलग सेपरेटली काउंट करेंगे। अगर आप x की वैल्यू जीरो रखते हो तो ये जीरो आएगा, x की वैल्यू वन रखते हो तो यहां पर होलो सर्कल, यहां पर वन आएगा। देख लो, x की वैल्यू वन पर ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू वन आएगी। फिर आप वन से लेके रूट टू इतना पार्ट लेते हो, ध्यान सुनना, तो ग्राफ बनेगा इतना। मैंने बोला ये ग्राफ किन दो नंबर्स के बीच में बन रहा है सर? वन और टू के बीच में। तो वन और टू के बीच के नंबर्स का ग्रेटेस्ट इंटीजर सर वन, तो यहां पर लाइन खींच दो y बराबर वन वाली, और रूट टू पर यहां पर होलो सर्कल, ऊपर डार्क सर्कल, because root two पर वैल्यू आएगी टू, टू का ग्रेटेस्ट इंटीजर होता है टू। अब टू से लेके, सॉरी रूट टू से लेके रूट थ्री में ग्राफ बनेगा इतना, ये नंबर इन दोनों के बीच में है और इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जो है वो होता है ये टू, तो ये यहां पर, समझ पा रहे हो? अब ऐसे चलता जाएगा सर। ये जो येलो वाला ग्राफ आपको दिख रहा है, this is the graph of greatest integer of x, समझ पा रहे हो? अब इधर आओ सर, माइनस वन से जीरो के बीच में कोई नंबर लेते हो तो, तो ग्राफ बनेगा इतना, और ये होगा जीरो से वन, जीरो से वन का ग्रेटेस्ट इंटीजर सर वापस से जीरो, यहां पर होलो यहां पर डार्क। वैसे भी देख सकते हो ये एक इवन फंक्शन है, जैसा ग्राफ वाई एक्सिस के राइट में बना है वैसा ही उसका मिरर इमेज लेफ्ट में, बट फिर भी आप देख देख के कर सकते हो। माइनस वन और रूट टू के बीच में ग्राफ बनेगा इतना, और इनका ग्रेटेस्ट इंटीजर, आप एक पैटर्न ऑब्जर्व कर पा रहे हो कि कैसे लाइनें लग रही हैं?
हाँ सर, अब यहां पर ये वाली लाइन खींची जाएगी और रूट टू पर यहां पर हॉलो, यहां पर डार्क, फिर ये वाली लाइन आएगी, यहां पर हॉलो, यहां पर डार्क, फिर ये वाली लाइन आएगी, यहां पर हॉलो, यहां पर डार्क, फिर ऐसे चलता जाएगा ये। तो ये जो येलो वाला ग्राफ आपको सिर्फ दिखाई दे रहा है, this is the graph of greatest integer of x square, this is the graph of greatest integer of x square. हाँ है ना? क्या मेरी बात समझ में आती है? अरे बोलो एक बार, हाँ है ना, ये बात समझ में आती है सर? अब ये जो ग्राफ है ये x बराबर जीरो पर कॉन्टिन्यूअस है, देख लो कहां कहां पर डिसकॉन्टिन्यूअस है, वन पर, रूट टू पर, रूट थ्री पर, टू पर, रूट फाइव पर, रूट सिक्स पर, आया ना? तो फटाफट जिस जिसको बात समझ में आ गई स्वैग लिख के भेजें, ठीक है। ठीक है, वापस रिपीट कर देता हूं। ग्राफ बनाइए ढांचा अंदर वाले फंक्शन का, वाई एक्सिस पर जो जो इंटीजर्स रेंज में है वहां पर डॉटेड वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, फिर वो वर्टिकल लाइंस जहां पर ढांचे को, ग्राफ को कट कर रही है वहां पर उनके करस्पॉन्डिंग एक्स की वैल्यू रखो। अब इंटरवल्स कंसीडर करते जाओ, उस पर ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाते जाओ। जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर लगाओगे, अच्छा इसके जवाब में हमेशा क्या आता है सर? हॉरिजॉन्टल लाइंस आती है। इसके ग्राफ में हमेशा क्या आएगी सर? हॉरिजॉन्टल लाइंस, आप ऐसा बोल सकते हो। या इसकी रेंज में सिर्फ कौन होंगे सर? इंटीजर्स होंगे इसकी रेंज में। मतलब इसका ग्राफ बनेगा y बराबर जीरो पर, फिर वन पर, फिर टू पर, फिर थ्री पर, फिर फोर पर। कभी भी आपको ग्राफ इन दोनों नंबर्स के बीच में बनता हुआ नहीं दिखाई देगा। समझ में आया? नाउ दिस इज बेनिफिशियल, ये काम आता है, ध्यान रखिएगा प्लीज। अब यहां से आपको सीधा सीधा ही दिखाई दे रहा है, कोई चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। चलिए ठीक है, <clears throat> ठीक है भाई, चलो। हम्म, हम्म, हम्म। कितने मिनट का ब्रेक चाहिए बे जिसके बाद में आ जाओगे? सीसी बताना। हम्म, कितने मिनट का ब्रेक चाहिए जिसके बाद में वापस से आ जाओगे? ठीक है, अभी एक ब्रेक ले रहे हैं, फिर एक ब्रेक हम लेंगे सीधा साढ़े नौ बजे करीब, जो आप खाना तैयार करने के लिए बोल दीजिएगा प्लीज घर वालों को, ठीक है। खाना तैयार करने के लिए बोल दो घर वालों को। अभी एक ब्रेक लेते हैं, फिर उसके बाद में सीधा ब्रेक तब, ठीक है। वो मैं बीस मिनट का दे दूंगा अगर आप ये वाला दस मिनट में काम चला दो तो। हाफ आवर, ये कौन है बे? <laughs> ठीक है चलो बारह मिनट ठीक है ना, तुम्हारी ना मेरी।
समय शुरू हो चुका है, बारह मिनट बाद में हम लोग मिलेंगे जब ये घड़ी जीरो जीरो पर आ जाएगी तब, ठीक है। प्लीज आइएगा जरूर, क्योंकि हम लोग आगे अभी Differentiability बचा है, L M V T, Rolle's Theorem. मैं बोला तो था आज वाली क्लास के बाद में <laughs> इनकी टेंशन नहीं रहेगी।
आ जाइए सभी लोग। क्या मेरी आवाज आ रही है? क्या मैं आप सभी लोगों को सुनाई दिखाई दे रहा हूं? जल्दी से बता दो। आए ना, क्या आवाज आ रही है? जल्दी से बताओ, मतलब आवाज इज क्लियर और नॉट, जल्दी से फटाफट कमेंट करके बताओ ताकि हम लोग आगे स्टार्ट करें। एकदम क्लियर है? हाँ सर, बहुत बढ़िया, शाबाश, आ जाइए। <clears throat> ठीक है, फटाफट मेरे ख्याल से सभी लोग ज्वाइन कर चुके हैं वापस हमें। भागते भागते हल्के भारी हो ही लियोगे तुम लोग। आ जाइए आ जाइए। हाँ, मम्मी को फटाफट गेट खोल के आवाज मार दो कि अब अगला जो ब्रेक है वो लगभग पौने दस के करीब होगा, दस भी बज सकते हैं, तो उसके अराउंड खाना तैयार रहे। बीस मिनट की या पंद्रह मिनट का ब्रेक मिलेगा, ठीक है, है ना। फिर दो मतलब एक ब्रेक और उसके बाद में फिर निपटा देंगे। <clears throat> हाँ बेटा, लव यू लव यू, बहुत सारा लव यू, ठीक है। एक बोल रहा सर मोटिवेशनल शायरी हो जाए, तो अपने पास एक ही मोटिवेशनल शायरी है और उसको हमेशा पकड़ के रखा करो, दैट इज कोशिश जारी रख जरूर सफल तेरा काम होगा। कोशिश जारी रख जरूर सफल तेरा काम होगा, कदमों में तेरे जहां और सबसे ऊपर तेरा नाम होगा। बस पढ़ते रहो। आ जाइए प्लीज। नाउ जो अगला सवाल है that is one upon L N mod x के बारे में हमें कमेंट करना है। ध्यान सुनना, <clears throat> one upon L N mod x के बारे में कमेंट करना है कि इसकी CONTINUITY डिस्कस करनी है। तो ठीक है, अगेन मेथड वन की अगर मैं बात करूं, मेथड वन वही सस्पिशियस points, सस्पिशियस points की अगर मैं बात करता हूं, ध्यान सुनना सर, अब की बार यहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर फ्रैक्शनल पार्ट वो सब तो है नहीं, बट मॉड लगा हुआ है और मॉड के अंदर की जो चीज है वो कहां जीरो, मतलब कहां पर जीरो होगी। तो एक तो सर एक्स बराबर जीरो, कैसे कि मॉड किस पे लगा हुआ है, एक्स पे, और एक्स कब जीरो होगा उस पे। ऑल तो दिख ही रहा है एक्स बराबर जीरो पर ये नॉट डिफाइंड ही होगा, आप एक्स जीरो नहीं रख सकते। फिर सर आपने बोला था जहां पर वो वाली वैल्यूज ऑफ एक्स जहां पर डिनोमिनेटर जीरो की तरफ जाए, सस्पिशियस पॉइंट याद है ना, ठीक है, where denominator tends to zero. अब एक बार बताओ डिनोमिनेटर जीरो की तरफ कब जाएगा, that is L N of mod x की वैल्यू जीरो कब होगी, that mean sir mod of x की वैल्यू वन कब होगी, इसका मतलब सर एक्स बराबर प्लस माइनस वन। ठीक है, अब की बार चेक करने की भी जरूरत नहीं है, जवाब आ ही गया। ये दोनों points और ये points, ये इन पे डिसकंटिन्यूअस होगा ही होगा हंड्रेड परसेंट। वापस बताता हूं बिना चेक करे कैसे आपने सर जवाब दे दिया, discontinuous at x equals to zero minus one and one.
कितने लोगों को ये बात समझ में आती है कि आपने सीधा सीधा जवाब क्यों दे दिया? क्योंकि भैया जब आप x की वैल्यू वन और माइनस वन रखोगे तो this function is not defined. मतलब आप बोल सकते हो कि यहां पर डॉटेड वर्टिकल लाइन आने वाली है, तो जहां पर डॉटेड वर्टिकल लाइन आती है वहां पर तो काम ही खत्म हो गया सर, डिसकंटिन्यूअस ही होगा। और x बराबर जीरो आप वैसे ही इसके अंदर नहीं रख सकते, रख सकते हो क्या? नो सर। तो सारे नंबर्स पे ये कॉन्टिन्यूअस है, अदर बस डिसकंटिन्यूअस किस किस पे है? वन, माइनस वन और जीरो पे, ठीक है। ये तो हुआ। अब मैं यहां पर आपको ग्राफ से भी थोड़ी जानकारी देना चाहता हूं, because graph पर आपका एक बढ़िया अनुभव हो जाए। ध्यान सुनना। मेथड टू में आप क्या करो, सबसे पहले y बराबर ln x का ग्राफ ड्रॉ करो। स्टेप वाइज फॉलो करोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी जी। सर y बराबर ln x का जो ग्राफ होता है वो दिखने में ऐसा होता है, this is the basic graph जो हम सबको याद होना चाहिए, जो हम सबको याद होना चाहिए, याद है भी। इसका जो अगला स्टेप है सर वो है y बराबर ln of mod x, y बराबर ln of mod x। एक ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस क्लास में मैं आपको जो जो बताऊंगा। ये कौन है बे? नीरज कुमार जी लिख रहे हैं, सचिन सर आप हमारे पहले पार हो। अबे प्यार तो ढंग से लिख लेता कम से कम। चलो ठीक है, thank you so much. ठीक है। <clears throat> पहला ये ज्यादा हो गया, चलो कोई नहीं, पहला दूसरा जो भी है ठीक है। एल एन मॉड एक्स कैसे बनेगा? तो सर जब भी आप यहां से यहां जाते वक्त एक ट्रांसफॉर्मेशन हुई है, इसको आप याद रखिएगा, आपने x की जगह मॉड x रख दिया, तो इसका ग्राफ कैसे बनता है ध्यान सुनना। आपने x की जगह मॉड x रख दिया, तो आप इसके लिए बोलोगे रिमूव लेफ्ट हैंड साइड, जो भी ग्राफ है उसकी लेफ्ट हैंड साइड हटा दो। अब सर इसमें तो लेफ्ट हैंड साइड है ही है ही नहीं, तो मैंने कहा ठीक है मत हटा। अगर कोई नॉर्मल ग्राफ होता, मान ले ऐसा होता, ठीक है, ऐसा ऐसा, तो मैं पहले बोलता मतलब ये y बराबर एफ एक्स का ग्राफ है और मैं y बराबर f ऑफ मॉड x का ग्राफ बनाना चाहता हूं, तो मैं बोलता रिमूव लेफ्ट हैंड साइड। तो आप ये left hand side y axis की लेफ्ट हैंड साइड हटाते तो इतना ही ग्राफ बचता। अब now take mirror image of right hand side in y axis, इसकी मिरर इमेज ले लो, मतलब जो राइट हैंड साइड वाला पार्ट है उसकी मिरर इमेज ले लो वाई एक्सिस में, तो ये ग्राफ ऐसा आ जाता इसका। अब यहां पर सर ग्राफ में कोई लेफ्ट हैंड साइड तो है नहीं, मैंने कहा ठीक है भाई, तो फिर सर क्या करें, जो राइट हैंड साइड वाला पार्ट है उसी की ही मिरर इमेज ले लीजिए लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है। हटाया, कुछ था ही नहीं तो किसको हटाऊं, तो यही ग्राफ की मिरर इमेज इधर जाएगी तो ये बन जाएगा, ठीक है। अब सर यहां से हमें जाना है अगले में, अब अगली जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो क्या है, ग्राफ ऑफ रेसिप्रोकल। अब हम यहां से यहां जाते वक्त, आगे जाते वक्त क्या कर रहे हैं, रेसिप्रोकल ले रहे हैं सर। रेसिप्रोकल बहुत आसान है आपको, अगर जैसे वो पता है ना कि भैया वन का रेसिप्रोकल टू होता है, सॉरी वन का रेसिप्रोकल वन होता है, टू का रेसिप्रोकल हाफ होता है, नेगेटिव का रेसिप्रोकल नेगेटिव होता है, पॉजिटिव का रेसिप्रोकल पॉजिटिव होता है, क्या आपको ये पता है?
हाँ ना, बोलो, बस वही चीज है। कहीं वो बिग बॉस वाली वो जो एक लड़की <laughs> वो रील चलती है वो वाला हाल तो नहीं है, उसमें बोलती है ना कि मेरे को मैथमेटिक्स मत सिखा तू, डिनोमिनेटर अगर न्यूमरेटर में आ जाएगा और न्यूमरेटर अगर डिनोमिनेटर में आ जाएगा तो वैल्यू नेगेटिव हो जाती है, और बोल भी कॉन्फिडेंस से रही है, वो हाल तो नहीं है ना। तो हमें रेसिप्रोकल लेना आता है सर, जैसे कि पॉजिटिव इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल होता है जीरो, ठीक है, जीरो प्लस, और जीरो प्लस का रेसिप्रोकल होता है इन्फिनिटी, ठीक है। तो आपको जब भी ग्राफ ऑफ रेसिप्रोकल ड्रॉ करना हो तो जहां पर फंक्शन का ग्राफ, अब मैं यहां से रेसिप्रोकल पे जा रहा हूं, मतलब मैं किसका ग्राफ ड्रॉ करना चाह रहा हूं, one upon L N mod x का, ठीक है। ये सब अपने आप में Theoretical points है, ध्यान रखिएगा, मैं सारे बताता हुआ चल रहा हूं। क्या करना है आप सुनना ध्यान से। जहां पर फंक्शन का ग्राफ एक्स एक्सिस को क्रॉस कर रहा है, जहां पर फंक्शन का ग्राफ एक्स एक्सिस को क्रॉस कर रहा है, वहां पर आप डॉटेड वर्टिकल लाइन खींच दो। सर लॉजिक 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 क्या है लॉजिक? मैंने कहा लॉजिक बहुत आसान है, क्योंकि जब ये एक्स एक्सिस को क्रॉस कर रहा है मतलब इसकी वैल्यू जीरो हो रही है, तो जब किसी नंबर की वैल्यू जीरो होती है तो जीरो का रेसिप्रोकल इन्फिनिटी मत बोल देना, पाप लगे, ध्यान रखना। इन्फिनिटी नीट वाले बोले तो अच्छा चलता है, फिजिक्स केमिस्ट्री में कभी कभी टीचर बोलते चलता है, कोई बात नहीं। मैथ्स के स्टूडेंट हो गए तुम वन अपॉन जीरो को इन्फिनिटी बोल दो, बिल्कुल नहीं चलता है, है ना। <clears throat> तो सर अगर ये जीरो हो रहा है तो पक्का वन और माइनस वन पे सर ये इसका ग्राफ नॉट डिफाइंड होगा। मैंने कहा बहुत बढ़िया, वन और माइनस वन पे इसका ग्राफ नॉट डिफाइंड होगा, डॉटेड वर्टिकल लाइन आने वाली है, यस और नो। <clears throat> अब मेरी बात ध्यान सुनना, वन से थोड़े से बड़े पर, जैसे मैं आपको तरीका बता रहा हूं वही तरीका लगाना है। वन से थोड़े से बड़े पर वैल्यू कैसी आ रही है सर? जीरो से थोड़ी सी बड़ी। तो वन से थोड़े से बड़े पर वैल्यू जो फंक्शन की आ रही है वो आ रही है जीरो से थोड़ी सी बड़ी। जीरो से थोड़े से बड़े नंबर का reciprocal one upon zero plus क्या होता है सर? इन्फिनिटी। तो मतलब इसके रेसिप्रोकल की वैल्यू वन से थोड़े से बड़े पर आएगी इन्फिनिटी, वन से थोड़े से बड़े पर ग्राफ जाएगा इन्फिनिटी की ओर, ठीक है, है ना। अब इधर आ जा, जब तू x को इन्फिनिटी लेके जा रहा है, जब x को इन्फिनिटी लेके जा रहा है तो y कहां जा रहा है सर? Y भी इन्फिनिटी जा रहा है। X अप्रोचेस टू इन्फिनिटी तो y कहां जा रहा है? इन्फिनिटी। इस केस में अगर x में इन्फिनिटी लेके जाएगा तो वन अपॉन y कहां जाएगा? इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल जीरो प्लस। तो इस बार जब आप इन्फिनिटी की तरफ जाओगे तो ग्राफ जाएगा जीरो प्लस की ओर। जीरो प्लस मतलब जीरो से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, जीरो प्लस मतलब जीरो से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू। इन्फिनिटी जा रहा है ग्राफ, इसका रेसिप्रोकल जीरो प्लस, समझे कि नहीं समझे? हाँ है ना, देख लेना भाई, ज्यादा लोड के चक्कर में परेशान मत हो जाना। ऑल्दो इसका ग्राफ का जवाब आ चुका है, मतलब मेथड वन से, if you are comfortable with method one बहुत अच्छी बात है, बट अगर आपको कुछ और चीजें जाननी है तो वो सिखा रहा हूं। तो सर वन से थोड़े से बड़े पर प्लस इन्फिनिटी, इन्फिनिटी पर जीरो प्लस, जीरो से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू। कुछ लोग बोलेंगे सर नीचे नहीं आएगा क्या? नहीं जी, एक्स एक्सिस के नीचे नहीं आएगा, ये एक्स एक्सिस के ऊपर ही रहेगा।
ठीक है, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? चलो इतने वाला पोर्शन कवर हो गया। अब आओ इधर, वन से थोड़े से लेफ्ट में वैल्यू कैसी आ रही है सर? वैल्यू आ रही है जीरो से थोड़ी सी नीचे, मतलब जीरो माइनस। जीरो माइनस का रेसिप्रोकल बोलना जरा, one upon zero minus, sir this is minus infinity, मतलब वन के थोड़े से लेफ्ट में ग्राफ जा रहा होगा माइनस इंफिनिटी। ठीक है, हाँ है ना। अब यहां देख, <clears throat> जीरो से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू पर, जीरो के जस्ट राइट में ग्राफ कहां जा रहा है? Minus infinity. जीरो के थोड़े से राइट में ग्राफ कहां जा रहा है? Minus infinity. माइनस इंफिनिटी का रेसिप्रोकल जीरो प्लस, तो यहां पर जीरो के राइट में ग्राफ जाएगा जीरो प्लस की ओर। ठीक है, आया ना। हाँ, फिर यहां आ जाओ सर, यहां पर आप देख सकते हो कि जीरो के थोड़े से लेफ्ट में ग्राफ जा रहा है माइनस इंफिनिटी। माइनस इंफिनिटी का रेसिप्रोकल, जीरो के थोड़े से लेफ्ट में ग्राफ जा रहा है माइनस इंफिनिटी, उसका रेसिप्रोकल जीरो, तो यहां पर यह आ जाएगा जीरो, मतलब जीरो माइनस, माइनस इंफिनिटी का रेसिप्रोकल है जीरो माइनस। ठीक है, ठीक है। नाउ अब वापस माइनस वन के राइट में देखो, माइनस वन के राइट में ये वाला पॉइंट है, इसकी वैल्यू है लगभग जीरो बट नेगेटिव, तो जीरो माइनस का रेसिप्रोकल माइनस इंफिनिटी, तो माइनस वन के राइट में माइनस इंफिनिटी। माइनस वन के लेफ्ट में ये वाला पॉइंट है और ये वैल्यू आ रही है जीरो प्लस, जीरो प्लस का reciprocal plus infinity, minus one के राइट में प्लस इंफिनिटी। और जब आप इधर जाओगे तो ये जा रहा है प्लस इंफिनिटी की ओर, इधर चलते जाओगे तो ग्राफ जा रहा है प्लस इंफिनिटी की ओर, प्लस इंफिनिटी का रेसिप्रोकल जीरो प्लस। बस जो पोर्शन एक्स एक्सिस के ऊपर है, मतलब जो पोर्शन पॉजिटिव है उसका रेसिप्रोकल एक्स एक्सिस के ऊपर ही आएगा, जो पोर्शन एक्स एक्सिस के नीचे है उसका पोर्शन भी एक्स एक्सिस के नीचे ही आएगा। समझ गए? नाउ अब आप फटाफट देख सकते हैं, बस इन points को ज्वाइन कर दो और कुछ नहीं है। ये यहां से यहां गया, ये यहां से यहां गया, जीरो पर डार्क हॉलो सर्कल, जीरो पे हॉलो सर्कल क्यों? क्योंकि सर इस फंक्शन में आप जीरो नहीं रख सकते। देख लो भाई, ठीक है, ये ग्राफ बना है one upon L N of mod x का। ठीक है, ये जो ग्राफ है ये बना है one upon L N of mod x को। कितने लोगों को बात समझ में आई? ठीक है, हाँ देख लो, जो पॉजिटिव पार्ट था उसका रेसिप्रोकल ऊपर ही है, जो नेगेटिव पार्ट था उसका रेसिप्रोकल नीचे ही है। कैसे आपने रेसिप्रोकल सोचा सर? पॉइंट वाइज, जहां पर ये एक्स एक्सिस को क्रॉस कर रहा है वहां पर डॉटेड वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लो, जहां पर ये एक्स एक्सिस को क्रॉस करता है उन points के इमीडिएट राइट और लेफ्ट में वैल्यू चेक करो, लगभग जीरो आ रही है बट कौन सी जीरो प्लस है तो उसका रेसिप्रोकल प्लस इंफिनिटी जाएगा, जीरो माइनस है तो उसका रेसिप्रोकल माइनस इंफिनिटी जाएगा, और जीरो जैसे ये वाले पॉइंट में जीरो प्लस पर और जीरो माइनस पर वैल्यू जा रही है दोनों ही जगह माइनस इंफिनिटी, उसका रेसिप्रोकल होता है जीरो माइनस। आया ना? ठीक है, कितने लोगों को बात समझ में आई है?
ठीक है, समझ में आया? अब इधर जाओगे तो ये जा रहा है इंफिनिटी, इंफिनिटी का रेसिप्रोकल होता है जीरो प्लस, तो वो, और फिर भी अगर आपको इसमें थोड़ा डाउट हो तो एक बार और रोक के देख लीजिएगा प्लीज, आप बार इसको एक बार और रोक कर देख लीजिएगा, ठीक है, आया ना, ठीक है। हम्म, चलिए हम्म, एक और ग्राफ बनाओगे क्या मान लो फटाफट इसमें प्रैक्टिस के लिए। अगर मान लो मैं आपको y बराबर एफ एक्स का ग्राफ देता हूं ऐसा, ध्यान सुनना हम्म, जल्दी से, ताकि तुम्हारी प्रैक्टिस एकदम शानदार हो जाए। जैसे y बराबर एफ एक्स का ग्राफ दिया मैंने ये वाला, ठीक है, ये जीरो और ये टू। तो अब मैं आपसे ग्राफ ड्रॉ करवाना चाह रहा हूं y बराबर वन अपॉन एफ एक्स का। वापस से सुन, शायद अब बात क्लियर हो जाएगी एकदम। सबसे पहला स्टेप क्या है सर, जहां पर एफ एक्स का ग्राफ, जहां पर एफ एक्स का ग्राफ, जहां पर एफ एक्स का ग्राफ एक्स एक्सिस को क्रॉस करता है, एक्स एक्सिस को क्रॉस करता है, वहां पर डॉटेड वर्टिकल लाइन। तो एक पॉइंट तो है सर वो जीरो वाला और एक पॉइंट है टू। इन पे अगर आप डॉटेड वर्टिकल लाइन खींचोगे भी तो इस पे तो डॉटेड वर्टिकल लाइन ऐसी आएगी, इस पे डॉटेड वर्टिकल लाइन ये खुद ही है, ठीक है, ठीक है जी। अब मान लो यहां पर ये जो वैल्यू है इस पे वन पर वैल्यू आ रही है सर, वन पर वैल्यू आ रही है टू या माइनस टू, ठीक है। अब शुरू हो गए। सबसे पहले आप देखो जहां पर एक्स एक्सिस को क्रॉस कर रहा है उसके राइट में, टू के राइट में फंक्शन की वैल्यू जीरो से थोड़ी सी बड़ी है। ध्यान सुनना, एक चीज हमेशा याद कर लो, एक्स एक्सिस अगर ऐसे क्रॉस कर रहा है ना तो इसका जो रेसिप्रोकल होगा ना वहां पे डॉटेड वर्टिकल लाइन आएगी, पॉजिटिव वाला चला जाएगा ऐसे इन्फिनिटी और ये ऐसे जाएगा, इसका रेसिप्रोकल ये होता है। इसका अगर आप रेसिप्रोकल देखना चाह रहे हो तो इस पे डॉटेड वर्टिकल लाइन खींचो, इससे पहले जीरो प्लस था तो ये ऐसे, इसके बाद में जीरो माइनस है तो ये ऐसे, तो मतलब ये ऐसे ब्रेक कर देता है रेसिप्रोकल। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो वैसे ही मैं आपको बताना चाह रहा हूं विद लॉजिक, टू के बिल्कुल राइट में वैल्यू आएगी जीरो से थोड़ी सी बड़ी, उसका रेसिप्रोकल होता है बेटा प्लस इन्फिनिटी, ठीक है। और जब आप इधर जाओगे तो फंक्शन जा रहा है इन्फिनिटी की ओर, इन्फिनिटी का रेसिप्रोकल होता है जीरो प्लस, ठीक है। टू के बिल्कुल लेफ्ट में यहां जाओगे फंक्शन की वैल्यू आ रही है जीरो से थोड़ी सी छोटी, उसका रेसिप्रोकल होता है माइनस इन्फिनिटी। वन पर फंक्शन की वैल्यू थी टू, तो वन पर फंक्शन की वैल्यू थी माइनस टू, अब उसके रेसिप्रोकल की वैल्यू कितनी आएगी, माइनस टू का रेसिप्रोकल इज माइनस हाफ, तो अब वो यहां से गुजरेगा। जीरो के बिल्कुल राइट में फंक्शन की वैल्यू आ रही है नेगेटिव, और वो भी लगभग जीरो, जीरो माइनस, उसका रेसिप्रोकल कितना होता है, उसका रेसिप्रोकल कितना होता है माइनस इन्फिनिटी।
ठीक है, जीरो के बिल्कुल लेफ्ट में फंक्शन की वैल्यू आ रही है जीरो प्लस, जीरो प्लस का रेसिप्रोकल कितना होता है, प्लस इंफिनिटी। अगर आप लेफ्ट साइड में चलते जाओगे, ग्राफ कहां जा रहा है, प्लस इंफिनिटी की ओर, प्लस इंफिनिटी की ओर, उसका रेसिप्रोकल जीरो प्लस। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? बस इन सब points को ज्वाइन कर दो। अब <coughs> कितने लोगों को एकदम क्लियर है? एड्यू पार्टनर ये कौन है बे? <laughs> यहां का ये आके चिल्ला रहा है फिर, अगर जिंदाबाद है तो। अच्छा यहां आके बताना जरूरी है, ठीक है चलो होगा जिंदाबाद बेटा, वो तो पता चल ही रहा है कि तू यहां आके पढ़ रहा है <laughs> उसे पता चल गया कितना जिंदाबाद है। बाकी लोग सामने देखें, क्या आपको ये समझ में आया कि इसका ग्राफिकल मतलब रेसिप्रोकल ये होगा, है ना, उसका ग्राफ रेसिप्रोकल ये होगा, ठीक है। बस ये दो एग्जाम्पल बहुत है, आप सीख जाओगे, घबराइए नहीं। एक और एग्जाम्पल मैं आपके सामने लाना चाहता हूं, फटाफट फिर आगे बढ़ते हैं। नाउ <clears throat> ठीक है, एक और मैं आपके सामने एग्जाम्पल लाना चाहता हूं, ठीक है। अच्छा ये जो ग्राफिकल रेसिप्रोकल वाली ग्राफ अगर किसी को चीज क्लियर नहीं हुई तो एक बार रुक कर वापस से सोच लीजिएगा। This is a method to, आप इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, ग्राफ ना बनाना भी, ठीक है। हाँ आप डायरेक्टली देख लो, जैसे यहां पर था ना कि भैया हमें दिख रहा है यही तीन points होंगे, इससे जवाब आ गया, ग्राफ बनाना कहाँ जरूरी है, बट फिर भी एडिशनल था तो मैंने बता दिया। अब यहां आओ ना, इसमें आप बोल सकते हो <clears throat> ये सिचुएशन है f of g x type की, एक फंक्शन के अंदर जब दूसरा फंक्शन रखा जाए तो इसमें आप क्या करो, ये जरूर ध्यान दे लिया करो, ऑल्सो मतलब इसमें आपको क्या रहना है, सतर्क रहना है, या फिर क्या क्या ध्यान दोगे, where g x is not defined, where g x is not defined, ये वाले points आपको भूल नहीं जाना है, ध्यान रखना, ठीक है। मतलब अब मेरी बात ध्यान सुनना, अब मेरी बात ध्यान सुनना, हाँ मैंने आपको एक फंक्शन दिया एफ एक्स, एफ एक्स लिखा हुआ है one upon mu square plus mu minus two. अगर मैं इसके फैक्टराइजेशन करूं तो बेटा ये लिखा हुआ है mu plus two into mu minus one, है ना, जहां पर म्यू जो है वो one upon x minus one है, जहां पर जो म्यू है वो one upon x minus one है, ठीक है। अब ध्यान सुनिएगा प्लीज, बच्चे इसमें क्या करते हैं, गलती अब ये हो जाती है उनसे, वो म्यू की जगह one upon x minus one तो लिख देंगे, ध्यान सुनना, अब इसको आप सिंप्लीफाई करने मत बैठ जाइएगा प्लीज, क्योंकि अगर आपने एलसीएम वेलसीएम लेके इसको ऊपर पहुंचा दिया तो आपने फंक्शन ही बदल दिया, समझ में आया? अब आप यहां पे ऐसा देख सकते हैं कि इसको डिफाइंड रहने के लिए फॉर डिफाइंड, ठीक है, या फिर आप बोल सकते हो कि जो म्यू है वो किस किस के बराबर नहीं होना चाहिए सर, वन और माइनस टू के बराबर नहीं होना चाहिए। क्या ये बात समझ में आती है? कितने लोगों को ये बात समझ में आती है कि जो म्यू है वो वन और माइनस टू नहीं होना चाहिए, क्योंकि म्यू जब वन और माइनस टू होगा तो डिनोमिनेटर बनेगा जीरो, ये फंक्शन हो जाएगा नॉट डिफाइंड, ये बन जाएगा मित्रों डिसकॉन्टिन्यूअस। यस और नो? हाँ ना? क्या मेरी बात समझ में आई? तो वन और माइनस टू नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब जो म्यू है उसमें आप खुद कभी x बराबर वन रख सकते हो क्या? तो आंसर इज सर नो, इसमें हम x बराबर वन कभी नहीं रख सकते। तो मैंने कहा ऑल एंड ऑल फिर आप क्या क्या चीजें नहीं रख सकते। देखो म्यू में कभी भी x बराबर वन नहीं रख पाओगे क्योंकि उसका डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा। अच्छा ये वैल्यू जहां पे आप पटक रहे हो उसमें फिर ऐसे फैक्टर्स हैं, म्यू की वैल्यू वन और माइनस टू नहीं हो सकती, ठीक है। तो मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं कि ये फंक्शन की CONTINUITY के बारे में कमेंट करो। तो पहले आप मुझे बताओ कि इसकी डोमेन क्या होगी, मतलब आप कौन कौन से एक्स इसमें नहीं रख सकते। सर पहली चीज तो आप एक्स वन नहीं रख सकते। दूसरी चीज ये फैक्टर जहां पर जीरो हो रहा है one upon x minus one plus two, ये जीरो नहीं होना चाहिए, और <clears throat> one upon x minus one minus one ये भी जीरो नहीं होना चाहिए। तो ये वाला एक केस यहां से देखना जरा, ये कितना आ गया, one upon x minus one minus two के बराबर नहीं होना चाहिए, और यहां से x माइनस वन ये इधर जाएगा तो ये माइनस हाफ के बराबर नहीं होना चाहिए। यहां से आप देख सकते हो जो x है वो प्लस हाफ के बराबर नहीं होना चाहिए। अगर आप इसमें x की वैल्यू प्लस हाफ लेते हो तो ये बनेगा minus two minus two plus two, ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहां आ जाओ, one upon x minus one should not be equal to one, और x minus one also not equal to one, x should not be equal to two. तो कितनी वैल्यूज निकल के आई जहां पर फंक्शन नॉट डिफाइंड हो रहा है, और जहां पर नॉट डिफाइंड होगा वहीं पर डिसकंटिन्यूअस होगा। तो जो एफ एक्स है, और तो कोई कारण ही नहीं है ना, और सस्पिशियस points कौन से चेक करूं? सस्पिशियस points के नाम पे जो आपको बताया था वो सामने देख, और कौन कौन से चेक करूं? सर आपने बोला था जहां पर डिनोमिनेटर जीरो की तरफ जाने की कोशिश करें, तो बस ये तीन ही points हैं। तो discontinuous at discontinuous at डिसकॉन्टिन्यूअस एट कौन कौन सा, x बराबर वन, हाफ एंड माइनस टू या टू, इन तीन points पे डिसकॉन्टिन्यूअस है बिकॉज इन पर क्या है, नॉट डिफाइंड। समझ गए? सस्पिशियस points में आपने बताया था where denominator tends to zero, यही एक केस बचता है। ना ही इसमें ग्रेटेस्ट इंटीजर है, ना ही फ्रैक्शनल पार्ट है, <clears throat> और ना ही यहाँ पे कोई फंक्शन की डेफिनेशन चेंज हो रही, और ना ही यहाँ पर एंड points ऑफ Interval है, Interval भी कुछ नहीं दे रखा। तो बस ये समझ गए। तो यहाँ पर मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं, बच्चे से गलती क्या होती है, गलती वाला पॉइंट एक बार रिपीट कर देता हूं। वो इसको क्या है, एलसीएम वेलसीएम लेके सेट कर देता है। सेट करने के बाद में फिर वो x की वैल्यूज देखता है। जब आप एलसीएम ले लोगे तो बेटा आपको ये x माइनस वन न्यूमरेटर में दिखाई देगा, तो आपके हिसाब से ऐसा होगा कि आप उसमें x बराबर वन रख पाओगे। दैट इज नॉट पॉसिबल, क्योंकि x बराबर वन पर म्यू ही नॉट डिफाइंड है और फंक्शन जो है वो म्यू का है, तो फिर सर ये डिफाइंड कैसे हो जाएगा? समझ गए? तो सिंप्लीफाई ना करें, बिना सिंप्लीफाई करें एक बार चीजों को देखें। यस और नो? अबे ये क्या चल पड़ा? <laughs> अरे ऐसे टोपी लोग बहुत सारे हैं मार्केट में, किस किस का हम जवाब देंगे? जवाब दे तो रहे हैं, आज की न्यूज़पेपर खोल लो, कुछ भी खोल लो, ट्रेंडिंग लिख दो गूगल पे, यूट्यूब पे ट्रेंडिंग लिख दो, अपने आप नाम दिखाई दे जाएगा कौन जिंदाबाद है। ठीक है, हाँ, टेंशन ना ले। ठीक है, अब आते हैं Continuity के बेस पर बेस्ड कुछ खतरनाक रिजल्ट। कैसे रिजल्ट बेटा? खतरनाक रिजल्ट, वेरी यूजफुल रिजल्ट्स, जिन पे जेई जो है वो सवाल पूछ चुके हैं। जेई जो है वो सवाल पूछ चुके हैं, ध्यान सुनना। ठीक है, जेई जो है वो सवाल पूछ चुके हैं। बोल रहा है एफ एक्स एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है और अल्फा और बीटा पर फंक्शन की वैल्यू का प्रोडक्ट नेगेटिव आता है। मतलब आप बोल सकते हो at x equals to alpha and x equals to beta, ये जो लिखा हुआ है value of function, value of function is of opposite sign, is of opposite sign, ये बात ये लिखा हुआ है। क्योंकि जब आप ये लिखते हो ना कि दो फंक्शन, दो वैल्यूज का प्रोडक्ट नेगेटिव होना चाहिए, दो वैल्यूज का प्रोडक्ट नेगेटिव होना चाहिए, इसका मतलब है कि उन दोनों का साइन अपोजिट है। अगर एक पॉजिटिव है तो दूसरा नेगेटिव, एक नेगेटिव है तो दूसरा पॉजिटिव। ग्राफिकली सोचने की कोशिश करते हैं इसको, ध्यान सुनना। <clears throat> ठीक है, ग्राफिकली सोचने की कोशिश करते हैं। ये रहा x बराबर अल्फा, सुनते जाना, और ये रहा x बराबर बीटा। उसने बोला कि ग्राफ कॉन्टिन्यूअस है, मतलब फंक्शन का ग्राफ बनाते वक्त आप उसमें CONTINUITY के बाद ध्यान रखेंगे, पेन उठना नहीं चाहिए। और एक पर वैल्यू अगर पॉजिटिव आ रही है, अल्फा पर अगर वैल्यू पॉजिटिव आ रही है तो बीटा पर वैल्यू नेगेटिव आएगी। पॉजिटिव का मतलब है अगर अल्फा पर ग्राफ एक्स एक्सिस के ऊपर है तो बीटा पर ग्राफ एक्स एक्सिस के नीचे होगा। बोलो हाँ, हाँ है ना? जल्दी से बोलो, क्या मेरी बात समझ में आई? ठीक है, क्या मेरी बात समझ में आएगी नहीं है? अब आपको क्या करना है, यहां से स्टार्ट करना है और यहां जाना है, पेन उठना नहीं चाहिए। बहुत बढ़िया सर, एक तरीका, मैंने कहा ठीक है। फिर एक बोला सर दूसरा तरीका, ये देखो हम सारे पॉसिबल ग्राफ्स बना रहे हैं, आप भी बना सकते हैं। फिर एक बोलेगा कि सर अल्फा पर नेगेटिव और बीटा पर भी तो पॉजिटिव हो सकता है। मैंने कहा बिल्कुल सही, तो यहां पर नेगेटिव ले ले, यहां पर पॉजिटिव ले ले, जैसे ये वाला, ठीक है। हम्म, कैसे भी बना दे, तेरी इच्छा है, ठीक है। हाँ, कॉन्टिन्यूअस बनना चाहिए, मतलब पेन नहीं उठेगा। अब अगर ऐसा होता है तो रिजल्ट क्या है, f x will have at least one root, कम से कम एक रूट जरूर होगा बिटवीन x बराबर अल्फा एंड बीटा। बिटवीन का मतलब है कि आ, कि जो रूट है ना, ध्यान सुनना, बिटवीन का यहां पे मतलब अच्छे से लिख के बता देता हूं कि जो रूट है ना एफ एक्स का, वो बिलोंग करेगा अल्फा और बीटा ओपन, मतलब अल्फा और बीटा के बीच में ग्राफ कहीं एक्स एक्सिस को कम से कम एक बार काटेगा। या तो रूट उसमें एक होगा या ऑड नंबर ऑफ रूट्स होंगे। ऑड मतलब जैसे कि मान लो ऑरेंज वाले ग्राफ का मैं रूट की बात करूं तो ऑरेंज वाला ग्राफ एक ही बार काट रहा है, तो ऑरेंज वाले ग्राफ का एक ही रूट हुआ। ये जो येलो वाला ग्राफ है ना बेटा, इसको आप बहुत सारे लोगों को लगता है कि दो ही रूट्स होंगे, वो बोलेंगे एक रूट ये और एक रूट ये, दो ही रूट हुए सर, आपने तो यहां पर ऑड नंबर लिखा हुआ है। नहीं जी, ये वाला जो रूट है ना जहां पे ये टच करता है, इसको बोलते हैं रिपीटेड रूट। जैसे ये ग्राफ टच करेगा ना एक्स एक्सिस को, इसको बोलते हैं रिपीटेड रूट। समझ में आया? तो ये एक रिपीटेड रूट, दो मतलब दो रूट्स तो ये हो गए, ठीक है, यहां पर दो रूट हो गए और एक रूट ये रहा, तो टोटल कितने रूट्स हो गए, तीन। यहां पे आ जाओ, दो दो चार और एक पांच, टोटल रूट्स यहां पर कितने हैं, पांच। मतलब मेन मुद्दे की बात जो है वो ये नहीं है कि ऑड या फिर इवन, ऑड या इवन नंबर ऑफ रूट्स की बात नहीं है। मेन मतलब है कि कम से कम एक रूट तो होगा ही होगा।
कम से कम एक रूट तो होगा ही होगा, समझ गए? एक रूट तो होगा ही होगा अगर आप अल्फा और बीटा के बीच में ग्राफ कॉन्टिन्यूअस है और दोनों पर वैल्यू अपोजिट आ रही है, ऊपर से नीचे पहुंचना एक्स एक्सिस के, तो एक बार तो काटोगे ना बिना पेन उठाए, हाँ है ना? समझ में आया? क्या मेरी बात समझ में आती है? हम्म, ठीक है, हाँ, इसकी जरूरत ही नहीं पड़ी, बहुत बढ़िया, ठीक है, मेरे ख्याल से बात समझ में आती है। तो ये CONTINUITY की वजह से ये रिजल्ट आया। अब इस पे देखना आईआईटी ने सवाल कैसा पूछा, ध्यान सुनना, दिस इज आईआईटी का सवाल है, बिल्कुल सही। ये आईआईटी jee का क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, फटाफट देख ले। हाँ, एक बोल रहा है कि सर ये टू रूट्स नहीं समझ में आए आपको, ये वाले। अभी मैं बताऊंगा कि ग्राफ जब एक्स एक्सिस को टच करता है या रिपीटेड रूट का क्या कॉन्सेप्ट है। तो अभी आप यहां देखें कि यहां पर दो रूट्स हैं, यहां पर भी दो रूट्स हैं, यहां पर भी दो रूट्स हैं और यहां पर एक रूट है। मैं अलग से ग्राफ बना के दिखाऊंगा आपको कि रिपीटेड रूट का क्या कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। अभी सिर्फ समझो, अभी आप सिर्फ इसमें यह ध्यान रखो कि कम से कम एक बार एक्स एक्सिस को क्रॉस करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा। तो आंसर इज सर यस, ठीक है। हम्म, आ जाइए ना, यहां बताओ, जैसे ये सवाल आया और इसमें बोला कि nature of the roots of the quadratic, इसमें nature of the roots of the quadratic. अब बच्चे क्या है भैया, क्वाड्रेटिक पढ़ रखी है सर, हमें आता है सारा। एक बच्चे ने सवाल देखते ही शुरू हो गया, मैंने पूछा क्या भाई क्या करने के मूड में है, बोले सर कुछ नहीं, इसको आप ऐसे लिख सकते हो, ध्यान सुनना, पहले वाले दोनों ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करके आप इसको ऐसा लिख सकते हो, दूसरे वाले ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करके आप इसको ऐसा लिख सकते हो, और लास्ट वाले दोनों ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करके आप इसको ऐसा लिख सकते हो। मैंने कहा बहुत सही। फिर बोले अब क्या करें, बोले सर इसको ऐसा लिख दो, ए ए एक्स का कोएफिशिएंट इकट्ठा करोगे तो ये आ जाएगा two A plus B plus C into X, और कांस्टेंट टर्म आएगी A B plus B C plus C A. उसने पूरी क्वाड्रेटिक एफ एक्स ऐसी बना ली। मैंने कहा अब क्या करेगा भाई, बोले सर मैं तो डी कैलकुलेट करूंगा, मैं डी कैलकुलेट करूंगा। मैं कहा अच्छा, बोले डी से ही तो पता चलता है नेचर ऑफ द रूट्स, तो मैंने कहा डी कैलकुलेट कर ले भाई। तो इसका डी कैलकुलेट करोगे तो B square minus four A C अगर आप लगाते हैं तो बहुत ही गंदा सा एक्सप्रेशन हो जाएगा, ठीक है, बहुत ही गंदा सा एक्सप्रेशन हो जाएगा, समझ गए? हाँ, इन दो दो ब्रैकेट्स को मल्टीप्लाई करते जाओ, यही रिजल्ट्स आएंगे। ये हमें नहीं करना है, हम सीधा जाएंगे सर ग्राफिकली। ध्यान सुनना, ग्राफिकली सीधी सीधी बात समझ में आती है।
और using the result of continuity. कितने लोगों को यह बात समझ में आती है जो फंक्शन मैंने दिया है? जिस जिसको बात समझ में आए वाई एस लिख के भेजिएगा कि ये सर एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। पॉलिनोमियल मतलब ये क्वाड्रेटिक है, हाँ है ना, दिस इज ए क्वाड। क्या है ये? क्वाड्रेटिक है, हाँ है ना। ये क्या है बेटा जी? क्वाड्रेटिक है। पढ़ने वाले लोग हैं कि नहीं है जिंदा, बता देना बस। ये कौन है? Y x equals to one not taken, please test sir. कौन से x इक्वल्स टू वन की बात कर रहा है यार, कब से लगा हुआ है पता नहीं। ये है तो सही discontinuous at x equals to one, x की वैल्यू वन लेगा तो ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा। गजब भैया गजब। ग्राफिकली ध्यान सुनना, ग्राफिकली सीधा सीधा उसने बोला ए बी और सी में से ये नहीं बताया कौन पॉजिटिव कौन नेगेटिव, बट सबसे छोटा ए है, उससे बड़ा बी है और सबसे बड़ा सी है। मैंने कहा ठीक है भाई, आप एक काम करो, ये जो एफ एक्स आपको दे रखा है ना बेटा, एक छोटी सी चीज, आप इस पूरे की वैल्यू कैलकुलेट करो एफ ऑफ ए, फिर आप कैलकुलेट करो एफ ऑफ बी, फिर आप कैलकुलेट करो एफ ऑफ सी, आपको तुरंत रिजल्ट दिखाई देगा। मैंने बोला एफ ऑफ ए का मतलब है जहां जहां पे आपको एक्स दिख रहा है वहां ए पुट कर, तो यहां ए रखेगा ए माइनस ए जीरो, यहां ए रखेगा ए माइनस ए जीरो, ये वाला फैक्टर और ये वाला फैक्टर हो गया जीरो। ठीक है सर, तो एफ ऑफ ए आया कितना सर? ये वाला फैक्टर बचेगा, इसमें एक्स की जगह ए रख दे, ये वाला फैक्टर और ये वाला फैक्टर जीरो हो गया, तो a minus b into a minus c. ठीक है, एफ ऑफ बी बता सर, एफ ऑफ बी पर ये वाला फैक्टर गया और ये वाला फैक्टर गया, जवाब कहां से आएगा? यहां से, b minus c into b minus a. देखते रहना, b minus c into b minus a, सही चल रहा है। और एफ ऑफ सी, एक्स की जगह सी रखोगे तो कौन कौन सा फैक्टर गया? ये वाला और ये वाला। यहां से जवाब आएगा c minus a c minus b. मुझे इन सब वैल्यूज का साइन बताओ बस तुम, कि इनका साइन कैसा है, मतलब ये वैल्यूज पॉजिटिव हैं कि नेगेटिव है। सर ध्यान सुनना, सबसे बड़ा कौन है? सी है। <clears throat> तो ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है नेगेटिव, क्योंकि बी बड़ा है। और ये क्या लिखा हुआ है सर? ये भी नेगेटिव। नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या होगा? कैसे पता चल रहा है, समझ में आ रहा है? क्योंकि ए बी सी में से सबसे छोटा कौन है? ए। तो b minus a भी negative, c minus a भी नेगेटिव, नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या हो जाएगा सर? पॉजिटिव। बहुत बढ़िया। अब ध्यान सुनना, b माइनस सी सर ये वाली चीज है नेगेटिव, यहां पे बता देता हूं, ये नेगेटिव, ये भी negative. B minus c, c बड़ा है बी छोटा है, ये negative. B minus a sir ये positive, positive into negative this is negative. C minus a sir ये भी पॉजिटिव, सी माइनस बी ये भी पॉजिटिव, क्योंकि सी सबसे बड़ा है तो सर ये पॉजिटिव।
तो हमें ए बी और सी पर वैल्यू पता चल गई, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव। मैंने कहा ठीक है, यहां देखना जरा, जो सी पर वैल्यू, ए पर वैल्यू आ रही है वो आ रही है पॉजिटिव, मतलब ग्राफ एक्स एक्सिस के ऊपर लाई करेगा। बी पर जो वैल्यू आ रही है सर वो आ रही है नेगेटिव, मतलब ग्राफ एक्स एक्सिस के बीच में लाई करेगा, मतलब एक्स एक्सिस के नीचे लाई करेगा। और सी पर वैल्यू फिर से पॉजिटिव आ रही है। ये बात एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है, इन तीनों पॉइंट से ग्राफ गुजरेगा ही गुजरेगा। एक बार बताओ, इन तीनों से गुजरने वाला अगर मैं कोई पैराबोला ड्रॉ करूं, ऐसा बना सकते हो, कोई इशू नहीं है, आप ऐसा भी बना सकते हो। मैं मतलब बहुत सारी पॉसिबल ग्राफ्स हैं। एक बात बताओ, बहुत सारे पॉसिबल अगर ग्राफ्स हैं तो ये जो क्वाड्रेटिक आपको दे रखी है ये हंड्रेड परसेंट एक बार क्या दो बार एक्स एक्सिस को काटेगी कि नहीं काटेगी? बिल्कुल सही। तो आप इसका जो फाइनल, इसके जब ऑप्शंस दिए गए थे ना मल्टीपल करेक्ट में, तो वो ऑप्शंस थे roots are real, one root, one root lies between C से लेके infinity and another root lies between minus infinity से ए, ये एक ऑप्शन हुआ। रूट्स आर इमेजिनरी दूसरा option, roots are real, one root lies between A and B, another root lies between B and C. समझ गए कि नहीं समझे? तो आप इसमें क्या बोलोगे, roots are real and distinct, roots are real and distinct. Root जो है वो रियल भी है, डिस्टिंक्ट भी है। एक रूट जो है रूट वन, एक रूट जो है वो ए और बी के बीच में है, और जो दूसरा रूट है वो बी और सी के बीच में है। पक्के इसके रियल रूट्स आएंगे, मतलब ग्राफ एक्स एक्सिस को काटेगा ही काटेगा। और एक रूट जो है वो वन और टू के, मतलब ए और बी के बीच में, एक बी और सी के बीच में। This is graphical constraint, IIT JEE का सवाल है Continuity के बेसिस पर। एक और आईआईटी का पूछा हुआ सवाल छोटा सा, ये दो नंबर में आया था, मतलब जो वो होता ना मैच दी कॉलम, जिसमें हर एक को मैच करने पर दो नंबर मिलते हैं, तो ये आपके पास फिर से आईआईटी jee का एक छोटा सा पूछा हुआ सवाल है। ये फिर से Continuity के बेसिस पर बनाया गया सवाल है, ध्यान सुनना, ठीक है। हाँ ना, पढ़ने वाले लोग हैं कि नहीं है यार, ये कौन दिख रहे हैं, एक बार भगाना इनको। सर Differentiability कब करवाओगे, एट पी एम हो गया है। नहीं करवाऊंगा बेटा Differentiability. गेमिंग, ये गेमर गेमर सारे एक साथ इकट्ठे हो गए हैं। बिल्कुल मैं बिल्कुल मजा नहीं आ रहा है पढ़ाने में यार। तुम वही तो हो भैया जो तुम्हारे हक को ही छीन के ले जाए, तुम कैसे बर्दाश्त कर सकते हो? हम्म, तुरंत हुर हुर हट हट, शाबाश। ये कहां से, ये तुम्हें अब तक याद है, पिछले साल manzil का था यार ये तो। How you came to know कि ऐसा कुछ होता है?
एक आकाश तिवारी करके लड़का है बेचारा, इंटीग्रेशन के पीछे पड़ा है। बेटा बेटा तेरा कौन सा पार्ट डिफरेंशिएट हो गया जिसको तू इंटीग्रेट करने के चक्कर में लगा हुआ है? करवाएंगे करवाएंगे, इंटीग्रेशन भी करवाएंगे, क्यों घबरा रहा है? हम्म ये वैसे ही लोग होते हैं वो जो घर पे आलू की सब्जी बने तो मम्मी आपने कड़ी क्यों नहीं बनाई, कड़ी बने तो आपने भिंडी क्यों नहीं बनाई, और जब भिंडी बन जाए तो फिर आपने राजमा क्यों नहीं बनाए, है ना। फिर लास्ट में इनके संडे वाले दिन जब एकदम बोलते हैं ना मम्मी एकदम पसीने में तत्पर होती हैं, और तभी बीच में जाके बोलते थे आज तो राजमा क्यों बना दिए, मुझे तो वो खानी थी। बालों से पकड़ के इधर आ, क्या खाएगा? बोले सर कुछ नहीं। <laughs> मम्मी छोड़ दो छोड़ दो, मुझसे गलती हो गई। तो ये वही है, ये पढ़ा रहा हूं तो इंटीग्रेशन कब पढ़ाओगे, इंटीग्रेशन पढ़ाऊंगा तो वेक्टर थ्री डी कब पढ़ाओगे, वेक्टर थ्री डी पढ़ाऊंगा तो सर गाना कब सुनाओगे, गाना सुनाओगे तो ठीक है। बस अब यहां पर यही है कि हाथ में आएंगे नहीं बाल। एक बार सभी लोग स्माइली बना के भेजो, बहुत सारी हंसने वाली जोरदार, हम्म, ताकि इनको पता चले कि इन पे हंसा जा रहा है। और सर हमारे साथ तो आजकल प्रताड़ना बहुत हो रही है। हाँ, ये अकेला ही तो ऐसा प्लेटफॉर्म है, मतलब ऐसा एक अकेला ही तो इंस्टेंस है, समझ पा रहे हो, जहां पे आप अपने टीचर के साथ मजाक कर सकते हो। और क्या है ना, ऑफलाइन में सर अरे <laughs> तंदूरी टिक्का बना देगा, ध्यान रखना, पंगे मत लेना किसी टीचर से ऑफलाइन में। हम्म, ये तो ऑनलाइन है। इंटीग्रेशन कब पढ़ाओगे? जब पढ़ाऊंगा पहले ही बोल दे रहा हूं, तुझे नहीं समझ में आएगा। I am hundred percent confident. <laughs> बहुत सही। चलिए देखिए ध्यान से, इसमें इस सवाल में खास बात क्या है, एक छोटी सी चीज बोली गई, ध्यान रखना। जो फंक्शन है उसमें ग्राफ बनेगा वन से लेके टेन, और उसकी जो कोडोमेन है उसमें सिर्फ रैशनल नंबर्स हैं। उसकी जो कोडोमेन है उसमें सिर्फ रैशनल नंबर है, और ग्राफ एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का है। ध्यान सुनना, ग्राफ जो है वो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का है, देखता जा, ग्राफ जो है वो एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, दिख रहा है? मतलब आप वन से लेके टेन तक ग्राफ बनाओ, कोडोमेन में रैशनल नंबर है, मतलब कोडोमेन में रैशनल नंबर है, मतलब कि इसकी रेंज में कोई भी इररेशनल नंबर नहीं आना चाहिए, ग्राफ बनना चाहिए कॉन्टिन्यूअस, ठीक है। तो हमने क्या किया, वन और टेन के बीच में एक ग्राफ बनाने की कोशिश की कॉन्टिन्यूअस, ठीक है, ऐसे देखिएगा। क्या ये ग्राफ चलेगा क्या? ईमानदारी से, इफ यस देन लिख के भेजो yes, Y, if no then लिख के भेजो एन, और रीजन लिखना बगल में जल्दी से। क्या ये ग्राफ चलेगा? अगर यस है तो वाई लिख के भेजो, नो है तो एन लिख के भेजो, और बगल में रीजन भी लिख के भेजो अगर हो सके तो।
जल्दी से। तो अब बहुत सारे लोग लिख के भेज रहे हैं यस ये चलेगा। बेटा गलत है, क्योंकि आपको बोला गया है रेंज में ओनली रैशनल नंबर्स होने चाहिए। कैसे? ओनली रैशनल नंबर्स। आप इस बात पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, ठीक है। और वन पर जो टू पर वैल्यू है वो फाइव आ रही है। एक बात बता, मान ले टू यहां पर है और टू पर वैल्यू आ रही है मान ले ये वाली फाइव, ठीक है। अब ये ग्राफ नहीं चलेगा सर, क्यों? क्योंकि इसकी जो रेंज है ना वो इतना पोर्शन हो गया, इतना पोर्शन मतलब ये नंबर, बाकी सब कुछ नहीं सर, फाइव से थोड़े से बड़े नंबर। क्या इसमें रैशनल प्लस इररेशनल दोनों काउंट हो गए क्या? पांच से आप जैसे ही थोड़ा सा ऊपर गए, क्या रैशनल प्लस इररेशनल दोनों काउंट हो गए क्या? तो answer is sir yes, rational plus irrational दोनों काउंट हो गए सर, समझ गए? तो ये वाला ग्राफ नहीं चलेगा बेटा, क्योंकि उसने बोला रेंज में सिर्फ रैशनल नंबर होने चाहिए और ग्राफ कॉन्टिन्यूअस बनना चाहिए। तो आप जैसे ही ये ग्राफ बनाओगे तो आपने इधर जैसे ही एक Interval कवर किया, जैसे ही आपने एक Interval कवर किया, चाहे वो बहुत छोटा हो चाहे बहुत बड़ा हो, मैं आपको बोलूं कि वाई एक्सिस पर ये इतना Interval है, इतना सा, इसमें रैशनल और इरेशनल नंबर कितने हैं, बोलोगे इन्फानाइट इन्फानाइट, समझ में आया? तो ये नहीं चलेगा सर, ठीक है। ये ग्राफ समझ में आया? तो मैंने बोला कि फिर क्या मैं ऐसा बना सकता हूं जैसे कि टू पर वैल्यू फाइव आए, टू पर वैल्यू फाइव आए, तो फिर मैंने ग्राफ ऐसा बना दिया, देखना जरा। फिर बच्चे बोलेंगे सर यही तो वही तो है, अभी तो सिखाया था आपको। बोले ये नहीं चलेगा क्योंकि फिर से रेंज इतना पोर्शन हो गया, अब इतने पोर्शन में रैशनल इरेशनल दोनों आ रहे हैं। तो मैंने अब की बार तसल्ली से पूछा, मैंने कहा फिर क्या चलेगा? तो तसल्ली ने बताया कि अब की बार सर सिर्फ ये वाला चलेगा। ध्यान सुनना, तसल्ली ने क्या बताया कि सिर्फ ये चलेगा, ये नहीं चलेगा, क्योंकि अगर आपने ग्राफ थोड़ा सा भी टिल्ट किया कॉन्टिन्यूअस रखते हुए, अगर आपने ग्राफ थोड़ा सा भी टिल्ट किया कॉन्टिन्यूअस रखते हुए, ठीक है, अगर आपने थोड़ा सा भी टिल्ट किया कॉन्टिन्यूअस रखते हुए, थोड़ा सा भी टिल्ट, तो सर ये अपने रेंज में इरेशनल नंबर्स भी ले लेगा। फाइव के बगल वाले पार्ट में जैसे ही ग्राफ आया तो फाइव के बगल वाला पार्ट रैशनल इरेशनल दोनों ही होता है। हाँ, बिल्कुल बगल में सर रैशनल नंबर भी होता है, इरेशनल भी होता है, समझ गए? तो इसका मतलब सर सिर्फ जो ग्राफ बनेगा माइनस वन, सॉरी वन और टेन के बीच में, वो ग्राफ बनेगा y बराबर फाइव। मतलब जो आपको फंक्शन दिया गया है दैट इज नथिंग बट वो फाइव के बराबर है for all x belonging to one से लेके टेन। हाँ, कांस्टेंट फंक्शन है, आप बदल ही नहीं सकते, कॉन्टिन्यूअस रखना है तो, हाँ है ना, बस। अब एक बात बता, एफ ऑफ टू फाइव है तो एफ ऑफ फाइव कितना हो जाएगा? सर एक्स की जगह फाइव रखेंगे तो वो भी फाइव हो जाएगा।
मेरे ख्याल से ये एक आईआईटी jee का CONTINUITY का इस्तेमाल करते हुए, ठीक है, CONTINUITY का इस्तेमाल करते हुए, बहुत बढ़िया। <clears throat> चलिए जी, खतरनाक रिजल्ट नंबर वन आपको समझ में आया, उस पर बेस्ड क्वेश्चन समझ में आया। खतरनाक रिजल्ट नंबर टू, जिसको हम बोलते हैं intermediate value theorem, intermediate value theorem, ठीक है, इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम। पहले इसको टेक्निकल लैंग्वेज में पढ़ लीजिए जी, पहले इसको टेक्निकल लैंग्वेज में पढ़ लीजिए। एफ एक्स एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है क्लोज Interval में, और ए पर और बी पर वैल्यू बराबर नहीं आती, एंड पॉइंट्स पे फंक्शन की वैल्यू बराबर नहीं आती, ठीक है। कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है ए से लेके बी, कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है ए से लेके बी, बट ए और बी पर फंक्शन की वैल्यू बराबर नहीं आती, ठीक है, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि आप कोई भी एक नंबर उठाओ रेंज में से, के जो है वो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में कोई भी एक नंबर ले लो, ग्राफिकली समझाऊंगा। उसके करस्पॉन्डिंग there exist, there exist को लिखते हैं उल्टा ई, कम से कम एक ऐसा नंबर होगा सी जो कि ए और बी के बीच में होगा, जिस पर फंक्शन की वैल्यू के आएगी। अब ये जो बात पूरी लिखी हुई है ना बेटा, ये जो बात पूरी लिखी हुई है, ये लिखा हुआ है, हाँ, ये एक छोटी सी बात लिखी हुई है कि किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन में, किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन में ए से लेके बी तक आप ग्राफ ड्रॉ कीजिए। मैंने कहा ठीक है, किसी भी कॉन्टिन्यूअस फंक्शन में ए से लेके बी तक आप ग्राफ ड्रॉ कीजिए, और जिस पॉइंट से आपने स्टार्ट किया, जैसे ये एफ ऑफ ए है, तो मतलब एफ ऑफ ए और मतलब ये दोनों जिस पॉइंट से शुरू हो उस पॉइंट पे पैरेलल में खत्म नहीं होना चाहिए, यहां पर ना खत्म होके इसके ऊपर या इससे नीचे हो सकता है, ठीक है। एक वैरायटी तो ये, एक ग्राफ और बना देता हूं, सुनना जरा ध्यान से। ये एफ ऑफ बी है, ये एफ ऑफ ए है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, ये जो बात यहां पर लिखी हुई है ना, वो ये बोल रहा है कि एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन बनाओ ए से लेके बी तक, ठीक है। अब आप एक काम करो, ध्यान सुनना, आप वहां से डेफिनेशन पढ़ते जाओ, यहां पर मैं आपको मतलब समझाता जाता हूं। वो बोल रहा है कि वाई एक्सिस पर एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में कोई नंबर के ले। बीच में का मतलब ये नहीं है कि मिड पॉइंट, बीच में कोई भी एक नंबर के ले सकते हैं आप, जैसे मैंने यहां पर लिख लिया, ठीक है, हाँ है ना। अब अगर आपने एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में से कोई नंबर लिया है, एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में से कोई नंबर लिया है, एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में से कोई नंबर लिया है के, तो अब उससे आप जाओ पहले ग्राफ पर, और ग्राफ से जाओ वो वैल्यू कब आई होगी, एक्स एक्सिस पर। तो सर यहां पर आपको पक्का कोई ना कोई एक सी मिलेगा ए और बी के बीच में। अगर आपने एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में से कोई नंबर उठाया है, वो वैल्यू पक्का किसी ऐसे एक्स बराबर सी के लिए आ रही होगी जो ए और बी के बीच में होगा। कम से कम एक होना चाहिए, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। देख लो इधर, इससे जाओ ग्राफ पर। अब की बार सर ये तीन points हैं जहां पर फंक्शन की वैल्यू के आ रही है। इसको बोल दो सी थ्री, इसको बोल दो सी टू और इसको बोल दो सी वन। समझ में आया? तो C one, C two, C three या फिर अकेला सी ए और बी के बीच में होता है। इसको अगर सरल भाषा में मैं समझाने की कोशिश करूं, अगर मैं इसको सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूं तो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन में वाई एक्सिस पर, वैसे तो पूरा वाई एक्सिस लिखा है मैंने, बट यहां पर मुझे यह भी लिखना चाहिए था वाई एक्सिस पर मतलब पूरे रेंज से नहीं, between f of a and f of b, between f of a and f of b, y axis पर एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी में से किसी नंबर के करस्पॉन्डिंग एक्स एक्सिस पर डोमेन में से कम से कम एक नंबर मिलता है। बिल्कुल सही, मतलब इन दोनों के बीच में एक नंबर मार्क करें, वहां से ग्राफ पर आए, वहां से एक्स एक्सिस पर आए। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं अगर एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में नंबर के है तो के जिस पर वैल्यू आ रही है फंक्शन की, मतलब एफ ऑफ सी बराबर के, मतलब पॉइंट है वो सी, एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू है के, वो अगर के फंक्शन की वैल्यू आ रही है तो वो जो एक्स होगा वो ए और बी के बीच में होगा। कितने लोगों को ये बात समझ में आती है? ठीक है, कॉन्टिन्यूटी इसके लिए जरूरी है बिकॉज हो सकता है अगर कोई डिसकॉन्टिन्यूअस ग्राफ बना दे, ठीक है, जैसे ये हो जाएगा एफ ऑफ बी, ये हो जाएगा एफ ऑफ ए, तो कोई बोले कि सर ये लो के, के हमने यहां ले लिया एफ और ए और एफ ऑफ बी के बीच में, इसके करस्पॉन्डिंग तो कोई सी है ही नहीं, तो इसके लिए कॉन्टिन्यूटी बहुत जरूरी है। और इसका कन्वर्स नहीं होता जी, कन्वर्स नहीं होता मतलब कि आप ये वाली चीज ऑब्टेन करने के बाद में ये नहीं बोल सकते कि फंक्शन कॉन्टिन्यूअस होगा ही होगा, ठीक है। तो कन्वर्स इज नॉट ट्रू, उल्टा सत्य नहीं है। उल्टा सत्य नहीं से क्या मतलब है? जैसे मान लो <clears throat> आपको आ, हाँ, जैसे ये है एफ ऑफ बी और ये है एफ ऑफ ए, आपने इनके बीच में कोई नंबर लिया सी, तो उसके मतलब ए और बी के बीच में कोई नंबर लिया सी, सी नंबर लेने के बाद में आपके पास जो के आ रहा है वो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में है, तो आप ये थोड़ी बोल सकते हो ग्राफ कॉन्टिन्यूअस होगा। ये देखो डिसकॉन्टिन्यूअस है ग्राफ, समझ में आया? तो कन्वर्स मतलब कि अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि एफ एक्स कॉन्टिन्यूअस हो, इसका एक ही डायरेक्शन सही है कि एफ एक्स कॉन्टिन्यूअस होगा तो ये वाली चीज है। कितने लोगों को ये बात सरल भाषा में समझ में आई? ध्यान सुनिएगा प्लीज, हाँ है ना? कितने लोगों को ये बात समझ में आई? सीधी बताना कि अगर आप वाई एक्सिस से कोई नंबर उठाते हो तो उसके करस्पॉन्डिंग एक्स एक्सिस पर कोई ना कोई नंबर मिलेगा आपको, कम से कम एक, तीन तीन भी मिल सकते हैं, और वो दोनों नंबर ए और बी के बीच में होंगे, हाँ है ना? समझ में आ गया? हाँ बेटा स्कारलेट ग्रे <laughs> समझा तो दिया, और क्या चाहिए तेरे को? ग्रे से ब्लू होना है क्या अब? अब इसी खतरनाक रिजल्ट का पॉइंट नंबर फोर, मेरी बात ध्यान सुनना, ये जो आप बीच में से बीच में से नंबर कर रहे थे ना, चिल्ला रहे थे, ये एडवांस फॉर्मेट का है। ये कैसा है बेटा? This is advance format. ये जो है ये एडवांस फॉर्मेट है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, एडवांस वाले ज्यादा पूछते हैं इसको। आपने एक बार बताना, ये के जो आप बीच में लोकेट कर रहे थे, ये जो के आप बोल रहे थे, ये क्या बोल रहे थे? वापस बोलना जरा इस थ्योरम में। सर हम बोल रहे थे जो के होता है ना वो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में कहीं भी, भी हो सकता है। मैंने कहा अच्छा, ध्यान सुनना, इसको अभी मत देख वरना परेशानी होगी। ठीक है सर, ये जो आप बोल रहे थे ना, आप अपनी मर्जी से यहाँ पे कहीं पे के लिख रहे थे, ठीक है, ये जो आप बोल रहे थे ना कि आप अपनी मर्जी से इनके बीच में कहीं पर भी के लिख रहे थे, अब इसको अपनी मर्जी से बोलने की जगह हम इसको टेक्निकल तरीके से लिखते हैं। कितने लोगों को यह बात समझ में आती है कि अगर आप कोई भी दो points लेते हो, कोई भी दो points ए और बी, इस पे आप एक इंटरनल डिवीजन का फॉर्मूला लगाओ, इंटरनल डिवीजन का फॉर्मूला लगाओ, ठीक है, मतलब m is to N ratio में, two is to three ratio में, five is to four ratio में, two is to three ratio में इंटरनली, तो जो पॉइंट आपको मिलेगा, जैसे two is to five ratio में, ये पॉइंट ए और बी के बीच में बैठा होगा। अगर मैं सेक्शन फॉर्मूला लगाता हूं, अगर मैं सेक्शन फॉर्मूला लगाता हूं इंटरनल डिवीजन वाला, तो मुझे जो पॉइंट मिलेगा वो पॉइंट ए और बी के बीच में मिलेगा।
तो अभी तक जो आप ये बोल रहे थे ना एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में कोई नंबर ले लो, अब उसको हम निकालेंगे सेक्शन फॉर्मूला से, और क्या है, बस कुछ भी नहीं। ठीक है, क्या आप सभी लोग इस बात से एग्री करते हैं कि अगर मैं सेक्शन फॉर्मूला लगाऊं इंटरनल डिवीजन का तो ये जो पॉइंट आता है ये ए और बी के बीच में होता है। अब देखना जरा क्या हुआ, ये थी वाई एक्सिस, बाकी पूरा ग्राफ मत देखो, इस पे ये था एफ ऑफ ए, ये था एफ ऑफ बी, ठीक है, है ना। तो मैंने बोला एक पॉइंट निकाल दे बेटा जो इसको पी रेशियो क्यू में बांटता हो, एक पॉइंट बता दे जो इसको पी रेशियो क्यू में बांटता हो, ऐसे। बहुत आसान है सर, पूरा कोऑर्डिनेट देखोगे जीरो कॉमा और यही होगा क्या, मैंने कहा हाँ। तो ये जो पॉइंट आएगा पक्का ये इसका एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होगा, वाई कोऑर्डिनेट कैसे निकालते हैं, एफ ऑफ ए को पी से मल्टीप्लाई करो तो P times F of A, F of B को क्यू से मल्टीप्लाई करो तो Q times F of B upon P plus Q. ये है अब वो के की वैल्यू, और ये जो के आप निकाल रहे हो पक्का सर ये एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में ही होगा, प्रोवाइडेड पी और क्यू दोनों पॉजिटिव होने चाहिए। पी और क्यू दोनों पॉजिटिव होने का मतलब है द डिवीजन इज इंटरनल. कितने लोगों को बात समझ में आई? हाँ ना, ये कितने लोगों को बात समझ में आई? तो वही तो बात है, बस मैं अब के को बीच में, मतलब कोई भी एक नंबर पहले बोल रहा था उठा लो अपनी मर्जी से, अब मैं सेक्शन फॉर्मूला बोलकर उसको डिसाइड करूंगा, हाँ ना, बस वही तो किया गया। देख इधर <clears throat> पी और क्यू दोनों पॉजिटिव है, इसमें बोल रहा है कि अगर कॉन्टिन्यूअस है तो ए और बी के बीच में पक्का कोई ऐसा नंबर एग्जिस्ट करता होगा। तो बहुत आसान है सर, आप एक काम करो, यहां पर एक नंबर ले लो के, ये वाला पॉइंट, और ये वाला जो रेशियो है this is P ratio Q, तो इसका जो वाई कोऑर्डिनेट आएगा वो आएगा P into F of A plus Q into F of B upon P plus Q. अब ये जो वैल्यू है ये आपको पक्का किसी ना किसी C के करस्पॉन्डिंग मिलेगी और वो C, A और B के बीच में होगा। क्या मेरी बात समझ में आती है तो बताओ, एक बार लिख के भेजो वाई एस, और खूब सारे लिख के भेजना यार, ठीक है। अब ये उसने बस छोटी सी बात को बदल के रख दिया, बहुत भयंकर कर दिया, ठीक है। अब मैं आपको एक जंबो सवाल करवाता हूं, ध्यान सुनना। इसका नाम रखा है मैंने जंबो सवाल, ध्यान से पढ़िएगा अगर आपको ये पढ़ने में आ रहा है। Each part is is asked in IIT advance. इस मतलब ये पूरे सवाल के चार पार्ट लेके आया हूं मैं। ये रहा ए बी और ये रहा सी डी। ये चारों पार्ट अलग अलग सालों में आईआईटी में आ चुके हैं। मेंस की बात नहीं कर रहा हूं जी, एडवांस की बात कर रहा हूं, ठीक है। और ये जो पार्ट है ये सारे के सारे ये खतरनाक रिजल्ट नंबर टू सॉरी थ्री और खतरनाक रिजल्ट नंबर टू और खतरनाक रिजल्ट नंबर वन। इन तीनों पर बेस्ड ये सब थ्योरेटिकल, मतलब थ्योरेटिकल नहीं बोल सकते, आईआईटी में ऐसे बहुत सारे सवाल आते हैं जिसमें मोर देन वन करेक्ट सुना है ना, उसमें कुछ कुछ ऑप्शंस ये होते हैं, तो मैं वहां से उठा के लाया। क्या आप लोग तैयार हैं? आया ना? <clears throat> स्टार्ट करें? ठीक है, आ जाइए। <clears throat> सुनना जरा ध्यान से। आपको मैंने इस सवाल की लैंग्वेज चेंज कर दी बिकॉज अलग अलग उठा के लाया हूं। तो which of the following statements is true? पहली बात ये बोल रहा है कि एफ एक्स एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है जीरो से लेके वन के बीच में, बहुत बढ़िया। एफ ऑफ जीरो जीरो है, एफ ऑफ वन भी जीरो है, बहुत बढ़िया, ठीक है। देयर एग्जिस्ट एटलीस्ट, समझ में आया आपको इन स्टेटमेंट्स के बारे में इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम, और आज हम लास्ट में पढ़ेंगे L.M.V.T और Rolle's Theorem के बारे में कब सोचना चाहिए, जब आपको ये वाली चीज दिखाई दे। हाँ, ये जैसे ही सवाल में दिखे समझ लेना या तो L.M.V.T आ गई या रोल्स आ गई या ये आ गई। अब रोल्स और L.M.V.T थ्योरम है वो फंक्शन के डेरिवेटिव के बारे में कमेंट करते हैं, और यहीं पे यहां पे मुझे कहीं पर भी डेरिवेटिव का साइन नहीं दिख रहा। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? मेरी बात ध्यान सुनना, क्योंकि अब जो चीज हम डिस्कस कर रहे हैं this this thing is <clears throat> very precise, और ये बहुत सारे लोगों को नहीं समझ में आती। तो तीन थ्योरम पढ़ाई जा रही है इस चैप्टर में आपको। One is IVT, IMVT, intermediate value theorem, एक लैग्रेंजेस पढ़ाऊंगा और एक Rolle's Theorem पढ़ाऊंगा। L.M.V.T और रोल्स, लैग्रेंजेस और रोल्स दोनों फंक्शन के डेरिवेटिव के बारे में कमेंट करती है। ये अकेली ऐसी थ्योरम है जो फंक्शन के ही बारे में कमेंट करती है। इस सवाल में आपको कहीं पर डेरिवेटिव दिख रहा है तो आंसर इज सर नो, ठीक है। अब इसको हम कैसे लगाते हैं, इस स्टेटमेंट को ट्रू कैसे बोलेंगे, ध्यान सुनना। हमें एक रिजल्ट के बारे में बात करनी होती है ऐसा कुछ, और जो c है ना वो c वेरिएबल है जीरो और वन के बीच में, ठीक है। पहला स्टेप ध्यान सुनना, सारी टर्म्स को एक तरफ लाओ, सारी टर्म्स को एक तरफ लाओ, c की जगह x पुट करो, नया फंक्शन gx एज्यूम कर लो, न्यू फंक्शन gx एज्यूम करो, ठीक है। सारी टर्म्स को एक तरफ लेके आना है, c की जगह x पटकना है, जो फंक्शन आएगा उसको gx बोलना है। अब gx के लिए सोचो, gx के लिए एंड पॉइंट्स पर वैल्यू कैलकुलेट करो, एंड पॉइंट्स पर कैलकुलेट वैल्यू, एंड पॉइंट्स पर कैलकुलेट कैलकुलेट वैल्यू। ये सारे स्टेप्स मैंने आपको लिख दिए हैं भाई, अभी करके भी दिखा रहा हूं। हाँ यही स्टैंडर्ड स्टेप्स हैं, यही आपको लगाने हैं। क्या आप लोग तैयार हैं? आया ना, क्या आप लोग तैयार हैं? ध्यान सुनना, ये पहले बोल रहा हूं टफ पार्ट है। सर सारी टर्म्स को एक तरफ लेके आए तो ये क्या बन जाएगा, f of c plus two c square minus one, है ना, ये पॉजिटिव और ये <clears throat> आपने बोला कि इसमें c की जगह x रख दो और एक नया फंक्शन मान लो, ठीक है। तो इस पूरे पार्ट को जो जीरो के इस तरफ बचता है ना, इस पूरे में आप क्या करो, c की जगह x रखो और इस पूरे को एक नया फंक्शन मान लो gx। किसको मानना है सर? सारी टर्म्स को एक तरफ लाने के बाद में ये जो फंक्शन बनता है इसको, तो ये क्या बन जाएगा sir, f of x plus f of two x, मतलब two x square minus one. क्या यहां तक क्लियर है? देख लो, सारी टर्म्स को एक तरफ लेके आना है, c की जगह x रखना है, नया फंक्शन gx मानना है। किसको मानना है सर? सारी टर्म्स एक तरफ लाने के बाद में c की जगह x रखने के बाद में ये जो बनेगा, सिर्फ इक्वालिटी और जीरो हटाकर इसको हमें gx मानना है। अब हमें सिर्फ दो काम करने हैं। जो आपका Interval ऑफ कंसिडरेशन है जीरो से लेके वन, कहां तक चर्चा हो रही है? जीरो से लेके वन। सर दोनों पर कैलकुलेट करो वैल्यू। तो मैंने g ऑफ जीरो निकाला, ध्यान सुनना, x की जगह जीरो पुट करूंगा तो ये आ जाएगा f of zero plus two into zero minus one. F of zero कितना है बेटा? F ऑफ जीरो है जीरो, देख ले आराम से, एफ ऑफ जीरो कितना है? जीरो। तो ये भी जीरो सर, ये पूरा आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। फिर मैंने x equal to one, sir आप कहां कहां वैल्यू निकाल रहे हो? एंड points पर वैल्यू कैलकुलेट करें। एंड points कौन कौन से हैं? जो भी हमारा गिवन Interval हो उसके एंड points. तो x बराबर वन, तो ये क्या बन जाएगा, f of one plus two into one का square minus one. F of one की वैल्यू जीरो है तो जीरो प्लस वन, सर ये आ गया प्लस वन, ये वैल्यू आ रही है प्लस वन, ये वैल्यू आ रही है माइनस वन। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अब मेरी बात ध्यान सुनना। आपको ये दे रखा है कि जो एफ एक्स है वो कॉन्टिन्यूअस है, आपको ये दे रखा है कि जो एफ एक्स है वो कॉन्टिन्यूअस है, हाँ या ना सर? उसके साथ एडिशन में एक क्वाड्रेटिक लिखी हुई है, क्या ये भी कॉन्टिन्यूअस होती है? हाँ सर, पॉलिनोमियल फंक्शन हमेशा कॉन्टिन्यूअस। दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस का एडिशन, क्या gx भी कॉन्टिन्यूअस होगा क्या? तो answer is sir yes, gx भी कॉन्टिन्यूअस। अच्छा अब एक बात बताओ, ये दो अलग अलग वैल्यूज पर gx function, gx function दो अलग अलग वैल्यूज पर, एक तो x बराबर जीरो पर और एक x बराबर वन पर। जीरो पर इसकी वैल्यू आ रही है माइनस वन और वन पर वैल्यू आ रही है सर वन।
और जी एक्स एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। कितने लोग एग्री करते हैं कि कम से कम एक बार एक्स एक्सिस को जरूर काटेगा, कम से कम एक बार एक्स एक्सिस को जरूर काटेगा। कॉन्टिन्यूअस है, एक पर नेगेटिव वैल्यू एक पर पॉजिटिव वैल्यू, खतरनाक रिजल्ट नंबर वन का इस्तेमाल। जीरो और वन के बीच में कम से कम एक बार एक्स एक्सिस को जरूर काटेगा। मान लेते हैं वो पॉइंट जहां पर ये जीरो और वन के बीच में काट रहा है वो पॉइंट है सी। बीच में से मेरा मतलब मिड पॉइंट नहीं है, बीच में से कोई सी भी वैल्यू हो सकती है, हाफ हो सकती है, वन बाई थ्री हो सकती है, वन बाई एट हो सकती है, वन अपॉन इलेवन भी हो सकती है, है ना। तो अब ये बता, तो जब ये जीरो और वन के बीच में सी पर ये एक्स एक्सिस को काटेगा तो कितने लोग एग्री करते हैं इसकी वैल्यू सी पर जीरो होगी? G of c is equal to zero. और ये जो सी है ये कम से कम जीरो और वन के बीच में कोई सी है, है ना। तो जब इस पूरे की वैल्यू जीरो होगी तो आप ये बोल सकते हो, ध्यान सुनना, f of c plus two c square minus one बराबर जीरो। तो वो बोल रहा है कि क्या f of c one minus two c square के बराबर होगा? तो आंसर इज यस, कम से कम एक सी के लिए। क्या ये सही बोल रहा है कि गलत बोल रहा है ये बताओ, क्योंकि ये तो भैया देखो कम से कम एक बार जीरो होगा, जब जीरो होगा तो जी ऑफ सी की वैल्यू जीरो, तो जी ऑफ सी क्या है ये, इसकी वैल्यू जीरो करने का मतलब है ये वाली चीज, और वो भी यही बोल रहा है, बिल्कुल सही। तो ये जो पहली स्टेटमेंट है इसको आप क्या बोलेंगे, this statement is sir true. क्या मेरी बात समझ में आती है? आया ना? ये आईआईटी का पूछा हुआ सवाल है, ठीक है। आ जाइए अगले पे। F x is continuous in close bracket A से बी, एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी बराबर नहीं है। सर लैंग्वेज पढ़ते ही हमें समझ में आ गया, इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम वाली कुछ लैंग्वेज है। Then for some c, sir ये जो लिखा हुआ है ध्यान से देखोगे तो आपको हंसी आएगी, two into f of a plus f of b upon three लिख सकते हो आप, और थ्री को लिखो टू प्लस वन। कितने लोगों को बात समझ में आ गई? ए से लेके बी तक क्लोज ब्रैकेट में कॉन्टिन्यूअस है, ए और बी पर वैल्यू बराबर नहीं आनी चाहिए। बोल रहा है कोई ना कोई एक ऐसा सी होगा ए और बी के बीच में जिस पर जो वैल्यू आएगी वो ये होगी। कितने लोगों को ये बात समझ में आती है कि एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी, मतलब ये जो वैल्यू है ना ये के, ये सेक्शन फॉर्मूला लगाकर टू इज टू वन वाला रेशियो लगाकर ये उठाई गई है। तो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में से उठाने वाली वैल्यू, सर बिल्कुल होता है ऐसा, कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, दोनों पर वैल्यू बराबर नहीं होनी चाहिए। This statement is also true. Jumbo सवाल है भैया, ध्यान रखना। <clears throat> कितने लोगों को बात समझ में आई जल्दी से बताओ। तो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में अगर आप कोई नंबर उठाते हो तो उसके करस्पॉन्डिंग आपको एक्स एक्सिस पर ए और बी के बीच में कोई ऐसा सी मिलता है, तो आंसर इज सर यस मिलता है, हाँ है ना? जल्दी से बताओ एक बार, कितने लोगों को बात समझ में आई? वाई एस लिख के भेजो।
ये एक अलग टाइप टाइप का पार्ट था जिसको आपको अलग तरीके से सॉल्व करना है, ये चीज ध्यान रखना, इस पे एक और करवाऊंगा अभी। और ये एक सीधा सीधा ही है, वाई एस लिख के भेजिए प्लीज। ये तो सीधा ही है, रिपीट इसमें क्या करूं, इसमें क्या रिपीट करूं ये तो बता। ये तो भैया सेक्शन फॉर्मूला ही है, ये तो सीधा सीधा रिजल्ट ही है। ये देखिए रहा खतरनाक रिजल्ट नंबर थ्री। सी जो है वो ए और बी के बीच में होता है और पी और क्यू कोई भी दो पॉजिटिव नंबर हो सकते हैं, बारह, पांच और सत्रह भी हो सकता है नीचे। ये तो उसकी उसकी मतलब आपकी खुशनसीबी है कि उसने टू, वन और थ्री दिए, समझ में आया? तो ये तो खतरनाक रिजल्ट नंबर थ्री का सीधा सीधा यूज है यार। आ जाइए जंबो सवाल में पॉइंट नंबर सी पर आते हैं। ये भी आईआईटी एडवांस का पूछा हुआ सवाल है जी। ये स्टेटमेंट आपको बतानी है कि ट्रू है कि फॉल्स है, ठीक है। अब की बार क्या हुआ, जीरो से लेकर टू से लेकर आर, ठीक है, यहां पर आप आर लगा लो, ठीक है। चलिए जीरो से लेकर टू कोडोमेन इज आर, एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है जिसकी जीरो पर और टू पर वैल्यू बराबर है और वन और जीरो पर वैल्यू बराबर नहीं है, ठीक है। देन देयर एग्जिस्ट, दो नंबर है x1 x2, zero और टू के बीच में इस प्रकार लाई करते हैं कि x2 minus x one की वैल्यू वन है, for which this thing is true. पहले तो एक काम करो, यहां पर दो देखकर सर हमें कंफ्यूजन हो रहा है, ध्यान सुनना, ये वही सी वाला ही सवाल है। तो x2 minus x one बराबर वन है, तो कितने लोगों को यह बात समझ में आती है कि x2 is one plus x one, ठीक है सर। और ये वाला जो रिलेशन है वो क्या बन जाएगा, x2 की जगह आप लिख सकते हो वन प्लस एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स वन, ठीक है, हाँ है ना, यही तो है। अब ध्यान सुनना, जो आपने ये वाला रिजल्ट शो किया था इसमें c था, c जो है वो इन दो नंबर्स के बीच में घूम रहा था। अब एक बात बता, यहां पर क्या है सर, यहां पर x1 है जो इन दोनों नंबर्स के बीच में घूम रहा है, क्योंकि x1 x2 इसके बीच में है, तो अब की बार जो ये x1 है ये है इनके बीच में। कितने लोगों को कहानी समझ में आ गई? अब मैं यहां पर सवाल में x1 लिखूं, c लिखूं, d लिखूं, अल्फा लिखूं, उससे क्या फर्क पड़ता है? है ना, क्या करोगे अब ये बताओ, बस वही स्टेप्स, सारी टर्म्स को एक तरफ लेके आइए। यहां पे आपने c को x बोला था, यहां पे आप x1 को x बोल देना, नया फंक्शन मानना, आगे बढ़ना, ठीक है। चलिए जी, मेरे ख्याल से अगर खुद सॉल्व करोगे तो ज्यादा अच्छी बात है। सर सारी टर्म्स को एक तरफ लेके आए, ठीक है, नया फंक्शन माना g x. Sir g x function मानते वक्त क्या करते हैं, जो जीरो के इस तरफ होता है इसको हम मानते हैं एक नया फंक्शन जी एक्स, बट इसमें एक्स वन की जगह आपको एक्स रखना होता है, तो f of one plus x minus f x. यहां पहुंच गए, सुनते जाना। अब क्या करते हैं सर, लास्ट स्टेप क्या है? लास्ट स्टेप है एंड पॉइंट्स पर कैलकुलेट करो वैल्यू। अब ये आपकी एंड पॉइंट्स क्या क्या है भैया, जीरो और टू के बीच में Interval ऑफ कंसीडरेशन है, जीरो और टू के बीच में Interval ऑफ कंसीडरेशन है, जीरो और टू के बीच में Interval ऑफ कंसीडरेशन है। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई। एक बार आप x बराबर जीरो पर वैल्यू कैलकुलेट करो तो यहां से आ जाएगा g ऑफ जीरो बराबर f of one minus f of zero, है ना? कोई दिक्कत है किसी को? ठीक है। फिर आपने क्या किया, x equals to two put कर दिया। मैंने कहा ठीक है भाई, तो g ऑफ टू क्यों सर, टू क्यों पुट किया? एंड पॉइंट्स पर। मैंने कहा ठीक है, ये आ गया, देखते रहना। अब जैसे ही ये आया ना, तो अब एक बच्चे ने रट रखा था कि भैया एंड पॉइंट्स पे वैल्यू कैलकुलेट करनी है, एंड पॉइंट्स पे वैल्यू कैलकुलेट करनी है, तो वो यहां पहुंचकर थोड़ा निराश हुआ। बोले सर एफ ऑफ थ्री की तो वैल्यू ही कहीं पर नहीं दे रखी, एफ ऑफ थ्री का तो जिक्र ही नहीं है। मैंने कहा बेटा आप डोमेन से बाहर आ गए, आप डोमेन से बाहर आ गए। बोले सर कैसे? क्योंकि फंक्शन जो है वो जीरो से लेके टू तक की ही बात करेगा, तो आप टू वैल्यू रख तो रहे हो इसमें, बट एफ के अंदर क्या बन जा रहा है, एफ के अंदर बन जा रहा है थ्री, तो आप तो डोमेन से ही बाहर आ गए, तो ये रिजल्ट गलत है। फिर मैंने बोला कि मैं डोमेन के अंदर ही रहूं, एफ ऑफ टू मुझे बनता हुआ दिखाई दे, डोमेन के अंदर ही रहूं, एफ ऑफ टू मुझे बनता हुआ दिखाई दे, तो एक्स की जगह क्या पुट करूं, ये थोड़ा सा सोचने के लिए बोला। अब आईआईटी वाले सवाल थोड़े से सोचने के लिए होते हैं भैया, देखिएगा प्लीज। तो सर बहुत सिंपल सी कहानी है, आप एक्स की जगह वन पुट कर दो। तो मैंने जैसे ही एक्स की जगह वन पुट किया तो सर ये क्या बन जाएगा, f of two minus f of one, है ना। अब इस केस में जब आप देखते हो तो यहां पर आपके पास सीधी सीधी वैल्यू आई थी, आप बहुत खुश थे, आपके पास सीधी सीधी वैल्यू आई, आप बहुत खुश थे। यहां पर पहुंचने के बाद में एक हल्का सा दिमाग लगाना पड़ा तो आप थोड़े नाराज हो गए, है ना, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। ध्यान सुनना, <laughs> कितने लोगों को बात दिखाई दे गई। सर आप इस एफ ऑफ जीरो की जगह, एफ ऑफ जीरो की जगह एफ ऑफ टू लिख सकते हैं। कैसे? बोले बराबर दे रखे दोनों, एफ ऑफ जीरो की जगह एफ ऑफ टू लिख सकते हैं। मैंने कहा ठीक है भाई, तो मतलब जो आपके पास जी ऑफ जीरो आया, ध्यान सुनना, वो है f of one minus f of two, और जो आपके पास जी ऑफ वन आया वो है, इसमें से नेगेटिव साइन कॉमन ले, f of one minus f of two. कितने लोगों को ये बात साफ साफ दिखाई दी? देखो सर ये दोनों बराबर तो है नहीं, f of one is not equal to f of two, f of one is not equal to एफ ऑफ जीरो है ना। हम्म, एक ही बात है, ये दोनों बराबर नहीं है, तो यहां से आप ये भी तो बोल सकते हो f of zero is not equal to f of one is not equal to f of two, है ना। अरे भाई जीरो और एफ ऑफ वन की वैल्यू बराबर नहीं है और जीरो और एफ ऑफ टू तो बराबर है ना, तो यहां से ये भी समझ में आता है कि एफ ऑफ वन और एफ ऑफ टू भी बराबर नहीं है, ठीक है। तो मतलब ये वाली चीज अगर नेगेटिव लिखी हुई है या, या फिर ये वाली चीज अगर पॉजिटिव है तो इसके आगे एक और माइनस साइन, ये पूरी नेगेटिव है। तो मतलब सर अगर ये पॉजिटिव तो ये पूरी नेगेटिव, और अगर ये नेगेटिव तो ये पूरी पॉजिटिव। बेसिकली स्पीकिंग क्या मैं ये बोल सकता हूं ये दोनों अपोजिट साइन की है? तो आंसर इज सर यस। जो हमें चाहिए था, जो हमें चाहिए था वो बात बन गई कि नहीं बन गई? वापस देखो ध्यान से, ठीक है। ये वाली रिजल्ट के बारे में ट्रू करने के लिए बोल रहा है वो। यहाँ पे दो वेरिएबल दिख रहे हैं, इस रिलेशन को यूज करके मैंने एक वेरिएबल को एलिमिनेट किया, x2 की जगह वन प्लस एक्स वन रखा, सारी टर्म्स को एक तरफ लेके आया। x1 अब की बार जो है वो जीरो और टू के बीच में है, मतलब x1 variable है, तो x1 की जगह मैंने x रखा और इस पूरे को फंक्शन बोल दिया। जीरो और टू पर वैल्यू कैलकुलेट करता हूं तो यहाँ एफ ऑफ थ्री बनता है, एफ ऑफ थ्री डोमेन में नहीं है, तो मैंने सोचा जीरो पर और एक बार वन पे कैलकुलेट करते हैं। जीरो और वन पे जब मैं वैल्यू कैलकुलेट करता हूं तो f of one minus f of zero और f of two minus f of one. F of zero की जगह आप एफ ऑफ टू लिख सकते हैं, ये उसने जानकारी दे रखी है। और ये बनेगा f of one minus f of two और ये बनेगा f of two minus f of one. यही देखकर पता चल रहा है ये दोनों अपोजिट साइन के हैं। और एक बात बताना जरा, एफ एक्स अगर एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, एफ एक्स अगर एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है तो कितने लोग एग्री करते हैं कि जी एक्स भी एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होगा, क्योंकि f x continuous minus f x एक और continuous, continuous minus continuous is continuous minus continuous is, ये कौन है मुंह में से झाग निकल गया। तो बेटा सर्फ नहीं खाते होते हैं ना, सर्फ और वो जो कपड़े धोने वाली साबुन है वो नहीं खाते, हाँ गंदी बात, छोड़ दे इसको। हम्म, ऐसी ऐसी जगह पर <laughs> तेल का बोलते हैं ना वो लगाना पड़ जाएगा, कॉटन, <laughs> ये सब नहीं करते। सामने देखो <clears throat> ये ठीक है। अब ये अपोजिट साइन के, वहां से क्या पता चला सर ग्राफ एफ एक्स का कॉन्टिन्यूअस है, दोनों अपोजिट साइन के। तो मुझे एक बात बता, कॉन्टिन्यूअस है, अपोजिट साइन के हैं, तो जीरो और वन पर जीएक्स का ग्राफ अगर मान लो इस पे पॉजिटिव आ रहा है तो इस पे नेगेटिव, और इस पे नेगेटिव आ रहा है तो इस पे पॉजिटिव, तो कम से कम एक बार जीरो और वन के बीच में, कम से कम एक बार जीरो और वन के बीच में ये जो फंक्शन है जीएक्स, क्या ये जीरो होगा? हाँ सर, जीरो और वन के बीच में ही कम से कम एक बार जीरो होगा, जीरो और वन के बीच में, हाँ सर।
जब ये जीरो होगा उस पॉइंट को x1 बोल दूं, जब ये जीरो होगा उस पॉइंट को x1 बोल दूं, क्योंकि x1 कोई भी पॉइंट हो सकता है। हाँ, तो मतलब आप बोल सकते हो f of one plus x one is equal to f of x one, कम से कम एक बार जीरो और वन के बीच में, और वो बोल रहा है कि जीरो और टू के बीच में। जब एक बार जीरो और वन के बीच में ही जीरो हो गया तो जीरो और टू के बीच में तो हो ही गया ऑब्वियसली, समझ में आया? तो ये स्टेटमेंट भी वो ट्रू बोल रहा है, ये स्टेटमेंट भी वो ट्रू बोल रहा है बेटा, ठीक है। क्योंकि जब ये वाला पार्ट जो आपका x1 है, आपने जीरो और वन के बीच में ही आपने बोल दिया जीरो और वन के बीच में x1 आएगा, बहुत बढ़िया, ठीक है, जीरो और वन के बीच में x1 आएगा, तो वो बोल रहा है कि जो x1 है वो जीरो और टू के बीच में होगा। जब कोई नंबर जीरो और वन के बीच में होता है तो वो जीरो और टू के बीच में तो होता ही है, है ना? बोलो, ठीक है। लास्ट, इसमें एक बहुत सिंपल सी बात बोली गई है। हाँ, वो बोल रहा है कि इसकी रेंज में ये टेक कर सकता है वैल्यू वन अपॉन ई वन से लेके टू तक। बहुत आसान है, ध्यान सुनना। क्या आपको ये दिखाई दे रहा है ये एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, ये कॉन्टिन्यूअस है, और कॉस का फंक्शन ये भी कॉन्टिन्यूअस है। दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस का डिफरेंस क्या होता है? कॉन्टिन्यूअस, मतलब ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है। मेरी बात ध्यान सुनना, एफ ऑफ वन कितना हो जाएगा sir? F of one is one minus one minus cos pi, तो इसका मतलब सर ये आ जाएगा प्लस वन। देख लो ये वाली value zero, cos pi minus one, minus into minus plus. मैंने बोला एफ ऑफ टू बता दे सर, ये आ जाएगा two minus one minus cos two pi, बहुत बढ़िया। तो सर ये लिखा हुआ है one minus cos two pi, cos two pi कितना होता है बेटा? वन, ठीक है। तो वन और टू पर वैल्यू आ रही है जीरो और वन, ठीक है। मतलब आप बोल सकते हो कि जीरो और वन के बीच में, इन दोनों के बीच में क्या नंबर वन अपॉन ई लाई करता है? तो आंसर इज सर यस, ठीक है। एक ग्राफ स्टार्ट हुआ जीरो से, फिर वो वन तक गया, तो उसके बीच के सारे नंबर तो कैलकुलेट कर ही रहा होगा ना यार, समझ में आया? तो जीरो और वन के बीच में अगर आप कोई नंबर देते हो वन अपॉन ई, ये वो अपना के है, ध्यान रखना। जीरो और वन के बीच में कोई नंबर देते हो आप, तो उसके करस्पॉन्डिंग कोई ना कोई ऐसा एक्स होगा ना जो वन और टू के बीच में होगा, तो आंसर इज यस। यही तो है इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम। कितने लोगों को बात समझ में आई? ईमानदारी से बताना, ये वाली बात समझ में आई क्या? देख लो ग्राफिकली, मतलब आप ऐसा बोल सकते हो, ये रहा वन, ये रहा टू, सर वन पर वैल्यू आई है वन और टू पर वैल्यू आई है जीरो। अब इसके बीच में ग्राफ चाहो तो आप ऐसा बना लो, चाहे आप ग्राफ ऐसा बना लो। आपको ये बोला गया है कि क्या function one upon e, one upon e कभी ले पाएगा, मतलब कि क्या वन अपॉन ई उसकी रेंज में है? तो आंसर इज सर यस। चाहे आप ऐसा ग्राफ बनाओगे तब है, चाहे ऐसा बनाओगे तब है, कोई दिक्कत नहीं है। क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ है ना? ईमानदारी से बताइएगा।
हो भैया ये जो है ये, अच्छा ये वाली बात भी ट्रू है। तो जंबो सवाल सॉल्व करवाने में भैया मेरी होगी हालत खराब, तुम्हारे सॉल्व, हाँ सही बताऊं। ये सारे रिजल्ट्स याद रखिएगा प्लीज। आ जाइए अब फटाफट, JEE Mains 2020 का सवाल है, फटाफट एक बार सवालों पे हाथ आजमा लेते हैं। सही सर, ये ग्रेटेस्ट इंटीजर जहां आ जाता है ना, ये आईआईटी वाले आजकल फेवरेट चल रहा है, greatest integer, fractional part, mod, उनके हर सवालों में दिखाई देता है, तो इससे बचने की कोशिश नहीं करेंगे। सबसे पहले एक लिमिट का छोटा सा सवाल दिया गया, सबसे पहले एक लिमिट का छोटा सा सवाल दिया गया, limit x approaches to zero x into greatest integer of four x और फोर अपॉन एक्स। हमें पता है greatest integer of four upon x को आप four upon x minus fractional part of four upon x लिख सकते हैं। मैंने कहा बहुत बढ़िया। इसको अंदर भेजोगे तो ये लिखा हुआ है बेटा, जब ये इधर आएगा तो ये तो हो जाएगा four minus x into fractional part of four upon x. सुनते जाना, अब सवाल सॉल्व कर रहे हैं, फिर हम Differentiability पे मूव करेंगे, ठीक है। मैंने इसको अंदर भेज दिया। जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर में डिनोमिनेटर वगैरह आ जाए, जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर में डिनोमिनेटर वगैरह आ जाए तो फिर आप क्या करो, उसकी जगह फ्रैक्शनल पार्ट ले आओ, ठीक है, जैसा मैंने अभी किया। <clears throat> नाउ अब सुनना जरा ध्यान से, जब आप x को इंफिनिटी लेके जाओगे, जीरो प्लस या जीरो माइनस कहीं भी लेके जाओगे, तो ये वाली जो वैल्यू है या तो प्लस इंफिनिटी जाएगी सर या ये माइनस इंफिनिटी जाएगी। अब कोई भी बहुत बड़ा नंबर आपने लिया है, कोई भी बहुत बड़ा नंबर लिया है, उसका फ्रैक्शनल पार्ट सर जीरो और वन के बीच में होता है, है ना। अंदर आप चाहे इंफिनिटी रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, इंफिनिटी का फ्रैक्शनल पार्ट भी जीरो और वन के बीच में ही होगा, ठीक है सर। अब एक बार बताओ ये बाहर वाला नंबर कहां जा रहा है? सर बाहर वाला नंबर जा रहा है जीरो, ये जा रहा है जीरो की तरफ, मल्टीप्लाइड बाय एक ऐसा नंबर जो जीरो और वन के बीच में है, क्या ये जवाब जीरो आएगा क्या? तो आंसर इज सर यस, ये जवाब पूरा जीरो आएगा। तो इसको पूरे को सॉल्व करने के बाद में क्या बचा सर? ये वाला पार्ट जीरो हो गया, ये बचा फोर, इसी को ही वो ए बोल रहा है, ठीक है। ए उसने ऑप्शन में यूज किया है, ए उसने ऑप्शन में यूज किया है, समझ में आया? तो पहले हमने लिमिट का सवाल सॉल्व किया जिसका जवाब आ रहा है फोर। अब आ जाओ, वो बोल रहा है कि ये जो फंक्शन है ये डिसकंटिन्यूअस है, कहां पर? आ जाइए भैया, एफ एक्स बराबर greatest integer of x square into sine of pi x. ये कहां कहां पर डिसकंटिन्यूअस होगा? अगर ए की वैल्यू फोर है तो फोर प्लस ये क्या लिखा हुआ है सर? ये लिखा हुआ है फाइव, ये लिखा हुआ है टू, सर ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है सर रूट फाइव, और सर ये लिखा हुआ है थ्री। समझ में आया? मैंने ए की वैल्यू जो है वो फोर पुट कर दी। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? ये तो समझ में आता है।
तो अब वो पूछ रहे हैं कि कहां कहां डिसकंटिन्यूअस है, चेक कर लेते हैं। वैसे देख लो सारे इंटीजर हैं, एक ही रंग बिरंगा अलग बन रहा है रूट फाइव इस पे। वैसे दोस्तों सस्पिशियस पॉइंट में कौन कौन आएगा, सारे ही आएंगे, सब पे चेक करना पड़ेगा। हाँ ना, क्या मेरी बात समझ में आती है? <clears throat> तो किस पे चेक करें ये बताओ। जैसे मान लो टू पर चेक करना है, at x equals to two, ध्यान सुनना, फंक्शन की वैल्यू टू पर कितनी आएगी सर, यहां पर बनेगा फोर, यहां बनेगा टू पाई जीरो। फंक्शन की वैल्यू टू प्लस पर कितनी आएगी, राइट हैंड लिमिट सर ये बनेगा वापस से फोर, ये बनेगा टू पाई प्लस, साइन के अंदर टू पाई प्लस लिखा हो तो ये भी जीरो। अच्छा, और ये टू माइनस इस पर भी वैल्यू जीरो, क्योंकि ये वाली चीज जीरो हो जा रही है बेटा, ये चाहे कुछ भी हो। तो टू पर तो ये कॉन्टिन्यूअस हो गया, फंक्शन की value right hand limit left hand limit. अब मैं आपको इसको रूट फाइव पर चेक करके दिखाता हूं। रूट फाइव पर पहले फंक्शन की वैल्यू बता दो, what is value of function की वैल्यू रूट फाइव पर। सर ये रूट फाइव का स्क्वायर पांच, पांच का स्क्वायर, पांच का ग्रेटेस्ट इंटीजर पांच, यहां पर कितना आ जाएगा five into sine of root five pi, ठीक है। फिर मैंने बोला रूट फाइव से थोड़े से ज्यादा पर वैल्यू कितनी आएगी, रूट फाइव का स्क्वायर, रूट फाइव का स्क्वायर, रूट फाइव से थोड़े ज्यादा का स्क्वायर, फाइव से थोड़ा सा ज्यादा, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर तो फाइव ही आएगा, और यहां पर आ जाएगा सर ये भी रूट फाइव पाई एक्स की जगह। फिर मैंने बोला रूट फाइव माइनस पर बता दे, रूट फाइव से थोड़ा सा छोटा, अगर ये रूट फाइव से थोड़ा सा छोटा है तो इसका स्क्वायर फाइव से थोड़ा सा छोटा, फाइव से थोड़ा छोटा मतलब four point nine types, four point nine types का ग्रेटेस्ट इंटीजर सर ये हो जाएगा फोर, और यहां लिखा जाएगा साइन के अंदर ये वाली वैल्यू रखोगे तो अभी भी यही लिखा जाएगा रूट फाइव पाई। तो ये फंक्शन की value right hand limit left hand limit sir ये तीनों बराबर नहीं है, इस वजह से आप बोल सकते हो discontinuous at option number C, समझे। तो पहले एक लिमिट का सवाल हमसे करवाया गया और फिर यहां पर पहुंचे गए, ठीक है। बहुत सारे लोग हैं, विनायक जी हैं, बहुत बढ़िया, ले बेटा ले लिया नाम, दिशांत शाह है, फिर आदित्य जी हैं, हम्म, फंजो वर्ल्ड है, वैभव है। तो x बराबर या फिर a plus five, a plus one के रूट पर डिसकंटिन्यूअस हो गया ग्राफ, ठीक है, समझे कि नहीं समझे? फ्रैक्शनल पार्ट इसलिए लिया बेटा क्योंकि यहां पर फ्रैक्शनल पार्ट की जो डोमेन होती है ना, फ्रैक्शनल पार्ट की जो रेंज होती है वो ये होती है, तो हमारे लिए एनालिसिस करना आसान हो गया। अगर आप फ्रैक्शनल पार्ट नहीं लाना चाहते तो फिर आपको सैंडविच थ्योरम लगानी पड़ेगी। फिर आपको क्या लगानी पड़ेगी बेटा, सैंडविच थ्योरम, जो कि अपने आप में फिर एक तबाही वाला काम है। तो जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर आए तो आप फ्रैक्शनल पार्ट को ले आए, यहां से ये वाली चीज बोल पाते हो ना, इन्फिनिटी पर इसने हमारी वैल्यू बचा ली, देख लो। इसने ये तो नहीं बताया कि एग्जैक्ट क्या आएगी, बट हाँ ये बता दिया कि जीरो और वन के बीच में आएगी। jee advanced 2017 का सवाल है, बहुत ही आसान सा सवाल। पूछ रहा है इनमें से किस पर फंक्शन जो है वो डिसकंटिन्यूअस है। आपके पास महज एक मिनट थर्टी सेकेंड्स है, फटाफट करके बताइए प्लीज। <laughs> अक्षित जी भी लिख रहे हैं बेस्ट टीचर इन इंडिया, मैं समझ गया तूने ये नाम क्यों लिखा। हिमांशु सैनी जी भी हैं, अंजलि कुमारी जी भी हैं, एलान मस्क भी हैं, अनीश सिंगल भी हैं, आर्यन सिंह भी हैं, बहुत बढ़िया। Vibhor gamer, sir how to crack IIT JEE advance in one week, right. मैं बताता हूँ इसका मेथड। अब क्या है, तुम लोगों को यार सारे मेथड बताने पड़ रहे हैं। मैंने सोचा था कि ये जो मेथड है मैं अपने at the last phase of the career में बताऊंगा कि एक हफ्ते में आईआईटी jee advanced कैसे क्रैक करते हैं। एक बढ़िया मस्त थर्माकोल की शीट ले, क्योंकि लकड़ी पर लिख लिया तो वो वैसे ही देर से नहीं टूटनी। थर्माकोल की शीट ले, उस पर एक वाइट पेपर चिपका, उस पर एक तरफ लिख आईआईटी और इधर लिख जेई, बीच में से तोड़ दे। Crack IIT JEE in one second, ये तरीका है, ठीक है। I hope आपको मिल गया होगा जवाब। ये मैंने बचपन मतलब अपने एंड एंड के लिए बचा के रखा था, जब बच्चे जब पढ़ाने की एनर्जी नहीं रहेगी तब बच्चे पूछेंगे कैसे करेक्ट करें एक मिनट में, तब ऐसे। आज तूने पोल खुलवाई थी, चलो कोई नहीं। <clears throat> आ जाइए सर, जो एफ एक्स है वो ये है, एक्स कॉस पाए के साथ यहां पर सिंपल एक्स है और यहां पर ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स है। वल्ला वल्ला <laughs> wow wow sir wow, do not say how, just say wow, ठीक है, है ना। <clears throat> ये कौन है भाई? What is sandwich theorem? भाई साहब अभी अभी ताजा ताजा धरती पे उतरे हो क्या बेटा? थोड़ी दिन बाद में जेई है, और गलती ने जेई मतलब जो जेई मेंस वाले हैं, एनटीए वाले, उन्होंने तुझे नाम से तुझे बैक ट्रेस कर लिया ना। हाँ, एडमिट कार्ड की काटा मार के फिर मारेंगे मुंह पे। ये कौन है? सैंडविच थ्योरम क्या होती है? स्विगी खोल आज, ठीक है, स्विगी भी टाइप कर सैंडविच थ्योरम, डिलीवरी बॉय आएगा वो लाके देगा, घबरा मत। फटाफट आपको इन सब points पे चेक करना है यार, फटाफट चेक करना है मतलब सर स्टार्ट हो जाइए। At x equals to zero अगर आप चेक करना चाहते हो तो फंक्शन की वैल्यू जीरो पर क्या है सर? एक्स की जगह जीरो रखोगे तो कोई टेंशन नहीं है, जीरो आ गया। फंक्शन की वैल्यू जीरो से थोड़े से ज्यादा पर क्या है सर? ये भी जीरो।
कॉस के अंदर ध्यान सुनना, अब अंदर कॉस के अंदर कुछ भी बने तो जीरो ही है। जीरो माइनस पर जीरो से थोड़ा सा छोटा लोगे तो ये तो जीरो ही जाएगा, ये चाहे कुछ भी जाए क्या फर्क पड़ता है, तो zero into some finite quantity is zero. तो सर इस पे तो कॉन्टिन्यूअस है, सुनता जाना आराम आराम से। अब मैं एट एक्स इक्वल्स टू और कौन सा पॉइंट है, वन है। ये सेम कैलकुलेशन आपको पेपर में करनी है जो मैं आपको अभी करके दिखा रहा हूं, ठीक है। ये सेम कैलकुलेशन आपको पेपर में करनी है। <clears throat> एफ ऑफ वन बताना जरा, एफ ऑफ वन, एक्स की जगह वन रखा, कॉस के अंदर one plus one two, two pi, cos के अंदर टू पाई, कॉस टू पाई होता है बेटा वन, ये वैल्यू आ गई वन। शाबाश, क्या बोलोगे, शाबाश। सर वापस एक्स की जगह वन, कॉस के अंदर पाई यहां पर है, ये वन और वन से बड़े ग्रेटेस्ट इंटीजर, वन से बड़े नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर वो भी वन, वन प्लस वन ये भी टू पाई, तो टू इंटू पाई सर ये भी वन। खेल यहां बिगड़ गया शायद, वन से छोटे नंबर पर, वन से थोड़ा छोटा नंबर तो ये वन की तरफ जाएगा। ओ यहां पर पाई, यहां पर वन, देखिएगा मित्रों वन से थोड़े से छोटे नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो, सर ये बचेगा कॉस पाई जिसकी वैल्यू होती है माइनस वन। तो सर एक तो ये माइनस वन पर डिसकंटिन्यूअस है because left hand limit minus one आ रही है। मल्टीपल करेक्ट है भेजे, मल्टीपल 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 करेक्ट है। आ जाओ, टू पर चेक करेंगे। हाँ सर टू पर ये कितना आ जाएगा at x equals to two, देखना देखना जरा, ओ भाई, तो एफ ऑफ टू कितना आ जाएगा, टू, टू और कॉस फोर पाई, ठीक है, कॉस फोर पाई की वैल्यू भी वन होती है तो ये वैल्यू आ जाएगी टू। टू प्लस पर भी बेटा यही वैल्यू आएगी टू, यहां पर टू, टू से बड़े नंबर का greatest integer two, two plus two cos four pi, तो ये वाली वैल्यू भी टू होगी। लफड़ा होगा टू माइनस पर, कैसे, ये तो टू, यहां पर लिखा हुआ है कॉस के अंदर, यहां पर टू, टू से थोड़े से छोटे नंबर का ग्रेटेस्ट इंटीजर इज वन, तो ये बन जाएगा sir cos three pi. Three pi बनते ही सर ये करेगा जीडीबीडी, जीडीबीडी मतलब गड़बड़, नेगेटिव वैल्यू आई, तो ये टू पर भी डिसकंटिन्यूअस है। What about minus one, what about minus one, जल्दी से बता दो यार। माइनस वन पे भी संभाल लोगे क्या? संभाल लोगे? हमने संभाल लिया सर, मैंने कहा फिर ठीक है। X equals to minus one पे बताएगा क्या जल्दी से? हेलो हेलो हेलो, नजरें कंप्लीट करना जरा इस सेंटेंस को, नजरें एकदम स्क्रीन पर। Minus one minus one minus two pi, sir value आ रही है माइनस वन, माइनस वन से लेफ्ट में, ध्यान सुनना, तो यहां पर माइनस वन कॉस के अंदर, यहां पर पाए, यहां पर माइनस वन, यहां आ जाएगा माइनस टू। लो सर ये लिखा हुआ माइनस थ्री पाई और कॉस के अंदर ये लिखा हुआ है माइनस थ्री पाई, तो इस पे वैल्यू हो जाएगी माइनस वन, ये वैल्यू आ गई वन। तो सर इसकी लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट function ही वैल्यू बराबर नहीं आ रही है, ठीक है। तो B C D is the correct answer. मेरे ख्याल से बात समझ में आती है, ठीक है। आसान सा सवाल है और कुछ नहीं यार, ठीक है। सेंटेंस कंप्लीट नहीं किया अभी तुम लोगों ने। B C D is the correct answer, ठीक है। ये कौन है? ए I R one हूं मैं, बिल्कुल सही है बेटा। बस अब जो अगला पार्ट है that is differentiability. Continuity is very easy, जो कि खत्म हो चुका है। अब आते हैं हम अगले वे, ठीक है, Differentiability. <clears throat> जो बेसिक पार्ट ऑफ Differentiability है वो तो क्या है, पहले मैं आपको समझाता हूं कि हम Differentiability किसको बोलते हैं, मतलब कब हम किसी को डिफरेंशिएबल बोलेंगे। पुराने टाइम पर एक ऐसी कहानी बताई गई और जो कि बिल्कुल सही है, ध्यान सुनना। एक ग्राफ लो, एक ग्राफ लो और उस पे x बराबर a वाले पॉइंट पर चर्चा करो, ठीक है। X बराबर a वाले पॉइंट पर चर्चा करने का तरीका देखना जरा क्या रहेगा, ठीक है। हमारा जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन है ना, ध्यान सुनना जल्दी से, वो है पॉइंट ए। हमने इससे थोड़ी दूर पर एक पॉइंट लिया बी, और थोड़ी दूर पर अगर एक पॉइंट आप बी ले रहे हो, ये वाला ये वाला पॉइंट है ए, ये वाला पॉइंट कैपिटल ए, ये वाला पॉइंट है बी, ये थोड़ी दूर है, मतलब this distance is h, तो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो हो जाएगा ए प्लस एच, ठीक है। वैसे ही थोड़ी दूर लेफ्ट में आप पीछे की तरफ इस पे एक पॉइंट लो सी, ध्यान सुनते जाना, ठीक है, हाँ Differentiability समझा रहा हूं। और जब सर ये वाली डिस्टेंस भी क्या हो जाएगी एच, थोड़ा सा अनइवन बन गया है बट आप संभाल सकते हैं, ठीक है, हाँ है ना। अब आप मुझे फटाफट बताओ what is slope. अच्छा ये जो function है this function is nothing but y बराबर एफ एक्स का है, तो अगर मैं आपसे पॉइंट ए के कोऑर्डिनेट्स पूछता हूं तो एक्स कोऑर्डिनेट ए है तो y coordinate f of a होगा, बिल्कुल सही। इसका x coordinate a plus h है तो y coordinate कितना हो जाएगा बेटा, f of a plus h, ठीक है। और इसका y x coordinate कितना है, a minus H, तो y coordinate कितना हो जाएगा, f of a minus h, ठीक है। अब मैं आपसे एक छोटी सी चीज पूछता हूं, फटाफट सामने देखकर बताइएगा। <clears throat> What is slope of the line A B? A B line का स्लोप क्या हो जाएगा? मतलब ये आपको लाइन दिखाई दे रही है जिसमें दो points दिखाई दे रहे हैं। हाँ सर, y coordinate का difference that is f of a plus h minus f of a divided by x coordinate का डिफरेंस एफ ऑफ ए मतलब a plus h minus a, तो ये आ जाएगा h। फिर मैंने बोला what is the slope of line AC, AC line का स्लोप कितना है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो सर y coordinate का difference f of a minus h minus f of a upon x coordinate का डिफरेंस, a minus H में से a गया, this is minus h. यहां तक एकदम सिस्टम क्लियर है क्या? ईमानदारी से बताइएगा प्लीज, <clears throat> ठीक है। हम एट ए बराबर डिस्कशन कर रहे हैं, कहां पर डिस्कशन कर रहे हैं? At x equals to a. हमारा जो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट है वो क्या है, x बराबर a है जी। तो मैंने क्या किया, इससे कुछ दूर एक पॉइंट माना b h distance दूरी पर, और कुछ पीछे एक पॉइंट माना h distance दूरी पर c। इन दोनों लाइंस का स्लोप मैंने क्या कर दिया, लिख लिया। अब इस पॉइंट को डिफरेंशिएबल तब कहेंगे, ठीक है, इस पॉइंट को x बराबर a is called differentiable, is called हाँ is called differentiable, is called differentiable, D I double F लिख रहा हूं। x बराबर a ये जो पॉइंट है ये डिफरेंशिएबल तब कहलाएगा जब, कब कहलाएगा, ध्यान सुनना, is called differentiable if, if लगा दे रहा हूं, if and only if, क्या होना चाहिए, एज जैसे जैसे पॉइंट कैपिटल सी ए की तरफ जाए एंड पॉइंट कैपिटल बी वो भी ए की तरफ आए। मतलब अब ग्राफ पर पॉइंट जो है वो ए की तरफ मूव करना स्टार्ट किया, ए के और नजदीक आता गया। सिमिलरली पॉइंट सी, ए अपनी जगह से नहीं लेगा, पॉइंट सी जो है वो भी ए की तरफ मूव करना स्टार्ट कर रहा है। तो मतलब ग्राफिकली पॉइंट सी ए की तरफ चलना स्टार्ट करेगा ग्राफ के ऊपर, और ग्राफिकली पॉइंट बी जो है वो सी की तरफ चलना स्टार्ट करेगा, आया ना। और इसी बात को आप बोल सकते हो जब बी सी की तरफ आएगा और सी ए की तरफ आएगा तो ये जो डिस्टेंस है ये कम होती जाएगी। आप इसी बात को बोल सकते हो limit h approaches to zero.
H की वैल्यू जो है वो धीरे धीरे कम होने लगे, तो हम इस पॉइंट को डिफरेंशिएबल तब कहेंगे जब सी ए की तरफ चले और B B C, B C की तरफ क्यों जाएगा? <laughs> ये क्या है भाई, बी जो है वो भी ए की तरफ जाएगा, बी और सी दोनों ए की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, दोनों यहां से बी भी ए की तरफ आ रहा है, सी भी ए की तरफ आ रहा है, तो दोनों ए की तरफ जा रहे हैं, इसका मतलब जो एच है ये डिस्टेंस बहुत कम होना स्टार्ट हो गया। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? अब इसमें क्या होगा, ध्यान सुनना, हाँ अब इसमें क्या होगा, ऐसा होते वक्त स्लोप ऑफ एसी, जो लाइन एसी है या सीकेंट एसी आप बोल सकते हो, वो स्लोप ऑफ लाइन एबी के बराबर होना चाहिए। स्लोप ऑफ लाइन एसी है वो स्लोप ऑफ लाइन एबी के बराबर होना चाहिए, तभी डिफरेंशिएबल कहलाएगा, अदरवाइज डिफरेंशिएबल नहीं कहलाएगा। ठीक है, जो स्लोप ऑफ लाइन एसी है और जो स्लोप ऑफ लाइन एबी है वो बराबर होना चाहिए। ठीक है, कब? जब पॉइंट बी ए की तरफ मूव करे, सी भी ए की तरफ मूव करे। इसका मतलब क्या है सर, जब एच जीरो की तरफ मूव करना स्टार्ट कर जाए तो मतलब आप क्या करोगे, इसी में ही लिमिट लगा दोगे एच अप्रोचेस टू जीरो, और इसी में ही आप लिमिट लगा दोगे एच अप्रोचेस टू जीरो। तब ये ग्राफिकली देख सकते हो, ये पॉइंट बी ए की तरफ और सी ए की तरफ, मतलब ये दोनों लाइंस जो हैं, मतलब ग्राफिकली स्पीकिंग आप ऐसा भी बोल सकते हो, as h approaches to zero secant, secant दिख रही है अभी आपको, secant AB and secant AC becomes same. ये इसकी दूसरी परिभाषा है। दोनों का स्लोप बराबर हो गया, मतलब दोनों सेम बन गई ऑब्वियसली, तो आप ये भी बोल सकते हो। ठीक है, जैसे जैसे एच को जीरो करोगे तो लाइन ए बी और ए सी सेम बन जाए, ये इस तरफ से सेम बने और ये इस तरफ से ऐसे सेम बने, एक ही लाइन बन जाए। ठीक है, ये होता है डिफरेंशिएबिलिटी का क्राइटेरिया पॉइंट ए पर। समझ में आया? अब जरा ध्यान सुनना, ये आप राइट साइड से स्लोप निकाल रहे हो, समझ में आया? जब बी जो है वो ए की तरफ मूव करेगा तो राइट साइड से आएगा, इसको हम बोलते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव। जब सी जो है वो ए की तरफ मूव करेगा तो वो लेफ्ट साइड से आएगा, इसको हम बोलते हैं बेटा लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। तो ये क्या लिखा हुआ है सर, राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बराबर हो जाने चाहिए। बराबर हो जाने चाहिए मतलब दोनों बराबर और दोनों की वैल्यू फाइनाइट होनी चाहिए। दोनों बराबर हो जानी चाहिए और दोनों की वैल्यू क्या हो जानी चाहिए, फाइनाइट। इसी को ही यहां पर टेक्निकली एक्सप्रेस किया गया, देख लो। अगर आपके सामने कोई भी एक पॉइंट आता है x बराबर a, फटाफट सुनेंगे ध्यान से, तो आप उसमें क्या करो, राइट हैंड डेरिवेटिव कैलकुलेट कर लो, जिसको हम डिनोट करते हैं एफ डैश ए प्लस, जो कि होता है limit h approaches to zero plus f of a plus h minus f of a upon h. ये कहां से आया मैं आपको भी समझा के आया हूं, ये हमने पॉइंट माने थे, उनका डिफरेंस स्लोप लिखा है सर वैसे ही। तो आप राइट हैंड डेरिवेटिव कैलकुलेट कर लोगे, बिल्कुल सही सर। और सर हम x बराबर a पर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव भी कैलकुलेट कर लेंगे, जिसको डिनोट किया जाता है एफ डैश ए माइनस से, ठीक है। जीरो प्लस है, यहां पर ए माइनस एच, यहां से यहां आते वक्त एच की जगह माइनस एच रख दो, लिमिट अभी भी जीरो प्लस की तरफ ही जाएगी, ठीक है। अब आप बोलोगे f x is said to be derivable या फिर differentiable at x equals to a अगर left hand derivative right hand derivative दोनों बराबर हो और दोनों फाइनाइट वैल्यू हो, दोनों बराबर हो और दोनों क्या हो, फाइनाइट वैल्यू हो, दोनों बराबर हो और दोनों क्या हो बेटा जी, फाइनाइट वैल्यू हो। कितने लोगों को बात समझ में आई, जल्दी से बताओ, समझ में आई ये बात? अब सर यहां पर दो टाइप की प्रोसेस कैलकुलेट होती है, ध्यान सुनना। ये है हमारे पास एक आइडियल प्रोसेस, हमारे पास क्या है, एक आइडियल प्रोसेस कि आपके सामने कोई क्वेश्चन आया तो सबसे पहले आपको उसकी CONTINUITY चेक करनी चाहिए, क्योंकि अगर ग्राफ कॉन्टिन्यूअस ही नहीं है, ग्राफ टूटा हुआ है तो पक्का वो नॉन डिफरेंशिएबल होगा। अगर वो ग्राफ टूटा हुआ है तो ग्राफ क्या होगा, नॉन डिफरेंशिएबल। तो आइडियल प्रोसेस क्या बोलती है कि पहले आप x बराबर a पर CONTINUITY चेक करो, अगर कॉन्टिन्यूअस है फिर आप Differentiability चेक करो और उसके लिए आप LHD and RHD calculate करो, ठीक है। और अगर कॉन्टिन्यूअस ही नहीं है तो आप बोल दो कि वो डिफरेंशिएबल भी नहीं होगा। ये हमारा आइडियल प्रोसेस है, मतलब जिसमें हमें पहले CONTINUITY और फिर Differentiability चेक करनी चाहिए। समझ में आ गई मेरी बात? अरे बोलो कुछ, है ना? This is ideal process sir, but हम तो आईआईटीएन बनने वाले हैं, तो अब ध्यान सुनो, आईआईटीएन प्रोसेस कौन सी है? किसी भी सवाल में किसी पॉइंट पर आपको कुछ कैलकुलेट करना हो, ठीक है, इसका यूज मैं आपको बताऊंगा। आप क्या करो, डायरेक्टली एलएचडी और आरएचडी कैलकुलेट कर लो, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव कैसे कैलकुलेट करते हैं, फॉर्मूला सर आपने लिखवा दिया, बट हम आपको सिखा देंगे, बट हम आपको सिखा देंगे, समझ में आएगा? सिखा देंगे कि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव कैसे कैलकुलेट करते हैं। सामने देखना, directly calculate LHD and RHD. अगर दोनों फाइनाइट हो, मतलब लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों फाइनाइट है, दोनों की वैल्यू टू टू, एक की वैल्यू टू, एक की वैल्यू थ्री, दोनों फाइनाइट है, उसके बाद में एक केस बनता है, या तो दोनों बराबर होंगे या दोनों बराबर नहीं होंगे, ठीक है। तो अगर दोनों बराबर हो तो आप डायरेक्टली ये वाला चीज कमेंट कर दो कि भैया लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों फाइनाइट आए और बराबर हैं, तो कॉन्टिन्यूअस भी होगा, डिफरेंशिएबल भी होगा। दोनों फाइनाइट तो है परंतु बराबर नहीं है, तो इस केस में आप बोलोगे कॉन्टिन्यूअस है परंतु डिफरेंशिएबल नहीं है।
ठीक है, कॉन्टिन्यूअस है परंतु डिफरेंशिएबल नहीं है। अच्छा, आपने जब आरएचडी और एलएचडी कैलकुलेट किया, सर दोनों फाइनाइट हो तब तो ठीक है, उनमें से कोई एक आधा बिदक जाए तो, बिदक जाएगा मतलब है एक आधा कोई इन्फिनिटी निकल ले तो, या माइनस इन्फिनिटी निकल ले, या दोनों ही निकल ले तो, तो फिर आपको क्या बोलना है, पहली चीज तो आप ये बोल दो कि फंक्शन पक्का नॉन डिफरेंशिएबल होगा, बट Continuity के केस में आपको सेपरेटली कैलकुलेशन करना पड़ेगा। Continuity should be separately checked. Separately check मतलब वापस उसको एक कॉन्टिन्यूअस फंक्शन का सवाल मानते हुए, Continuity का सवाल मानते हुए आप उसको अलग से चेक करेंगे। हाँ है ना? क्या मेरी बात समझ गए? कितने लोगों को बात समझ में आई? आइडियल प्रोसेस क्या बोलती है? ऐसा नहीं है कि ये वाली प्रोसेस नाकारा है, ये भी काम आती है भैया, ये भी काम आती है। दोनों प्रोसेस मैंने आपको बता दी, जिसमें पहले Continuity फिर Differentiability भी जाते हैं। और सर इसमें क्या है, पहले ही Differentiability कैलकुलेट कर लो, left hand derivative right hand derivative. अगर वो दोनों फाइनाइट आए, बराबर हो तो कॉन्टिन्यूअस डिफरेंशिएबल, बराबर ना हो तो कॉन्टिन्यूअस बट नॉट डिफरेंशिएबल। तो फाइनाइट के केस में कॉन्टिन्यूअस तो होगा ही होगा, एक भी अगर इन्फिनिटी चला जाए तो पहली चीज तो ये नक्की होगी कि वो नॉन डिफरेंशिएबल होगा। Continuity के लिए आप अलग से चेक कर लीजिए, Continuity के लिए आप अलग से चेक कर लीजिए। तो दोनों प्रोसेस आप ध्यान रखेंगे, कौन सी कब लगानी है वो भी समझा देंगे। जैसे फटाफट आते हैं, अब उसने बोला calculate LHD and RHD for the given function at this points. LN का मॉड लगा रखा है, ध्यान सुनना, फटाफट कैलकुलेट करते हैं। एफ एक्स जो है वो हमारा मॉड ऑफ एल एन एक्स है। कहां पर कैलकुलेट करना है? At x equals to one. इसका मतलब सर ए की वैल्यू ये होगी हमारे पास, है ना, क्योंकि आपने जो हमें एलएचडी और आरएचडी का फॉर्मूला बताया उसमें x इक्वल्स टू ए पर बताया, अगर वन पर बताते हो तो ए की जगह वन वन, ठीक है, बाकी ये सारा मामला ठीक है। तो चलिए सर, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का, एल एच डी, ध्यान सुनना, limit h approaches to zero plus. पहले काम करते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव लिख लेते हैं, सामने देखते रहना। ये फॉर्मूला लगाना आना चाहिए, बिकॉज ये आपको लिखना आ गया तो उसके बाद में कुछ बचता ही नहीं है। अगर आपको ये चीज लिखनी आ गई तो उसके बाद में कुछ बचता ही नहीं है। बोले सर कैसे बचता इसलिए नहीं क्योंकि फिर ये लिमिट का सवाल बन जाता है। सामने देखना जरा ध्यान से। <clears throat> तो जीरो प्लस पर आप क्या बोलोगे, f of one plus h, क्योंकि सर यहां पर f of a plus h की बात होती है, ए हमारा वन है, minus f of a, a क्या है वन अपॉन एच। एक सवाल तो ये बन गया सर। और फिर अगर हम लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव की बात करें, limit h approaches to zero plus, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, राइट हैंड में यहां पर जीरो प्लस है तो लेफ्ट हैंड में यहां पर जीरो माइनस होगा। उड़ी बाबा, अरे गलत है भैया, यहां पर दोनों जगह ही जीरो प्लस है, बस आप यहां पर एच की जगह माइनस एच रख दो।
बस अब इसको सॉल्व करो। ये एक सिंपल लिमिट का सवाल है। बोले सर कैसे, देख इधर f of one plus h क्या हो जाएगा, तो जहां पर तुझे x दिखाई दे रहा है वहां पे वन प्लस एच लिख ले और इसका mod minus f of one कितना, अगर आप x की जगह वन रखते हो तो दिख रहा है सबको एफ ऑफ वन है जीरो अपॉन ये रहा h, limit h approaches to zero plus. यहां आ जा, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। चलिए ये पूरी वैल्यू जीरो वन से थोड़ी सी बड़ी, वन से थोड़ी सी बड़ी पर लॉग की वैल्यू आती है पॉजिटिव, पता है ना ग्राफ लॉग का, वन से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू पर क्या वैल्यू आती है सर इसकी, पॉजिटिव, ठीक है। तो अगर लॉग के अंदर पॉजिटिव नंबर लिखा हुआ है तो मॉड एज इट इज हट जाएगा, बिल्कुल सही। और डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है सर एच और limit h approaches to zero plus. आप सीधा ही इसका जवाब बता सकते हो, आंसर वन आएगा स्टैंडर्ड लिमिट से, ठीक है। या फिर आप यहां से यहां जा सकते हो। कौन सी फॉर्म बन रही है सर ये ये बन रही है जीरो बाय जीरो की फॉर्म। एच को जीरो की तरफ लेके जाओगे, ये L N one upon H, तो L N one zero, H भी जीरो, समझ गए कि नहीं समझे? तो आप एल हॉस्पिटल भी लगा सकते हो। कैसे? ऊपर वाले का derivative one upon one plus h और नीचे वाले का डेरिवेटिव वन। अब अगर आप एच को जीरो लेके जाओगे तो जवाब सर आएगा वन। चाहो सीधा स्टैंडर्ड लिमिट से, वरना एल हॉस्पिटल रूल से भी। <clears throat> अब यहां आ जाओ सर, इसमें क्या कहानी है? इसमें भी सिंपल है, समझ पा रहे हो? बेसिकली आपको सिर्फ ये वैल्यू यहां पुट करनी है, उसके बाद में ये लिमिट का सवाल है। तो f of one minus h क्या हो जाएगा, L N of one minus h, ये रहा मॉड, और limit h approaches to zero plus, ध्यान सुनना, अपॉन एच, और माइनस एफ ऑफ वन अभी भी जीरो है, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, ये वाली पूरी चीज लिखी हुई है वन से थोड़ी सी छोटी, क्योंकि वन में से जीरो प्लस घटाओगे, जीरो प्लस मतलब जीरो पॉइंट समथिंग, तो वन में से जीरो पॉइंट समथिंग घटाओगे, ये पूरा जीरो पॉइंट समथिंग बचेगा, उस पर लॉग की वैल्यू आती है बेटा नेगेटिव। तो जब लॉग नेगेटिव आएगा तो मॉड उसको कैसे ओपन करेगा, एक और नेगेटिव साइन के साथ, ठीक है। और डिनोमिनेटर में यहां पर माइनस एच था, ठीक है, ये ये कैंसिल हो गया। अभी भी ये जीरो बाय जीरो फॉर्मेट है, तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे तो one upon one minus h है ना, one upon one minus h, और माइनस एच का differentiation minus one whole divided by h का डेरिवेटिव वन। एच को जीरो की तरफ लेके जाओगे, ये पूरी वैल्यू आएगी बेटा माइनस वन।
ये वाली पूरी वैल्यू आ रही है प्लस वन। तो right hand derivative left hand derivative दोनों फाइनाइट है, दोनों वन वन नहीं आएंगे बेटा, माइनस वन आएंगे ना एक, देख ले आराम से। इसमें ये वाला माइनस साइन किस वजह से कैंसिल हुआ, ये पहले से यहाँ पे एक माइनस साइन था, ये वाला माइनस साइन एक्स्ट्रा किस वजह से आया, because log जो है वो नेगेटिव है, तो मॉड उसको एक और नेगेटिव साइन के साथ ओपन करेगा, मॉड उसको एक और नेगेटिव साइन के साथ ओपन करेगा। समझ गए कि नहीं समझे? अब ये डिफरेंशिएबल नहीं है भैया। अब ये बताओ left hand derivative right hand derivative, एक प्लस वन और एक माइनस वन। एल एन एक्स का ग्राफ याद है क्या सर? लॉग एक्स का ग्राफ ऐसा होता है। मैंने कहा एल एन मॉड एक्स का ग्राफ, सर अगर आपको किसी फंक्शन पे मॉड लगाना है, ध्यान सुनना, पूरे फंक्शन पे अगर आपको मॉड लगाना है तो आप क्या करोगे, जो पॉजिटिव पार्ट है उसको तो एज इट इज रखो, जो नेगेटिव पार्ट है मतलब एक्स एक्सिस की जो नीचे है उसकी मिरर इमेज लेके उसको ऊपर पहुंचा दो, उसकी मिरर इमेज लेके उसको ऊपर पहुंचा दो। तो इसको नहीं मिरर इमेज लेके ऊपर पहुंचा दिया, ठीक है। तो ये वाला जो पॉइंट है दिस इज एक्स बराबर वन, ठीक है। अब आप यहां देख सकते हैं इस तरफ अगर आप टेंजेंट खींचते हो वन के बिल्कुल राइट में, ठीक है, बेसिकली जो राइट हैंड डेरिवेटिव की वैल्यू है वो क्या है, वन के बिल्कुल राइट में डेरिवेटिव का स्लोप। तो यहां पर जो टेंजेंट का स्लोप आ रहा है वो यहां पर आ रहा है प्लस वन, ऐसे खींचेगी, और इसके वन के बिल्कुल लेफ्ट में जो यहां खींचोगे वो सर नेगेटिव स्लोप की होगी, तो यहां पर जो स्लोप आ रहा है वो है माइनस वन। इस वजह से ये x बराबर one is a non differentiable point. ये कैसा है बेटा? नॉन डिफरेंशिएबल है, बट कॉन्टिन्यूअस है, ग्राफ टूट नहीं रहा। कैसा है? कॉन्टिन्यूअस है। वो तो आपने बताया था कि लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों फाइनाइट आए, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों फाइनाइट आए पर बराबर ना हो तो कॉन्टिन्यूअस होगा परंतु नॉन डिफरेंशिएबल होगा। तो आप इसको बोलोगे कॉन्टिन्यूअस बट नॉन डिफरेंशिएबल। ये वाला कर सकते हो क्या? आया ना? फटाफट ये वाला और करके दिखा दो यार, क्या है? एफ एक्स इक्वल्स टू, सामने देखना फटाफट, e की power minus mod of x at कौन से पॉइंट पर? आ, ये तुम्हें लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला लगवाना सिखा रहा हूं और कुछ नहीं, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या है इस फॉर्मूले से ही डर जाते हैं, बोले पता नहीं क्या है। ठीक है, कौन से पॉइंट पे निकालना है सर? जीरो पर। तो जो ए की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी जीरो। अब फटाफट राइट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला देख ले भाई, सामने देखेगा क्या? <laughs> हेलो हेलो, यस, नजरें एकदम स्क्रीन पर। <clears throat> एक बार जरा पढ़ने वाले लोग कमेंट करना थोड़ा सा बढ़िया से, ये पता नहीं कौन है। सर राइट हैंड डेरिवेटिव वाले फॉर्मूले में क्या होगा? एफ ऑफ कौन से पॉइंट पर निकालना है? ए पर, और ए है जीरो, तो a plus h minus f of a upon h. और जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का फॉर्मूला होता है इसी के बगल में लिख लो नीचे, limit h approaches to zero plus, यहां पर भी जीरो प्लस आता है, f of a minus h minus f of a upon minus h. इन दोनों को तुरंत सॉल्व कर लीजिए प्लीज, फटाफट लिख के भेजो वाई एस अगर सारी चीजें एकदम कूल चल रही है तो। चलिए अब सर एक बात बताओ, f of zero plus h का मतलब क्या है? एफ ऑफ एच, यहां पर एफ ऑफ एच रखोगे तो ई की पावर माइनस मॉड एच हो जाएगा, ये एफ ऑफ एच लिखा हुआ है। एफ ऑफ जीरो मतलब आप एक्स की जगह जीरो पुट कर रहे हो तो ई की पावर जीरो वो होता है वन, और नीचे लिखा हुआ है बेटा ये रहा एच, ठीक है। अच्छा एक बात बता, एच कहाँ जा रहा है? सर एच जा रहा है जीरो प्लस की तरफ, जीरो प्लस मतलब पॉजिटिव, तो अगर मॉड के अंदर ये पॉजिटिव लिखा हुआ है तो ये इसको कैसे ओपन करेगा? सर बाहर एक माइनस साइन पहले से है, उसने मॉड ने अपनी वजह से कोई माइनस साइन नहीं लगाया। यहां आ जाइए फटाफट, यहां क्या आएगा जरा बताना। Limit h approaches to zero plus f of minus h का क्या मतलब है? जहां पर एक्स दिख रहा है वहां पर माइनस एच। कोई बात नहीं सर, कोई बात नहीं, मैंने कहा ठीक है भाई। चलिए <clears throat> कितने लोगों को ये दिखाई दिया कि ये भी जीरो बाई जीरो फॉर्म है? एच को जीरो की तरफ लेके जाओगे, जीरो ई की power zero one, one minus one upon zero, तो ये जीरो बाई जीरो की फॉर्म है जिसमें हम कौन सा रूल लगाते हैं? एल एच रूल। ऊपर वाले का डेरिवेटिव, <laughs> ऊपर वाला भी सोच रहा होगा आज मुझे ही डेरिवेट कर दे रहे हैं, अरे मतलब न्यूमरेटर का डेरिवेटिव बोल रहा हूं, ठीक है। इसका डेरिवेटिव ये और डिनोमिनेटर में वन आ जाएगा। अब अगर आप एच को जीरो की तरफ लेके जाओगे तो ये पूरा one, one into minus one, ये पूरा आ रहा है माइनस वन, ठीक है। यहां आ जाओ, एच तो है जीरो प्लस, मेरी बात ध्यान सुनना, ये अंदर वाला कैसे खिला हुआ है? नेगेटिव। अगर ये अंदर वाला नेगेटिव है, ध्यान सुनना, पहले ही बता देता हूं, अंदर वाला अगर नेगेटिव है तो मॉड इसको एक और माइनस साइन के साथ ओपन करेगा, इस माइनस साइन का हमसे कोई लेना देना नहीं है। अंदर वाला नेगेटिव था, इसको वो एक और माइनस साइन से ओपन करेगा, तो सर ये आ जाएगा पूरा का पूरा माइनस एच। एक ने तो ऐसे सॉल्व किया, दूसरे ने बोला कि सर माइनस के बाद में आप मॉड के अंदर माइनस लगाओ या नहीं लगाओ कुछ फर्क नहीं पड़ता। मैंने कहा ठीक है। अब देख एच है सिर्फ मॉड के अंदर और वो है पॉजिटिव, तो ये पूरा आएगा माइनस एच। चाहे आप यहां से जाओ चाहे आप यहां से जाओ, ये ई की पावर में माइनस एच ही बचेगा।
ठीक है, ये फिर से बेटा जीरो बाय जीरो फॉर्म है जिसपे आप एल एच रूल लगाओगे जी। देख ले देख ले फटाफट। ऊपर वाले का डेरिवेटिव e की power minus h, minus h का डेरिवेटिव माइनस वन और नीचे भी माइनस एच का डेरिवेटिव माइनस वन, ये माइनस ये माइनस कैंसिल, यहां पर वैल्यू आ गई जी plus one. Left hand derivative right hand derivative फिर से दोनों फाइनाइट हैं बट दोनों बराबर नहीं हैं। तो क्या बोलूंगा मैं, at x equals to zero this is continuous but not differentiable, continuous but not differentiable. क्या मेरी बात समझ में आती है? मतलब ये कॉन्टिन्यूअस तो है परंतु डिफरेंशिएबल नहीं है, हाँ है ना? ईमानदारी से बताना, समझ गए? कॉन्टिन्यूअस होगा क्योंकि दोनों फाइनाइट है ना। हम्म, ठीक है, चलिए मेरे ख्याल से आपको एलएचडी और आरएचडी लगाना आया है, जहां पर जरूरत पड़ेगी प्लीज पीछे मत हटिएगा, ठीक है। ऑल्दो हम आगे चल के और भी बहुत सारे रूल सीखने वाले हैं अभी कि कौन कौन से रूल्स काम करते हैं इसमें, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए। <clears throat> ठीक है, एक बार फिर से एलएचडी आरएचडी दोनों के फॉर्मूले। सर ये है आइडियल प्रोसेस, ये भी काम आती है जी, और ये है आईआईटीएन प्रोसेस, ठीक है। फिर आते हैं हम कुछ ग्राफिकल बातों पे, जैसे कि सर आपने वहां पर हमें ग्राफिकली बताया था कि Continuity का क्या मतलब है कि ग्राफ भैया टूटना नहीं चाहिए जब आप बनाने लगो तो। सर यहां पर ग्राफिकली Differentiability का क्या मतलब है, वो लिखा हुआ मतलब किसी भी पॉइंट पर, किसी भी पॉइंट पर अगर आप एक टेंजेंट खींच सको, यूनिक का मतलब है सिंगल टेंजेंट, यूनिक का मतलब यहां पर होती है सिंगल टेंजेंट। आप किसी पॉइंट पर एक टेंजेंट खींच सकते हो जिसका स्लोप फाइनाइट हो, जिसका स्लोप फाइनाइट हो, तो उसको हम बोलते हैं डिफरेंशिएबल। और इसको ग्राफिकली अगर मैं बात बताऊं तो ऐसा ग्राफ जो स्मूथ बनता है, स्मूथ, समझ में आया? अभी देख लेते हैं, ध्यान सुनना। जैसे ये जो ग्राफ है इसमें अगर मैं x बराबर a की बात करूं तो ये हमने उस पर टेंजेंट खींची है और ये उसका स्लोप, मतलब इसका स्लोप जो ऑब्वियसली फाइनाइट होगा, तो x बराबर a को हम क्या बोलेंगे, डिफरेंशिएबल। यहां पर डिफरेंशिएबल भी है और ये ऑब्वियसली कॉन्टिन्यूअस भी है, दिख भी रहा है, दोनों ही काम है, हम एक टेंजेंट खींच पा रहे हैं। <clears throat> अब आओ अगले वाले पर, यहां सुनना जरा ध्यान से। ये वाला जो पॉइंट है हमारे पास, दिस इज एक्स बराबर ए, ठीक है। अब यहां पर आप एक टेंजेंट नहीं खींच सकते। मैंने पूछा इस वन से पास करने वाली कितनी लाइंस खींच सकते हो, मतलब टेंजेंट्स वही होती है ना, वन से पास करने वाली, इनफाइनाइट। तो ये सर हमारे पास यूनिक टेंजेंट नहीं आ रही, समझ में आया? तो इस वजह से आप क्या बोलोगे इस पे, no unique tangent, no unique tangent.
ऐसे केस में आप निकालोगे आर एच डी, चलो अलग से भी बताऊंगा, मत टेंशन लो, शार्प कॉर्नर अलग से भी बताऊंगा। तो ये क्या बोलोगे, x बराबर a, this is non differentiable but continuous. Differentiable नहीं है परंतु कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है। ये वाला जो पॉइंट है ये डिफरेंशिएबल नहीं है परंतु कॉन्टिन्यूअस है। क्यों सर? क्योंकि इस तरफ स्लोप निकालोगे टेंजेंट का तो वो स्लोप पॉजिटिव आएगा, इस तरफ स्लोप निकालोगे इस लाइन का वो नेगेटिव आएगा। समझ गए? कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई? कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई <clears throat> कि आप हमसे जो राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कैलकुलेट करवाते हो, राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जो कैलकुलेट करवाते हो वो किसी पॉइंट पर उसके डेरिवेटिव की वैल्यू ही है। डेरिवेटिव बात समझ पा रहे हो ना, फंक्शन के डेरिवेटिव की वैल्यू ही है। धीरे धीरे समझ में आएगी, अभी और करेंगे हम लोग सवाल। यहां आओ सर, यहां पर तो Discontinuity है, देखते ही पता चल गया। यहां पर क्या है, Discontinuity. अगर Discontinuity है तो सीधा सीधा बोल दो नॉन डिफरेंशिएबल, क्योंकि Differentiability वाले पार्ट पे हम तभी जाते हैं जब वो कॉन्टिन्यूअस हो। ऐसी कुछ Discontinuity हो जाए तो गड़बड़ हो जाएगी। ये नॉन डिफरेंशिएबल है। टेंजेंट खींचोगे कहां, ये तो ग्राफ टूट ही गया, लियो पता नहीं कितनी टेंजेंट्स खींच सकता हूं, समझ में आया? तो Discontinuity अगर आपको दिखाई दे रही है तो आप उस पर क्या बोलोगे, नॉन Differentiability, सीधा ही देखते ही। ये continuous, continuous, discontinuous, differentiable, non differentiable, non differentiable. <clears throat> ये वाला पॉइंट है x बराबर a, इस पर जो ग्राफ है ये कॉन्टिन्यूअस है बेटा, कहीं नहीं टूट रहा, दिख रहा है? हाँ, ये जो डॉटेड यहां पर लाइन खींची गई है ना, इसको बोलते हैं वर्टिकल टेंजेंट। इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, वर्टिकल टेंजेंट। इसका अगर मैं स्लोप की बात करूं तो स्लोप आप बोलोगे नॉट डिफाइंड। अब आप इस पूरी लाइन को अगर ध्यान से सुनते हो तो हम किस पॉइंट को डिफरेंशिएबल बोलते हैं? एक ऐसा पॉइंट जहां पर हम टेंजेंट खींच सके, टेंजेंट यहां पर भी खींची गई है, वर्टिकल टेंजेंट है, बट विद स्लोप कैसा होना चाहिए, फाइनाइट होना चाहिए। सर इसका तो स्लोप होता ही नहीं है, नॉट डिफाइंड। फाइनाइट स्लोप मतलब slope plus two, minus two, half, one upon root three, minus one upon root three, ऐसा कुछ होना चाहिए, ठीक है, हाँ ना, समझ पा रहे हो? तो यहां पर इस पॉइंट को आप डिफरेंशिएबल बोलोगे कि नॉन डिफरेंशिएबल? सर इसका स्लोप नॉट डिफाइंड है, इस वजह से हम इसको क्या बोलेंगे, वर्टिकल टेंजेंट आ रही है, इस वजह से ये है नॉन डिफरेंशिएबल।
कुछ लोग अभी भी माथा खुजा रहे हैं, बोले कैसे सर ये टेंजेंट कैसे होगी, ये तो लाइन इस कर्व को क्रॉस कर रही है। <laughs> अबे कर्व को क्रॉस करे कोई दिक्कत नहीं है। तुम्हें ऐसा बताया गया था ना बचपन में कि लाइन टेंजेंट वो होती है जो ग्राफ को कट नहीं करनी चाहिए, ये टच करके ही निकल रही है, बट ये बीच में से निकल जा रही है तो क्या है? क्या मेरी बात समझ गए? तो यहां पर वर्टिकल टेंजेंट आई है, इस वजह से ये नॉन डिफरेंशिएबल है। टेंजेंट तो खींच पा रहे हो परंतु वो वर्टिकल है, उसका स्लोप नॉट डिफाइंड है, है ना। एक बोल रहा है ओवर थिंकिंग कैसे रोके, किस चीज की ओवर थिंकिंग है बेटा, डिपेंड करता है। <clears throat> अब कुछ किताबों में ऐसा लिखा होता है, ध्यान सुनना, कि जो पॉइंट कॉन्टिन्यूअस तो हो, ठीक है, यहां पर भी x equals to a, this is continuous है, ध्यान रखना। किताबों में ना कुछ ऐसा लिखा होता है जो कि डेफिनेशन में आपको अभी गड़बड़ पता चल जाएगी। कॉर्नर की बात की जाती है, ध्यान सुनना, <clears throat> कॉर्नर की बात की जाती है। Continuous and non differentiable points are called as sharp corner. मतलब उसने ऐसा लिखा कहीं पर, ये बात सुन के सही सी बताना, जहां पर फंक्शन कॉन्टिन्यूअस हो परंतु डिफरेंशिएबल ना हो उसको हम कॉर्नर बोलेंगे। एक तो ये, सर ये भी तो कॉन्टिन्यूअस और नॉन डिफरेंशिएबल, ये तो कोई कॉर्नर नहीं है, समझे? तो कॉर्नर इनमें से सिर्फ ये वाला होता है। सर इसकी फिर एग्जैक्ट डेफिनेशन क्या है शार्प कॉर्नर की? आपको कहीं पर भी ऐसा पॉइंट मिलता है at x equals to a जिसमें लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और right hand derivative both are finite but not equal, जिसमें लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों फाइनाइट हो परंतु दोनों बराबर ना हो, जैसे कि ये वाला पॉइंट था, ठीक है, जैसे कि ये वाला पॉइंट था, x equals to one को आप बोल सकते हो this point is nothing but this can be called as corner. Corner बोल दो या फिर शार्प कॉर्नर बोल दो, एक ही बात है, क्योंकि left hand derivative right hand derivative दोनों फाइनाइट है परंतु बराबर नहीं है। ऐसे किसी पॉइंट को हम कॉर्नर नहीं बोलते जी, ठीक है। तो क्या डेफिनेशन है बेटा कॉर्नर की अलग से, जहां पर आपको लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों फाइनाइट तो हो परंतु बराबर ना हो, <clears throat> उसको हम कॉर्नर बोलते हैं, ठीक है। अच्छा दोनों फाइनाइट होंगे तो यहां से ये बात समझ में आती है, दोनों को फाइनाइट देखते ही क्या आपको ये बात समझ में आ गई कि वो कॉन्टिन्यूअस होगा उस पॉइंट पे, क्योंकि जब जब left hand derivative right hand derivative finite आते हैं, चाहे बराबर हो चाहे ना हो, फंक्शन कॉन्टिन्यूअस होता है, समझ गए। अब सामने देखो एक बार, जैसे मैंने आपको ये वाला ग्राफ दिया कि वन के जो लेफ्ट में है y बराबर x वाली लाइन है, वन के जो राइट में है वो ये वाली लाइन है। बेसिकली आपको यहां पर एक बढ़िया चीज पता चलने वाली है। मैं आपसे पूछूं कि at x equals to one What is left hand derivative? Left hand derivative मतलब है ये जो कर्व चल रहा है इसका स्लोप, स्लोप मतलब dy by dx। तो जब मैं इसका dy by dx निकालूंगा वो आ रहा है one. At x equals to one, what is right hand derivative? जो भी आपके पास कर्व की इक्वेशन है उसका differentiation dy by dx, slope पता है ना? अरे टेंजेंट का स्लोप, कर्व का स्लोप मतलब टेंजेंट का स्लोप, टेंजेंट का स्लोप कैसे निकालते हैं? डिफरेंशिएशन से, dy by dx से। तो टू माइनस एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा माइनस वन। देख लो left hand derivative right hand derivative दोनों बराबर तो हैं, सॉरी फाइनाइट तो हैं परंतु दोनों बराबर नहीं है। इसको आप बोलोगे कॉर्नर। ये जो पॉइंट है this is called as corner. अब यहां आ जा, ये जो आपको कर्व की इक्वेशन दे रखी है ना, बता देता हूं, ये दे रखी है one upon two minus x और इसके इधर ये दे रखी है, दोनों की वैल्यू वन पर देख ले आराम से, बराबर आ रही है वन वन, ठीक है। तो दिस वैल्यू इज वन। तो मान ले मैं यहां पर तुझसे at x equals to one पर राइट हैंड डेरिवेटिव पूछता हूं। इसका मतलब राइट हैंड डेरिवेटिव का मतलब है जो इस तरफ डेफिनेशन चल रही है उसके डिफरेंशिएशन की वैल्यू वन पर, तो इसका dy by D x बताना जरा कितना हो जाएगा। सर इसका dy by D x हो जाएगा माइनस टू एक्स। मैंने पूछा इसका dy by D x कितना हो जाएगा, डेरिवेटिव का स्लोप, टेंजेंट का स्लोप, डेरिवेटिव की वैल्यू, सर इसका हो जाएगा minus one upon two minus x का होल स्क्वायर और एक और माइनस वन आएगा, तो मतलब आप बोल सकते हो प्लस वन, ठीक है। अब मैंने पूछा, मैंने पूछा फटाफट मुझे राइट हैंड डेरिवेटिव बताओ, सामने दिखता रहना। मैंने पूछा कि मुझे फटाफट राइट हैंड डेरिवेटिव बताओ, तो राइट हैंड डेरिवेटिव का क्या मतलब है सर? जो इस तरफ ब्रांच चल रही है उसके डिफरेंशिएशन की वैल्यू x बराबर वन पर, तो मैंने जब इसमें x बराबर वन रखूंगा तो ये वैल्यू आएगी माइनस टू। फिर मैंने पूछा लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव बताओ, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव का इस तरफ जो ब्रांच चल रही है उसके डिफरेंशिएशन की वैल्यू x बराबर वन पर, सर वो आ रही है प्लस वन। दोनों फाइनाइट तो है परंतु बराबर नहीं है, तो ये वाला जो पॉइंट है इसको भी आप कॉर्नर बोल सकते हैं, या फिर ये भी कॉर्नर होगा। क्या आपको कॉर्नर की परिभाषा समझ में आई? ईमानदारी से बताइएगा। और क्या आपको left hand derivative right hand derivative एक नए तरीके से निकालना समझ में आया कि जो भी डेफिनेशन दे रखी है उनको डिफरेंशिएट करो और फिर वैल्यू पुट करो। जैसे मैंने पूछा कि इस पॉइंट के इस तरफ मुझे डेरिवेटिव की वैल्यू राइट हैंड डेरिवेटिव चाहिए, तो मैंने इसका डिफरेंशिएशन कैलकुलेट किया, x बराबर वन के बिल्कुल राइट में इसमें वन प्लस रखूंगा तो इसकी वैल्यू लगभग माइनस टू बनेगी, और इसके लेफ्ट में इसका डेरिवेटिव किया वो ये आ रहा है, इसमें वन माइनस रखूंगा तो ये पूरा वन बनेगा, वो लिख दिया। तो ये भी एक तरीका है। Is this clear? Corner किसको बोलते हैं समझ में आ गया? दोनों फाइनाइट होने चाहिए और वैल्यू बराबर नहीं होनी चाहिए। <clears throat> आ जाइए फटाफट। अगर कोई function आपको डिसकॉन्टिन्यूअस दिखाई देता है, discontinuous implies non differentiability. Function जो है वो डिसकॉन्टिन्यूअस है, हंड्रेड परसेंट नॉन डिफरेंशिएबल होगा। Discontinuity आ गई, नॉन डिफरेंशिएबल। बट अगर कॉन्टिन्यूअस है तो डिफरेंशिएबल होना जरूरी नहीं। समझ में आया? कॉन्टिन्यूअस है तो डिफरेंशिएबल होना जरूरी नहीं। जैसे यहां पर देख लो, एक एक एग्जांपल मैं ग्राफ का लिख देता हूं यहां पर। अगर वो डिसकॉन्टिन्यूअस है, डिसकॉन्टिन्यूअस एंड नॉन डिफरेंशिएबल, पक्का। सर अगर कॉन्टिन्यूअस है तो यहां पर दोनों केस बना देता हूं, x बराबर a, ये कॉन्टिन्यूअस भी है, डिफरेंशिएबल भी है, और सर ये लो x बराबर a, अब की बार ये कॉन्टिन्यूअस है परंतु नॉन डिफरेंशिएबल है। एनडी समझ जाओगे ना, नॉन डिफरेंशिएबल। अगर आपको पता चला कि डिफरेंशिएबल है तो पक्का कॉन्टिन्यूअस होगा हंड्रेड परसेंट, बिल्कुल सही। अगर वो डिफरेंशिएबल है तो हंड्रेड परसेंट कॉन्टिन्यूअस होगा। समझ में आया? अगर वो डिफरेंशिएबल है तो हंड्रेड परसेंट कॉन्टिन्यूअस होगा। कोई भी डिफरेंशिएबल स्मूथ ग्राफ बना लो, कोई भी स्मूथ ग्राफ बना लो, कोई सा भी पॉइंट उठा लो, क्योंकि Differentiability तभी पहुंचती है जब वो Continuity से पार कर जाती है। Differentiability तक आप तभी पहुंचोगे जब आपने Continuity चेक कर ली होगी, समझ गए? तो डिफरेंशिएबल बोल रहा है तो पक्का कॉन्टिन्यूअस है। अगर नॉन डिफरेंशिएबल हुआ तो डिसकॉन्टिन्यूअस होना जरूरी नहीं, बिल्कुल सही। ये वाला एग्जांपल ले लो, यहां पर नॉन डिफरेंशिएबल है बट कहां है डिसकॉन्टिन्यूअस, समझ गए? तो ये सिंपल सिंपल सी बातें हैं जो हम सबको समझ में आती है, समझ गए? हाँ ना? Is this clear? कि अगर मान लो नॉन डिफरेंशिएबल है, जैसे ये वाला है, तो ये नॉन डिफरेंशिएबल तो है बट ये कहां है डिसकॉन्टिन्यूअस। तो वो ये बोल रहा है नॉन डिफरेंशिएबल कभी भी ये नहीं इंप्लाई करता कि नॉन डिसकॉन्टिन्यूअस होगा ही होगा। सिंपल सिंपल सी बातें। <clears throat> अब जैसे ये वाली चीज, एक बढ़िया सा बेसिक सा सवाल दे रहा हूं, Continuity और Differentiability at x equals to one check करनी है, ठीक है? Continuity और Differentiability at x equals to one check करनी है। तो सर हम अगर पहले प्रोसेस से जाते हैं, that is ideal process, ideal process, तो फटाफट आप मुझे f की वैल्यू वन पर और वन प्लस पर बताओ। मैं Continuity चेक कर रहा हूं। वन और वन से बड़े के लिए यहां से वैल्यू आएगी तो आप यहां पे वन रखोगे तो टू हो जाएगा। वन माइनस पे अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हो, वन माइनस पे अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हो तो वो यहां से आएगा। तो अगर मैं x की वन से छोटी वैल्यू यहां रखता हूं तो चार में से दो गया दो। सर यहां से देखकर पता चल रहा है कि ये कॉन्टिन्यूअस है क्योंकि left hand limit, right hand limit और function की वैल्यू बराबर है। अब मैं आता हूं आरएचडी पर। जैसे मान लो मुझे आरएचडी निकालना है, आरएचडी कहां पर, at x equals to one.
तो क्या होता है भैया जरा बोलना formula. Sir limit x approaches to zero plus, h approaches to zero plus. अगर आप वन पर निकाल रहे हो तो ए की वैल्यू वन है, तो आप बोलोगे that is one plus h minus f of one upon h, बिल्कुल सही। तो एक बार बता, f of one plus h, one से बड़े के लिए कहां से वैल्यू आएगी, वहां पर x की जगह वन प्लस एच रखेगा वो क्या बन जाएगा सर, टू प्लस एच। और एफ ऑफ वन कितना है सर, एफ ऑफ वन है टू, तो एफ ऑफ वन की जगह टू अपॉन एच। ये दिख रहा है सर, ये वन आ रहा है, ठीक है। सिमिलरली अगर आपको लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकालना हो, left hand derivative at x equals to one, क्या फॉर्मूला लगाओगे सर? हम लगाएंगे limit h approaches to zero plus f of one minus h minus f of one upon minus h. क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? जल्दी जल्दी देखते हैं। हाँ सर, एक बार बता, f of one minus h, one से छोटे के लिए यहां से वैल्यू आएगी, जहां जहां पे एच दिख रहा है वहां पर वन माइनस एच, जहां जहां पे एक्स दिख रहा है वहां पर वन माइनस एच पुट कर दे, ठीक है। और यहां पर आएगा f of one, f of one की वैल्यू है टू, तो माइनस टू। इसको सॉल्व करके दिखा दे फटाफट। ये कौन है भाई? लव you from moon. <laughs> आ जाइए। अब सर यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जीरो बाई जीरो की फॉर्म बन रही है, क्योंकि एच जाता है आपका जीरो की तरफ, तो ये वन, ये three, three plus one four, four minus four zero, zero by zero form है तो डिफरेंशिएशन लगाओ। ऊपर क्या आ जाएगा बेटा, ऊपर वाले का derivative two into one minus h और माइनस एच का डेरिवेटिव माइनस वन और इसका derivative three minus three h लिखा हुआ तो minus three whole divided by minus one. अब एच को जीरो रखेगा अगर तू, तो ये आ जाएगा minus five upon minus one मतलब फाइव। तो हमने left hand derivative right hand derivative लगा लिया। <clears throat> अब सर ये इतना नाटक करने की जरूरत थी नहीं, मैंने पूछा कैसे, बोले लो सीधा सीधा, अगर ये आपका फंक्शन है तो फटाफट आप डेरिवेटिव फंक्शन बनाइए, मतलब इसका derivative differentiation, x plus one का डेरिवेटिव वन और इसका डेरिवेटिव कितना आ जाएगा sir, that is two x plus three, है ना, इस पूरे का डिफरेंशिएशन। ये था x की वैल्यू वन और वन से बड़े के लिए, ये था x की वैल्यू वन से छोटे के लिए, ठीक है। मैंने कहा मुझे चाहिए f dash one plus, one से बड़े पर फंक्शन के डेरिवेटिव की वैल्यू, वन से बड़े पर फंक्शन के डेरिवेटिव की वैल्यू, वन से छोटे पर फंक्शन के डेरिवेटिव की वैल्यू, वन से छोटे पर फंक्शन के डेरिवेटिव की वैल्यू x की जगह वन पुट करेगा, ये पांच आ जाएगा। ये आपके पास सर आर एच डी है, ये आपके पास एल एच डी है। अब जो बात आपने इतना लंबा कैलकुलेट करके की वो आप सीधा सीधा यहां पर बता सकते हो, ठीक है। दोनों फाइनाइट हैं तो आप बोलोगे दोनों फाइनाइट हैं, दोनों फाइनाइट है तो पक्का कॉन्टिन्यूअस तो होगा ही सर, एंड दोनों बराबर नहीं है तो नॉन डिफरेंशिएबल। और कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं x इक्वल्स टू वन जो है वो एक कॉर्नर पॉइंट बन गया है। ग्राफिकली अगर आप इसको देखोगे तो ये आपको एक कॉर्नर नजर आएगा, क्योंकि left hand derivative right hand derivative both are finite but not equal, तो ये कॉर्नर बन गया है ना। अरे भैया कुछ समझ में आया तो वाई एस लिख के भेजो, हालत खराब। एक बोला खाना खा लेने दो सर, खा ले बेटा खा ले, मुंह से खाएगा कि दिमाग से खाएगा? Got it got it, YS लिख के भेजो फुल, एकदम आग लग जानी चाहिए। तो कौन सा मेथड बढ़िया है? I am not saying कि आप हमेशा इस मेथड को अवॉइड कर सकते हैं, कई कई जगह ये भी काम आता है जी, बिल्कुल सही, बट सर ये बढ़िया है, सीधा फंक्शन का डेरिवेटिव फंक्शन निकालो, आगे बढ़ो, <clears throat> ठीक है। अब जैसे ये वाला सवाल है, many times repeated in IIT JEE, इसी के ही बहुत सारे अलग अलग वेरिएंट पेपर में घूम रहे हैं, मतलब many times repeated in JEE, हाँ कभी JEE Mains में आया है ये, कभी jee advanced में आया है, कभी जेई के स्क्रीनिंग में आया है, कभी मेंस में स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू वही असर्शन रीजन में आया है, ठीक है, पुराने टाइम पे ए ट्रिपल में। तो many times repeated in JEE, आराम से देख लीजिए प्लीज, ठीक है। हमें यहां पर Continuity और Differentiability चेक करनी है at x equals to zero. <clears throat> पहले आइडियल प्रोसेस से जा रहा हूं मैं तो। सर फंक्शन की वैल्यू जीरो पर कितनी है देख के बताओ, मतलब Continuity चेक कर रहा हूं, फंक्शन की वैल्यू जीरो पर है जीरो, सुनता जाना आराम आराम से। अब मुझे लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट कैलकुलेट करनी है, तो जीरो को छोड़कर जीरो से बड़ा या जीरो से छोटा नंबर लोगे, यही परिभाषा चलेगी, यही डेफिनेशन चलेगी। मतलब सर आप बोल सकते हो कि आप ये कैलकुलेट कर रहे हो, मैंने कहा बिल्कुल सही। Limit x approaches to zero, x square into sine of one upon x, मेरी बात ध्यान सुनिएगा, आज ही के क्लास में मैं ये वाला जो एनालिसिस है आपको पांच छह बार बता चुका हूं। क्या है ध्यान सुनना, अगर x zero की तरफ जाता है तो वन अपॉन एक्स कहां जाएगा सर? या तो प्लस इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी, क्योंकि अगर आप जीरो माइनस की तरफ लेके गए तो माइनस इंफिनिटी, जीरो प्लस की लेके गए तो प्लस इंफिनिटी। ठीक है, तो मैंने पूछा कि जब ये इंफिनिटी की तरफ जाएगा तो साइन की वैल्यू इस पे कहां से कहां जाएगी सर? माइनस वन से वन। और एक्स स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लीकेशन में है, एक्स स्क्वायर कहां जा रहा है? Zero into any value which lies between minus one से वन। कितने लोगों को अच्छे से समझ में आता है कि सर ये जीरो होगा, चाहे आप लेफ्ट हैंड लिमिट निकाल लो चाहे राइट हैंड लिमिट निकाल लो। कितने लोगों को ये बात समझ में आई कि दिस इज कॉन्टिन्यूअस, है ना? अब आता हूं मैं फटाफट एलएचडी और आरएचडी पर। मैंने लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाला, left hand derivative at x equals to zero, तो यही हमारी ए की वैल्यू है। क्या फॉर्मूला होता है सर? इतनी बार आपने लगा दिया है हमारे सामने, अब तो हमें ना चाहते हुए भी याद हो गया। F of a plus h, f of zero plus h, f of ये होता है बेटा h, ठीक है। एक बार बता एफ ऑफ एच कितना हो जाएगा, और एच है जीरो प्लस, मतलब जीरो से थोड़े से बड़े पर वैल्यू कहां से आएगी? यहां पर, जहां पर आपको एक्स दिख रहा है वहां पर आप एच रख दीजिए, और एफ ऑफ जीरो तो जीरो है जी। ये वापस वही कहानी, ठीक है। और अगर मैं लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, ये तो मैंने यहां पे <laughs> ओ my गॉड, इसको बोलते हैं printing mistake, this is R H D, ठीक है, राइट हैंड डेरिवेटिव है। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जल्दी से, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव में क्या हो जाएगा? F of zero minus h, तो सर यहां पर यह आएगा minus f of zero upon minus h. अब ये जीरो से थोड़ी सी छोटी वैल्यू लिखी हुई है तो उसके लिए भी वही डेफिनेशन चलेगी, जिसमें बाहर तो आप क्या कर रहे हो, इसमें x की जगह माइनस एच रख रहे हो, तो उसका स्क्वायर तो दिखा नहीं, यहां पर हो जाएगा बेटा sine of minus one upon h और डिनोमिनेटर में माइनस एच लिखा हुआ है। कितने लोग एग्री करते हैं कि ये भी यही लिखा हुआ है, क्योंकि ये साइन एक ऑड फंक्शन है, माइनस साइन बाहर, माइनस माइनस कैंसिल, ये यही लिखा हुआ है। और ये कितने लोग एग्री करते हैं कि ये जीरो लिखा हुआ है? हाँ सर बिल्कुल एग्री करते हैं। सर ये जीरो कैसे लिखा हुआ है? अभी तो एनालाइज करके आया था। एच अगर जीरो की तरफ जा रहा है तो ये वन अपॉन मतलब one upon zero is infinity, sine की वैल्यू इन्फिनिटी पर सर माइनस वन और वन के बीच में, बहुत बढ़िया। ये वाली पूरी कहानी माइनस वन और वन के बीच में, ये वाला नंबर सर जीरो की तरफ जा रहा है तो zero into any number lying between minus one और वन, तो ये पूरा नंबर कहां जाएगा? जीरो की तरफ।
तो सर आप इसको बोल सकते हो एलएसडी और आरएसडी देखकर, आप वैसे डायरेक्टली एलएसडी और आरएसडी भी कैलकुलेट कर सकते थे। This is continuous and differentiable, ठीक है, this is continuous and differentiable. फिर एक बच्चे ने बोला कि सर आपने अभी तो हमें एक प्रोसेस सिखाया था। मैंने बोला कौन सा? बोले डेरिवेटिव function निकालो। मैंने कहा वो ठीक है, निकालो भैया, आईआईटीएन प्रोसेस से चलते हैं। मैंने इसका डेरिवेटिव function निकाला एफ डैश ऑफ एक्स, ध्यान सुनना, u into we rule लगेगा, एक्स स्क्वायर का derivative two x into sine of one upon x, बहुत बढ़िया, plus x square as it is, sine of one upon x का डेरिवेटिव होता है बेटा cos of one upon x, और वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव होता है minus one upon x square, ठीक है। आराम से अगर आप देखोगे तो ये ये पार्ट कैंसिल हो गया, तो ये आ रहा है two x sine of one upon x minus cos of one upon x. ये वाला पोर्शन कब, जब x की वैल्यू जीरो ना हो, और जब x की वैल्यू जीरो हो तो ये वाला पोर्शन जीरो, ऑब्वियसली जीरो का डेरिवेटिव जीरो होता है, है ना, ऑब्वियसली जीरो का डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो। थोड़ा तेजी में रहो यार, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, अबे ये कौन है यार, सर क्या हम लक्ष्यंस देख सकते हैं? तो बेटा अगर तेरे पास आंखें हैं, दिमाग है तो देख सकता है, बट तेरे पास ये फालतू टाइम आया कहां से? pw स्टूडेंट्स नाम का एक लड़का, ऐसे बहुत से पहले और भी थे कि सर क्या हम देख सकते हैं क्या? यश झा जी ने बहुत बढ़िया सवाल पूछा, सर हमें कैसे पता चलेगा कि डायरेक्टली डिफरेंशिएट करें या ना करें? उसी पे तो आ रहा हूं, तभी तो इस सवाल को लेके आया हूं, अभी लिखवाऊंगा वो बात। तो भैया जिस जिसमें आंखें हैं, दिमाग है, वो देख सकता है, समझ सकता है, चीज को खेल सकता है, ठीक है। बट एक बात बता, तू लक्ष्य का है तो तेरे पास तो वैसे ही बहुत काम होगा। वो <laughs> बोले सर वो बाद में कर लेंगे, और क्या, वो तो मैंने पिताजी रखे हुए हैं, वो कर देंगे। बोले अच्छा मैं पहले ये देख लेता हूं अगला चैप्टर। भाई साहब खुद की पढ़ाई कर लो जो पढ़ा दिया गया है, ये भी देख लें वो भी देख लें, जहां मौका मिले बस वहां पहुंच जाएं सर, ठीक है। नहीं अगर सच में तुम लक्ष्य बैच के हो तो बेटा <clears throat> my request is, आगे का पढ़ने से कोई फायदा नहीं है, जो आपको अब तक पढ़ा दिया गया है उसको आप आराम से पचाओ ना यार। अभी तुम्हें थोड़ी ना जेई देनी है कल परसों में, इन लोगों को तो भैया बोले फटी बढ़िया हाथ में आई हुई है, इसलिए यहाँ बैठे हैं। तुम्हारे पास अभी टाइम है, और अगले साल तुम ऐसे किसी वन शॉट के चक्कर में नहीं रहो, तो इस वजह से जो शॉट्स आपको अभी खिलाए जा रहे हैं उनको अच्छे से खेलो, ठीक है। हाँ, आपको जो पढ़ाया गया है तसल्ली से पढ़िए, जो होमवर्क दिया गया है उसको कंप्लीट कीजिए, और अगर आपके पास फिर भी टाइम है तो रिवीजन कीजिए।
हाँ बस बोले चलती होनी चाहिए क्लास। बोले ये क्या पढ़ा रहा है? बोले आज ये पढ़ा रहा है उर्दू, चलो पढ़ते हैं। <laughs> शाबाश। चलिए अब यहां पे ध्यान सुनिएगा प्लीज। मैं अगर आपसे पूछूं कि एफ डैश जीरो प्लस या एफ डैश जीरो माइनस, है ना, जैसे आप यहां कर रहे थे, जैसे आपने एफ डैश वन प्लस लिखा तो आपने यहां पे वन डाल दिया, यहां पे भी वन डाल दिया, दोनों से कैलकुलेट कर लिया। बट सर यहां क्या है, यहां पे अगर आप जीरो प्लस रखते हो, ध्यान सुनना, तो ये वाली वैल्यू तो हो जाएगी जीरो, सुनते जाना, माइनस ये वाली जो वैल्यू है ये ऑसिलेट करेगी। कैसे सर? यहां पर जब इसके साथ बाहर x या फिर ऐसा कोई नंबर होता है ना, तो ये ऑसिलेट करती है, बट इसका ये ऑसिलेशन रोक देती है। क्यों? क्योंकि ये नंबर है जीरो, ये जीरो की तरफ जा रहा है, ये ऑसिलेट करेगा मतलब ये माइनस वन से वन के बीच में घूमेगा, माइनस वन से वन के बीच में कोई भी नंबर मल्टीप्लाइड बाय जीरो तो ये पूरा जीरो हो जाता है। अब इसके बाहर आपने अब की बार यहां कुछ नहीं बैठा, इसके बाहर तो यहां बैठा है, तो जब ये ऑसिलेट करेगा तो, तो इसको ये जीरो करके ये जीरो कर देगा। बट सर ये ऑसिलेट करेगा, ऑसिलेट करेगा तो इसका मतलब हमारे पास आप क्या बोलोगे, this is limit does not exist, ये वैल्यू आएगी नहीं कभी। हम कोई फाइनाइट वैल्यू थोड़ी बता सकते हैं, है ना? क्या हम कोई फाइनाइट वैल्यू बता सकते हैं? तो आंसर इज सर नो, हम कोई फाइनाइट वैल्यू नहीं बता सकते, हम कोई फाइनाइट वैल्यू नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि वो ऑसिलेट कर रहा है। अच्छा अब देखो जरा ध्यान से, ठीक है, हाँ अब देखो जरा ध्यान से सर, जब हम यहां से जा रहे हैं आइडियल प्रोसेस से तो हमारा जवाब एकदम सही आ रहा है, बट हम डिफरेंशिएशन से जा रहे हैं तो हमारा जवाब डज नॉट एग्जिस्ट आ रहा है, मतलब दोनों जवाब में एरर है। तो अब की बार ये वाला जो मेथड है ये फेल हो गया, आप ऐसा बोल सकते हो, this method fails but this method still persist, और ये हमें सही जवाब देता है। तो इसी बात को मैंने यहां पर कॉपी किया है, कॉपी <laughs> देख लो आराम से क्या बोला गया, ध्यान सुनना, हाँ पूरी बात अच्छे सुन लीजिए। Derivative of continuous and differentiable function need to be need not to be continuous. आप किसी कॉन्टिन्यूअस और डिफरेंशिएबल फंक्शन का डेरिवेटिव निकालते हो तो जरूरी नहीं कि वो कॉन्टिन्यूअस आए। ऑब्वियसली कॉन्टिन्यूअस आए मतलब कि अगर कॉन्टिन्यूअस होता तो ये दोनों वैल्यू बराबर आती और कुछ आती, अब की बार ये दोनों ही वैल्यू नहीं आ रही है, ठीक है। तो पहली बात तो ये ये है एक स्टैंडर्ड लाइन जो कि ट्रू लिखी हुई है, बिल्कुल सही, ऐसा लिखा जाता है, this statement is true hundred percent.
तो इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है, ये जब बोलता है कोई इंसान तो वो ये बोल रहा होता है कि आप डिफरेंशिएशन वाला मेथड नहीं लगा सकते। जब ये बात कोई लिखता है ना तो इसका मतलब यही होता है कि आप ये जो डिफरेंशिएशन वाला मेथड लगाते हैं ये आप नहीं लगा सकते, ठीक है, इसका मतलब यही है। अभी रुको यहां तक, अब नीचे पे आओ। लेकिन हम लोग डेरिवेटिव निकालकर Differentiability चेक करते हैं। हाँ हम ढीठ है सर, बिल्कुल चेक करते हैं, हमने कई सवालों में किया है और ऐसे चल के हम आगे भी करेंगे। मेंस के तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं जो सीधा सीधा डिफरेंशियल डिफरेंशिएशन से होते हैं, ठीक है। अब ध्यान सुनना, आपको ये काम कब नहीं करना है। अभी एक जहाज जहाज ही थे, पूरा नाम नहीं पता है, <clears throat> वो बोल रहे थे कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि कब इस मेथड से जवाब आएगा, कब इस मेथड से आएगा, ठीक है। तो अब मैंने उसके लिए एक सिंपल स्टेटमेंट लिखी है, इस स्टेटमेंट को पढ़ोगे तो आपके सारे डाउट्स दूर हो जाएंगे। अगर एफ डैश एक्स, ध्यान सुनना, आपने फंक्शन का डेरिवेटिव निकाला सीधे ही, सबसे पहले हमें डेरिवेटिव वाला काम आसान लगता है। अगर एफ डैश एक्स डेरिवेटिव की वैल्यू ऑसिलेटरी टाइप्स जैसा अभी आई थी या नॉट डिफाइंड आए, ठीक है, ऑसिलेटरी टाइप्स आए या फिर नॉट डिफाइंड आ जाए, नॉट डिफाइंड मतलब इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी इस टाइप से कुछ, ठीक है, नॉट डिफाइंड आए, तब हमें स्टैंडर्ड फॉर्मूला ऑफ एलएचडी और आरएचडी से सॉल्व करना चाहिए। तब हमें स्टैंडर्ड फॉर्मूला एलएचडी और आरएचडी मतलब आइडियल प्रोसेस से जाना चाहिए। और कभी ऐसा ना हो, ना ही ऑसिलेटरी टाइप आया ना ही नॉट डिफाइंड आया, तब बिंदास चलने दो, कोई दिक्कत नहीं, आपका जवाब एकदम सही है। कितने लोगों को बात समझ में आ गई? कितने लोगों को बात समझ में आ गई कि सर हाँ क्या करना है? हम फंक्शन का डेरिवेटिव फंक्शन निकालेंगे, बट अगर डेरिवेटिव फंक्शन में वैल्यू पुट करने पर ऑसिलेटरी टाइप या फिर नॉट डिफाइंड वैल्यू बनती है तो हम उसके आगे फिर अब क्या करेंगे, उस पर कांटा लगाकर लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव अलग अलग कैलकुलेट करेंगे विद द हेल्प ऑफ जो आपने सबसे पहले स्टैंडर्ड प्रोसेस लिखवाई थी, वो जो फॉर्मूले लिखवाए थे उनसे। है ना? कितने लोगों को बात समझ में आई? वाई एस लिख के भेजो, वाई एस, ओनली वाई एस, बीच में ई नहीं होना चाहिए। हाँ ये ई आ उ ये यहां मत कीजिए, आप सिर्फ वाई एस लिख के भेजें। <clears throat> बहुत सही, ठीक है। हाँ तो इस बात को याद रखना, this this thing is very important and very helpful. आ जाइए फटाफट यहां पर। सर अब हमारे पास एक फंक्शन दिया गया है जिसमें हमें के और एम की वैल्यू बतानी है और ये फंक्शन जो है डिफरेंशिएबल है। जैसे ही उसने ये बात बोला, इसमें एक चीज ध्यान से सुनना, वो डिफरेंशिएबल बोल चुका है मतलब कॉन्टिन्यूअस भी होगा।
डिफरेंशिएबल बोल चुका है मतलब कॉन्टिन्यूअस भी होगा। बहुत सही, आ जाओ। तो भैया पहले फटाफट, पहले फटाफट मुझे x, मतलब मुझे k और m दो चाहिए, ध्यान रखना, तो दो इक्वेशंस बनेगी। बहुत सही। <clears throat> तो मुझे कहां पर CONTINUITY चेक करनी चाहिए? सिर्फ x बराबर थ्री पर। क्यों सर? क्योंकि डेफिनेशन सिर्फ थ्री पर बदल रही है, थ्री से पहले कुछ और, थ्री के बाद में कुछ और। सस्पिशियस पॉइंट में सिर्फ x बराबर थ्री और कोई नहीं है। अब आ जाओ इधर, तो x बराबर थ्री पर f ऑफ थ्री कितना है? फंक्शन की वैल्यू थ्री, यहां पर इक्वालिटी लगी हुई है, मतलब तीन प्लस एक चार, सर ये आ जाएगा टू के, और यही हमारे पास थ्री माइनस है, थ्री से छोटी वैल्यू भी यहीं से निकलेगी। व्हाट इज थ्री प्लस, तीन से बड़ी वैल्यू यहां से आएगी, x की जगह थ्री एम पुट करें, सॉरी x की जगह थ्री पुट करें तो ये थ्री एम प्लस टू बन जाएगा। शाबाश। क्या इनइक्वालिटी, सॉरी क्या इक्वेशन बनी भैया CONTINUITY की मदद से? सर टू के बराबर थ्री एम प्लस टू। ओहो बिल्कुल सही, ठीक है। अब Differentiability की बात हो रही है, सर हम तो डेरिवेटिव फंक्शन निकालेंगे। मैंने कहा बिल्कुल सही, कोई रोक सकता है क्या? बोले नहीं। <clears throat> K is a constant, root of something का डेरिवेटिव होता है बेटा one upon two root of something, और समथिंग का डेरिवेटिव इज वन। ये वैल्यू है x की वैल्यू थ्री और जीरो से इसके लिए, और इसका डेरिवेटिव आ जाएगा m, समझ में आया इसका डिफरेंशिएशन, और ये वैल्यू आएगी पांच और तीन के बीच में। वापस अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें कहां पर कैलकुलेट करना चाहिए, यहां पर भी x बराबर थ्री पर। सस्पिशियस पॉइंट की कैटेगरी दोनों के लिए सेम है, चाहे Differentiability की बात हो चाहे CONTINUITY की बात हो। तो मैंने क्या किया, आपसे पूछा what is g dash three minus and what is g dash three plus, क्योंकि डिफरेंशिएबल भी है। थ्री माइनस पर वैल्यू यहां से आएगी, तीन से थोड़ी सी छोटी वैल्यू रखोगे चार, चार का रूट दो, दो इंटू दो, सर ये आ जाएगा के बटे चार, और यहां पर तो सर वैल्यू एम ही है। ओके का बन गो जे सर के बराबर फोर एम, ठीक है यहां रख दे बेटा फोर एम, तो ये हो जाएगा एट एम बराबर थ्री एम प्लस टू, सर ये इधर जाएगा तो फाइव एम, एम की वैल्यू दो बटे पांच, एम अगर दो बटे पांच है तो सर के की वैल्यू आठ बटे पांच। हम्म हाँ सही है ना, मैंने कुछ गड़बड़ की है क्या, है ना? ये वैल्यू आ रही है आपके पास टू के, सही तो है? अच्छा आंसर टू है तो सर के प्लस एम पूछा है भाई, के और एम की अलग अलग वैल्यू नहीं पूछी, के प्लस एम पूछा है। आ, ठीक है, एक बार देख के बताना जरा।
आ, आ, ठीक तो है। Is this correct? बोलो बोलो बोलो। हाँ बहुत सही, ऑप्शन ए सही है ना? एक बार सभी लोग कमेंट कर दें वाई एस कि ऑप्शन ए सही है ना, के प्लस एम पूछा है। अब की बार सर आपको कुछ ऐसा लग रहा है कि क्या यहां पर कभी ऑसिलेटरी लिमिट बन सकती है? नहीं जी, ऑसिलेटरी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में ही बनती है या फ्रैक्शनल में बनती है, फ्रैक्शनल पार्ट में। यहां कहां ऑसिलेटरी बनेगी सर, सारा कुछ डिफाइंड तो है, कोई दिक्कत नहीं है। एफ डैश एक्स जो है वो that is defined. चलिए ठीक है, अब अगर मैं बात करूं, जैसे हम वहां पर बात कर रहे थे Differentiability और Continuity की, वैसे ही अगर एक Interval आपको दिया जाए, मैं आपको बोलूं कि Differentiability over an Interval, तो मान लो ए से लेके बी ओपन तक आप किसी फंक्शन को डिफरेंशिएबल बोलना चाहते हो, ए से लेके बी ओपन तक किसी फंक्शन को डिफरेंशिएबल बोलना चाहते हो, तो वो हर वैल्यू पर, उल्टा ए का मतलब होता है फॉर ऑल, एक्स की सभी वैल्यू पर डिफरेंशिएबल होना चाहिए ए से लेके बी के बीच में, ठीक है। क्लोज ब्रैकेट पर अगर आप डिफरेंशिएबल बोलना चाहते हो तो पहली चीज तो सारे ए और बी के बीच वाले सभी नंबर्स पर डिफरेंशिएबल होना चाहिए। ए पर वो होना चाहिए एक्स बराबर ए पर, जैसे वहां पर था ना राइट कॉन्टिन्यूअस, तो एक्स बराबर ए अब की बार डोमेन का लेफ्ट एंड पॉइंट है, तो इस पे फंक्शन इधर आएगा, तो आप सिर्फ क्या कैलकुलेट कर सकते हो, राइट हैंड डेरिवेटिव। और एक्स बराबर बी अगर यहां पर है तो आप इस पे सिर्फ क्या कैलकुलेट कर सकते हो, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। तो ए और बी जो एंड points है जिन पे क्लोज ब्रैकेट लगा हुआ है, तो ए पर हम लोग कैलकुलेट करते हैं राइट हैंड डेरिवेटिव और बी पर हम लोग कैलकुलेट करते हैं लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। कब डिफरेंशिएबल बोलेंगे? जब ये ही फाइनाइट आ जाए। अब किसी से कंपेयर तो कर नहीं सकते, तो उसको अकेले को देखकर ही चेक कर लेना कि अगर वो फाइनाइट है तो डिफरेंशिएबल है, अगर वो फाइनाइट है तो वो क्या है, डिफरेंशिएबल है। समझ गए? है ना? हम्म, बस एक ये वाला सवाल फिर ब्रेक देता हूं, ठीक है। जैसे साइन इनवर्स ऑफ एक्स है एट एक्स बराबर वन, कितने लोगों को बात समझ में आती है कि साइन इनवर्स ऑफ एक्स जो आप ग्राफ बनाते हो उसका ग्राफ बनता है ऐसा, है ना, और वो माइनस वन और वन के बीच में ही बनता है सर, ठीक है। तो अगर आप at x equals to one check करना चाहते हो तो ये बताओ at x equals to one हम कौन सा डेरिवेटिव निकाल सकते हैं sir? At x equals to one हम लोग निकाल सकते हैं लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव। मैंने पूछा लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कैसे निकालते हैं sir? Limit h approaches to zero plus, यही हमारा ए हो जाएगा, तो f of a minus h minus f of a upon minus h. अगर आप सिर्फ x बराबर वन पर डिफरेंशिएबिलिटी चेक करना चाहते हैं, जिसके राइट में ग्राफ ही नहीं है, तो आप सिर्फ लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव कैलकुलेट करो। अगर ये फाइनाइट आ गया तो हम डिफरेंशिएबल बोलेंगे, अदरवाइज हम नॉन डिफरेंशिएबल बोल देंगे। ठीक है जी, देखिएगा ध्यान से बच्चों एक बार। इसके बाद में आपको ब्रेक मिलेगा, टेंशन ना लो बिल्कुल। हाँ <laughs> पढ़ेंगे आराम से और खूब देर तक पढ़ेंगे, टेंशन ना लीजिए। हम्म, ये कौन है बेटा बीच में? नीट वाल, नीट ऑलवेज ओपी, वाओ। हम्म, बेटा जितने भी नीट वाले होते हैं ना, वो गले में एक स्टेथोस्कोप डालते हैं, है ना? वो मैंने तो सुना नहीं किसी डॉक्टर ने बनाया हो, इंजीनियर जो आके लेटता है ना मरीज, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, जो नाक पे लगाते हैं, मैंने भी नहीं सुना वो किसी डॉक्टर ने, अ, डॉक्टर ने बनाया हो, इंजीनियर। जिस पे लेके आप पेशेंट को अंदर जाते हो वो भी इंजीनियर नहीं बनाया। जिसमें आप अपनी ये दुकान खोलोगे वो भी इंजीनियर ने बनाया। जिससे प्रिस्क्रिप्शन लिखोगे वो भी इंजीनियर ने बनाया। जिस पर प्रिस्क्रिप्शन लिखोगे वो भी इंजीनियर ने बनाया। जिस पर खुद बैठेगा और सामने वाले बैठेंगे वो भी इंजीनियर ने बनाया। बटन दबाकर माहौल ठंडा करेगा वो भी इंजीनियर ने बनाया। अब देख ले कौन ओपी है, बस <clears throat> और क्या। ठीक है, ये तो डिस्कशन हुआ तब बता दिया, बाकी आप देख लो। हम्म। डॉक्टर बनने के बाद में शाम को आके, और सुन, डॉक्टर बनने के बाद में शाम को आके लेटेगा बेड पर, और जो गद्दा वो भी इंजीनियर ने बनाया। नेटफ्लिक्स पे जिस मूवी, जिस हीरो की मूवी देखेगा वो भी इंजीनियर ही होगा अगर होगा तो। इतने ज्यादा है इंजीनियर धरती पे, बस एक डॉक्टर्स को छोड़ दो, बाकी सब इंजीनियर ही हैं। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ठीक है, आ जाइए। <clears throat> Sir f of one minus x का मतलब है कि जहां पर आपको एक्स दिख रहा है वहां पर साइन इनवर्स रख दो। साइन इनवर्स में एक्स की जगह वन माइनस एच रख दो, मैंने कहा लो रख दिया भैया। और एफ ऑफ वन, वन पर वैल्यू आती है बेटा जी पाई बाई टू, पता होना चाहिए सर, हमें पूरा पता है, हम इंजीनियर हैं, अपॉन माइनस एच, ये ठीक है। Now you can use differentiation if you want.
Love you from Spain. ये इतना ज्यादा माहौल कैसे बन गया है चैट में? ओ भाई। हाँ, अब जो टेंथ क्लास वाले बच्चे इस डाउट में रहते हैं ना कि हमें इंजीनियर बनना चाहिए कि मेडिकल, कौन सी ब्रांच चूज करूँ सर, मेरे ख्याल से उसको ये छोटी सी जो मैंने अभी बोला उतनी क्लिपिंग दिखा देनी चाहिए। गूज बम्प के साथ साथ <clears throat> अपने लूज बम्प्स को भी टाइट कर लेगा और आगे बढ़ जाएगा। चलिए आ जाओ, <clears throat> ठीक है। हाँ ऐसा कुछ नहीं है भैया, <laughs> नथिंग अगेंस्ट, समझ में आया? हाँ ऐसे ही, ऐसे ही जस्ट जिस चीज का, जिस फील्ड का हूं मैं तो उसको प्रोटेक्ट कर रहा हूँ। Obviously doctor OP hundred percent, NEET OP, ठीक है। हाँ सब कुछ बनाया इंजीनियर ने है, बट सर इंजीनियर इलाज तो नहीं कर सकता ना, सर्जरी वगैरह डॉक्टर करते हैं। खुदा ना खास्ता जिंदगी में कभी मान लो, अब मैं थोड़ी <laughs> डॉक्टर्स की तारीफ कर दूं वरना ये लपेटे जाएंगे, ठीक है। तो खुदा ना खास्ता कभी सर्जरी की जरूरत पड़ गई और मान लो मुझे ही कभी हॉस्पिटल जाना पड़ गया, तो वहां जाके किसी ने वीडियो देखी, वो बोले ये ले हमने हाथ खड़े, अब तो हमने हाथ फोल्ड कर लिए, बड़ा उस दिन इंजीनियर इंजीनियर कर रहा था ना, अब करवा ले इंजीनियर से सर्जरी, फिर मुझे हाथ जोड़ने पड़ेंगे, मैं कहा मालिक गलती होगी, करो जो भी करना है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? आ जाओ। नाउ <clears throat> ऐसी किसी सिचुएशन में इनवर्स से आप डायरेक्टली ट्रिग्नोमेट्री में जा सकते हैं। Sine inverse of sine inverse of one minus h को आप क्या करो, थीटा पुट कर दो, तो यहां से साइन थीटा बराबर कितना आ गया, वन माइनस एच आ गया। यहां से एच बराबर कितना आ जाएगा, वन माइनस साइन थीटा आ गया, ठीक है जी। अब सुनते जाना, तो आपने जब ये पुट किया तो आप यहां पर लिखोगे थीटा, यहां पर लिखोगे पाई बाई टू और यहां पर लिखोगे माइनस एच, तो यहां लिखोगे आप साइन थीटा माइनस वन। समझ पा रहे हो sir? Sine theta minus one कैसे? क्योंकि अगर एच ये है, अगर एच ये है वन माइनस साइन थीटा, अगर एच ये है वन माइनस साइन थीटा, तो माइनस एच क्या होगा, साइन थीटा माइनस वन। तो अब एक बार बताओ, यहां पर वेरिएबल था एच, अब यहां पर वेरिएबल है बेटा थीटा। ध्यान सुनना, अगर आप h को जीरो प्लस की तरफ लेके जाते हो तो ये पूरा जा रहा है वन माइनस, ठीक है। वन माइनस मतलब वन में से थोड़ा सा कुछ घटाया तो वन से थोड़ा सा छोटा, वन से थोड़े से छोटे पर फंक्शन की जो वैल्यू आ रही है वो पाई बाई टू माइनस, तो यहां पे हम लिखेंगे पाई बाई टू माइनस, ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखते हो तो ये जीरो बाई जीरो की फॉर्मेट बन रही है, देख ले बेटा।
थीटा को pi by two, pi by two minus pi by two zero, और नीचे sir sine pi by two one, one minus one zero. L hospital rule लगाएंगे, जल्दी से जवाब बताएंगे। ऊपर वाले का डेरिवेटिव वन, क्योंकि थीटा अकेला ही डिफरेंशिएट होगा। साइन थीटा का डेरिवेटिव होता है बेटा cos theta. Pi by two minus पर यह जाएगा one upon zero minus, zero minus होता है सर प्लस इंफिनिटी, और प्लस इंफिनिटी आ रहा है मतलब ये फाइनाइट नहीं है, तो आप बोलोगे दिस इज, अगर ये फाइनाइट नहीं है तो क्या बोला जाएगा, दिस इज नॉन डिफरेंशिएबल, क्योंकि जो लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव आ रहा है इस पर, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव जो आ रहा है दैट इज प्लस इंफिनिटी। आपने बोला था सर फाइनाइट होना बड़ा जरूरी है, तो हम क्या बोलेंगे इसको, नॉन डिफरेंशिएबल। क्या बोलेंगे बेटा, नॉन डिफरेंशिएबल। क्या बोलेंगे, अरे बोलो तो सही, है ना, बहुत सही। ये कौन है sir, love you from Putin. भाई साहब डराना है तो ऐसे ही डरा ले यार, इतने बड़े बड़े भयंकर भयंकर नाम लेके काहे डरा रहा है। ठीक है, चलिए अब मुझे बताइए कितनी देर का ब्रेक चाहिए आपको खाना खाने के लिए, फिर हम लोग आके बस इसका आखिरी पड़ाव पढ़ेंगे, इसके बाद में कुछ नहीं। Differentiability के कुछ नियम बचे हैं, खतरनाक रिजल्ट जिसको बोले थे, फिर क्वेश्चन और फिर L.M.V.T और रोल्स, मतलब दो घंटे का प्रोग्राम और बचा है। तो मैं नहीं चाहता कि आप इसको सेशन को बीच में छोड़ के जाएं, बिकॉज कम से कम आज की रात जब आप सो ये तसल्ली तो हो भैया Continuity Differentiability हमारी खत्म हो गई। ठीक है, Continuity Differentiability जो है हमारी वो खत्म हो गई। कितने मिनट का ब्रेक? <laughs> एक बोल रहे दो मिनट का ब्रेक। <laughs> अरे बेटे ट्वेंटी मिनट्स, ठीक है, बीस मिनट का ब्रेक ले लो और क्या है ना। हम्म, भागो भागो, ब्रेक आ गया, भागो भागो। हाँ यस, ट्वेंटी है ना, हाँ वे टू एन टी, हाँ टू एन टी, यस ट्वेंटी ठीक है क्या? एक बोल रहा नौ मिनट का ब्रेक, दो मिनट में मैगी तूने बनाई, तीन मिनट में खाली, पांच, चार मिनट में। समय शुरू होता है अब। आपके चार सेकंड जा भी चुके हैं, पांच चले गए सर।
हाँ जी, क्या मेरी आवाज आ रही है? एक बार कमेंट करके बताइए सभी लोग, क्या मेरी आवाज आ रही है? क्या मैं आप सभी लोगों को सुनाई दिखाई दे रहा हूँ? एक बार कमेंट करके बताओगे? हाँ, अच्छे से कमेंट करो खूब सारे, ताकि मुझे समझ में आ जाए। <clears throat> Is this clear everyone? है ना? हाँ जी, अंकित कुमार हैं, श्रुति हैं, क्षितिज हैं, फिर हमारे पास तनीषा जी भी हैं, बहुत सही, आदित्य हैं, राजवी हैं, राजवी, जिया हैं। एक सेकंड दीजिएगा।
क्या अब मेरी आवाज आ रही है क्या? हम्म, प्रैंक नहीं था, प्रैंक नहीं था भाई, मेरे साथ ही प्रैंक हो गया। वो यहाँ पे क्या माइक का बटन, वो उसका म्यूट करने वाला बटन दबा होता है, वो दबा दिया था। हाँ अब आ रही है कि नहीं? किसी की बारात आई है इधर साइड में। <clears throat> तुम बताओ, बारात तो ठीक है, अब आवाज आ रही है कि नहीं? यस और नो जल्दी से बताओ यार, क्या बात कर रहे हो ना? ओके यस, शिवानी शर्मा जी आ गई हैं कि अब आई है। Yes sir, yes sir. Satish Kumar बहुत बढ़िया, राजवी, सिया बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सॉरी <laughs> ये डकार आई है। <laughs> चलिए जी स्टार्ट करें फटाफट, सामने देखना। अच्छा हाँ, तुम्हारे लिए थोड़ी सी चार्ज अप बोलते हैं ना, चार्ज अप शायरी। <laughs> और क्या, तुम तो बोल नहीं रहे हो शायरी वायरी का, मुझे लगा बोलोगे। <laughs> अच्छे स्टूडेंट्स हो। हाँ क्लास खत्म होने के बाद मैं एक कविता सुनाऊंगा।
ये कौन है sir please take my name. बेटा तेरा नेम लेंगे, घबरा मत। <clears throat> पहले उसको अमेज़न पे डाल, ठीक है, सेल होने के लिए, फिर ले लेंगे वहां से, क्या टेंशन ले रहा है। ध्यान सुनना, इंतकाम वाली है। हम्म, इरशाद है ना, इरशाद हो जाए, क्या बोलते हो? हम्म, ध्यान सुनना। अगर उसने दिल तोड़ा ना होता, ठीक है, ध्यान सुनना, अगर उसने दिल तोड़ा ना होता, मुझसे यूं मुंह मोड़ा ना होता। अगर उसने दिल तोड़ा ना होता, मुझसे यूं मुंह मोड़ा ना होता, तो आज अपने सपनों के लिए मैंने अपना घर छोड़ा ना होता। उसने दिल तोड़ा ना होता, मुझसे यूं मुंह मोड़ा ना होता, तो आज अपने सपनों के लिए मैंने अपना घर छोड़ा ना होता। जो आग लगी है सीने में उसे एक दिशा दीजिए, जो आग लगी है सीने में उसे एक दिशा दीजिए, और आप क्या कर सकते हैं ये पूरे जमाने को दिखा दीजिए। और इसकी सबसे बढ़िया शुरुआत वहीं बैठे बैठे होगी, समझ में आया? कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। Means it it is not like कि आप एक पोस्टर होल्ड करो, छत पे खड़े हो जाओ, नहीं, जहां बैठे हो वहीं से ही आग लगानी है। यस और नो? स्टार्ट करें? हम्म, बहुत सही, ठीक है, चलिए जी। Now algebra of differentiability, जैसा कि आपको CONTINUITY में बताया, अब एकदम फटाफट सारी नजरें सामने रखिएगा। जैसा मैंने आपको CONTINUITY में बताया था, <clears throat> जैसा मैंने आपको CONTINUITY में बताया, same same as it is चीजें DIFFERENTIABILITY में होती है। मतलब आपको अगर मैं दो फंक्शंस दूं जो दोनों डिफरेंशिएबल हैं, सेम वैसे ही कॉन्टिन्यूअस में था, तो दो फंक्शंस अगर मैं आपको दूं जो दोनों डिफरेंशिएबल हैं, तो उनका मल्टीप्लीकेशन, उनका एडिशन, उनका सब्ट्रैक्शन और उनका डिवीजन डिफरेंशिएबल होगा जी, ठीक है। तो sum, product, difference and division of two differentiable function is differentiable, बहुत सही। और डिवीजन की जब बात की जाती है तो डिनोमिनेटर जीरो हम नहीं मान रहे हैं, समझ में आया? जिस पॉइंट पर डिनोमिनेटर जीरो होगा मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं, समझे कि नहीं समझे? ठीक है, बहुत सही, ये ठीक है। अब ये सेम था उसमें भी, कॉन्टिन्यूअस में दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शन हो, उनका addition, subtraction, multiplication and division continuous होता है, सेम यहां पर। Sum difference, sum and difference of a differentiable and a non differentiable function, ये वाला पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको एक पता चल जाए डिफरेंशिएबल फंक्शन है और एक नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन है, मतलब one is D, D stands for differentiable plus minus, another is ND, ND मतलब नॉन डिफरेंशिएबल। तो अब फंक्शन बिना जाने this is always non differentiable. ये क्या होगा बेटा? ऑलवेज नॉन डिफरेंशिएबल होगा जी, this is always non differentiable होगा, ठीक है। इस बात को याद रखना और ये सबसे मेजर और क्रिटिकल पॉइंट है, ठीक है। नाउ रेस्ट जितने भी कॉम्बिनेशन बच गए, जिनके बारे में मैंने शॉर्ट शॉर्ट लिखवाया है, जिनके बारे में जैसे इनके लिए लिखवाया, इसके लिए लिखवाया, sum difference product and of दो नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शंस हो तो दोनों फंक्शंस नॉन डिफरेंशिएबल हो, या फिर सर एक डिफरेंशिएबल हो एक नॉन डिफरेंशिएबल हो, समझ पा रहे हो? तो इसके जो रेस्ट कॉम्बिनेशन जो बच गए कौन कौन से, ध्यान सुनना। एक हमारे पास डिफरेंशिएबल इनटू नॉन डिफरेंशिएबल, या फिर आप बोल सकते हो सर दूसरा कॉम्बिनेशन क्या है, non differentiable upon differentiable, differentiable upon non differentiable, non differentiable plus minus non differentiable, ठीक है, एंड सो ऑन, बहुत सारे हैं। इन सभी में आपको क्या करना पड़ेगा, वी नीड टू चेक। और हम क्या करेंगे इसमें, हमें वी नीड टू चेक, हमें चेक करना पड़ेगा। हम बिना फंक्शन देखे किसी सख्त रिजल्ट पे नहीं आ सकते। सर क्लास कब तक चलेगी? जब तक है जान। बिल्कुल सही। एक बार सभी लोग बोलो कि सर क्लास आप चाहे थोड़ी एक्सटेंड कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, बट ऐसा काम करके जाओ कि हमें Continuity और Differentiability नाम के चैप्टर में कोई दिक्कत ना महसूस हो। क्या बोलते हो जनता? अगर हाँ बोलेगी तो ठीक है, वरना यही बंद कर देते हैं। यस और नो? तो जनता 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 <clears throat> आ जाइए, ठीक है। जैसे कि वहां पर एग्जांपल करवाए थे बेसिक बेसिक, वहीं पर मैं यहीं पर करवा रहा हूं, देखना जरा ध्यान से। कॉस ऑफ मॉड एक्स, कितने लोगों को यह बात पता है कि कॉस ऑफ मॉड एक्स लिखो या कॉस ऑफ एक्स लिखो, एक ही बात होती है, ठीक है। हाँ, ये एक सिंपल सी बात है जो कि फंक्शन चैप्टर में बताई जाती है, या फिर आपको कॉमन अंडरस्टैंडिंग से यह बात आ जाती है, हाँ है ना, कि आप चाहे मॉड लगाओ या ना लगाओ। तो मैंने बोला ये जो पहला फंक्शन है दिस इज ऑलवेज डिफरेंशिएबल, ठीक है, डिफरेंशिएबल है ऑलवेज, तो जीरो पर भी डिफरेंशिएबल है, क्योंकि आप इसको ऐसे देखो, और दिस इज नॉट डिफरेंशिएबल, ठीक है, और इनका एडिशन पूछा है तो पक्का सर ये क्या होगा, this is non differentiable at x equals to zero, no need to check, check करने की जरूरत ही नहीं है सर, एकदम हमारे रूल से मैच करता है। कितने लोग बात समझ गए? जो जो लोग बात समझ गए भैया एनडी लिख के भेजो, एनडी नॉन डिफरेंशिएबल आ गया ऐसा जवाब। आप किस चक्कर में लगे हुए हैं?
हाँ आ जाओ अगले सवाल पे चलते हैं। <clears throat> X into mod of x, अगर मैं बात करूं x इक्वल्स टू जीरो पर तो मॉड ऑफ x जो है बेटा शार्प कॉर्नर बनता है, ठीक है। यहां पे मैंने मॉड ऑफ x को नॉन डिफरेंशिएबल क्यों बोला, मॉड ऑफ x, x बराबर जीरो पर क्या बनता है, कॉर्नर। क्या बनता है, कॉर्नर। तो सर ये क्या हो जाएगा, तो ये नॉन डिफरेंशिएबल होगा। तो मैंने पूछा अब की बात जो तेरे सामने सिचुएशन है इसमें से ये वाला जो फंक्शन है दिस इज डिफरेंशिएबल और ये वाला जो फंक्शन है दिस इज नॉन डिफरेंशिएबल। समझ गया? अब दोनों का मल्टीप्लीकेशन, क्या इसके लिए कोई शॉर्ट शॉर्ट रिजल्ट है? तो answer is sir no, we need to check. मैंने कहा ठीक है फिर चलो चेक करते हैं। एफ एक्स बराबर, ध्यान सुनना, अगर आप एक्स से बड़ी मॉड आ गया ना तो मॉड को आप क्या करो, डिफाइन कर लो पहले। अगर आप एक्स जीरो से बड़ा लेते हो, ध्यान सुनना, जीरो या जीरो से बड़ा, तो ये एज इट इज ओपन होगा, बाहर मॉड एक्स, बाहर एक्स है ही। और अगर आप एक्स जीरो से छोटा लेते हो, इस फंक्शन को डिफाइन कर रहा हूं, जीरो से छोटा लेते हो तो मॉड ऑफ एक्स खुलेगा माइनस एक्स की तरह, ये हो जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर। सर जैसा कि आपने बताया फंक्शन से हम सीधा सीधा डेरिवेटिव फंक्शन पे जाते हैं, बहुत बढ़िया। एक्स स्क्वायर का derivative two x minus x square का डेरिवेटिव माइनस टू एक्स, ये जीरो और जीरो से बड़े के लिए, ये जीरो से छोटे के लिए। मैंने बोला कहां पर चर्चा करनी है, बोले सर जीरो के राइट में और लेफ्ट में, एफ डैश जीरो प्लस और एफ डैश जीरो माइनस की वैल्यू। सर ये भी जीरो और ये भी जीरो, क्योंकि जीरो प्लस की वैल्यू यहां से आएगी, जीरो रखोगे तो जीरो माइनस की वैल्यू यहां से आएगी। तो आप इसको क्या बोलेंगे सर, हम इसको बोलेंगे डिफरेंशिएबल। इसको हम क्या बोलेंगे, differentiable. D stand for don नहीं, डिफरेंशिएबल, हाँ है ना। भावेश पाटिल जी हैं, एक बार सभी लोग भावेश पाटिल के लिए बीपी जोरदार तालियां बजाए। बोल रहे डिफरेंशिएबिलिटी टीच प्लीज। एक तो इंग्लिश भावेश भाई कहां से लेके आए हो, हाँ जहां से भी लाए तुरंत वापस रिटर्न कर दो बिकॉज गलत आ गई है, बढ़िया वाली लेके आओ। दूसरा भावेश भाई <laughs> क्या था, जल्दी थी थोड़ी धरती पे आने की। हाँ सर भगवान जो है वो डाल ही रहे थे दिमाग, उससे पहले अपन तो आगे नीचे बोले बाय बाय भगवान जी, बाकी बाद में देखेंगे। भगवान के हाथ में दिमाग रह गया, अरे बोले ये तो ले जाता बेटा, ये डिफरेंशिएबिलिटी ही है। हाँ तुझे कुछ और मेरे ख्याल से इमेज बताई होगी। बोले डिफरेंशिएबिलिटी मतलब घोड़े पे बैठ के आएगी। <laughs> अबे कुछ नहीं आएगी, यही है डिफरेंशिएबिलिटी। समझ गए कि नहीं समझे? हाँ एक बोल रहा है डिफरेंशिएबिलिटी टीच प्लीज, पता नहीं डिफरेंशिएबिलिटी को पढ़ाने के लिए बोल रहा है कि मुझे डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ाने के लिए बोल रहा है। भाई साहब मामला एकदम गड़बड़ है, आ जाओ। Very good. <clears throat> सर ये कैसा फंक्शन है, साइन ऑफ मॉड एक्स। हाँ इसमें थोड़ा गोची है, ध्यान रखना बाबा। Y बराबर साइन ऑफ मॉड एक्स। कितने लोगों को आज ही की क्लास में बताई हुई ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन याद है? सर आपने बताया, <clears throat> ध्यान सुनना, साइन एक्स का ग्राफ बेटा वैसे तो ऐसा होता है, वैसे तो ऐसा होता है, ये साइन एक्स का ग्राफ है, बट अगर आपको साइन ऑफ मॉड एक्स का ग्राफ ड्रॉ करना है, एक्स की जगह मॉड एक्स रखा है, तो remove left hand side, take mirror image of left hand side in y axis, sorry take mirror image of right hand side in y axis. ठीक है, तो भाई साहब ये है हमारे पास। अब मुझे एक बात बताओ, ये x बराबर जीरो पर, ये x बराबर जीरो पर क्या आपको कॉर्नर बनता हुआ दिखाई दे रहा है? बिल्कुल सही, क्योंकि ये वाला जो ग्राफ है this is minus sine x का ग्राफ है, और ये वाला जो ग्राफ है ये साइन एक्स का ग्राफ है। तो x बराबर जीरो पर कॉर्नर बन रहा है, तो मैं यहां पर बोल सकता हूं ये जो आपने भाई साहब फंक्शन दिया है ना, दिस इज नॉन डिफरेंशिएबल, बहुत सही, और ये भी नॉन डिफरेंशिएबल, और दो नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन का डिफरेंस, दो नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन का डिफरेंस, दो, समझ गया, दो नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन का difference we need to check. हमें क्या करना पड़ेगा? चेक करना पड़ेगा। हमें क्या करना पड़ेगा? चेक, चेक। ठीक है, आ जाओ, कैसे चेक करेंगे ध्यान सुनना। <clears throat> सर जहां पर भी मॉड आ जाए पहले आप फंक्शन तो बनाओ, डिफरेंशिएशन तो तब करोगे ना जब आप समझ पा रहे हो, डेरिवेटिव आप तभी निकालते हो जब मॉड वॉड हट जाए, मतलब मॉड को हटाइए जी और डिफाइन कर लो। तो मैंने क्या किया, एफ एक्स, अगर मैं, मुझे x बराबर जीरो पर बात करनी है तो x से जीरो से थोड़े से बड़े के लिए सोच लेते हैं। जीरो से बड़े के लिए मॉड जो है वो एज इट इज ओपन हो जाएगा, और जीरो से छोटे के लिए जहां जहां पर मॉड एक्स है वहां पर आएगा माइनस एक्स, माइनस साइन बाहर निकल जाएगा, this is minus sine x plus x, this is for x less than zero. क्या मेरी बात समझ गए सर? यहां से हम चलते हैं डेरिवेटिव फंक्शन पर, बिल्कुल सही। कौन लगाए R H D L H D का फॉर्मूला? साइन एक्स का डेरिवेटिव होता है कॉस एक्स, एक्स का डेरिवेटिव होता है जी वन, और सर इसका डेरिवेटिव होता है माइनस कॉस एक्स, ये plus one. This is for x greater than zero and this is for x less than zero. यहां से आप मुझे बताइए एफ डैश जीरो प्लस कितना हो जाएगा? जीरो से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू रखोगे तो ये बनेगा one, one minus one zero, और एफ डैश जीरो माइनस कितना हो जाएगा सर? ये भी वन, वन माइनस वन जीरो। कैसो आ रहा है, दोनों बराबर एंड फाइनाइट, इसको बोलोगे सर दिस इज डिफरेंशिएबल। दो नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन का डिफरेंस इज डिफरेंशिएबल। ये कौन है भाई साहब? पढ़ने वाले लोग बिल्कुल कमेंट नहीं कर रहे हैं, क्या है यार ये? <laughs> डिफरेंशिएबल जवाब लिखो ना भाई, कहां चले गए? अलग लोग हो, अलग।
हाँ ना। अब एक मजेदार एग्जांपल देखो, समझ में आया, झंझनाहट वाला एग्जांपल, ध्यान सुनना, होगी झंझनाहट। मैंने कहा <clears throat> ध्यान सुन, ये फंक्शन है, इसने भैया डेरिवेटिव फंक्शन बना लिया, x प्लस वन का derivative one for x less than two और x माइनस वन का derivative that is also one for x greater than two. अब अगर मैं आपसे पूछूं तो कहां पर हमें डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी चाहिए? सेम यहां पर भी वही है, सस्पिशियस पॉइंट वही है जहां पर डेफिनेशन चेंज हो रही है, और तो कुछ है ही नहीं। तो एट x इक्वल्स टू टू अगर मैं आपसे एफ डैश टू प्लस पूछता हूं और एफ डैश टू माइनस पूछता हूं तो दोनों ही वन वन आ रहे हैं। इसको देखकर आप क्या बोलोगे? सर इसको देखकर हम बोलेंगे डिफरेंशिएबल, ऑब्वियसली दोनों बराबर आ गए। इसको देखकर हम क्या बोलेंगे? डिफरेंशिएबल, और ये गलत जवाब है, है ना? क्यों गलत जवाब इसलिए है बेटा जी क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि कोई बता पाएगा डिफरेंशिएबल इसको बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? ये डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है, ये जो आपको फंक्शन दिया गया ना ये डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है, समझ गए? तो सर आपने यहां क्यों नहीं चेक किया? भैया चेक करना चाहिए था, डिफरेंशिएट करने से पहले ये देख लिया करो ये कॉन्टिन्यूअस है कि नहीं। बिल्कुल सर, जीरो प्लस पर वैल्यू जीरो, जीरो माइनस पर भी वैल्यू जीरो। जितने बार भी आपने डेरिवेटिव फंक्शन बनाया है कहीं पर भी सर जीरो प्लस पर वैल्यू जीरो, जीरो माइनस पर जीरो, ये कॉन्टिन्यूअस फंक्शन है, डेरिवेटिव फंक्शन बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जहां जहां पे आपने डेरिवेटिव फंक्शन बनाकर आगे बढ़े हो, जहां जहां पर आप डेरिवेटिव फंक्शन बनाकर आगे बढ़े हो वहां पर आपको, जैसे ये वाला है तो आपको पहले कॉन्टिन्यूअस बनाना पड़ेगा, ये कॉन्टिन्यूअस की कंडीशन है। तो आपने अगर बिना कॉन्टिन्यूटी देखी डिफरेंशिएशन पेल दिया तो ऐसे फंस जाओगे, समझ गए? तो भैया ये नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन है, ठीक है। मैं ग्राफ बना के दिखा देता हूं आपको, ग्राफ से क्लियर हो जाएगा। x बराबर टू, टू या टू से छोटे के लिए लाइन चल रही है x प्लस वन, स्लोप है पॉजिटिव वन, टू पर वैल्यू आएगी थ्री और ये, और टू या टू से बड़े के लिए लाइन चल रही है x माइनस वन, टू पर वैल्यू आएगी वन और स्लोप ये। ये दोनों लाइंस आपस में पैरेलल है, कोई दिक्कत नहीं है, बट ये ग्राफ जो है ये डिसकंटिन्यूअस है, ठीक है। टू पर जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है थ्री और दूसरे साइड से टू पर जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है वन, ठीक है जी। तो ये डिसकंटिन्यूअस है, तो इसलिए आप इसको क्या बोलोगे, इसका एक्चुअल आंसर जो है that is non differentiable is the correct answer, और reason of non differentiability is discontinuity. कितने लोगों को बात समझ में आ गई?
शाबाश। तो ये सब चेक पॉइंट एक हल्का सा एग्जांपल दिया है ताकि आप इसको याद रखें। खतरनाक रिजल्ट जो कि आईआईटी एडवांस में बहुत बार यूज होता है, ठीक है, ठीक है, jee advanced में यही रिजल्ट बहुत बार यूज होता है, jee advanced में यूजफुल। अब jee advanced में यूजफुल सुन के कुछ लोगों को सोचा कि अभी तो सर jee mains देंगे तो अभी jee advanced की बातें काहे कर रहे हो। तो मैंने कहा भैया देखो तुम्हारी मर्जी है, मैं तो ऐसा पढ़ा के जाना चाह रहा हूं कि जिससे तुम कभी भी अटको ना। और वैसे भी गणित में तो भैया तुम जानते ही हो, jee advanced के पुराने जो सवाल है सिंगल करेक्ट वाले वही पूछे जाते हैं, <laughs> रिपीट कर रहे हैं, समझ में आया? तो हम इसको तो एकदम डिटेल में पढ़ेंगे, बेसिक से लेके एसिडी तक, समझ गए मेरी बात? <clears throat> अब मेरी बात ध्यान सुनना, ये रिजल्ट कब काम आता है? सबसे पहले ही लिख के बताया मैंने, for multiplication of two functions, जब दो फंक्शंस मल्टीप्लीकेशन में हो, ठीक है, हाँ है ना, मैंने एकदम सरल भाषा में लिख के लाया हूं, मैं और भी अच्छे से बता दूंगा, ध्यान सुनना। एक function f x differentiable है with value at x equals to a equals to zero, और दूसरा function कॉन्टिन्यूअस है। मतलब आपको एक function बना के दिया गया, एक function बना के दिया गया जो दो अलग अलग फंक्शंस का मल्टीप्लीकेशन है, और हमें इसकी Differentiability चेक करनी है। जो मल्टीप्लीकेशन करने के बाद में जो function बना उसकी हमें Differentiability चेक करनी है, जिसमें से हमें गिवन क्या क्या है। अगर ये function differentiable, differentiable with f of a बराबर जीरो, मतलब एक function जो है वो तो डिफरेंशिएबल भी है और उसकी वैल्यू ए पर जीरो है। दो कंडीशन होगी, ध्यान रखना, एक तो डिफरेंशिएबल होना और ए पर जीरो होना, ठीक है, हाँ है ना, एक जीरो होना, ठीक है। दूसरे वाला जो है g x, this is only continuous, मतलब इस पे कॉन्टिन्यूअस की कंडीशन है। तो अगर ऐसा होता है, अगर ऐसा होता है तो आप बोलोगे कि ये जो function है ना, आप बोलोगे कि ये जो function है, आप बोलोगे कि ये जो function है, ये और ये, सर ये जो function है इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो differentiable at x equals to a आएगा। समझ गए? ये पूरा रिजल्ट यही लिखा हुआ है। ईमानदारी से बताओ कितने लोगों को बात समझ में आई? फिर से एक बार फटाफट रिपीट करूं तो क्या बोला मैंने, एक function डिफरेंशिएबल होना चाहिए, उसकी वैल्यू ए पर जीरो होनी चाहिए, जिस पॉइंट पे आप बात कर रहे हो उस पर वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो, और वो डिफरेंशिएबल भी होना चाहिए। दूसरा जो function है वो सिर्फ कॉन्टिन्यूअस चलेगा, दोनों का प्रोडक्ट डिफरेंशिएबल आता है। फिर इस रिजल्ट को याद रखिए। कितने लोगों को बात समझ में आ गई?
हाँ ना? कितने लोगों को यह बात समझ में आई जो मैंने अभी बोली? दो फंक्शंस का मल्टीप्लिकेशन जिसमें से एक differentiable with f of a बराबर जीरो, जिस पॉइंट पे बात हो रही है उस पॉइंट पे वैल्यू जीरो है, दूसरे वाला सिर्फ कॉन्टिन्यूअस चलेगा, दोनों का प्रोडक्ट डिफरेंशिएबल। सीधा सीधा अगर मैं इस पे एग्जांपल की बात करूं, <clears throat> जैसे ये वाले हैं, ठीक है। अब ऐसे सवालों में आपको ये वाला जो रूल्स आपको सिखाए जा रहे हैं, अलजेब्रा जो सिखाई जा रही है, ये आपके ऐसा नहीं है। मान लो मैं आपको सवाल में आएगी भैया पांच points पे आप Differentiability चेक करो, तो आप पांच पॉइंट पे एलएचडी आरएचडी निकाल निकाल के सर सवाल को बीस मिनट का बना दिया। नहीं, बहुत सारे points वहां पर सीधे ही रिजेक्ट हो जाते हैं या सीधे पे ही हमें वैल्यू दिखती है अगर हमें ये रूल्स याद हो तो। ध्यान सुनना, पहला जो हमारा फंक्शन है वो है sir L N x into mod of x minus one, और चर्चा हो रही है at x equal to one. मेरी बात ध्यान सुनना। अब मैंने देखा कि ये जो एल एन एक्स होता है, this is differentiable at x equal to one, ये x बराबर वन पे डिफरेंशिएबल होता है, एंड एल एन वन की वैल्यू जो है वो होती है जीरो। ठीक है, एक बात तो ये। और mod of x minus one ये होता है बेटा continuous at x equal to one, है ना, continuous at x equal to one. कितने लोगों को बात समझ में आई? Mod of x minus one का ग्राफ पता है ना? हाँ ऐसा। और एल एन एक्स का ग्राफ पता है ना? हाँ सर। एक्स बराबर वन पे बिल्कुल एकदम स्मूथ कर्व आता है, कोई नॉन Differentiability का कारण ही नहीं है, और वन पर वैल्यू जीरो भी होती है। ठीक है, तो अब मुझे बताओ इन दोनों फंक्शंस का multiplication according to the previous result क्या कहलाएगा? Sir this is differentiable at x equals to one, differentiable at x equals to one, no need to calculate. Proof भी आसान है, दिया जा सकता है, बट प्रूफ के लिए आप समझो। <clears throat> आगे चल के मैं आपको फंक्शनल इक्वेशन सॉल्व करनी सिखाऊंगा, तो वहां पे जो बताऊंगा उससे आप प्रूफ भी कर सकते हो, बट आपको ये रिजल्ट याद रहना चाहिए। Is this clear? कहां लगाया मैंने? ना एलएचडी लगाया, ना आरएचडी लगाया, ना इसका डेरिवेटिव फंक्शन फाइंड किया, सीधा ही पता है ना, हमें टाइम बचाना है। ठीक है, अगले वाला भयंकर दिखने वाला सवाल, ध्यान सुनना। साइन ऑफ पाई एक्स और दूसरे वाला है mod of x minus one, mod of x minus two and mod of x minus three. ठीक है, मेरी बात ध्यान सुनना। पॉइंट चर्चा कर रहा है वन टू थ्री पर, क्या हमें वन टू थ्री पर वैल्यू निकालनी चाहिए एलएचडी आरएचडी की? नहीं सर, ध्यान सुनिएगा please. This is differentiable, in fact this is always differentiable. Sine x का ग्राफ कैसा होता है? Always differentiable. एंड इसकी जो वैल्यू है, ठीक है, and value at x equals to one, one, two and three is zero. Value at x equals to one, two and three is zero. X बराबर वन टू थ्री पर वैल्यू कितनी आ रही है? जीरो। देख लो आराम से, वन रखो, टू रखो, थ्री रखो, जीरो आ रही है वैल्यू।
ठीक है, अब यहां देख, मतलब ये डिफरेंशिएबल भी हो गया और इसकी वैल्यू जीरो पर भी आ रही है। वन रखेगा साइन पाई जीरो, टू रखेगा साइन टू पाई जीरो। अब यहां सर ये लिखा हुआ है क्यूबिक, क्यूबिक मतलब पॉलिनोमियल और उसका mod, sir this is always continuous. तो जिन points पे चर्चा कर रहे हो उस पे ये डिफरेंशिएबल और साथ में वैल्यू जीरो लेके बैठा है और ये कॉन्टिन्यूअस है। पूरे को हम क्या बोल सकते हैं सीधा सीधा, sir this is differentiable at x equal to one two three. ना ही मैंने एनएसडी निकाला, ना ही मैंने आरएसडी निकाला, ना ही मैंने डेरिवेटिव फंक्शन निकाला, सीधा नियम से प्रयोग कर दिया है। कितने लोग बात समझ गए हैं एकदम अच्छे से, कितने लोग बात को अच्छे से समझ गए हैं। <clears throat> नाउ खतरनाक रिजल्ट नंबर टू, डिफरेंशिएबिलिटी में आपको दो ही रिजल्ट बताए जा रहे हैं अलॉन्ग विद एल्जेब्रा। एल्जेब्रा वाली बात आपको याद होगी होगी क्योंकि एल्जेब्रा वाले सारे points वही हैं जो Continuity में बताए गए, ठीक है। अब उसके बाद में दो खतरनाक रिजल्ट, वन इज दिस जिसका इस्तेमाल करेंगे अभी एडवांस के सवाल करेंगे तो, एक ये वाली बात और एक ये वाली बात। जब किसी फंक्शन के आपको रिपीटेड रूट्स मिले, जब किसी फंक्शन के आपको रिपीटेड रूट्स मिले, तो अगर x बराबर a रिपीटेड रूट है तो पक्का वो फंक्शन उस पर डिफरेंशिएबल होगा। सर रिपीटेड रूट का मतलब क्या है बताता हूं। <clears throat> जैसे पहले जैसे odd times, odd times repeated root, मतलब एक ही रूट रिपीट होना चाहिए बट वो ऑड टाइम्स होना चाहिए। और ये है इवन टाइम्स रिपीटेड रूट। पहले तो आप इसके ग्राफ देखने की कोशिश करो, ठीक है। अब चाहे ग्राफ मतलब इवन टाइम रिपीट हो चाहे ऑड टाइम रिपीट हो, रिपीट होना चाहिए। पावर वन नहीं काउंट हो रही है, ध्यान रखना। ऑड का मतलब है थ्री टाइम्स, फाइव टाइम्स ऐसे, हाँ three times, five times, seven times. और इवन का मतलब है sir two times, four times, six times. Sir आपने यहां पे वन क्यों नहीं लिया? एक रूट की पावर वन हो तो वो रिपीट कहां हुआ हो, तो पावर वन में ही है, हाँ ना? क्या मेरी बात समझ गए? अब जैसे <clears throat> मैं आपको एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूं। एफ एक्स है मान लो x माइनस वन, सुनना जरा ध्यान से, ये एक ही बार हो रहा है। अब अगर मैं इसको रिपीट करवा दूं, x माइनस वन का क्यूब, x माइनस वन का फाइव, इसको बोलते हैं एक बार रिपीटेड रूट। ये हमारे, फिर इसको रिपीट क्यों बोल रहे हो सर, ये तो एक ही रूट हुआ ना। रिपीट मतलब जैसे ये वाला है, ये एक क्यूबिक फंक्शन है, इसके तीनों रूट्स वन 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 है, इसके तीनों रूट्स कौन है, वन वन वन, तो इसको हटा दिया पिक्चर से। अब मैं अगर आपको इसको ग्राफ बताऊं, इसका ग्राफ ध्यान सुनना, सिर्फ एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में ग्राफ बताऊंगा। इसका ग्राफ बनता है ऐसा, ये एक्स एक्सिस को क्रॉस करते हुए टच करते हुए निकलता है, ध्यान रखना। मतलब जहां पर एक्स बराबर वन होगा ना, ये ऐसे आएगा, एक्स एक्सिस को टच करेगा, फिर इधर क्रॉस कर जाएगा। X equals to one is the three times repeated root. Five में भी सेम शेप बनती है, शेप सेम बनती है, ध्यान रखना। पांच बार अगर रिपीटेड रूट है तो ऑड के केस में क्या होता है, एक्स एक्सिस को ग्राफ क्रॉस करता है ऐसा, ठीक है। ये तो दोनों ही केसेस में शेप आपको सेम लगेगी लगभग, बट ग्राफ ऐसा बनेगा, ठीक है। और जब ग्राफ ऐसा बनता है तो बेटा ये डिफरेंशिएबल है, समझ में आया? वन के राइट में आप डिफरेंशिएशन कैलकुलेट करके देखो और वन के लेफ्ट में आप डेरिवेटिव कैलकुलेट करके देखो, दोनों ही जगह डिफरेंशिएबल कहलाएगा ये, समझ में आया? तो रिपीटेड रूट हो चाहे ऑड टाइम्स चाहे इवन टाइम्स। सर अब इवन टाइम्स का क्या मतलब है? कुछ नहीं, ये ले x माइनस वन का स्क्वायर और यहां पर हो जाएगा x माइनस वन की पावर फोर। अब अगर मैं यहां पर ग्राफ की बात करता हूं, ध्यान सुनना, अगर मैं यहां पर ग्राफ की बात करता हूं तो इसमें क्या है, फंक्शन x बराबर वन पर ऐसे आएगा, टच करेगा, बट वापस इधर ऊपर ही निकल जाएगा, और इसमें भी सेम, फिर ऊपर निकल जाएगा। तो जब ऑड टाइम्स होता है तब वो ग्राफ को क्रॉस करता है, एक्स एक्सिस को क्रॉस करता है, और जब वो इवन टाइम्स होता है तो भैया वो टच करके निकलता है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? इवन टाइम्स होता है तो वो टच करके निकलता है। क्या मेरी बात समझ गए? हाँ ना? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? बोला है ना? हाँ, ये पैराबोला टाइप्स बनेगा, बट ये पैराबोला नहीं है। आपको देखने में दोनों की शेप सेम लग रही है, कुछ लोग बोलेंगे सर सेम ही ग्राफ बना दिया, नहीं जी, ग्राफ में थोड़ा फर्क पड़ता है, बट आप लगभग शेप जो है वो सेम बोल सकते हो। क्या मेरी बात समझ में आई? तो आपको कहीं पर रिपीटेड रूट दिखे, उस पर फंक्शन क्या कहलाएगा बेटा? डिफरेंशिएबल। उस पर फंक्शन क्या कहलाएगा? डिफरेंशिएबल। <clears throat> क्या मेरी बात समझ गए? टेंजेंट डिफाइंड है बेटा, ये जो एक्स एक्सिस है ये टेंजेंट ही है इस केस में, ठीक है। ये जो है एक्स एक्सिस ये टेंजेंट ही है इस केस में, ठीक है। अब जैसे मैंने ये वाला सवाल दिया आपको और मैंने बोला कि x बिलोंग्स टू r के लिए इस पूरे फंक्शन की डिफरेंशिएबिलिटी कमेंट करो, इस पूरे फंक्शन की डिफरेंशिएबिलिटी कमेंट करो। मेरी बात ध्यान सुनना, यहां पर मुझे अलग अलग फंक्शंस दिखाई दे रहे हैं। अभी ये सवाल आपको आसान लग रहा है बिकॉज आपके पास प्रॉपर एक्सप्लेनेशन है और <laughs> एक जबरदस्त मास्टर सामने खड़ा है। बट सर पेपर में अगर कोई ऐसा भारी भरकम आ जाए तो हम तो छोड़ के भाग आएंगे, बोले सर इसका कौन एलएसडी आरएसडी कैलकुलेट करेगा। तो आप अपने दिमाग से वो फॉर्मूले पैरेलल में रखो, बट उसके पैरेलल में आपको और भी बहुत सारी चीजें बताई जा रही है जिनके साथ सवाल पे अटैक किया जा सकता है। ऐसा नहीं है कि डिफरेंशिएबिलिटी का सवाल आया तो आप एलएसडी आरएसडी कैलकुलेट करने लगे। देख ध्यान से, ये एफएक्स बोल देते हैं, इसको एचएक्स बोल देते हैं, और <clears throat> इसको सर इसको टी एक्स बोल दो। Mod of x minus five का ग्राफ सर सबको पता है, mod of x minus five का जो ग्राफ है वो सबको पता है। मैंने कहा बहुत बढ़िया, असली मजा सबके साथ ही आता है। This is non differentiable N D, non differentiable at x equals to five only. ठीक है, x बराबर पांच पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है, x बराबर पांच पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है। क्या मेरी बात समझ गए? बस ओनली पांच पर ये नॉन डिफरेंशिएबल, बाकी सब जगह डिफरेंशिएबल। इसकी कहानी खत्म। मैंने बोला एक बार ध्यान से देख, जो हमारा एच एक्स है उसमें क्या किया उसने, <clears throat> H x का ग्राफ की अगर मैं बात करूं तो x माइनस सेवन मतलब सेवन वाला जो रिपीट है उसको इवन टाइम्स रिपीट कर रहा है। ठीक है, मतलब कितने लोग एग्री करते हैं कि जो एच एक्स का ग्राफ है वो ऐसा होगा, ये टच करेगा इसको। तो सर आप इस पे चाहे मॉड लगाओ या ना लगाओ, सर इस पे चाहे आप मॉड लगाओ या ना लगाओ, ये हमेशा ही पॉजिटिव है। मतलब यू कैन ऑल्सो से कि mod of x minus seven की power four is as same as x minus seven की पावर फोर। कितने लोग एग्री करते हैं? हाँ है ना। तो ये जो फंक्शन है ये आप कैसा बोलोगे सर? ये जो फंक्शन है दिस इज डिफरेंशिएबल ऑलवेज। इसका एनालिसिस खत्म। यहां आ जा, ये ध्यान सुनना, ये मजेदार है। यहां आ जा, जी एक्स की अगर मैं बात करूं तो पहले मैंने क्या किया, x बराबर थ्री वाला जो पार्ट है, मैं मॉड बाद में लगाऊंगा, ध्यान रखना, x बराबर थ्री वाले पार्ट को सेवन टाइम्स रिपीट करवा रहा है, odd number of times repeat करवा रहा है, तो सर ये ग्राफ ऐसे आएगा, ऐसे निकल जाएगा। ठीक है, हाँ है ना। बट अगर आप मॉड्यूलस की बात करते हो तो ये जो आपने ग्रीन वाला ग्राफ बनाया, this is the graph of nothing but x minus three की पावर सेवन, हाँ है ना। सुनते जाना आराम आराम से, x माइनस ऑफ थ्री की पावर सेवन, है ना। अब अगर मैं इसमें मॉड्यूलस की बात करूं तो आप बोलोगे सर जो मॉड्यूलस होगा उसका ग्राफ ऐसा बनेगा, जो पार्ट नीचे है उसको भी ऊपर ले आओ। मैंने कहा ठीक है। ये जो ग्राफ है दिस इज x माइनस थ्री की पावर सेवन का मॉड, ठीक है, और यही हमारा जी एक्स है। हमें इसके बारे में चर्चा करनी है। मुझे सिर्फ ये जानना है कि ये डिफरेंशिएबल है कि नहीं, ठीक है, ये डिफरेंशिएबल है कि नहीं है।
है ना। देखते ही पता चलना चाहिए कि सर डिफरेंशिएबल है, वरना अगर आपको इसको अलग से जज करना है तो आप ऐसा भी बोल सकते हो x माइनस थ्री की पावर सेवन का मॉड, तो ये हो जाएगा सर x माइनस थ्री की पावर सेवन, अगर आप x की वैल्यू थ्री या थ्री से बड़ी लो और x की वैल्यू थ्री से छोटी लो तो एक नेगेटिव साइन आ जाएगा, है ना। अब इसका डेरिवेटिव फंक्शन निकालेगा तो ये हो जाएगा seven into x minus three की पावर सिक्स, और यहाँ पर आ जाएगा कितना, दूसरे वाले का derivative seven into x minus three की पावर सिक्स और बाहर एक नेगेटिव साइन। अब हमें x equals greater than equals to three और x लेस देन थ्री के लिए चेक करना है, है ना, और ये हमारा डेरिवेटिव फंक्शन है। तो थ्री रखोगे तो भी ये जीरो होगा और थ्री रखोगे तो भी ये जीरो होगा। अब आप देख पा रहे हो कि ये अभी दोनों फिर से जीरो क्यों हो गए, क्योंकि ये जो पावर रिपीट हो रही थी ना, आप इसमें से एक एक और ले जाओगे, अगर आगे डिफ्रेंशिएट करके एक एक पावर कम भी कर दोगे तो फिर भी अभी भी ये जीरो है, अभी भी ये क्या है, जीरो है। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? अभी भी ये जीरो हो रहा है। तो आप चाहो तो ऐसे सोच लो, वरना मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूं, जिस केस में जिस केस में रिपीट हो रहे होते हैं रूट्स, जिस केस में odd number of roots repeat हो रहे होते हैं, बिकॉज इवन वाले में तो ग्राफ वैसे ही ऊपर होगा, जब ऑड वाले में ग्राफ रिपीट करता है तो ये इस पर भी क्या होता है, डिफरेंशिएबल होता है। ठीक है, हाँ है ना। अब ये मत बोल देना कि सर एल एन एक्स आपने बनाया था, फिर एल एन मॉड एक्स का आपने ग्राफ बनाया, वो तो ऐसा बनाया था, एल एन मॉड एक्स का ग्राफ ऐसा बनाया तो ये तो सर पूरे पे मॉड लगाया तो नॉन डिफरेंशिएबल हो गया था। यहां पर ये वैल्यू जो रूट था ना, ये रिपीट नहीं हो रहा था बेटा। अगर ये रिपीट हो रहा होता तो इसके मॉड पर भी डिफरेंशिएबल आता। क्या मेरी बात समझ गए? एक बार सही सी बताओ जिस जिसको बात समझ में आई। वाई एस लिख के भेजे एकदम जबरदस्त तरीके से। Always differentiable, always differentiable, x बराबर पांच पर नॉन डिफरेंशिएबल। पूरे के बारे में क्या कमेंट करोगे जल्दी से बता दो। Non differentiable only at x equals to five, केवल x बराबर पांच पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है, बाकी सब जगह डिफरेंशिएबल है। x बराबर पांच पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है, बाकी सब जगह ये क्या है, डिफरेंशिएबल है। क्या आपको बात समझ में आई? ये है इसका एनालिसिस, देख पा रहे हो, हमने कहीं पर एलएचडी आरएचडी डेरिवेटिव फंक्शन की बात नहीं की, ठीक है, हाँ है ना, यस और no? Only non differentiable, rest everywhere it is differentiable. क्योंकि सर ये डिफरेंशिएबल हो गया हमेशा, इसमें नॉन डिफरेंशिएबल फंक्शन पांच पर जोड़ा है तो पांच पर ये पूरा नॉन डिफरेंशिएबल होगा। Differentiable plus non differentiable is non differentiable. JEE mains 2018 में एक सवाल पूछा गया। अब जिस बच्चे को पता था, ध्यान सुनना, जिस बच्चे को ये खतरनाक रिजल्ट पता था वो तो तुरंत बोल के आगे निकल लिया, तुरंत स्पीड में, वरना दूसरा जो होगा वो सस्पिशियस पॉइंट काउंट करेगा। ध्यान सुनना, सस्पिशियस पॉइंट, अच्छा वैसे सस्पिशियस पॉइंट जो है वो ऑप्शन से ही पता चल रहा है। कैसे? जीरो पाए और जीरो पाए बस, वरना देख लो। हम्म वो बोल रहा है <clears throat> कहां कहां पे चेक करें, तो सर ये कहां पर जीरो हो रहा है? पाए पर। ये कहां पर जीरो होगा? <clears throat> तो x बराबर पाए हो गया एक। और सर ये पूरा कहां जीरो होगा? E की power mod x minus one, mod के अंदर लिखी हुई चीज कहां जीरो हो रही है सर? जीरो पर। और इसके लिए इसके लिए भी सर मॉड के अंदर लिखी हुई चीज कहां जीरो हो रही है? तो जीरो और पाई हमारे सस्पिशियस पॉइंट है। अब जिसको ये बात पता थी वो तो सस्पिशियस पॉइंट कैलकुलेट करने के बाद में इसके आगे आरएचडी और एलएचडी कैलकुलेट करेगा, चाहे डेरिवेटिव से कैलकुलेट करे चाहे फॉर्मूले से कैलकुलेट करे, बट वो कैलकुलेट करेगा। अब देखिएगा हमें जो खतरनाक रिजल्ट पता है, direct from result two, direct from result two, जो आपको फंक्शन दिखाई दे रहा है, ध्यान सुनना, x माइनस पाई ई की पावर मॉड x माइनस वन और साइन ऑफ मॉड x। अगर मैं यहां पर रिपीटेड रूट्स निकालने की बात करूं, ठीक है, जैसे मान लो <clears throat> पॉलिनोमियल के केस में बच्चों को अच्छे समझ में आ जाता है, जैसे एक x माइनस वन है और एक यहां पे लिखा हुआ है x square minus five x plus six और एक लिखा हुआ है x माइनस टू। मैंने बोला रिपीटेड रूट कितने हैं, तो बोले सर इसका जो रूट है वो टू और थ्री है और इसका रूट है वन और इसका रूट है टू। तो सर ये टोटल नेट टू एक रिपीटेड रूट हो गया, यहां पर x माइनस टू एक रिपीटेड रूट हो गया, क्योंकि उस पर यह फैक्टर भी जीरो हो रहा है और ये फैक्टर भी जीरो हो रहा है। x बराबर टू एक क्या हो गया, रिपीटेड रूट हो गया, बिकॉज उस पर ये फैक्टर और ये फैक्टर दोनों जीरो हो रहे हैं। तो आपको एक रिपीटेड रूट दिखाई दिया टू, है ना। पॉलिनोमियल के केस में आप सारे फैक्टर्स एक साथ लाकर पावर में भी देख सकते हो। अब मेरी बात ध्यान सुनना, यहां पर इसका जो रूट है, इसके अगर मैं रूट की बात करूं तो जीरो भी है और पाई भी है, है ना। इसका रूट अगर आप x की जगह जीरो रखोगे तब भी ये पूरा जीरो हो जाएगा, इतना फैक्टर, और पाई रखोगे तब भी ये जीरो हो जाएगा। मैंने बोला इस पूरे का रूट e की power mod x minus one, इस पूरे का रूट जो है इसका रूट है जीरो सिर्फ, ठीक है, और इसका रूट है पाई। समझना जरा क्या जोरदार सवाल बनाया है ना। इस फैक्टर का एक रूट पाई, इसका एक रूट जीरो, इसका रूट जीरो और पाई। अब मुझे एक बात बताओ, कितने लोगों को यह बात दिखाई दी कि इसका यहां पर भी जीरो एक रूट, यहां पर भी जीरो एक रूट, x बराबर zero is two times repeated root, two times repeated root.
हाँ ना सर, पाई इसका भी एक रूट, इसका भी एक रूट, तो x बराबर pi is also two times repeated root. Sir अगर मान लो हमें दो ही पॉइंट है जहां पर चेक करना है, ऑप्शन से भी पता चल रहा है, सस्पिशियस पॉइंट से भी पता चल रहा है, दो ही पॉइंट है जहां पर हमें चेक करना था और वो दोनों रिपीटेड रूट निकल आए, वो दोनों ही रिपीटेड रूट निकल आए, तो मुझे ये बताओ कि क्या ये फंक्शन कभी नॉन डिफरेंशिएबल होगा क्या? No sir, always differentiable, this is always differentiable. कितने लोगों को बात समझ में आती है? क्योंकि यही दो पॉइंट्स थे जिन पे चेक करना था और ये दोनों रिपीटेड रूट निकल आए, और ये रिजल्ट बोलता है कि भैया जो रिपीटेड रूट होता है उस पर फंक्शन डिफरेंशिएबल होता है, जो रिपीटेड रूट होता है उस पर फंक्शन डिफरेंशिएबल होता है। अरे बोलो कुछ यार, ये कौन है भाई साहब? <laughs> एक लिख रहा है सर, मतलब वो मेरे को चिढ़ाने के लिए, <laughs> सर डैश खा लो, मतलब समझ गए होंगे तुम, वही बेटा नहीं खाने की मेरे को जरूरत, तेरी शक्ल देख ली उसी से ही <laughs> अच्छी हो गया। ठीक है, सही है। कितने लोगों को बात समझ में आई? सीसी बताना यार, कितने लोगों को बात समझ में आई? रिपीटेड रूट सर हमने चेक ही नहीं किया, ऑलवेज डिफरेंशिएबल। वो पूछ रहा है कौन से पॉइंट होंगे जहां पर ये नॉन डिफरेंशिएबल होगा, तो सर एक भी पॉइंट नहीं है जहां पर ये नॉन डिफरेंशिएबल होगा, इसलिए ये क्या बनेगा? एम्प्टी सेट बनेगा। ठीक है, <coughs> चलेंगे jee advanced 2016 की ओर चलेंगे आप। मैक्सिमम नंबर ऑफ एडवांस में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसमें ये points के बारे में चर्चा करता है, ध्यान से ना देखो। आर से आर डिफाइंड एक फंक्शन है, ये रहा, ठीक है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेने की। X बराबर जीरो पर डिफरेंशिएबल बता रहा है, अगर जीरो हो और बी वन हो तो ठीक है, ए जीरो और बी वन हो, पहले तो एक काम करो ए जीरो बी वन रख दे। सर जैसे ही आप ए जीरो बी वन रखोगे इस ऑप्शन को चेक करने के करस्पॉन्डिंग मल्टीपल करेक्ट है, ध्यान रखना। तो ए को जीरो रखा, ये फैक्टर तो गायब ही हो गया। सर बी को वन रखा है तो यहां पे आ जाएगा mod of x into sine of mod of x cube plus x का मॉड, है ना, ठीक है। अब हमें बात कहां करनी है, ध्यान सुनना, x बराबर जीरो पर, x बराबर जीरो पर, बहुत बढ़िया। अच्छा ये x cube plus x का जो मॉड है उसको आप x into x square plus one देख सकते हैं। अरे यही तो होता है, x cube plus x क्या होता है, x into x square plus one. Sir इस पे मॉड लगा, इस पे भी लगेगा, इस पे भी लगेगा, मॉड डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है मल्टीप्लीकेशन में, ये ऑलवेज पॉजिटिव, तो आप इसको mod of x into x square plus one लिख सकते हैं। तो मतलब आप इसके अंदर जो साइन के अंदर लिखा हुआ है ना उसको आप ऐसा लिख सकते हैं, this is mod of x into x square plus one, ठीक है, ये रहा एफ एक्स। बोलो बोलो बोलो, अब मेरी बात ध्यान सुनना, पहले हम इसके लिए Differentiability चेक कर रहे हैं। सर अब थोड़ा समस्या वाली बात है। मैंने पूछा कैसे? बोले ना तो हमें इसके Differentiability के बारे में पता, जीरो पर इसकी वैल्यू जीरो पर जीरो होती है, इसकी वैल्यू जीरो पर जीरो होती है, बट इसकी Differentiability हमें नहीं पता जीरो पर। मैंने कहा फिर इसकी अलग से Differentiability चेक कर लेगा इसकी। मतलब मैंने क्या किया, इस फंक्शन को अलग से उठा लाया, ध्यान सुनना, sine of mod x into x square plus one. Sir x positive के लिए ये हो जाएगा साइन ऑफ मॉड हट जाएगा एक्स पॉजिटिव के लिए, तो ये लिखा हुआ है वापस x into x square plus one, जिसको आप एक्स क्यूब प्लस एक्स लिख सकते हो, और नेगेटिव के लिए ये माइनस साइन बाहर आ जाएगा, है ना। अगर ये डेरिवेटिव है, मतलब ये फंक्शन है, तो इसका डेरिवेटिव फंक्शन निकालते हैं एफ डैश, ठीक है। अगर मान लो ये हमारे पास एफ एक्स की जगह मैं इसको बोल देता हूं एच एक्स, मैंने इसका एच डैश निकाला, ये वाली वैल्यू जीरो या जीरो से बड़े के लिए जब भी मॉड आएगा डिफाइन करके ही आप डिफरेंशिएट कर सकते हो। साइन ऑफ समथिंग का डेरिवेटिव होता है बेटा कॉस ऑफ समथिंग, सुनते जाना, और अंदर वाले समथिंग का derivative three x square plus one, और इसका डेरिवेटिव हो जाएगा बेटा माइनस हम्म हम्म ठीक है, है ना। <clears throat> मेरे को एक दिमाग में बात आई कि सर जब आप ये सब कर ही रहे हो, ध्यान सुनना, हाँ, तब आप सब कर ही रहे हो तो इस मॉड को क्यों छोड़ दिया? मैंने कहा ठीक है भाई, हाँ मेरी गलती हुई है रियली, मैं पहले इस अकेले को ही लेके चल पड़ा था, मुझे लगा कि ये डिफरेंशिएबल आ जाएगा और x बराबर जीरो पर वैल्यू जीरो आ जाएगी, जो कि स्कीम काम करती हुई दिखाई नहीं दे रही। जब सर आप मॉड डिफाइन ही कर रहे हो तो इसको क्यों छोड़ रहे हो? तो मैंने क्या किया, अब यहां पर मॉड डिफाइन किया, तो x पॉजिटिव की बात करूं तो ये एज इट इज, ये भी एज इट इज, तो इसको अंदर मल्टीप्लाई करोगे सर ये हो जाएगा x cube plus x, this is for x greater than equal to zero. X negative की बात करूं, ध्यान सुनना, यहां पर आएगा माइनस एक्स, यहां पर भी माइनस एक्स, सर ये भी यही आ जाएगा, है ना। अब एक बात बता, दोनों ही सेम ही तो है, दोनों सेम ही तो है, है ना। डेरिवेटिव अगर निकालेगा इससे या इससे तो क्या दिक्कत है, समझ गए? दोनों फंक्शन सेम ही तो आ गए। मतलब you can directly say, you can directly say this is always, this is always equals to x into sine of x cube plus x. अब कुछ लोगों को ये बात नहीं पचेगी, कुछ लोगों को ये बात नहीं पचेगी, वो बोलेंगे कि सर अगर हम x की वैल्यू माइनस वन रखते हैं, तो मैंने बोला यहां पर तू x की वैल्यू माइनस वन रखेगा, ध्यान सुनना ऊपर वाले में, तो माइनस वन का मॉड साइन ऑफ माइनस वन का मॉड और यहां पे आ जाएगा टू। तो तेरे हिसाब से वैल्यू आई माइनस माइनस वन का मॉड वन और ये भी वन, तो ये आ गया सर साइन टू। और जब तू एक्स की वैल्यू यहां माइनस वन रखता है तो ये आ जाएगा माइनस टू। अब ये माइनस साइन बाहर गया तो ये भी साइन टू। पहले आप कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं कि ये वाली पूरी चीज यही लिखी हुई है, क्योंकि आप एक्स पॉजिटिव के लिए डिफाइन करो तब भी यही आ रहा है, नेगेटिव के लिए भी यही आ रहा है, तो सेम ही तो है। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि दो दो जगह मॉड है, है ना, क्योंकि दो दो जगह मॉड है, इसका मॉड है, इसका जो नेगेटिव साइन है वो यहां भी जाएगा। और चाहे आप मॉड ऑफ एक्स स्क्वायर लिखो या एक्स स्क्वायर लिखो, एक ही बात होती है। आप पहले इस बात पे ध्यान दीजिए प्लीज, है ना। तो ये वाली चीज, तो एफ एक्स हमेशा यही है अगर आपने ए की वैल्यू जीरो पुट कर दी। अब मेरी बात ध्यान सुनना, कितने लोगों को यह पता है कि ये डिफरेंशिएबल फंक्शन है, डेरिवेटिव भी कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है। This is differentiable, this is differentiable, हाँ ठीक है। कंपोजिट फंक्शन में सर जीरो पर इसकी वैल्यू आती है जीरो, जीरो पर बाहर वाला भी जीरो होता है, ठीक है। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं this is differentiable at x equals to zero? In fact sir this is always differentiable, not only x equals to zero, this is always differentiable. तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो गया। कितने लोगों को बात समझ में आई कि भाई साहब ये चीज इसी के बराबर है? समझ में आ गया? ये तो पहले वाला। <clears throat> अब आ जाओ इधर, ए वन बी जीरो, अगर मैं ए को वन और बी को जीरो रखता हूं तो फंक्शन बताना जरा क्या हो जाएगा। मतलब सर ए को वन बी को जीरो, ये पूरा गया, ठीक है जी। क्या बचा जरा बताना फंक्शन? सर फंक्शन बचा हमारे पास, यहां वन रखोगे तो cos of mod of x cube minus x. अब कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं कि कॉस के अंदर आप चाहे मॉड लगाओ या ना लगाओ, है ना, कॉस के अंदर चाहे आप मॉड लगाओ या ना लगाओ कुछ फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक्स क्यूब माइनस एक्स अगर कभी कभी पॉजिटिव हुआ तब भी कोई कॉस को कोई दिक्कत नहीं है, और अगर एक्स क्यूब माइनस एक्स कभी कभी नेगेटिव हुआ तब भी कॉस को कोई दिक्कत नहीं है। ईमानदारी से सोच के बताना कितने लोग एग्री करते हैं कि हाँ सर ये ठीक लिखा हुआ है, इसकी मुझे डिफरेंशिएबिलिटी चेक करनी है एक्स बराबर वन पर। तो सर अगर ये फंक्शन है तो इसका डेरिवेटिव फंक्शन निकाल लो, ये लो। आप चाहो तो जीरो से बड़े और जीरो से छोटे, वन से बड़े और वन से छोटे पर डिफरेंशिएबल इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। ये एग्री कर रहे हो ना कि इस पे मॉड लगाओ या ना लगाओ एक ही बात है। तो जरा देखना, इसका डेरिवेटिव कितना आ जाएगा, minus sine x cube minus x, और अंदर वाले का derivative three x square minus one, है ना, अंदर वाले का derivative three x square minus one. अब अगर आप x की जगह वन पुट करते हो तो सर ये पूरा हो जाएगा जीरो, तो आप बोल सकते हो एफ डैश वन जो है वो आ रहा है जीरो, और एफ डैश वन जो है वो जीरो आ रहा है, मतलब फाइनाइट आ रहा है, तो ये पूरा फंक्शन वन पर डिफरेंशिएबल है। कुछ बच्चे इसमें अभी डाउट में होंगे कि सर अगर हम इस एक्स क्यूब माइनस एक्स को ऐसे लिखते हैं तो ये लिखा हुआ है x into x square minus one, इसका मॉड और इसका मॉड तीन अलग अलग केस बनेंगे, जीरो से बड़े के लिए और माइनस वन से छोटे के लिए, फिर माइनस वन से छोटे के लिए, फिर एक्स की वैल्यू वन से बड़े के लिए, ठीक है, ऐसा कुछ आएगा। तो अगर आप ऐसा कुछ करके भी डिफ्रेंशिएट करना चाहते हो तो भी आपकी इच्छा है, बट जवाब वही आएगा, ये डिफरेंशिएबल है, f dash one is zero. क्या आपको ये बात समझ में आई? तो पहले वाले केस में तो उसने खुद बोला कि ए जीरो और बी वन लेने पर जो फंक्शन बनेगा क्या वो डिफरेंशिएबल है, तो आंसर इज यस। फिर उसने बोला कि ए वन और अगर बी जीरो लें तो फंक्शन सिर्फ इतना बचता है, तो क्या ये डिफरेंशिएबल है, तो answer is yes. Non differentiable अगर हम ए वन और बी जीरो लेते हैं, ए वन और बी जीरो यही वाला केस है, तो ये एक्स बराबर जीरो पर नॉन डिफरेंशिएबल है। तो अगर मैं मान लो इसमें एक्स बराबर जीरो भी रखता हूं, यही आएगा डेरिवेटिव फंक्शन, जीरो और माइनस वन, तो पूरा जीरो आ गया। सर ये बात गलत लिखी हुई है, डिफरेंशिएबल नहीं, नॉन डिफरेंशिएबल नहीं, वो डिफरेंशिएबल होगा। और अगर आपने ए वन और बी वन लिया, ध्यान सुनना, ए वन और बी वन लिया, ठीक है, आपने अगर ए वन और बी वन लिया तो नॉन डिफरेंशिएबल, ये भी गलत है। कितने लोगों को ऑप्शन डी समझ में आया? कैसे? देखो अगर आप ए वन ले रहे हो मतलब ये वाला ब्रांच जिंदा रहेगी, ये ब्रांच इसी के ही बराबर है, इसके बराबर, इसका डेरिवेटिव ये लिखा हुआ, तो वन पर ये डिफरेंशिएबल है, ठीक है, इसका डेरिवेटिव जीरो आ रहा है। अब अगर आप बी की वैल्यू वन ले रहे हो तो ये वाली पूरी चीज ऐसे लिखी जाएगी, इसका डेरिवेटिव फंक्शन निकाल लो, एक ही फंक्शन है, डेरिवेटिव फंक्शन निकालो, वन पर एक वैल्यू आएगी, तो ये भी वन पर डिफरेंशिएबल, ये भी वन पर डिफरेंशिएबल, तो ए वन बी वन एक्स बराबर वन पर ये दोनों डिफरेंशिएबल है, ये बोल रहा है नॉन डिफरेंशिएबल, तो answer is A and B. हाँ है ना? क्या मेरी बात समझ में आई? ठीक है, क्लियर है? सही सही बता देना यार। <clears throat> jee advanced 2020 का सवाल देखो, आराम से देख लो, कोई टेंशन वाली बात है नहीं। सर एक फंक्शन दे रखा है, ये रहा, जिसमें साइन एक्स इधर मल्टीप्लाई में है, जी एक्स आर से आर कोई भी एक आर्बिटरी फंक्शन है, जी एक्स के बारे में बात नहीं की गई है। एफ इंटू जी, ध्यान रखना जहां पर एफ जी लिख रहा है ना उसका मतलब है एफ एक्स और जी एक्स के प्रोडक्ट की बात हो रही है। एफ जी जहां लिख रहा है वहां पर एफ एक्स और जी एक्स के प्रोडक्ट की बात हो रही है। Then which of the following statement is are true, मतलब ये भी मल्टीपल करेक्ट है। ठीक है, चलिए तो ठीक है भाई। <clears throat> अगर मान लो मैं आपको f x into g x function की बात करता हूं तो एफ एक्स कितना है भाई, वो है sir x cube minus x square plus x minus one into sine x, है ना। ये हमारा एफ एक्स फंक्शन है। सर जी एक्स फंक्शन तो पता ही नहीं, ठीक है सुनते जाना। चलिए पहले वाले पे आते हैं। अगर जी एक्स जो है वो एक्स बराबर वन पर कॉन्टिन्यूअस हुआ, इसके बारे में जानकारी दे रखी है, this is continuous at x equals to one according to option A. मैं ऑप्शन ए चेक कर रहा हूं। उसने बोला कि यदि जी एक्स एक्स बराबर वन पे कॉन्टिन्यूअस होता है तो ये जो पूरा फंक्शन है ये डिफरेंशिएबल होगा एक्स बराबर वन पे। खतरनाक रिजल्ट नंबर वन। अगर ये फंक्शन एक्स बराबर वन पे कॉन्टिन्यूअस है, यहां आ जाओ, क्या ये पूरा फंक्शन, क्या ये पूरा फंक्शन देख लो, ये डिफरेंशिएबल, ये भी डिफरेंशिएबल, ये भी डिफरेंशिएबल, दो डिफरेंशिएबल फंक्शंस का प्रोडक्ट डिफरेंशिएबल हमेशा, और ये भी डिफरेंशिएबल। तो सर दो डिफरेंशिएबल फंक्शन का एडिशन इज ऑलवेज डिफरेंशिएबल। तो भैया ध्यान रखना, this is differentiable at x equals to one and value at x equals to one कितनी है, इज जीरो। वन पे इसकी वैल्यू जीरो आ रही है, वन रखोगे ये फैक्टर जीरो, ये फैक्टर भी जीरो। कितने लोगों को बात समझ में आई? खतरनाक रिजल्ट नंबर वन लग रहा है। पहले वाला फंक्शन वन पर वैल्यू जीरो लेकर डिफरेंशिएबल है और दूसरे वाला कॉन्टिन्यूअस है, तो दोनों का प्रोडक्ट जो है वो डिफरेंशिएबल होगा। सीधा सीधा ऑप्शन ए करेक्ट है ना? अरे बोलो, ऑप्शन ए करेक्ट हो गया, जो हमें खतरनाक रिजल्ट नंबर वन बताया था उससे काम आ रहा है सर, बार बार यूज हो रहा है, ठीक है। <coughs> यहां पे आ जाओ। अब की बार उसने बोला, अब इसको इसको छोड़ रहा हूं एक बार। If gx is differentiable at x equals to one, तो fx into gx is differentiable at x equals to one. अब की बार gx डिफरेंशिएबल ही दे दिया, हमें सिर्फ चाहिए था ये कॉन्टिन्यूअस हो। अगर आपने वन पर डिफरेंशिएबल दे दिया तो कॉन्टिन्यूअस भी है। अरे भाई इस ऑप्शन के हिसाब से अगर वो x बराबर वन पे डिफरेंशिएबल बोल रहा है, इसका मतलब वो कॉन्टिन्यूअस भी है। हमें तो सिर्फ कॉन्टिन्यूअस चाहिए था, आपने डिफरेंशिएबल दे दिया मतलब आपने एक्स्ट्रा दिया, तो कोई दिक्कत नहीं है। ये भी डिफरेंशिएबल, ये भी डिफरेंशिएबल, दो डिफरेंशिएबल फंक्शंस का प्रोडक्ट x बराबर वन पर क्या आएगा, डिफरेंशिएबल। क्या बोलती है जनता?
अब जरा देखना रिवर्स, बोल रहा है कि ये पूरा x बराबर वन पे डिफरेंशिएबल है, x बराबर वन पे डिफरेंशिएबल है तो g को x बराबर वन पे कॉन्टिन्यूअस होना पड़ेगा। जितने भी रिजल्ट बच्चों को लिखवाए जाते हैं बच्चे उसका उल्टा जो है वो अपने आप मान लेते हैं। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? उसका जो उल्टा है वो अपने आप मान लेते हैं। यहां लिख लीजिएगा please, converse is not true या फिर converse need not to be true. Converse मतलब आपको दो फंक्शंस के मल्टीप्लीकेशन का पता चल जाए वो डिफरेंशिएबल है, तो जरूरी नहीं उनमें से एक डिफरेंशिएबल और एक कॉन्टिन्यूअस हो, ऐसा जरूरी थोड़ी है। दोनों नॉन डिफरेंशिएबल हो सकते हैं, दोनों डिसकॉन्टिन्यूअस भी हो सकते हैं। समझ पा रहे हो? तो यहां पर एक बच्चे ने क्या किया, जल्दबाजी में सोचते हुए, उसने जल्दबाजी में सोचते हुए ये कर दिया। दे, देख पा रहे हो jee advanced 2020 के सवाल और हम मिनिमम पेन चला रहे हैं। यही है कॉन्सेप्ट की स्ट्रेंथ। अब वो बोल रहा है कि ये दोनों डिफरेंशिएबल है, पहले से दे दिया, इन दोनों का प्रोडक्ट डिफरेंशिएबल है। बताओ जी एक्स जो है क्या वन पे कॉन्टिन्यूअस होगा क्या? तो sir this is not always correct, converse जरूरी नहीं है, फंक्शन पे डिपेंड करता है। तो वैसे तो आप सीधा सीधा ही बोल सकते हो कन्वर्स इज नॉट ट्रू वाली बात अगर आपको पता है तो ये दोनों ही पॉइंट आप कट कर सकते हो, बट मैं इसका प्रूफ बता देता हूं, ठीक है, ध्यान सुनना। F x into g x क्या है? ये हमारे पास नया फंक्शन है। इसका मतलब सर अगर ये डिफरेंशिएबल है at x equals to one, differentiable at x equals to one, तो मतलब ये वाली जो चीज रही होगी ना, limit h approaches to zero plus, इसको मैं h बोल देता हूं, नया फंक्शन। तो ये वाली जो चीज होगी ना, इस पूरे को आप डिफरेंशिएबल तभी बोल रहे होगे जब आपने वन प्लस एच, इसको क्या बोलूं, कैपिटल एफ एक्स बोल देता हूं यार। दोनों के मल्टीप्लीकेशन को मैंने कैपिटल एफ एक्स बोल दिया, ठीक है। अब आप बोल रहे हो कि इनका मल्टीप्लीकेशन डिफरेंशिएबल है, मतलब डिफरेंशिएबल है, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव और राइट हैंड डेरिवेटिव दोनों बराबर रहे होंगे, तो capital F of one plus h minus f of one upon h, ये वाली चीज फाइनाइट आई होगी और ये वाली चीज इसके बराबर होगी। लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, ये राइट हैंड डेरिवेटिव है और ये लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, तभी आपने उसको डिफरेंशिएबल बोला। मैंने कहा बिल्कुल सही है ना। कितने लोगों को बात समझ में आती है कि एफ ऑफ वन जीरो है, कैपिटल एफ ऑफ वन? सर कैसे पता चला? क्योंकि जब आप इस पूरे में वन रखोगे तो स्मॉल एफ ऑफ वन जो है वो जीरो है, तो zero into g of something वो जीरो ही हो गया, <clears throat> ठीक है, हाँ है ना।
जी ऑफ, हाँ ठीक है, बिल्कुल सही। अब आ जाओ इधर, तो ये वाला पार्ट गया और ये वाला पार्ट भी गया, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूं, ध्यान सुनना, f of one plus h का मतलब क्या है sir? Small f of one plus h into small g of one plus h upon h. ये समझ में आती है बात? Small f of one plus h small g of one plus h, ठीक है, ठीक है, बस कुछ नहीं, मैंने इसकी जगह ये वाली पूछ इस पूरे में वन प्लस एच रखा है। और यहां आ जाइए प्लीज, दूसरे वाले में क्या हो जाएगा? Small f of one minus h into g of one minus h upon minus h. अब आपको एक चीज देखनी पड़ेगी, ध्यान सुनना, ये वैल्यू जो है ये जीरो पर कॉन्टिन्यूअस है, मतलब जो फंक्शन हमारा है ना एफ, जो आपको फंक्शन एफ दे रखा है वो एफ जीरो प्लस और जीरो माइनस दोनों पर ही वैल्यू दे रहा है बेटा जीरो। जीरो से थोड़ी, वन से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू रखो, sorry, f of one plus और एफ ऑफ वन माइनस दोनों पर ही वैल्यू दे रहा है जीरो। वन से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू रखो तो भी ये पूरा जीरो है, वन से थोड़ी सी छोटी वैल्यू रखो तो भी ये जीरो है, ठीक है। इसका मतलब सर ये लिखा हुआ है वन से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू और ये वैल्यू आ रही है जीरो, है ना, है ना। और ये लिखा हुआ है सर वन से थोड़ी सी छोटी वैल्यू और ये वैल्यू आ रही है जीरो। मतलब ये जीरो बाई जीरो की फॉर्म तो बन गई, मतलब ये जीरो बाई जीरो की फॉर्म तो बन गई, ठीक है। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? ये जीरो जा रहा है, हमें इसका तो पता ही नहीं है अभी, हमें तो इसका पता ही नहीं है, ठीक है। अब जीरो बाई जीरो फॉर्म में देखो, क्या आप यहां से ये देखकर सीधा सीधा बोल सकते हो कि g of one plus h और जी ऑफ वन माइनस एच बराबर होनी चाहिए? तो आंसर इज सर नो। कोई आपके पास सॉलिड है रीजन, समझ पा रहे हो कि भैया इन दोनों को फाइनाइटली बराबर होने के लिए do you have any reason कि ये दोनों भी बराबर हों? क्योंकि अगर ये दोनों बराबर हुए तब हम उसको कॉन्टिन्यूअस बोलेंगे, तब हम उसको क्या बोलेंगे? कॉन्टिन्यूअस बोलेंगे।
अरे समझे कि नहीं समझे? ठीक है, आया ना। तो मेरे पास यहां से आगे और कोई सॉलिड रीजन है नहीं। वैसे मैं चाहूं तो f of one plus h निकाल सकता हूं, वो कैसे निकालूंगा सर? ये रहा हमारे पास एफ एक्स, इसमें वन प्लस एच रख दो, फिर वहां पुट कर दो, पर वो बहुत बड़ा बन जाएगा, समझ पा रहे हो? तो मैं आपको क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर f x into g x differentiable है at x equals to one, तो ऐसा जरूरी नहीं कि जी को कॉन्टिन्यूअस होना ही पड़ेगा, बिल्कुल जरूरी नहीं। और ऐसा भी जरूरी नहीं है कि जी को डिफरेंशिएबल ही होना पड़ेगा, है ना। क्योंकि सर अगर मान लो ये नॉन डिफरेंशिएबल होता है, मान लो ये क्या होता है नॉन डिफरेंशिएबल, और ये डिसकॉन्टिन्यूअस भी होता है मान लो, तो आपके पास जो चीज बनेगी, आप ऐसे समझने की कोशिश करो, वो कैसी बनेगी? <clears throat> एक फंक्शन है डिफरेंशिएबल, दूसरा हो गया नॉन डिफरेंशिएबल। क्या आप इसमें शॉर्ट शॉर्ट बोल सकते हो इन पूरे का जवाब जो है वो डिफरेंशिएबल आएगा? तो आंसर इज नो। एक जो हो गया वो डिफरेंशिएबल, एक हो गया कॉन्टिन्यूअस। क्या आप जवाब बोल सकते हो शॉर्ट शॉर्ट की ये डिफरेंशिएबल आएगा? No sir, we need to check, check करना पड़ेगा, और चेक तब करते हैं जब हमें फंक्शन दे रखा हो। तो वो हमेशा के लिए बोल रहा है, इस वजह से ये दोनों बातें जो है ये गलत है बेटा। कौन से वाला? ऑप्शन बी भी और ऑप्शन सी भी, ऑप्शन डी भी, सॉरी बी और ए और सी तो सीधा सीधा करेक्ट है। और मुझे यहां से कोई रीजन नहीं दिखाई दे रहा कि मैं इन दोनों को बराबर बोल सकूं। क्या मेरी बात समझ में आई? हाँ है ना। वो बोल रहा है अगर मान लो आप कोई ऐसा एग्जाम्पल सोचते भी हो जिसमें एक फंक्शन आपने ऐसा निकाल लिया, जिसमें आपने एक फंक्शन ऐसा निकाल लिया कि वो कॉन्टिन्यूअस है, जैसे मान लो एग्जाम्पल निकाल लिया, नहीं जी, ये स्टेटमेंट वो हमेशा के लिए बोल रहा है। जब भी हम किसी स्टेटमेंट को ट्रू फॉल्स चेक करते हैं, एक भी जगह फॉल्स तो पूरी फॉल्स। तो एक भी ऐसा फंक्शन आ गया जो कॉन्टिन्यूअस नहीं हो और f x into g x continuous आ गया, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स ही तो है, समझ गए? तो आप इस बात का ध्यान रखोगे, ठीक है भाई। आ जाइए फटाफट, एक सवाल और है jee advanced 2016 का। दो फंक्शन है, एक तो एफ एक्स और एक जी एक्स। जी एक्स में भी एफ एक्स बैठा है, बहुत सही। जल्दी से देखो क्या बोल रहा है। Number of points of discontinuity की बात हो रही है, जो कि हम सवाल कर चुके हैं। ऐसे सस्पिशियस पॉइंट ढूंढे और Continuity चेक करें।
सस्पिशियस पॉइंट ढूंढे और CONTINUITY चेक कीजिए प्लीज, है ना। अब जरा ध्यान सुनना, एक तो ये वाले जो दोनों points है इसमें एफ के बारे में चर्चा हो रही है, इन दोनों में जी के बारे में चर्चा हो रही है, ठीक है। सबसे पहले सर एफ को निपटाते हैं। एफ एक्स जो है वो ये है एक्स स्क्वायर माइनस थ्री। अब जिन लोगों को पता है, जिन लोगों को पता है कि जो ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर इंटीजर रखा होता है वो विद साइन बाहर आ जाता है, चाहे तो आप इसको ऐसे लिख लो वरना यहीं पर ही सोच सकते हो। सस्पिशियस पॉइंट कौन कौन से हो जाएंगे मुझे बताइएगा, वो कौन कौन से points हो जाएंगे जहां पर मुझे इसको चेक करना पड़ेगा, वो कौन कौन से points हो जाएंगे? सिर्फ माइनस हाफ से लेके टू। सर आपने बोला था जब ग्रेटेस्ट इंटीजर आ जाता है तो अंदर वाली चीज कहां कहां पे इंटीजर हो रही है वो देखो, तो मैं बोलूंगा कि भैया एक बार तो ये x बराबर जीरो, फिर ये वन, ठीक है, फिर रूट टू, फिर रूट थ्री और ये टू, ठीक है। इन सभी वैल्यूज पर जो इस Interval में लाई करते हैं एक्स स्क्वायर वो ग्रेटेस्ट इंटीजर बनेगा, मतलब एक्स स्क्वायर जो है वो इंटीजर बनेगा इन सभी वैल्यूज पर, और ये सारी वैल्यूज इसमें लाई करती है। ये हमारे सस्पिशियस points हैं, ये हमारे क्या हैं? सस्पिशियस पॉइंट। शुरू हो जाओ, <clears throat> शुरू हो जाओ। क्या आपको यही पांच points दिखाई दे रहे हैं क्या? हाँ है ना, ठीक है, हाँ है ना। अब शुरू हो जाते हैं फटाफट, समझ में आया? ये बढ़िया सवाल है ना, इसमें उसने बोला ही नहीं कि कहां कहां चेक करना है, तो अगर आपको वो सस्पिशियस पॉइंट वाली बात नहीं बताई जाए तो फंस जाओगे ना इस सवालों में। सिर्फ जीरो और वन कौन है सर? इसमें एक गड़बड़ आपने कर दी, मैंने पूछा क्या? इसमें एक गड़बड़ ये है कि माइनस हाफ को भी पॉइंट कंसीडर करना चाहिए था। कितने लोग बोलते हैं माइनस हाफ क्यों? क्योंकि वो एंड पॉइंट है, डोमेन का एंड पॉइंट, Interval का एंड पॉइंट है, है ना। चलिए जी, अभी सिर्फ एफ एक्स के बारे में चर्चा करते हैं, फटाफट बताना जरा। जीरो पर function की वैल्यू, लेफ्ट हैंड लिमिट और right hand limit, LHL, RHL और function की वैल्यू। ये क्या हो गया भाई? हाँ, ओ my God sir zero पर function की वैल्यू जीरो रखोगे ये आएगा माइनस थ्री, सुनते जाना। जीरो प्लस पर जीरो से थोड़ी left hand limit, zero minus पर जीरो से थोड़ा छोटा, उसका स्क्वायर पॉजिटिव हो गया सर, ये आएगा माइनस थ्री। जीरो से थोड़े से बड़े पर जीरो प्लस, बहुत सही, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर वो भी जीरो, ये माइनस थ्री। तो सर ये जीरो पर कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है।
समझ में ऐसे लिख रहा हूं, जीरो पर इस function की function की value left hand limit right hand limit, zero से थोड़ा सा बड़ा zero point zero zero one उसका स्क्वायर तो zero point zero zero one greatest integer zero, zero minus three minus three, zero से थोड़ा सा छोटा minus zero point zero zero one इसका square plus zero point zero zero one greatest integer zero minus three. ये समझ में आया है ना? अब यहां आ जा, वन पर मुझे फटाफट function की वैल्यू बता। वन रखेगा अगर तो वन का greatest integer one, one minus three minus two. Left hand limit की बात करूं, वन से थोड़ा सा छोटा नंबर, वन से थोड़ा सा छोटा नंबर मतलब पॉइंट नाइन नाइन नाइन, उसका स्क्वायर वो भी पॉइंट नाइन नाइन नाइन, उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर जीरो, तो ये आएगा माइनस थ्री। बस सर और कैलकुलेट करने की जरूरत ही नहीं है, तो इस पे discontinuous. Root two, root two से एग्जैक्ट वैल्यू कितनी आएगी? टू, टू का greatest integer two, two minus three minus one. अब रूट टू से थोड़ा सा बड़ा वैल्यू तो उसका स्क्वायर टू से थोड़ी सी बड़ी, समझ पा रहे हो? रूट टू प्लस का स्क्वायर टू से थोड़ा सा बड़ा होता है, तो इस पर greatest integer two, two minus three minus one. Root two से थोड़ी सी छोटी वैल्यू, इसका स्क्वायर क्या होगा? ये आपने आज देखा होगा, हमने किया था। तो रूट टू से थोड़ा सा छोटा नंबर लोगे, उसका स्क्वायर टू से थोड़ा सा छोटा नंबर जिसका ग्रेटेस्ट इंटीजर आता है one, one minus three is minus two. तो सर ये भी डिसकॉन्टिन्यूअस। रूट थ्री की अगर मैं बात करता हूं तो रूट थ्री पर वैल्यू आएगी थ्री का square three, three minus three zero. Root three से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू लोगे, उसका स्क्वायर थ्री से थोड़ा सा बड़ा आएगा, greatest integer three, three minus three zero. Root three से थोड़ी सी छोटी वैल्यू लोगे, रूट थ्री से थोड़ी सी छोटी वैल्यू लोगे, ठीक है, रूट थ्री से थोड़ी सी छोटी वैल्यू लोगे, ये मैंने बड़ी वाली वैल्यू यहां लिख दी, ये यहां पर आएगी। रूट थ्री से थोड़ी सी छोटी वैल्यू ली तो उसका स्क्वायर थ्री से थोड़ा छोटा, ग्रेटेस्ट इंटीजर टू, टू में से थ्री गया सर माइनस वन ऑब्वियसली। फिर टू पर भी चेक कर सकते हो, टू पर आपको सिर्फ function की वैल्यू और लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट करनी है, ये आएगा वन। लेफ्ट हैंड लिमिट की अगर मैं बात करता हूं, क्योंकि ये डोमेन का राइट हैंड पॉइंट है, तो टू से थोड़ा सा छोटा, इसका स्क्वायर फोर से थोड़ा सा छोटा, ग्रेटेस्ट इंटीजर फोर, फोर से थोड़े से छोटे नंबर का greatest integer three, three minus three zero. तो सर ये इस पे भी डिसकॉन्टिन्यूअस है, इस पे भी डिसकॉन्टिन्यूअस है। माइनस हाफ की मैं बात करूं तो माइनस हाफ पर function की वैल्यू आ रही है one upon four, greatest integer zero. Minus half के आजू बाजू लोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री माइनस थ्री, इस पे बराबर आएगी, कोई टेंशन नहीं है, चेक करके देखो। हम्म, तो इस पे कॉन्टिन्यूअस है। एक दो तीन चार, चार points पे ये डिसकॉन्टिन्यूअस है माइनस हाफ से लेके हाफ में, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट. पहले तो एफ हमने फटाफट चेक कर, क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ है ना सर? आपने माइनस हाफ पे कैसे चेक किया? माइनस हाफ के आप थोड़ा सा इधर जाओगे इधर जाओगे, है ना, तो उसका स्क्वायर है ना, उसका स्क्वायर का ग्रेटेस्ट इंटीजर हमेशा ही जीरो होगा, और वो जीरो हो गया तो तीनों ही केस में माइनस थ्री आंसर आएगा। ये तो हुआ सर एफ एक्स की कहानी, अभी इन दोनों में से बात खत्म हुई। अब आते हैं जी एक्स पर। जी एक्स अगर आप function ध्यान से देखते हो, ठीक है, अगर आप जी एक्स function ध्यान से देखते हो देख रहे हो यहां पर भी एफ एक्स है और यहां पर भी एफ एक्स है, एफ एक्स ले ले कॉमन, और पीछे क्या बचेगा देखना जरा, mod of x into mod of four x minus seven, mod of x plus mod of four x minus seven, ठीक है। हाँ, और यहां कितना बचा, यहां पे बचा सर हमारा एफ एक्स जो कि है mod of x square minus three, है ना। क्या बोलती है जनता? अब तो हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे हैं यार, अभी बचा है थोड़ा सा, L.M.V.T और Rolle's Theorem भी बची है। फटाफट यहां देखो, अब इसको आप कैसे चेक करोगे? पढ़ने वाले लोग गायब हो गए सारे, क्या करना है भाई, रहने दे, फटाफट कोर्स कंप्लीट करवा दे। हाँ सर पूरा पढ़ा कर नक्की करो, कहाँ आप एडवांस वाले सवाल में उलझे हुए, ऐसा है क्या? ओ बेटा जी इसका और बता दो यार, अगर मैं सस्पिशियस पॉइंट की बात करता हूं, अगर मैं सस्पिशियस points की बात करता हूं, मेरी बात ध्यान सुनना, तो सर अब की बार यहां से दो points और जुड़ गए, x बराबर zero and seven by four, मैंने कहा बहुत बढ़िया। और सर यहां से तो हमारे पास पहले से ही इसकी वजह से तो वो points जुड़े ही हुए थे, कौन कौन से, zero one one root two root three two और minus half, zero one root two root three minus half और टू, है ना, हाँ है ना। <laughs> ये कौन है? जय हो सचिन सर की, जोर से बोलो। अबे नहीं भाई जोर से मत बोलो, यहीं देखो। अबे ये मत बोल देना इसकी रिपीटेड रूट है बेटा, इसका कोई रूट नहीं है, ये सस्पिशियस पॉइंट लिखे हुए हैं यार। तुम लोगों को एक तो कोई चीज बता दो, तुम उसका बस एकदम झंडा फहरा कर। ये सस्पिशियस points है बेटा, जहां पर हमें चेक करना होगा। ये इसका रूट थोड़ी है, जीरो रखने पर ये जीरो हो रहा है क्या? सर गुस्सा काहे होते हो? और वो तो कभी जीरो होगा ही नहीं महाराज, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान सुनो, <clears throat> आपको कैसे इसमें आगे बढ़ना होगा, कैसे वो पूछ रहा हूं, ध्यान सुनना सर।
हाँ ये वाली जो लिस्ट हमने बनाई थी ना, जीरो पर minus three minus three minus three, ये काम आएगी, ध्यान रखना। जीरो पर वैल्यू आ रही है minus three minus three minus three. Sir one पर वैल्यू कितनी आ रही है? Left hand limit right hand limit की बात कर रहा हूं। वन पर वैल्यू आ रही थी माइनस टू माइनस थ्री, इस पे आ रही थी माइनस टू माइनस थ्री, ये हमने निकाली नहीं क्योंकि वो पहले ही डिसकॉन्टिन्यूअस हो गया था। और चलो minus one minus one two, यहां पर आएगी minus one minus one minus two, इस पर वैल्यू अभी समझाता हूं। और ये सर रूट थ्री पर zero minus one zero, minus half पर minus three minus three minus three, और टू पर आपने जीरो वन जीरो और समथिंग, ये ठीक है। ये इनकी लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट है। अब दो फंक्शंस का मल्टीप्लीकेशन है, आप फटाफट देखते ही बता सकते हो, ध्यान सुनना। कितने लोग एग्री करते हैं कि अब की बार अगर मैं x बराबर वन पे चेक करने जाता हूं तो जैसे कि मान लो इसकी जो लेफ्ट हैंड पूरे फंक्शन का प्रोडक्ट की बात करेंगे, अगर मैं फंक्शन की वैल्यू की बात करूं तो वो आ रहा है माइनस वन, सॉरी यहां से आ रहा है माइनस टू, ये फंक्शन की वैल्यू है। यहां से कितना आएगा जरा बताना। अगर मैं इस पूरे में वन रखता हूं तो ये वन और ये माइनस थ्री का मॉड, ये वन और ये कितना हो जाएगा माइनस थ्री का मॉड, तो सर ये हो जाएगा three, three plus one four. तो पूरे मैं x बराबर वन पे आपको चेक करके दिखा रहा हूं, सुनते जाना, ठीक है। यहां पर तो आ गया माइनस टू और यहां पे आ गया फोर। अब मैं अगर x बराबर वन पर ही जैसे लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट करूं, ठीक है, लेफ्ट हैंड लिमिट कैलकुलेट करूं तो एल एच एल अगर कैलकुलेट करता हूं तो वापस आप वन से थोड़ा सा छोटा नंबर रखोगे, इसमें अभी भी फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो फोर ही रहेगा, बट ये हो जाएगा सर माइनस थ्री, है ना, ये कितना हो जाएगा माइनस थ्री। देख पा रहे हो, ये आ रहा है माइनस एट, ये आ रहा है माइनस बारह। तो मतलब आप ये समझ सकते हो क्या कि वन पर ये पूरा फंक्शन मल्टीप्लीकेशन की बात कर रहा हूं अब मैं, ध्यान रखना, सीधा सीधा देखते ही पता चल रहा है, डिसकॉन्टिन्यूअस एट x बराबर वन, ये पूरा x बराबर वन पे डिसकॉन्टिन्यूअस है, हाँ है ना? जल्दी से बताओ कितने लोगों को बात समझ में आई, क्योंकि इसकी वैल्यू आएगी माइनस टू माइनस थ्री और समथिंग, और इसकी वैल्यू तो सर x बराबर वन से थोड़े से बड़े पर, थोड़े से छोटे पर और वन पर सेम ही तो आएगी, क्योंकि इसके लिए सस्पिशियस पॉइंट जीरो और सेवन बाय फोर है, उसके आजू बाजू इसकी वैल्यू बदलेगी, बदली तो, वरना वो बदलेगी नहीं, हाँ है ना? कोई परेशानी है?
अरे बोलो, ये बात समझ में आई? हाँ। अब सिमिलरली फटाफट बता, रूट टू पर इसकी वैल्यू क्या आएगी? माइनस वन, मतलब फंक्शन की value minus one, left hand limit minus one, right hand limit minus two, ठीक है, मतलब इसकी वैल्यू चेंज हो रही है। बट माइनस वन के थोड़े से लेफ्ट में, थोड़े से राइट में और फंक्शन में ये तो सेम ही वैल्यू देगा, और ये वैल्यू देगा कितनी माइनस वन पर? देख ले, माइनस ग्यारह, ग्यारह और एक बारह, तो बारह इंटू माइनस एक, बारह इंटू माइनस एक, बारह इंटू माइनस दो, तो left hand limit right hand limit पूरे फंक्शन की ही बदल गई, तो ये रूट टू पर भी गया सर। सिमिलरली रूट थ्री पर, रूट थ्री भी इसके अंदर नहीं आ रहा है सर, रूट थ्री पर भी हमें ये एक ही जवाब देगा। ओहो, मैंने क्या कर दिया, मैंने x की जगह रूट टू रखा था ना, हम्म, आ, हाँ, बारह कहां से आ गया, एक सेकंड, अगर आप x की जगह रूट टू रखते हो तो ये आ जाएगा रूट टू का मॉड और plus four root two minus seven. हाँ, लेफ्ट हैंड लिमिट भी रूट टू पर इसकी यही आएगी, फंक्शन की वैल्यू भी रूट टू पर यही आएगी, और left hand limit right hand limit और फंक्शन की वैल्यू रूट टू पर सेम आएगी, बिकॉज ये फंक्शन रूट टू पर कॉन्टिन्यूअस है, क्योंकि ये जहां पर गड़बड़ कर सकता है वो ये दो पॉइंट है। इनफैक्ट ये कॉन्टिन्यूअस तो हमेशा ही है। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? तो यहां से कोई फाइनाइट नंबर अगर मैं इन तीनों से मल्टीप्लाई करूं, फंक्शन की वैल्यू लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट आपको अलग अलग दिखाई देगी कि नहीं? सर एक केस में ये तीनों सेम हो सकती थी अगर यहां किसी नंबर पर वैल्यू जीरो आ जाए, और भैया ये एक मॉडुलस फंक्शन है, इस पे वैल्यू कभी जीरो आती नहीं है, ये एक मॉडुलस फंक्शन है, इस पे कभी वैल्यू जीरो आती नहीं है, समझ गए? तो रूट टू भी गया, रूट थ्री भी गया। हम्म, फिर आया हाफ पर, माइनस हाफ पर। सर माइनस हाफ पर ये कॉन्टिन्यूअस है, माइनस हाफ पर ये भी कॉन्टिन्यूअस है, दो कॉन्टिन्यूअस फंक्शंस का प्रोडक्ट कॉन्टिन्यूअस, समझ में आया? तो माइनस हाफ जो है वो CONTINUITY वाली बात से निकल के आया, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, माइनस हाफ पर ये डिफरेंशिएबल है कि नहीं है? एक बात बताओ, तुम मुझे समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो भाई? मैंने इन पर left hand limit right hand limit लिखी, ये वाले जो फंक्शंस है ये zero one root two root three minus half two इन सब पर कॉन्टिन्यूअस है। कॉन्टिन्यूअस होने का मतलब ये जीरो पर हमें एक ही वैल्यू देगा और ये जीरो पर वैल्यू देगा सात। अब चाहे आप जीरो प्लस पे निकालो जीरो माइनस पे निकालो, ठीक है। तो सात जब इससे मल्टीप्लाई होगा जीरो से, तो आप बोल सकते हो कि यहां पर x बराबर जीरो पर ये पूरा फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है।
हाँ है ना, x बराबर जीरो पर कॉन्टिन्यूअस क्यों है? यहां से भी सेम वैल्यू, यहां से भी सेम वैल्यू मल्टीप्लाई कर दो। वन पर डिसकॉन्टिन्यूअस है, रूट टू पर डिसकॉन्टिन्यूअस, रूट थ्री पर डिसकॉन्टिन्यूअस। जीरो के साथ साथ ये माइनस हाफ पर भी कॉन्टिन्यूअस है, क्योंकि माइनस हाफ पर भी यहीं से सेम वैल्यू और माइनस हाफ पर भी यहीं से सेम वैल्यू, तो कॉन्टिन्यूअस हो गया। फिर आते हैं सर हम टू पर। टू पर यहां से वैल्यू निकालोगे तो फंक्शन की वैल्यू आ रही है सर वन और लेफ्ट हैंड लिमिट आ रही है जीरो, जबकि यहां से तो टू पर वैल्यू सेम आने वाली है। तो आप बोल सकते हो कि ये गया, आया ना। अब हमारे पास कौन कौन से पॉइंट चेक करें सर? अगर इन पे डिसकॉन्टिन्यूअस है, ध्यान सुनना, अगर इन पे डिसकॉन्टिन्यूअस होगा तो पक्का इन पे नॉन डिफरेंशिएबल भी होगा, इनकी गिनती नॉन डिफरेंशिएबल में भी होगी। अब अगर इन पे नॉन डिफरेंशिएबल है तो इनके अलावा कौन कौन से पॉइंट बचे? ये तो आपने सारे के सारे यहां रख दिए, जीरो, हाफ और seven by four, zero minus half और सेवन बाई फोर, यही बचे ना। टू पर भी आपने डिसकॉन्टिन्यूअस बोल दिया है ना। बोलो बोलो बोलो, ठीक है। अब जरा देखना, मैं फटाफट जी एक्स को जीरो से बड़े के लिए डिफाइन कर लेता हूं फटाफट। जीरो से बड़े के लिए ये वाला जो फंक्शन होगा ना, ये एक्स की तरह बिहेव करेगा, और जीरो से बड़े के लिए सर ये वाला जो फंक्शन होगा ये नेगेटिव, जीरो से थोड़ा सा बड़ा लोगे तो ये नेगेटिव लिखा हुआ है, तो ये आएगा सेवन माइनस फोर एक्स। और जीरो से थोड़े से बड़े के लिए सर ये पूरी चीज जो है माइनस थ्री लिखी हुई है, है ना। ये this is x greater than zero. और x लेस देन जीरो के लिए सर ये वाली जो चीज है ये आएगी माइनस एक्स, और लेस देन जीरो के लिए सर अभी भी ये नेगेटिव ही है, तो ये आ जाएगा सेवन माइनस फोर एक्स, और सर जीरो से माइनस के लिए ये भी माइनस थ्री। एक बात ध्यान से देख, अब ये पूरा क्या लिखा हुआ है सर, ये इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन लिखा हुआ है seven minus three x into minus three, और सर इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन लिखा हुआ है minus five x, seven minus five x into minus three. अगर मैं फंक्शन बोलूं तो ये पूरा कितना लिखा हुआ है सर, ये लिखा हुआ है माइनस इक्कीस प्लस नौ एक्स, और सर ये लिखा हुआ है माइनस इक्कीस प्लस पंद्रह एक्स। डेरिवेटिव की बात करूंगा तो ये इसका स्लोप आएगा जीरो प्लस के लिए, और ये इसका स्लोप आएगा पंद्रह। जीरो माइनस पर डेरिवेटिव आएगा पंद्रह, जीरो प्लस पर डेरिवेटिव आ रहा है नाइन। तो सर ये x बराबर जीरो पर भी क्या है, नॉन डिफरेंशिएबल है। कैसा है, हमने चेक कर लिया।
ऐसे ही आप सेवन बाय फोर पर चेक कर लो, ऐसे ही आप सेवन बाय फोर पर चेक कर लो। वैसे सेवन बाय फोर पर भी नॉन डिफरेंशिएबल होगा, वो कैसे अभी बताता हूं। अब आपको ये बात समझनी पड़ेगी ऊपर से देखकर, वरना आप ऐसे कैलकुलेट कर सकते हो। सेवन बाय फोर से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, सेवन बाय फोर का स्क्वायर हो गया कितना, forty nine upon sixteen, forty nine upon sixteen मतलब सर ये वैल्यू हो जाएगी सोलह तीन अड़तालीस। तो जब आप इसमें पुट करोगे तो ये वैल्यू थ्री बनेगी हमेशा, सेवन बाय फोर से थोड़े से बड़े के लिए, सेवन बाय फोर से थोड़े से छोटे के लिए। तो ये हमेशा थ्री लिखा हुआ है। जब ये हमेशा थ्री बन गया तो ये वाला फंक्शन जो है वो तो सर सेवन बाय फोर पे नॉन डिफरेंशिएबल होता है, मॉड जो है वो सेवन बाय फोर पे नॉन डिफरेंशिएबल, ये एक कांस्टेंट और ये नॉन डिफरेंशिएबल, तो पूरा फंक्शन क्या आएगा, नॉन डिफरेंशिएबल। कितने पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, मैंने माइनस हाफ पे अभी चेक नहीं किया, तो एक दो तीन चार और पांच और छह पॉइंट तो सर यही दिख गए। अब चलते हैं ऑप्शंस की ओर। माइनस हाफ आप चेक करेंगे, is non differentiable exactly at five points, जिसमें इसने माइनस हाफ पे भी ओपन ब्रैकेट है, टू पर भी ओपन ब्रैकेट है, माइनस हाफ पर भी और टू पर भी। मतलब सर हमें टू नहीं कैलकुलेट करना था क्योंकि उस पर ओपन ब्रैकेट है, और माइनस हाफ भी नहीं चेक करना है क्योंकि उस पर ओपन ब्रैकेट है। अब मुझे देखकर बताओ कि हमें कितने points दिखाई दे रहे हैं, तीन ये रहे, दो ये रहे। इन पे तो डिसकॉन्टिन्यूअस है तो नॉन डिफरेंशिएबल, और इन पे हमेशा के लिए नॉन डिफरेंशिएबल। तो सर इसका ऑप्शन जो है वो कितने हो गए, पांच। सर आपने माइनस हाफ और टू पर क्यों नहीं चेक किया, क्योंकि उसने खुद ने ओपन ब्रैकेट लगा रखा है, उसने खुद ने ओपन ब्रैकेट लगा रखा है। मेरे ख्याल से बात समझ में आती है, हाँ है ना? <clears throat> समझ गए, कोई परेशानी थोड़ी है। हाँ, सस्पिशियस पॉइंट और उन पे Differentiability चेक करना आईआईटी का भैया बहुत पुराना स्वाद है, ध्यान रखना, आया ना। अब आ जाओ इधर, ये बात एक बार आप घर पे वापस से सोचिएगा, आपने सेवन बाय फोर पे कैसे बोल दिया, सेवन बाय फोर पे थोड़े से बड़े और थोड़े से छोटे के लिए ये वाली चीज एक कांस्टेंट नंबर ही है, कांस्टेंट नंबर है तो फंक्शन हमारे पास सिर्फ यही बचा और ये नॉन डिफरेंशिएबल है। नॉन डिफरेंशिएबल के साथ कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई करोगे तो फंक्शन तो सेम बन गया, तो ये नॉन डिफरेंशिएबल ही आएगा। ठीक है, मेरे ख्याल से आप कर सकते हैं इतना। चलिए जी, ठीक है। अब कुछ फटाफट मैं आपको एग्जांपल्स बताता हूं जो jee mains में आ रहे हैं और जो ग्राफिकली सॉल्व हो रहे हैं धमाधम। ध्यान सुनना, सुनते जा रहे हो क्या? हाँ है ना? एक बार सभी लोग वाईएस लिख के भेजो, ऑल्दो बहुत कम लोग बचे हैं पर क्या करें, आ जाओ। सर ग्राफिकली कैसे, ध्यान सुनते जाना। एफएक्स का ग्राफ ड्रॉ करो, सर एफ एक्स का ग्राफ तो बहुत आसानी से ड्रॉ हो जाएगा। मैंने कहा बिल्कुल सही, इनमें ग्राफिकल बहुत आसानी से हम कर सकते हैं, तो छोटे मोटे ग्राफ आपको बनाने आने चाहिए। माइनस टू से लेके जीरो तक, माइनस टू से लेके जीरो तक y बराबर माइनस वन वाली लाइन ड्रॉ कर दो, ठीक है। जीरो से लेके टू तक, जीरो से लेके टू तक, सुनते जाना, जीरो से लेके टू तक जो हमारे पास ये वाला फंक्शन है एक्स स्क्वायर माइनस वन, सबको पता है एक्स स्क्वायर जो ग्राफ होता है वो ऐसा होता है, माइनस वन करोगे तो ये पूरा एक यूनिट से नीचे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको बोल रहा हूं एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो आप एक काम करो, इसमें एक्स की वैल्यू जब जीरो डालोगे तो ये कितना आएगा माइनस वन, मतलब ग्राफ यहीं से शुरू होगा, बिल्कुल सही। और जब आप इसमें एक्स की वैल्यू टू पुट करोगे तो चार में से एक गया तो तीन। सर ये वैल्यू आ गई हमारे पास ये, और ये हमारे पास एफ एक्स का ग्राफ हो गया, ये वैल्यू आएगी वन, ये वाली वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। मैंने कहा अब इसकी मदद से दो ग्राफ बना, अब इसकी मदद से दो ग्राफ बना और साथ में ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन सीखता भी जा। सर इसकी मदद से कौन से दो ग्राफ, एक पूरे फंक्शन पे मॉड और एक एक्स की जगह मॉड, ठीक है। तो सर लो, ठीक है, ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन एकदम क्लियर हो जाएगा, ध्यान रखना। अगर पूरे फंक्शन पर मॉड लगाया जाए तो क्या करना होता है बेटा जी? सर जो पार्ट अबव एक्स एक्सिस है वो एज इट इज रहता है, और जो पार्ट बिलो एक्स एक्सिस है उसको आप अबव एक्स एक्सिस लेके जाओ बाय टेकिंग मिरर इमेज। ये जो बिलो एक्स एक्सिस है इसको मिरर इमेज लेकर ऊपर पहुंचा दो, ठीक है, ये रहा, ये एफ ऑफ मॉड एक्स का ग्राफ, मतलब पूरे पर मॉड। अब हम क्या कर रहे हैं, दूसरे वाले में यहां पर एक्स की जगह मॉड लगाया, मतलब एक्स की जगह मॉड, यहां से यहां जा रहे हैं तो हमने सिर्फ एक्स की जगह मॉड लगाया। तो आप एक काम करो, remove left hand side of y axis, जो कि बताया था, बिल्कुल सही सर, वाई एक्सिस की लेफ्ट हैंड साइड हटा दी और राइट हैंड साइड की मिरर इमेज ले लीजिए। ये टू है तो ये पक्का माइनस टू होगा, और सर ये वाली वैल्यू माइनस वन है, ये वैल्यू वन है तो ये माइनस वन, तो ये रहा। अब एक जी एक्स फंक्शन बनाया गया जो कि इन दोनों के एडिशन के मुताबिक है। बहुत भाई सही। अच्छा मुझे एक बात बताओ, ध्यान सुनते जाना, कितने लोगों को ये दिखाई देता है कि ये एक कॉर्नर है?
समझ में आया? क्योंकि जब आप इसको ऊपर लेके जाओगे तो यहां पर एक कॉर्नर बनेगा, है ना। अच्छा, इसके इस तरफ जो डेफिनेशन थी, ध्यान सुनना, इसके इस तरफ जो डेफिनेशन है वो है एक्स स्क्वायर माइनस वन, और इसके इस तरफ जो डेफिनेशन है वो है माइनस वन, ठीक है। तो मैं आपसे एक चीज और जानना चाह रहा हूं, मैं आपसे एक चीज और जानना चाह रहा हूं, कितने लोग ये भी एग्री करते हैं कि ये भी कॉर्नर है? कैसे सर? इसका डिफरेंशिएशन अगर आप निकालोगे, अच्छा ये कॉर्नर नहीं है, सॉरी, यही तो मजा है। ये राइट साइड में जो ब्रांच चल रही है इसका डेरिवेटिव क्या आएगा? Two x. Sir left side में जो ब्रांच चल रही है इसका डेरिवेटिव आएगा जीरो। आपने डेरिवेटिव तो इसका टू एक्स निकाल लिया, बट आपको एक्स की वैल्यू जीरो ही पटकनी है, डेरिवेटिव की वैल्यू जीरो से थोड़े से इधर पर, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी? जीरो प्लस पर ये वैल्यू जीरो आएगी, और ये तो कांस्टेंट है, इसका डेरिवेटिव जीरो। तो भैया ये जो ग्राफ है ना, ये कॉर्नर नहीं है, ये वाला जो पॉइंट है ये कॉर्नर नहीं है, या फिर आप ये बोल सकते हो दिस पॉइंट इज डिफरेंशिएबल। मैंने चेक किया, और अगर ये पॉइंट डिफरेंशिएबल है तो सर ये भी डिफरेंशिएबल है, सिर्फ एक नॉन डिफरेंशिएबल पॉइंट आया। अब इधर आ जाओ सर, ये है एक्स स्क्वायर माइनस वन, ठीक है, ये है एक्स स्क्वायर माइनस वन और इसकी मिरर इमेज, ये पूरा ही graph x square minus one का है, तो ये सब जगह ही डिफरेंशिएबल है क्योंकि इसमें एक्स स्क्वायर माइनस वन है और ये भी graph x square minus one का ही है। कैसे? क्योंकि आपने इसी की ही मिरर इमेज ली है। तो एक बात बता, ये तो हमेशा डिफरेंशिएबल, ये x बराबर वन पर कॉर्नर है जहां पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है। सर कैसे बना कॉर्नर? बिकॉज ये आ रहा था और आपने इसको पलट दिया, ठीक है। तो एक मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, हाँ ध्यान सुनना, कि अगर दोनों को जोड़ दिया जाए तो this is non differentiable at x equals to minus one, sorry non differentiable at x equals to one, समझ पा रहे हो क्या? And this is always differentiable. जवाब बता दो फटाफट। तो सर दोनों का addition is non differentiable at only one point, और वो वन पॉइंट कौन सा होगा? एक्स बराबर वन। सिर्फ ये एक्स बराबर वन पर नॉन डिफरेंशिएबल होंगे। यस और नो? देख ले आराम से यार, दोनों ग्राफ समझ में आए, बात समझ में आई है तो फटाफट वाई एस लिख के भेज दे यार। ये ग्राफ बनाया ऑलवेज डिफरेंशिएबल, ये ग्राफ बनाया, ये एक पॉइंट पर कॉर्नर, ये पॉइंट स्मूथ है। कैसे चेक किया? क्योंकि सर यही कॉर्नर ऊपर उठ के गया, तो इसका इधर क्या है फंक्शन की value two x square minus, sorry x square minus one, derivative two x, zero रखोगे डिफरेंशिएशन जीरो, मतलब इसके इधर टेंजेंट का स्लोप जीरो, इसके इधर टेंजेंट का slope zero, left hand derivative right hand derivative दोनों जीरो, तो मतलब ये कॉर्नर नहीं है, दिस पॉइंट इज डिफरेंशिएबल। तो ये डिफरेंशिएबल है तो यही ऊपर गया तो ये भी डिफरेंशिएबल, ये कॉर्नर है। मेरे ख्याल से बात समझ में आती है।
अगला बहुत ही आसान सा ग्राफ है भैया, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि जो y बराबर under root of one minus x square होता है, this is nothing but semi circle. ये क्या होता है बेटा? हाँ पूरा लिख लो, under root of a square minus x square होता है ना, तो दिस इज सेमी सर्कल, ठीक है। फटाफट देखना जरा। सर सेमी सर्कल कैसे? बिकॉज अगर आप दोनों तरफ इसमें स्क्वायर करके जोड़ोगे तो ये आया वाई स्क्वायर बराबर वाई स्क्वायर बराबर a square minus x square. ये फॉर्मेट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। X square plus y square बराबर ए स्क्वायर। तो सर ये एक सेमी सर्कल होता है, समझ में आया? ये क्या होता है बेटा? एक सेमी सर्कल होता है। ये क्या होता है बेटा? एक सेमी सर्कल होता है। फटाफट देखना जरा, जिसमें ऊपर वाले ब्रांच की जो इक्वेशन है, ऊपर वाले ब्रांच की जो इक्वेशन होती है वो प्लस वाली, दिस इज वाई बराबर under root of a square minus x square. और ये जो नीचे वाली ब्रांच की इक्वेशन है, आधा पार्ट, इसीलिए मैंने सेमी सर्कल लिखा है, ये होता है y बराबर minus under root of a square minus x square. मतलब वैसे तो ये फंक्शन नहीं है, बट y को अकेला करोगे तो दो ब्रांचेस मिलेगी, आधा सेमी सर्कल वो भी फंक्शन होता है, आधा सेमी सर्कल वो भी फंक्शन होता है। तो हमें ये तो समझ में आ गया कि सर ये सेमी सर्कल लिखा हुआ है और ए की वैल्यू, ये जो पॉइंट है ना, ये दोनों, this point is a comma zero and this point is minus a comma zero, ठीक है। बस सर काम खत्म, दोनों का ग्राफ बनाइए, आगे बढ़िए। मैंने कहा बहुत बढ़िया। क्या आप समझ पा रहे हो कि ग्राफ रिलेटेड कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं? और बेसिक बेसिक है, ध्यान रखना, ठीक है, ठीक है। चलिए, minus under root of one minus x square, नीचे वाला सेमी सर्कल सर, एक ही जगह यहां पर वन है तो माइनस वन और वन अंडर रूट ये वाला, ठीक है। अब माइनस मॉड ऑफ एक्स का ग्राफ कैसा होगा सर? मॉड ऑफ एक्स का ग्राफ ऐसा होता है, पूरे को माइनस साइन से मल्टीप्लाई करते हो, अगर आप पूरे फंक्शन को माइनस साइन से मल्टीप्लाई करते हो, मॉड को आपने माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो जो भी ग्राफ है उसको एक्स एक्सिस के अबाउट पलट दो, जो ऊपर है वो नीचे, जो नीचे है वो ऊपर। सर यहां पर सिर्फ ऊपर ऊपर वाला हिस्सा है तो ये नीचे आ जाएगा, नीचे वाला कोई हिस्सा होता तो वो ऊपर चला जाता। ये एक ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन। तो mod of minus mod of x का ग्राफ जो है वो ऐसा हो जाएगा, हाँ है ना। अब मेरी बात ध्यान सुनना, <clears throat> मैक्सिमम का मतलब होता है दोनों को एक एक्सिस पर प्लॉट करने के बाद में यहां से लेफ्ट टू राइट मूव करना स्टार्ट करो, जिसका ग्राफ ऊपर लाई कर रहा है वो मैक्सिमम होगा। जैसे कि मान लो ये है माइनस मॉड ऑफ एक्स का ग्राफ और ये ग्राफ है बेटा minus under root of one minus x square का। अगर आप एफ एक्स का ग्राफ देखना चाहते हैं कि एफ एक्स का शेप कैसा होगा, तो आप क्या करो, लेफ्ट टू राइट मूव करो, जिसका ग्राफ ऊपर लाई कर रहा है वो शेप चलेगी एफ एक्स के हिस्से में जाएगी, ठीक है। इस पॉइंट के बाद में सर ये ऊपर आ गया, इस पॉइंट के बाद में सर ये ऊपर आ गया, इस पॉइंट के बाद में सर ये ऊपर आ गया। तो ये जो आपको शेप दिखाई दे रही है ये किसकी ग्राफ, किसकी शेप है सर? ये हमारे पास एफ एक्स का ग्राफ है। This is the graph of y बराबर एफ एक्स। और हमें बात करनी है माइनस वन और वन ओपन पर, माइनस वन और वन ओपन पर, मतलब सर हम इन पे तो चर्चा करेंगे ही नहीं, इस पर और इस पर हॉलो सर्कल है। इसके बीच में वो पूछ रहा है कि कितने ऐसे पॉइंट है जहां पर ये डिफरेंशिएबल नहीं है, ठीक है। If K be the set of all the points where f is not differentiable then K has exactly कितने एलिमेंट्स? तो सर दिख रहा है साफ साफ, एक, दो और तीन। तो K की वैल्यू जो है वो तीन पॉइंट्स ऐसे आ गए जहां पर फंक्शन जो है वो क्या है, नॉन डिफरेंशिएबल है। तीन पॉइंट्स ऐसे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। X equals to minus one और वन पर चर्चा नहीं करनी है, पहले ही बोल दे रहा हूं, क्योंकि उसने ओपन ब्रैकेट लगा रखा है। तो हमें तो सर इसके बीच में देखना है। कितने लोगों को बात समझ में आती है? थ्री एलिमेंट्स, तो option A is correct. Sir ये और ये और ये क्यों? क्योंकि कॉर्नर बन रहे हैं यार, ये दिख रहा है, ये कॉर्नर, ये वाला दिख रहा है, ऐसे आया फिर ऐसे चला गया कॉर्नर। समझे कि नहीं समझे? शाबाश, ग्राफिकली सॉल्व कर दे रहे हैं सर। ये तो फिर और सबसे आसान है, minimum of sine x and cos x non differentiable, कहां से कहां तक? मिनिमम का क्या मतलब है सर? अभी आपने मैक्सिमम का मतलब सिखाया, अब आप हमें मिनिमम का मतलब भी सिखा दीजिए। मैंने कहा बहुत बढ़िया। माइनस पाई से लेके पाई तक, माइनस पाई से लेके पाई तक साइन एक्स और कॉस एक्स का ग्राफ एक साथ ड्रॉ कर, ठीक है। हम्म, ये वाली वैल्यू है पाई, ये वाली वैल्यू है पाई बाई टू, और ये वाली वैल्यू है जीरो, ये वाली वैल्यू है माइनस पाई बाई टू, ये है माइनस पाई, और ये ग्राफ साइन एक्स का है। अब अगर मैं कॉस एक्स का ग्राफ ड्रॉ करने के लिए बोलूं, ठीक है, तो कॉस एक्स का ग्राफ भी हो गया, ठीक है, और माइनस पाई और पाई पर ओपन है भाई, अभी बोल दे रहा हूं, माइनस पाई और पाई पर ओपन है। हाँ <clears throat> अब मेरी बात ध्यान सुनना, अगर मैं आपसे बोलूं, मेरी बात ध्यान सुनना सर, मिनिमम का क्या मतलब है? जैसे आपने यहां पर मैक्सिमम का क्या बताया, लेफ्ट टू राइट मूव करिए, जो पार्ट ऊपर रह रहा है वो एफएक्स में काउंट होगा। तो सेम मिनिमम में अगर आप लेफ्ट टू राइट मूव करो, जो पार्ट नीचे रह रहा है वो एफएक्स में काउंट होगा। यहां से यहां सर इतना ब्रांच नीचे है, फिर ये दोनों बराबर हुए, फिर ये वाला पार्ट नीचे चल रहा है तो ये ये चलता जाएगा, यहां पहुंचे, फिर ये चलता जाएगा। तो जिस पार्ट में मैंने शेड किया है that is the graph of f x. सुनता जाना भाई, अब अपने अलग स्पीड में चल रहे हैं, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? ठीक है, हाँ है ना। अब मुझे एक बात बता, ये कौन कौन से पॉइंट पे भैया एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं? सर ये वाली वैल्यू होती है पाई बाई फोर, सर फिर ये वाली वैल्यू होती है थर्ड क्वाड्रेंट में minus three pi by four, ठीक है, आया ना। तो एक बात बताओ, ये कहां कहां पे नॉन डिफरेंशिएबल है? माइनस पाई और पाई की चर्चा करनी नहीं, ओपन ब्रैकेट है भाई साहब। तो सर ये दो ही पॉइंट है जहां पर नॉन डिफरेंशिएबल है, एक ये वाला क्योंकि यहां कॉर्नर बन रहा है और एक ये वाला, बस। तो जो हमारा एस आया उसमें कौन कौन सी वैल्यू आई? एक तो पाई बाय फोर आया, एक minus three pi by four आया। अब भैया पूछ रहे हैं कि जो एस है वो इनमें से किसका सबसेट है? S is the subset of which of the following, मतलब ये दोनों एलिमेंट्स किसमें प्रेजेंट है? Sir minus three pi by four और पाई बाय फोर, ये मत बोल देना यहां पे ऐसे लिखे हुए हैं, तो लैंग्वेज ध्यान से देख लो, S is the subset of which of the following, इनमें से किसका सबसेट है? तो सवाल का जवाब पूरा जानने से पहले हड़बड़ी में ना रहे। सर पाई बाय फोर और minus three pi by four इसमें प्रेजेंट है, तो बिल्कुल सही ऑप्शन यही हो गया, इसी का ही सबसेट है। सर इसमें minus three pi by four है पर इसमें पाई बाय फोर नहीं है, तो ये इसका सबसेट नहीं हो सकता। ये दोनों एलिमेंट्स किसमें प्रेजेंट है वो देखना है। सर ये भी नहीं, ये भी नहीं, option A is correct, option A is correct, बिल्कुल सही। देख रहे हो ग्राफिकली देख पा रहे हो कितना जोरदार, मतलब कितने प्रकोप तरीके से सवाल आ रहे हैं भैया। हाँ बहुत जोरदार, जिसमें आपको बेसिक बेसिक ग्राफ्स की नॉलेज हो और आपको ये मैक्सिमम मिनिमम बनाना आता हो। जैसे अब ये वाला पार्ट है, ध्यान सुनना, बना के दिखाता हूं आप समझ जाएंगे। पहले आप बनाइए एक्स स्क्वायर और मॉड एक्स का ग्राफ। तो भाई साहब एक्स स्क्वायर का ग्राफ ऐसा होता है, ठीक है, और मॉड एक्स का ग्राफ यही बना दे रहा हूं। ये दोनों एक दूसरे को वन और माइनस वन पे कट करते हैं। और ये वाला जो आपको ग्राफ बनाना है ये mod of x less than equal to two, मतलब टू और माइनस टू के बीच में, सामने देखते रहिएगा प्लीज, टू और माइनस टू के बीच में। सर टू पर एक्स स्क्वायर की वैल्यू आती है सर फोर, और टू पर मॉड ऑफ एक्स की वैल्यू आती है सर माइनस टू पर भी टू, ठीक है। अब इन दोनों के बीच में मैक्सिमम लगा दिया भैया, इनमें से जो बड़ा है वो हमें कंसीडर करना है। तो लियो सर, बड़ा मतलब जो ऊपर लाई करेगा।
ठीक है, बिल्कुल सही। और अब ध्यान सुनना, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है x बिलोंगिंग टू 2 से लेके 4, और मतलब मॉड ऑफ x अगर 2 से 4 है तो माइनस फोर से लेके माइनस टू यूनियन 2 से लेके 4, ठीक है। मतलब ये वाला ग्राफ बनेगा 8 माइनस टू मॉड एक्स का। पहले मैं बता दूं, मॉड एक्स का ग्राफ होता है ऐसा, माइनस टू मॉड एक्स का ग्राफ हो जाएगा ऐसा, पूरा सा पलट दो, ठीक है। हम्म। अब इसमें प्लस एट किया है तो eight minus two mod x का ग्राफ आप इस पूरे को 8 यूनिट ऊपर शिफ्ट कर दो, तो ये वैल्यू आएगी जीरो कॉमा एट। समझ गए, आया ना। अब मेरी बात अगर आप ध्यान से सुन पा रहे हो, वैसे भी two eight minus two mod x के ग्राफ की ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है यार, ये ये कुछ नहीं, एक स्ट्रेट लाइन का ग्राफ ही तो बनेगा, बना सकते हैं सर हम इसको, बस थोड़ी प्लॉटिंग गड़बड़ हो गई। Eight minus two mod x का जो ग्राफ है ना बेटा, वो ऐसा बनेगा, देखना। इनफैक्ट ये नहीं बनाना चाहिए सर, आपने ये जो ग्राफ बनाना है ना eight minus two mod x का, वो 2 से लेके 4 तक बनाना है। तो 2 पर तो ये ग्राफ हो गया, 4 तक अगर आप इसमें 4 रखोगे x की वैल्यू 4, तो 4 into two eight, eight minus eight zero, तो मतलब सर ये 4 पर वैल्यू देगा 0। वैसे तो ये पूरी लाइन आएगी, बट आपको इस लाइन का पूरा सिर्फ इतना सा पोर्शन उठाना है 2 और 4 के बीच में। सर 2 पर ये कितनी वैल्यू देगा, 4, four minus, eight minus four that is 4, तो मतलब ये 4 पर यहीं आएगा, और सिमिलरली ये इधर भी इधर ही जाएगा, ठीक है। अब आप आराम से देख लीजिए, अब आप आराम से देख लीजिए, जो आपको फाइनल शेप मिल रही है ना, फाइनल शेप मिल रही है वो ये वाली है। पूरा पिंक ग्राफ बना दे रहा हूं, ध्यान रखना। ये है एफ एक्स का ग्राफ, ये है एफ एक्स का ग्राफ, और जहां पर ये इंटरसेक्ट करते हैं ना मॉड एक्स और एक्स स्क्वायर, वो 1 और माइनस वन है जी। कितने कॉर्नर बनते हुए दिखाई दे रहे हैं? और उसने बोला माइनस फोर और फोर ओपन पर, ये बात ध्यान रखिएगा बार बार कि वो आपसे कहां चेक करवा रहा है। तो माइनस फोर और फोर ओपन पे बात कर रहा है भाई साहब, तो 4 और माइनस फोर की तो चर्चा करनी ही नहीं है। सर एक कॉर्नर बिल्कुल सही, फिर सर ये दूसरा कॉर्नर बिल्कुल सही, सर तीसरा कॉर्नर बिल्कुल सही, चौथा और पांचवा, मतलब आप बोल सकते हो minus two, minus one, zero, one और टू, इन सभी पर ये नॉन डिफरेंशिएबल होगा। इन सभी पर ये क्या होगा, नॉन डिफरेंशिएबल। तो minus two, minus one, zero, one and two, sir option A.
ये सारे ऑप्शन ए वाले ही एक साथ कैसे आ गए? <laughs> सारे ऑप्शन ए वाले, ए वाले, ए वाले। <clears throat> चलिए जी एक और सवाल देखते हैं फटाफट। पहले ही वहां ग्राफ वाले बहुत सारे करवा दिए, समझ गए। अच्छा कॉर्नर में किसी को डाउट तो नहीं है क्या? कई कई बार तो सर आप बोलते हो कि कॉर्नर नहीं बनेगा, जैसे कि शेप देख पा रहे हो, इसकी जो शेप आ रही है वो फाइनली जिस पार्ट पे मैंने शेड किया है वो ऐसा नहीं, फिर यहां से लेके यहां तक ऐसा, फिर उसके बाद में ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा और फिर ऐसा। कुछ बच्चों को यहां पर ये डाउट आ सकता है कि सर कॉर्नर बनेगा कि नहीं, तो चेक करने का बड़ा आसान सा तरीका होता है। ये जो लाइन यहां पर चल रही है ये लाइन होती है y बराबर x, और ये जो ग्राफ यहां चल रहा है सर ये होता है एक्स स्क्वायर। आप x बराबर वन पे चर्चा करना चाह रहे हैं, जैसे कि इसका स्लोप निकालेगा, इसका स्लोप आएगा वन, है ना, डिफरेंशिएशन, इसका डेरिवेटिव, इसका स्लोप आएगा सर टू एक्स। अब वन से बड़े पर यहां से स्लोप निकाल, राइट हैंड डेरिवेटिव, तो वो आएगा टू, वन से छोटे पर यहां से स्लोप निकाल, वो कितना आएगा वन। राइट हैंड डेरिवेटिव और लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव फाइनाइट तो है पर बराबर नहीं है, तो भैया ये जो है ये कॉर्नर है, समझे कि नहीं समझे? ये जो है ये क्या है, कॉर्नर है। सिमिलरली ये भी कॉर्नर है तो ये भी कॉर्नर है। मॉड में सर ये चोंच तो कॉर्नर होती ही है, समझ गए? तो अगर आपको कभी डाउट हो कि कॉर्नर ऐसा ही नहीं है, सीधा ही बोल दो आप। अगर आपको कभी डाउट हो तो आप क्या कर लो, ऐसे उनकी डेफिनेशन लिखकर फिर उसको डिफरेंशिएट करके देखो, समझ गए? ऐसे डेफिनेशन लिखकर। हम्म हम्म ये एक Special function है। ये क्या है बेटा? स्पेशल। कहीं पे भी जाते हो हर एक की स्पेशल चीज होती है ना, स्पेशल चाय, स्पेशल छोला भटूरा, है ना, है ना। हम्म। हाँ सर। <laughs> सर हमें घर वाले लेके जाते हैं, उनके लिए हम ही स्पेशल हैं। बोले हमारे लिए स्पेशल बेइज्जती। <laughs> बोले कुछ भी हो कहीं भी ले जाओ, हमें सबसे पहले आगे कर देते हैं और स्पेशल बेइज्जती हमारी करके दिखाते हैं। मैंने कहा कोई बात नहीं, घर वाले हैं ना। तो ये एक Special function है, मतलब ये स्पेशल क्वेश्चन बोल दो या फंक्शन बोल दो। करने का तरीका, जो सवाल सॉल्व करने का तरीका ध्यान से सुनना, क्योंकि भैया ये जो है ना वो कई बार आ चुका है। स्पेशल क्वेश्चन, तरीका एंड सवाल, तरीका एंड सवाल दोनों याद रहें, ठीक है, तरीका एंड सवाल दोनों याद रहें, बिल्कुल सही। आईआईटी में रिपीट भी हो चुका है, बिल्कुल सही, ठीक है। आईआईटी में ये जो कॉन्सेप्ट है ये वाला, आईआईटी में ये क्या हो चुका है बेटा, रिपीट, ठीक है। हिम्मत में हो ना भाई, जिंदा हो। पानी खत्म हो गया, पानी भर के लाता हूं। अभी पढ़ी है L.M.V.T और Rolle's Theorem, क्या कर रहे हो भैया, ऐसे ना चलो वो काम। हाँ तैयारी करनी है कि नहीं?
बहुत बढ़िया, ठीक है। ध्यान सुनना, बहुत सिंपल सी बात से स्टार्ट करूंगा। सर एक इनइक्वालिटी दे रखी होगी, इसको देखते ही बच्चे पता नहीं हाथ पैर फूल जाते हैं। और जहां तक मुझे याद आ रहा है, ये सवाल जो है जिस टाइम हमने ए I triple E दिया था उस टाइम भी ये सवाल आया था, बिल्कुल सही। ठीक है, ऐसा कुछ होगा, दोनों तरफ मॉड मॉड होगा और आपको देखते ही इस सवाल को पता चल जाएगा कि क्या करना है। सुनते जाना ध्यान से, ठीक है। आ जाइए यहां से, एक काम करो, आपको बस ये वाला फॉर्मेट बनाना होता है, ध्यान रखना। Form this f of x minus f of y upon x minus y, ये बनाओ और इसमें फिर क्या करो, limit x approaches to y कर दो। बस ये स्टेप्स आप याद कर लो, चाहे तो कोई दिक्कत नहीं है, रटने पड़े तो रट भी लीजिए, ठीक है। तो सर हमें एक काम करना है, इसके नीचे mod of x minus y बनाना है, बिल्कुल सही है ना। हम्म तो मैं इसको इधर डिवाइड कर रहा हूं ये मानते हुए कि x और y बराबर हो तो तो सेटिस्फाई कर ही रहा है। देख लो x और y दोनों बराबर रख दो तो zero less than equal to zero, बिल्कुल सही। तो बराबर ना हो तो बराबर ना हो तो आप डिवाइड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां लिखा हुआ है mod of f x minus mod of f y, ठीक है, मतलब इस पूरे पे मॉड, और यहां पर मैंने लगा दिया mod of x minus y. यहां से एक पावर हटा के मैं इधर ले आया और यहां बचेगा two into x minus y के मॉड की power half, x minus y के मॉड की पावर हाफ। सर जब आप इधर डिवाइड कर रहे हो, सर जब आप इधर डिवाइड कर रहे हो तो इनइक्वालिटी चेंज नहीं होगी। मैंने कहा मॉड है बेटा, मॉड अगर है मतलब that is positive number है। सर एक्स और वाई बराबर हो जाए तो, तो बराबर हो जाए तो वो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, जीरो बराबर जीरो वाली सिचुएशन है। जब बराबर ना हो तब हमने ये बात लिखी है, समझ गए? ठीक है। कितने लोग एग्री करते हैं कि आप इस मॉड को इंडिविजुअली लिखने की जगह ऐसे कंबाइंड भी लिख सकते हो? मॉड को इंडिविजुअली इंडिविजुअली लिखने की जगह आप ऐसे कंबाइंड भी लिख सकते हो, ठीक है। अब आपको एक छोटा सा डेरिवेटिव वाला फॉर्मूला याद दिलवाता हूं, ठीक है, है ना। आप ये जो बोलते हैं ना राइट हैंड डेरिवेटिव या लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव, फाइनली दोनों बराबर होते हैं, डिफरेंशिएबल होता है। जैसे आप इसमें क्या बोलते हो, limit h approaches to zero plus f of a plus h Minus f of a upon a plus h minus a, यही तो होता है। देखना जरा ध्यान से, आप इसको बोलते हो एफ डैश ए, है ना, यही है ना। मैं आपको ये बात समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि यहां पर लिखे हुए नंबर का क्या काम है, यहां पर लिखे हुए नंबर का काम है इन दोनों वैल्यूज को नजदीक लाना, a plus H और a को नजदीक लाना, तो h की वैल्यू जीरो होने लगी, ठीक है। तो ये दोनों वैल्यूज जीरो नजदीक आने लगी। तो जब ये दोनों वैल्यूज ऊपर और नीचे नजदीक आने लगती है तो ये डेरिवेटिव बन जाता है फंक्शन का। यही है हमारे पास, लेफ्ट हैंड डेरिवेटिव निकाल लो चाहे राइट हैंड डेरिवेटिव निकाल लो, यही है कि ऊपर दोनों वैल्यूज नजदीक आने लगे और नीचे भी दोनों वैल्यूज नजदीक आने लगे तो वो पूरा फंक्शन का डेरिवेटिव बन जाता है, एफ डैश एक्स आप बोल सकते हो। हाँ है ना, क्या मेरी बात समझ गए? तो जब आप इस पे दोनों तरफ limit x approaches to zero, sorry x यहां पर नहीं कर सकते अब, अब आपको एक को किसी दूसरे की तरफ अप्रोच करवा दो। तो जैसे आपने क्या किया, x अप्रोचेस टू y कर दिया, ठीक है, इसको भी थोड़ा दूर लिख देता हूं। यहां पर भी आप दोनों तरफ limit x approaches to y, और यहां क्या लिखा हुआ है, this is two into mod of x minus y की पावर हाफ। मेरी बात ध्यान सुनना, मैं सिर्फ आपको यह समझाने की कोशिश कर रहा हूं, जब x y की तरफ जाएगा तो ये दोनों वैल्यूज नजदीक आएंगी ऑब्वियसली। x जब y की तरफ मूव कर रहा है तो x और y नजदीक आ गए, मतलब y माइनस वाई ये भी लगभग जीरो, ये भी जीरो। तो ये पूरा अंदर वाली चीज क्या बन गई, मैं वो आपसे पूछना चाह रहा हूं। कुछ लोग बोलेंगे एफ डैश जीरो, नहीं सॉरी, कुछ लोग बोलेंगे एफ डैश एक्स, कुछ लोग बोलेंगे एफ डैश वाई। मैंने बोला उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, आप कुछ भी बोल दो, चाहो तो आप एफ डैश एक्स बोल दो, चाहे आप एफ डैश वाई बोल दो। फंक्शन का डेरिवेटिव बन रहा है, बस आपको ये ध्यान रखना है अकॉर्डिंग टू दिस फिनोमिना जो यहां सिखाया, जो यहां होता है। हाँ है ना, समझ में आई बात? बस तो ये मॉड ऑफ दिस, ये लिमिट हट गई। अब जब x और y को आप बराबर लेके आओगे, ये वैल्यू कहां है सर, दोनों बराबर होने की कोशिश करेगी, ये वैल्यू हो जाएगी जीरो। एक बात बताओ, ये बोल रहा है कि मॉड जो है वो जीरो या जीरो से छोटा होना चाहिए। सर मॉड कभी जीरो या जीरो से छोटा नहीं होता, मॉड जो है वो जीरो हो सकता है, है ना, मॉड जो है वो यहां पर जीरो हो सकता है। किसी फंक्शन का मॉड अगर जीरो हो तो मुझे ईमानदारी से खुल के बताइएगा कितने लोग एग्री करते हैं कि जो फंक्शन है, फंक्शन f is constant. क्यों? क्योंकि उसके मॉड की वैल्यू जीरो है। ये पूरा तामझाम ही मॉड की वैल्यू जीरो देने के लिए गया। अब यहां पर ये मत देखकर कंफ्यूज होना, भी बोल रहा हूं एफ डैश वाई देखकर, आप इसमें वाई अप्रोचेस टू एक्स भी कर सकते हो, तो ये एफ डैश एक्स लिखा जाएगा, एक ही बात है वो तो, दोनों वेरिएबल है, एक्स और वाई की जगह बदल दो यार, यहाँ पे एफ डैश एक्स लिख लोगे तो भी कोई परेशानी नहीं है। तो एफ डैश एक्स अगर जीरो आ रहा है मतलब फंक्शन जो है वो कांस्टेंट है, और अगर फंक्शन कांस्टेंट है तो जीरो पर वैल्यू वन है। तो यहां से हमें समझ में आ गया सर, जो हमारा फंक्शन है ना वो एफ एक्स बराबर वन ही है।
क्योंकि आपने जीरो पर वैल्यू वन दे रखी है, तो सर किसी भी एक पॉइंट पर वैल्यू वन दे रखी है तो हमेशा के लिए वन होगी। अब ये देख ले, ये क्या पूछ रहा है सर, ये तो कुछ नहीं, जीरो से लेके one f square of x d x, और एफ एक्स हमेशा वन ही है सर, ये पूरा आ गया वन, क्योंकि डी एक्स का इंटीग्रेशन होता है वन ऑब्वियसली, और वन माइनस जीरो आ गया कितना वन, इसका भी ऑप्शन ए इज करेक्ट। समझ गए? अब ये जो पार्ट है ये रिपीट हो रहा है आईआईटी में भैया, तो आराम से देख लीजिएगा, घबराने की कोई जरूरत नहीं है। कितने लोगों को बात समझ में आई? और इफ यू वांट, वैसे बोलना तो नहीं चाहिए, बट आप चाहो तो ये जवाब याद कर सकते हो, इसकी स्ट्रक्चर याद कर लो अच्छे से, इसकी शक्ल देख ले। बट हाँ, कई कई बार ऐसा होता है कि ये पूरा पूरा चला जाएगा तो यहाँ पे टू ही बचता है, तो वहां से डेरिवेटिव की हमें एक रेंज निकल के आती है, समझ पा रहे हो? यहाँ पे x माइनस वाई की टर्म अगर बचे ना तो इसका मतलब समझ लेना फंक्शन कांस्टेंट है, ठीक है। तो मैं तो ये पूरा अब क्या क्या रटवाऊंगा, तो आप इस प्रोसेस को ध्यान रखें कि ऐसा करते हैं। क्या मेरी बात समझ गए? आप इस प्रोसेस को ध्यान रखें। आ जाइए, ठीक है भाई। फिर एक फंक्शन ये है, कॉन्सेप्चुअल प्रॉब्लम है जी बिल्कुल। आर से आर डिफरेंशिएबल फंक्शन है, सी पर वैल्यू जीरो होती है एफ की, जी एक्स जो है वो मॉड ऑफ एफ एक्स है, देन एक्स बराबर सी, एक्स बराबर सी पर जो जी एक्स है वो क्या होगा? मतलब एक फंक्शन है उसकी वैल्यू सी पर जीरो होती है, जो फंक्शन है उसकी वैल्यू सी पर जीरो होती है, मेरी बात ध्यान सुनना, ठीक है। एक फंक्शन है उसकी वैल्यू सी पर जीरो होती है, तो पहले हम x बराबर सी पर वैल्यू कैलकुलेट करते हैं। सर वो तो बहुत सारे तरीके से हो सकती है, किसी भी फंक्शन की वैल्यू, ये देख रहे हो, सी पर जीरो होगी तो हो सकता है वो फंक्शन ऐसे क्रॉस कर जाए, एफ एक्स, एफ एक्स की बात हो रही है सर, हो सकता है वो फंक्शन ऐसे टच करके जाए, रिपीटेड रूट हो, ऐसे टच करके जाए। हो सकता है sir odd times repeated root हो, हो सकता है ऑड टाइम्स रिपीटेड रूट हो। ये तीनों केस है, क्योंकि उसने बोला कि एक फंक्शन है जो कि डिफरेंशिएबल है और उसकी सी पर वैल्यू जीरो होती है। अब हमें इन तीनों का मॉड लेकर ग्राफ बनाना है, ठीक है। ये सारे ग्राफ किसके हैं बेटा? एफ एक्स के। अब यहां पर मैं जी एक्स का ग्राफ बना रहा हूं, that is mod of f x. सुनता जाना आराम आराम से। तो इस केस में अगर आप मॉड ऑफ एफ एक्स बनाते हो तो ऑब्वियसली सी पर ऐसा कुछ आ जाएगा। इस केस में अगर आप मॉड बनाते हो तो सर ये ऐसा ही रहेगा, और इस केस में अगर आप मॉड बनाते हो तो ये भी ऊपर चला जाएगा। ये वाला पॉइंट भी डिफरेंशिएबल, ये भी डिफरेंशिएबल, ये भी डिफरेंशिएबल, डिफरेंशिएबल, ये चारों पॉइंट्स डिफरेंशिएबल, ये डिफरेंशिएबल है पर ये नॉन डिफरेंशिएबल है। अब मेरी बात ध्यान सुनना, अब वो पूछ रहा है कि gx जो है वो x बराबर c पर नॉन डिफरेंशिएबल होगा अगर f डैश c जीरो हुआ तो। अच्छा एक बात बताओ, इनमें से डेरिवेटिव f डैश c कहां कहां जीरो है? जो फंक्शन है उसका डेरिवेटिव कहां कहां जीरो है? सर यहां पर f dash c non zero है, है ना, कुछ ना कुछ स्लोप आ रहा है। सर यहां पर f डैश c जीरो है और यहां पर f डैश c जीरो है, समझ पा रहे हो? तो इनमें से कौन से केस में gx डिफरेंशिएबल होगा, इनमें से कौन से केस में gx डिफरेंशिएबल होगा, सामने देख के बताओ। सर ये तो ऑप्शन गलत हो गया, क्योंकि ऐसा हुआ तो डिफरेंशिएबल हो तो जाएगा। डिफरेंशिएबल अगर f dash c non zero हो तो ये भी गलत, क्यों? क्योंकि अगर f dash c non zero है तो यहां से यहां जाओगे तो इसका तो डेरिवेटिव सर बिल्कुल गलत। डिफरेंशिएबल अगर f डैश c जीरो हो तो बिल्कुल सही, अगर f dash, f dash c zero है तो ये वाला पॉइंट डिफरेंशिएबल, इसका मॉड भी differentiable. F dash c zero है तो ये वाला पॉइंट डिफरेंशिएबल, इसका मॉड भी डिफरेंशिएबल, है ना। तो sir option B is correct, ठीक है। और ऑप्शन ए बोल रहा है अगर एफ डैश सी जीरो हो गया तो ये नॉन डिफरेंशिएबल होगा, गलत बोल रहा है सर, गलत गलत, ये सारा गलत। तो बी इज करेक्ट, समझ पा रहे हो? मतलब हमने एक कॉन्टिन्यूअस डिफरेंशिएबल फंक्शन का ग्राफ बनाया जो सी पर एक्स एक्सिस को काटता है। तो एक ग्राफ एक्स एक्सिस पर इन्हीं तीन तरीके से काट सकता है। इस पर उसके डेरिवेटिव की वैल्यू, फंक्शन के डेरिवेटिव की वैल्यू सी पर नॉन जीरो होगी, इन दोनों पर जीरो होगी। जब जीरो होगी तो इनके मॉड भी, मॉड जो होंगे वो भी डिफरेंशिएबल आएंगे। कितने लोग समझ गए मेरी बात, है ना? तो ये conceptual problem, graphical problem, very good, बढ़िया सवाल पूछा। चलिए जी, <clears throat> बिफोर मूविंग अहेड फटाफट एक छोटी सी चीज देख लेते हैं। एक कई की बार Finding function वाले सवाल आते हैं, Finding function वाले सवाल आते हैं, ठीक है। उसमें आपको क्या करना है, बहुत सिंपल सी कहानी है। <clears throat> Solving functional equation using this, functional equation को सॉल्व करना है यूजिंग दिस, ठीक है। मतलब आपके पास एक रिलेशन आएगा, अभी सवाल बताऊंगा, तो कई कई बार वो बोलेगा फाइंड एफ एक्स और कई कई बार वो बोलेगा एफ एक्स से रिलेटेड जानकारी। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले आप डेरिवेटिव की वैल्यू ये लिख लो। हाँ, ये फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ डेरिवेटिव का फंक्शन है, मतलब ये ऐसा होता है, एफ डैश एक्स जो है वो हमेशा इसके बराबर होता है, ठीक है। Simplify above relation, simplify above relation given function equation, simplify above relation using, यहां पर बीच में यूजिंग है, ठीक है। एफ डैश एक्स की d y by d x, f x की जगह वाई रखकर फॉर्म में डिफरेंशियल इक्वेशन इंटीग्रेट करो, कॉन्स्टेंट्स निकालने के लिए इनिशियल कंडीशन यूज करो। मेरे ख्याल से आपको समझ में नहीं आई होगी, है, ठीक है। एक पूछ रहा था कितनी देर और पढ़ाओगे, आपके मोटिवेशन पे डिपेंड करता है, जिस हिसाब से क्लास का माहौल चल रहा है मुझे तो लग रहा है अभी रोक देना चाहिए। <clears throat> जैसे मान लो ये है, एक फंक्शनल इक्वेशन दे रखी है, फंक्शनल रूल दे रखा है। अभी आता हूं, सारे स्टेप्स मैं आपको अभी रिलेट करवा दूंगा, ठीक है। एक्स और वाई आर प्लस मतलब पॉजिटिव रियल नंबर्स है। आपको शो करना है कि जो फंक्शन है वो इस प्रकार का होगा जहां पर k जो है वो एफ डैश वन है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, स्टेप वन सबसे पहले, स्टेप वन सबसे पहले ये वाला स्टेप लिखना है कि भैया जो एफ डैश एक्स होता है, चाहे कोई सा भी सवाल हो, limit h approaches to zero plus f of x plus h minus f x upon h, ठीक है। और मैं बता दूं यहां पर, ठीक है, इसमें भी लिख देता हूं यहां पर, इसमें ना अब वेरिएबल जो है that is h, variable is h, ठीक है। एक्स और वाई को आप कांस्टेंट मान के चलेंगे, समझ गए, आया ना। तो पहला स्टेप लिख लिया आपने। अब आप एक काम करो, <clears throat> हाँ ध्यान सुनना, अब आप एक काम करो, f of x plus h minus f x upon h लिखा हुआ है, जी बिल्कुल सर, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। अब उसने क्या बोला, स्टेप टू देखना जरा, वो बोल रहा है कि simplify above relation, above relation, इस रिलेशन को सिंप्लीफाई करो using given functional equation, using given function equation या फंक्शनल इक्वेशन, ठीक है, हाँ ना। तो आपको जो फंक्शनल इक्वेशन दे रखी है इसको यूज करके इसको सिंप्लीफाई करो। जो मुझे फंक्शनल इक्वेशन दे रखी है वो तब लगेगी, ध्यान सुनना, मुझे जो फंक्शनल इक्वेशन दे रखी है वो तब लगेगी जब f के अंदर दो नंबर्स मल्टीप्लीकेशन में होंगे, जब f के अंदर दो नंबर्स मल्टीप्लीकेशन में होंगे, और वो इस इक्वेशन को ऐसा कर देगी, x बाहर f ऑफ वाई अंदर, मतलब f के अंदर y, y बाहर x के अंदर f, ठीक है। ये हो गया हमारे पास फंक्शनल इक्वेशन, ठीक है। अब मुझे ये वाली फंक्शनल इक्वेशन यहां लगानी है, तो बहुत आसान है, कैसे लगाओगे सर? पहले इसके अंदर दो को मल्टीप्लीकेशन में बनाओ, तो मैंने क्या किया, x कॉमन ले लिया अंदर से, तो ये आ गया one plus h upon x, सुनता जाना, ठीक है, माइनस एफ ऑफ एक्स, ठीक है, अपॉन एच। अब मैं ये सिंप्लीफाई कर रहा हूं इसके इस्तेमाल से, ठीक है, हाँ है ना, ये ठीक है, बोलो बोलो बोलो, बिल्कुल सही। अब सर आपने ऐसा क्यों किया, ये x कॉमन क्यों लिया? मैंने x कॉमन इसलिए लिया क्योंकि ये फंक्शनल इक्वेशन तभी लगेगी जब f के अंदर दोनों नंबर्स मल्टीप्लीकेशन में हो, तो मैंने बना लिया मल्टीप्लीकेशन में। अभी एक और सवाल करेंगे जिसमें इसकी जरूरत ही नहीं पड़ेगी ऐसे मल्टीप्लाई में बनाने की, समझ में आया? इसीलिए हम इस रूल को सिंप्लीफाई, मतलब इसके यूज से सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो ऐसा बनाना पड़ेगा। अब ये रूल प्ले कर रहा है x का और ये रोल प्ले कर रहा है बेटा y का। अब ये इक्वेशन लगा दे, ये क्या करेगी इस इक्वेशन के साथ sir, limit h approaches to zero plus f of x, ये x ये y, तो क्या कर रहा है सर, एक बार x बाहर f of one plus h upon x, है ना, जो y है वो अंदर, एक बार y बाहर और जो x है वो अंदर, तो ये हो जाएगा सर एफ एक्स, और बाहर माइनस एफ एक्स ऑलरेडी लिखा हुआ है, और डिनोमिनेटर में है जी h। समझ पा रहे हो? ये बाहर फंक्शन इसके ऊपर, फिर ये बाहर फंक्शन x के ऊपर, ये लगा दिया, और माइनस एफ ऑफ एक्स पहले से था। क्या मेरी बात समझ में आती है? हाँ है ना। अब बस इसको सॉल्व करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया, यहां पर जो h है वो वेरिएबल है, h is variable, बाकी x और y को आप कांस्टेंट मान के चलेंगे बेटा, ठीक है, ये ध्यान रखना, क्योंकि जिसको आप लिमिट स्टैंड करवाते हो ना वही वेरिएबल होता है, x जो है वो कांस्टेंट की तरह बिहेव करेगा। ठीक है सर, <clears throat> आया ना। चलिए जी, <clears throat> जब आप इसको अंदर भेजोगे सर ये क्या हो जाएगा, f x plus h upon x f x minus f x, ठीक है सर। यहां कितना आ जाएगा सर, ये तो एज इट इज रहेगा, ये ठीक है। अब सभी फंक्शंस, या फिर नीचे क्या लिखा हुआ है सर, ये लिखा हुआ है h, कैंसिल होता हुआ कुछ दिखाई दे रहा है? बोले सर बिल्कुल, ये और ये गया, ठीक है, है ना, कैंसिल होता हुआ दिखाई दे रहा है कि नहीं दे रहा है? बिल्कुल सही सर। हम्म, अब आपको यहां पर एक छोटी सी चीज समझनी पड़ेगी, ठीक है, वो क्या है अभी समझा देता हूं। जब आप इस h को इसके नीचे डिवाइड करोगे, ध्यान सुनना, और जब आप h को इसके नीचे डिवाइड करोगे, अब यहां से हम ऐसे मूव कर रहे हैं, तो ये लिखा हुआ है बेटा f of one plus h upon x, है ना, f of one plus h upon x, ठीक है, है ना, और ठीक है, यहां पर मैंने लिख दिया h अपॉन x। सुनता जाना, ये जो इसके नीचे जब h को लेके जाऊंगा तो ये डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में, और यहां आ जा, जब इसके नीचे डिवाइड करेगा h h cancel, sir ये बचेगा एफ एक्स अपॉन एक्स, और लेफ्ट हैंड साइड में कौन बचा हुआ था sir, f dash of x, यही था। यहां तक देख ले आराम से, पहले यहां तक अगर कुछ बात समझ में आई हो तो बताना जरा, ठीक है। कुछ नहीं करना होता जी, पहले इस इक्वेशन से स्टार्ट करें, उसके बाद में जो गिवन फंक्शनल रूल है उसको लगाकर सिंप्लीफाई करें। इसके बाद में आपको बस एक चीज देखनी आनी चाहिए, वो चीज कैसे देखते हैं वो मैं सिखा रहा हूं, घबराइए नहीं, ठीक है, बिल्कुल घबराने की कोई जरूरत नहीं है। आ, अब हाँ, ये मत सोचना कि सर आपने ये हटा क्यों दिया, वो मैंने कॉपी कर रखा है, ठीक है। चलिए अब हाँ, जो हमारे पास लेफ्ट साइड में बचा सर एफ डैश एक्स, और ये बचा sir f of one plus h upon x upon h upon x plus f of x upon x. और पूरे पर बाहर क्या लगा हुआ था, आपने एक बात पे ध्यान नहीं दिया सर, पूरे पर बाहर, पूरे पर बाहर limit h approaches to zero plus था, यहां पर भी आना चाहिए था, इसमें भी, इसमें भी, सब जगह। तो limit h approaches to zero plus मैं कहां कहां पे लगाऊं सर? लिमिट आप h approaches to zero plus सिर्फ इस पे लगा दो। मैंने बोला यार इस पे क्यों ना लगाऊं, बोले इसमें एच है ही नहीं, लगा के क्या करोगे? मैंने कहा ठीक है, क्योंकि ये तो पूरा कांस्टेंट है ना, इसमें एक्स एच है ही नहीं, तो इस पे क्या करोगे लिमिट लगा के, बिल्कुल सही, ठीक है। अब यहां पहुंच गए। अब मेरी बात ध्यान सुनना, <clears throat> कितने लोग इस बात से एग्री करते हैं अगर मुझे कभी एफ डैश वन लिखना हो तो मैं यही तो लिखूंगा, limit h approaches to zero plus f of one plus h minus f of one upon h, यही होता है एफ डैश वन। हाँ सामने देखते रहिएगा प्लीज, क्योंकि अब ये इसमें एक क्रिटिकल स्टेप है, यही होता है सर। एफ डैश वन का मतलब होता है जीरो प्लस की तरफ लेके जाओ या जीरो माइनस की तरफ भी ले जा सकते हो ऑब्वियसली, क्योंकि आप एफ डैश वन लिख रहे हो तभी लिख रहे हो ना जब डिफरेंशिएबल है। डिफरेंशिएबल है मतलब left hand derivative right hand derivative बराबर है, तो आप सिर्फ राइट हैंड डेरिवेटिव लिख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। सर यहां लिखा हुआ नंबर जीरो की तरफ जाना चाहिए और ये और ये सेम होना चाहिए, जीरो की तरफ जाना चाहिए। मैंने कहा कितने लोगों को यहां पर यह चीज दिखाई दी, वन प्लस एच नहीं है, एच अपॉन एक्स है, कोई बात नहीं, क्या ये जीरो की तरफ जा रहा है? हाँ सर, एक्स तो कांस्टेंट है और एच जीरो की तरफ जा रहा है। आपने बोला एक्स कांस्टेंट है, एच जा रहा है जीरो की तरफ, ठीक है सर, सेम है और ये भी जा रहा है जीरो की तरफ। आप चाहो तो h h approaches to zero plus लिख दो, चाहो तो h upon x approaches to zero plus लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एक्स तो कांस्टेंट है ना। सर बाकी सब चीज तो सेम हो गई, f of one plus something minus f of one कहां से लाओगे? मैंने कहा देख ध्यान से, ये मजेदार है, क्रिटिकल। एफ ऑफ वन जीरो है। सर कैसे पता चला? जब भी आपको किसी पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू निकालनी हो तो आप गिवन फंक्शन रिलेशन को ही यूज करेंगे। तो मैंने क्या किया, इसमें x बराबर वन और y बराबर वन पुट कर दिया। सर आप ऐसे पुट कर सकते हो? जी बिल्कुल, क्योंकि उसने बोला ये जो इक्वेशन है ये हर x और y पॉजिटिव के लिए वैलिड है, तो मैंने तो वन पुट किया है। तो जरा बताना क्या बन जाएगा सर? यहां बन जाएगा एफ ऑफ वन, यहां वन और ये एफ ऑफ वन, यहां वन और ये एफ ऑफ वन, तो सर ये आ जाएगा two times f of one. Sir इसको इधर लेके आओगे तो ये एफ ऑफ वन बराबर जीरो, कितने लोगों को ये बात समझ में आई कि यहां पर कुछ नहीं था तो मैं एफ ऑफ वन रख सकता हूं, एफ ऑफ वन का मतलब है जीरो। बोलो बोलो बोलो। अब ये बता दो मुझे, बता दो बता दो यार, <laughs> थोड़ा सा मुश्किल है, कोई बात नहीं। सर ये तो f dash x as it is आ गया, क्या मैं इस पूरे की जगह एफ डैश वन लिख सकता हूं? सर बिल्कुल सही। और सर क्या आप यहां पर एफ एक्स अपॉन एक्स लिख सकते हो? तो आंसर इज सर यस। ये हमारा हो गया स्टेप वन, फिर टू सिंप्लीफाई। स्टेप थ्री, जहां पर एफ डैश एक्स दिखे वहां पे dy by D x, और जहां पर आपको एफ एक्स दिखे वहां पर वाई लिखकर आप dy by D x के, मतलब समझ पा रहे हो, जहां पर आपको एफ डैश एक्स दिखे वहां पे dy by D x, जहां पे एफ एक्स दिखे वहां पे वाई लिखकर एक डिफरेंशियल इक्वेशन बनाए। मैंने कहा लो भैया अगले स्टेप में तो सर एफ डैश एक्स की जगह dy by D x, sir ये तो कांस्टेंट है, ठीक है, ये क्या है सर, कांस्टेंट है, और सर एफ एक्स की जगह वाई और ये एज इट इज एक्स। कितने लोगों को ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन दिखाई दी भैया? है ना, जिसका सॉल्यूशन या फिर सबसे पहले इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होगा। अब सर ये बातें कहां से आ गई, ये अब दूसरा चैप्टर है जो कि मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं आपको। लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है जिसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होता है e की पावर में integration of minus one upon x d x, और सर ये हो जाएगा e की power minus l n x, और सर इसकी वैल्यू आ जाएगी वन अपॉन एक्स। ठीक है, तो अगर आप इसके सॉल्यूशन की बात करते हो, अगर आप इसके सॉल्यूशन की बात करते हो तो सॉल्यूशन क्या होता है, y इंटू इंटीग्रेटिंग फैक्टर बराबर होल इंटीग्रेशन ऑफ यहां पर जो लिखा होता है वो और मल्टीप्लाइड बाय इंटीग्रेटिंग फैक्टर और ये dx। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? तो सर फाइनल आंसर कितना आ गया, y into one by x बराबर whole integration of f dash one into one by x d x. Sir ये हो जाएगा एफ डैश वन बाहर क्योंकि कांस्टेंट है, ठीक है, और वन अपॉन एक्स का integration is l n x plus constant of integration, और सर ये आ जाएगा y अपॉन एक्स। ठीक है, वापस आप y की जगह चाहो तो एफ एक्स लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, समझ में? हाँ, तो this is f x upon x. अब ये हमारे पास फंक्शन आ गया, ठीक है। Last step, using given initial conditions, use given initial condition to find constant. जो उसमें कांस्टेंट हो गए आप उसमें क्या करें, इनिशियल कंडीशंस को यूज करें। मतलब इनिशियल कंडीशन जैसे एफ ऑफ वन जीरो है, तो ये जो आपका कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन आया ना, इसमें x की वैल्यू वन पुट कर दें, put x equals to one, तो सर एफ ऑफ वन बनेगा that is zero upon one बराबर f dash one into L N one plus c. यहां से कितने लोगों को बात समझ में आई, सी की वैल्यू जीरो आ गई। अगर सी की वैल्यू जीरो आ गई तो हमारा जो फंक्शन है वो क्या दिखाई दे रहा है सर, फंक्शन आ गया, ये x यहां भेज दो, f dash one into x L N x, और कांस्टेंट ऑफ इंटीग्रेशन जो है वो जीरो आ गया। कितने लोगों को बात समझ में आती है यार, है ना भाई साहब, बहुत हालत खराब हो रही है। हाँ धीरे धीरे बच्चे भी गायब होते जा रहे हैं, कोई बात नहीं, पर वी आर here. क्या आपको ये बात समझ में आई? थोड़ा क्रिटिकल है बट घबराइएगा नहीं, पर इसके स्टेप जो है ना दैट आर फिक्स्ड. हाँ क्योंकि इस पे सवाल आते हैं तो जानना जरूरी है यार। ये लिख के स्टार्ट करना है, गिवन फंक्शन रूल अप्लाई करके सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, एच को मतलब इसको लिमिट की तरह सॉल्व करो। अच्छा इसका भी मैं एक तरीका बताता हूं। अगर मान लो आपको ये वाली चीज समझ में आ गई, ध्यान सुनना, बहुत सारे लोगों को सिर्फ इस पार्ट में दिक्कत होगी, सर ये आपने क्या बवाल कर दिया है ना, ये दिक्कत है, इसको भी हटा देते हैं। देख ध्यान से, मतलब माय मैक्सिमम कोशिश इज, माय मैक्सिमम कोशिश इज कि आपको एकदम सरल लगे चीजें। यहां तक क्लियर है, इसमें तो कुछ नहीं, एच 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 डिवाइड किया बेटा नीचे। अब यहां आके सर ये तो कांस्टेंट है क्योंकि आपने बोला था एच वेरिएबल है, तो एक बात बताओ, जब आप एच को जीरो की तरफ लेके जाओगे, ऊपर वाला जाएगा एफ ऑफ वन, और एफ ऑफ वन मतलब जीरो, और एच को जीरो की तरफ लेके जाओगे तो ये लिखा हुआ है जीरो। कितने लोग इस बात को एग्री करते हैं, अलग से सॉल्व करके दिखा रहा हूं यहीं पर ही, कि limit h approaches to zero plus. Sir सबसे ज्यादा बवाल हमें यही लगा कि आपने ये यहां पर यूज किया है। मैंने कहा ठीक है भाई, इसको आपने एफ डैश वन कैसे लिख दिया, ठीक है। इसी बात को मैं सरल तरीके से भी बता रहा हूं। तो अब ध्यान सुनना, लिमिट लगी हुई थी h approaches to zero plus, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इस पे ये बनेगा f of one plus h upon x upon h upon x, यही है। कितने लोगों को ये बात समझ में आती है, जीरो बाय जीरो फॉर्म है, है ना, क्योंकि f of one upon zero बनेगा। अब अब ये बता, जब जब जीरो बाय जीरो फॉर्म बनती है और ये एक फंक्शन डिफरेंशिएबल है, ध्यान रखना डेरिवेबल फंक्शन है, तो मतलब हम एल हॉस्पिटल रूल लगा सकते हैं, बिल्कुल सही। तो इस पे एल एच रूल लगा, और डेरिवेबल फंक्शन लगाने से पहले ही बोल दे रहा हूं वेरिएबल इज एच, एच के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन होगा। सर ये आ जाएगा f dash of one plus h upon x, और अंदर वाले फंक्शन में एच का कोफिशिएंट है वन अपॉन एक्स, तो वो बाहर आएगा, और डिनोमिनेटर में वन अपॉन एक्स, ये और ये कैंसिल कर दे, और एच जा रहा है जीरो की तरफ। कितने लोगों को ये बात समझ में आई, ये एफ डैश वन ही लिखा हुआ है, ठीक है।
कितने लोगों को ये बात समझ में आई? एफ डैश वन ही लिखा हुआ है। अगर ये बात समझ में आई तो सीसी बताना यार। मतलब तुमने सर आपने इसकी जगह ये जो इतना बड़ा बवाल काटा ना, हमारा समस्या यही स्टार्ट हो गई थी। मैंने कहा कोई बात नहीं, इसको आप इस तरीके से भी जा सकते हैं, ये आसान तरीका है। जहां पर एच बच जाएगा जिस पार्ट में, उसमें आप एल हॉस्पिटल रूल लगाओ, सीधा सीधा दिखाई दे रहा है F dash one, H variable है, हाँ है ना, ये वाला आसान है ना फिर तो भैया इस पार्ट की जगह आप एफ डैश वन लिख दो, लो यहां लिख तो दिया एफ डैश वन और ये वाला। अब एक छोटा सा, हाँ है ना, क्या है भाई बता दो तो, ठीक है। एक और सवाल करते हैं चलिए, जो जेई में भी पूछा जा चुका है। जेई में सिर्फ इतना पूछा गया था, जेई मेंस 2020 में, मैं आपसे फंक्शन भी पूछ रहा हूं, ठीक है, सुन लेना। F of x plus y is equal to f x plus f of y, x y square plus x square y बराबर ये x belongs to y, सब सब कुछ कुछ एफ एक्स बताना है आपको, ठीक है, फटाफट आ जाओ। सर स्टेप वन, अब रटने वाला काम, मतलब हमें बोला गया एफ डैश एक्स बराबर limit h approaches to zero, सामने देखना, limit h approaches to zero plus f of x plus h minus f x upon h, यही होता है सर। ये हमने लिख लिया step one clear. Functional rule का इस्तेमाल करके आप सिर्फ इसकी जगह कुछ पुट करते हैं। मैंने कहा आपकी बार फंक्शनल रूल है क्या बता तो दे। बोले सर हेलो हेलो हेलो, नजरें एकदम स्क्रीन पे रखना भाई। आपकी बार मल्टीप्लीकेशन में बनाने की जरूरत ही नहीं है। वो बोल रहा है कि अगर यहां पे दो लोग एडिशन में हो तो आप उसको ऐसे इलेबोरेट कर सकते हो, x y square plus y square x, sorry y x square, है ना, ये लिखा हुआ है। तो मैंने कहा मुझे ये बता दे इसकी जगह क्या लिखूंगा। Sir f of x plus h की जगह ये एक्स ये वाई, देखते रहना, तो एक तो आ जाएगा एफ एक्स, फिर एक आ जाएगा सर एफ ऑफ एच, फिर सर यहां पे आ जाएगा h x into h square plus h into x square. ये इसकी जगह हमने फंक्शनल रूल को यूज कर लिया। अब हम सिंप्लीफाई कर रहे हैं। सर माइनस एफ एक्स पहले से लिखा हुआ है, अपॉन एच ये रहा, और लिमिट जा रही है sir h approaches to zero plus की ओर, ठीक है। अब उड़ा दो भैया, ये एफ एक्स और ये एफ एक्स गया, बिल्कुल सही, ध्यान सुनना। अब जैसा कि हम करते हैं हर बार वही यहां पे करना है। सर एच को डिवाइड कर दो सभी के साथ, यहां पर डिवाइड, इस पे डिवाइड और इस पे डिवाइड, सुनता जाना। सर यहां पर डिवाइड करोगे तो f of h upon h आएगा, बिल्कुल सही। सर इसके नीचे डिवाइड करोगे तो ये एक्स इंटू एच आ जाएगा, बिल्कुल सही। और जब इसको डिवाइड करोगे h x square upon h में, तो यहां पे सिर्फ एक्स स्क्वायर आएगा, और limit h approaches to zero plus है।
ठीक है। और सर ये हमारे पास है एफ डैश एक्स। क्या मेरी बात समझ में आती है? है ना? अब सुनना जरा ध्यान से भाई साहब, ध्यान सुनना। सर जब x को आप जीरो की तरफ लेके जाओ, अंदर लिखा हुआ इंसान और नीचे लिखा हुआ इंसान अगर दोनों जीरो की तरफ जाए तो इसकी वैल्यू वन होती है, ये उसने दे रखा है। अब जीरो की तरफ लेके जा रहे हो, चाहे आप जीरो प्लस की तरफ लेके जाओ, है ना। ये कौन है भाई? साहिल सैनी। सर आप मस्ती से क्यों नहीं पढ़ाते? भैया रात के एक बज रहे हैं, ये सिलेबस भी कंप्लीट करवाना है, मस्ती से पढ़ाऊंगा ना सुबह के एक और बज जाएंगे। सर पूरा कैलकुलस आप ही पढ़ाओगे, मैं तो जब पढ़ाऊंगा पढ़ाऊंगा, पहले अब जो पढ़ा रहा हूं वो तो पढ़ ले। ओ लाल गोपाल प्लीज पढ़ ले, कोई बात नहीं। जिस टेबल पे आप अभी बैठे हैं, जिस माहौल में आप हैं, जिन दीवारों में आप घिरे हुए हैं, बहुत जल्द आप इनसे बाहर निकलेंगे भैया। अगले साल आईआईटी की हॉस्टल में बितानी है कि नहीं बितानी है? हाँ है ना? अगले साल इस वक्त सेम जब हम दूसरे किन्हीं को पढ़ा रहे होंगे तो देखकर एक बार ऐसे हंसना है कि नहीं, बोले हमने भी भैया बहुत मेहनत करी थी, बहुत लगे हुए थे, पता है रात रात भर जगते रहते थे, पढ़ाई करते रहते थे। थोड़ी तारीफ भी कर देना, वैसे तो तुम करोगे ही कि यार ये बढ़िया पढ़ाते हैं, ये बहुत जोर लगा देते हैं पूरा, सेलेक्ट करवा के ही छोड़ते, नहीं होना चाहो तो भी करवा देते हैं सेलेक्ट, समझ गए? अगर वो वाली फील लेनी है, मैं तो हमेशा यही बोलता हूं, सबसे बढ़िया मोटिवेशन का तरीका है अपने आप को सेलेक्ट हुआ हुआ इमेजिन करें। आज से एक साल बाद सर आईआईटी दिल्ली के हॉस्टल में बैठे हैं, ऐसे ही रात को घूम फिर रहे हैं, नाइट कैंटीन में गए हुए थे, या फिर बोल रहे ना स्क्वैश खेल रहे थे, आते आते आए, मोबाइल जेब से मोबाइल निकाला तो नोटिफिकेशन आया कि भैया सचिन सर लाइव हैं, देखा अच्छा पढ़ा रहे हैं, बोले ठीक है भाई, मन में यही आएगा कि हाँ पढ़ो पढ़ो भाई पढ़ो, आईआईटीएन बनना है तो, है ना। तो ये फील लेनी है तो अभी आपको सारा कुछ त्यागना पड़ेगा, सब कुछ, सब कुछ। नींद वींद सर कहाँ, नींद जब हम सेलेक्ट हो जाएंगे आईआईटी में होंगे तब भी नहीं आनी हमें, तब कोई आके बोलेगा कि अब सो जा, बोले कैसी बात कर दी, पूरा हमने अपना जी जान झोंक दिया था आईआईटी में आने के लिए, अब यहाँ पे आके सोने के लिए थोड़ी आए, बोले जग रहे हैं रात रात भर। <clears throat> ठीक है भाई, <laughs> चलो सामने देख लो। F of h upon h, क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? अगर एच जा रहा है जीरो की तरफ तो अंदर वाला और नीचे वाला सेम और जीरो की तरफ जाए तो वैल्यू आप वन लिख सकते हैं, ये भैया ने बोला। सर एक्स कांस्टेंट है, एच जा रहा है जीरो की तरफ, तो ये वाली पूरी टर्म आ जाएगी सर जीरो, और सर ये है constant, this is x square, बस ये इतना ही बचा। एक स्टेप के बाद में एच जो है वो पूरे तरीके से गायब हो जाता है, सिंप्लीफाई करने के बाद में एच पूरे तरीके से गायब हो जाता है, बस। सर आपने बोला था एफ डैश एक्स की जगह dy by D x, और वरना ये सीधा सीधा ही दिखाई दे रहा है यार, इतने तो तुम समझदार हो ही। ये लिखा हुआ है एफ डैश एक्स बराबर वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब सर दोनों तरफ इंटीग्रेट कर दो, यहां पर क्या आ जाएगा, f x, f dash x का इंटीग्रेशन एफ एक्स, वन का इंटीग्रेशन एक्स, एक्स स्क्वायर का integration x cube upon three plus constant of integration. ठीक है, वैसे जो jee mains ने पूछा था ना वो तो यहीं पे खत्म हो गया। ठीक है, कि एफ डैश ऑफ एक्स जो है वो आ रहा है एक्स स्क्वायर प्लस वन और एफ एक्स ही आ रहा है। ठीक है, <clears throat> वापस इनिशियल वैल्यू कंडीशन क्या है सर, एक्स और वाई की जगह आप एक काम करो जीरो जीरो पटक दो, जीरो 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 जीरो, तो आप यहां पर एक्स और वाई की जगह जीरो पटक सकते हो, है ना। इनिशियल कंडीशन का मतलब है जो रूल दे रखा है उसी में से ही हम निकालने की कोशिश करेंगे, हम जो रूल दे रखा है उसी में से ही कुछ निकालने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो जीरो जीरो पटका तो लेफ्ट हैंड साइड में f of zero, right hand side में f of zero, f of zero, two times f of zero, यहां से sir f of zero, f of zero ही आ गया, मतलब एफ ऑफ जीरो जीरो ही आ गया। तो भैया यहां पर अगर एक्स की वैल्यू पर एफ ऑफ जीरो जीरो है, that implies constant of integration भी जीरो होगा। तो हमारा फंक्शन आ गया x plus x cube upon three, x plus x cube upon three is our function. अगर एफ डैश एक्स ये है तो एफ डैश थ्री बताना जरा एक बार सर, नौ और एक दस आया ना, एफ डैश थ्री तो टेन हो गया ना, एफ डैश थ्री तो टेन हो गया ना, एफ डैश थ्री तो टेन हो गया ना भैया, अरे बोलो कुछ। तो ये दोनों सवाल याद रखिएगा, यही तरीका यही मेथड रहता है। <clears throat> फटाफट निपटाई देते हैं। चलिए जी, बस 25 मिनट और। सबसे, हाँ सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरम है, फटाफट समझेंगे, कुछ टेंशन वाली बात ही नहीं है। सर एक है हमारे पास L.M.V.T और एक है रोल्स, ध्यान सुनिएगा। लैग्रेंजेस मीन वैल्यू थ्योरम में कई कई सवाल jee mains में दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक कि कहां पर ये, अ, थ्योरम एप्लीकेबल है, दूसरा एप्लीकेबल अगर है तो सी की वैल्यू बताओ। ठीक है, हाँ, क्या आप लोग फुल जोश में हैं? मैक्सिमम आधा घंटा और, डेढ़ बजे क्लास खत्म कर देंगे, टेंशन ना लो, है ना। ठीक है, वरना फिर इसको अलग से रिकॉर्डेड देना पड़ेगा यार, तुम्हारे लिए भी झंझट, मेरे लिए भी झंझट। हो इतना होश में? हाँ निपटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लैग्रेंजेस मीन वैल्यू थ्योरम और <clears throat> Rolle's Theorem, दोनों की बात करेंगे, जोरदार है, मेरी बात ध्यान सुनना। <clears throat> पहला सवाल दो टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, एक कि एप्लीकेबल है कि नहीं, और अगर एप्लीकेबल है तो सी की वैल्यू बताओ। ठीक है, हम्म। एक इसका एक्सटेंडेड फिर एक और टाइप का सवाल बनता है, वो बताएंगे। सर L.M.V.T एप्लीकेबल होने के लिए तीन कंडीशन होनी चाहिए। ठीक है, एक तो क्लोज ब्रैकेट में कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए फंक्शन, मतलब ए और बी पर भी कॉन्टिन्यूअस होना चाहिए, ओपन ब्रैकेट में डिफरेंशिएबल होना चाहिए, और एंड पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू बराबर नहीं आनी चाहिए। ये तीन कंडीशंस हैं, ये तीनों कंडीशन एक साथ ट्रू होनी चाहिए।
ये तीन कंडीशंस हैं, ये तीनों कंडीशन एक साथ ट्रू होनी चाहिए। क्या मेरी बात समझ रहे हो? हाँ है ना? ठीक है, हाँ। अगर ये तीनों कंडीशन एक साथ ट्रू है तो आप बोलोगे कि भैया L.M.V.T एप्लीकेबल है। अब इसके बाद में L.M.V.T का एप्लीकेबल होने के बाद में फिर सर ये रिजल्ट क्या बताती है, ध्यान सुनना, देख लो, ठीक है, ठीक है। हम्म। मैंने x इक्वल्स टू ए से लेकर x बराबर b एक फंक्शन बनाओ कॉन्टिन्यूअस a से b में, डिफरेंशिएबल ओपन ब्रैकेट a से b में, ठीक है। हम्म। ये वाली जो वैल्यू आ रही है बेटा, this is f of a, सुनता जाना आराम आराम से, this is f of b. मैंने एक एग्जांपल बनाया, आप ऐसे हजारों एग्जांपल बना सकते हो। तो जब L.M.V.T एप्लीकेबल है उसके बाद में क्या रिजल्ट आता है, जो एंड points हैं उनके कोऑर्डिनेट लिखो, एंड पॉइंट जो है उनके कोऑर्डिनेट लिख। सर ये अगर पॉइंट बी है तो इसका वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा एफ ऑफ बी, ये अगर पॉइंट ए है तो इसका, अ, वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा एफ ऑफ ए। अब इनको ज्वाइन करने वाली लाइन लिख, बना बना बना, इनको ज्वाइन करने वाली लाइन बना। सर ये बना दी, ठीक है। इस पॉइंट को अगर मैं बी बोलूं और इस पॉइंट को ए बोलूं तो बताना जरा, what is slope of line A B, line joining inter, uh, end points का slope, line joining end point का स्लोप। तो सर दो points आपको दे रहे हैं, वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस अपॉन एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, तो f of b minus f of a upon b minus a, यही है क्या ए और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप? तो आंसर इज सर यस, ठीक है। अब वो ये बोलता है, ध्यान सुनना, <clears throat> जो L.M.V.T है वो ये रिजल्ट बोलता है कि भैया क्लोज ब्रैकेट में तो कॉन्टिन्यूअस, ओपन ब्रैकेट में डिफरेंशिएबल, ए और बी पर वैल्यू बराबर नहीं आनी चाहिए, अलग पॉइंट पे खत्म होनी चाहिए। इसके बाद में अगर आपको ऐसा मिलता है तो पक्का ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में कोई ना कोई सी ऐसा होगा जहां पर खींची गई टेंजेंट का स्लोप, जहां पर डेरिवेटिव की वैल्यू, ये क्या लिखा हुआ है, value of derivative, value of derivative, ठीक है, वैल्यू ऑफ डेरिवेटिव, कोई ना कोई ऐसा सी होगा जहां पर वैल्यू ऑफ डेरिवेटिव मतलब टेंजेंट का स्लोप किसके बराबर होगा? सर ये क्या लिखा हुआ है, ये ये लिखा हुआ है, लाइन ज्वाइनिंग एंड points के, बिल्कुल सही। क्या आप इस पूरे ग्राफ पर, क्या आप इस पूरे ग्राफ पर मुझे ऐसे कोई points बता सकते हो जहां पर खींची गई टेंजेंट इस लाइन के पैरेलल हो? मतलब जो टेंजेंट का स्लोप होगा, मतलब डेरिवेटिव की जो वैल्यू होगी वो एंड points को ज्वाइन करने वाली लाइन के बराबर। हाँ सर ये लो, जैसे मान लो ये वाली है, जैसे मान लो सर ये वाली है। उसने बोला कम से कम एक सी आपको ऐसा जरूर मिलेगा, तो ये लो सर C2, आप इसको बोल दो C1, तो दो मिल गए ए और बी के बीच में। इनमें खास बात क्या है, ये जो टेंजेंट्स आएंगी मतलब डिफरेंशिएशन की जो वैल्यू आएगी ये लाइन ए बी के ही पैरेलल है। क्या ये लैग्रेंजेस मीन वैल्यू थ्योरम सही बोल रही है क्या? हाँ है ना? तो आंसर is sir yes. मतलब पहला इसको दो फेज में सोचो, L.M.V.T कब कब लग सकती है, क्लोज ब्रैकेट में Continuity, ओपन ब्रैकेट में Differentiability, और ए और बी पर वैल्यू बराबर नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब सर लगने के बाद में जवाब क्या आएगा, जो भी function है जिसपे आपने लगाया उसका डेरिवेटिव निकालो, उसमें सी रख दो, और यहां क्या लिखेंगे सर, जो आपके पास Interval ऑफ कंसीडरेशन है इसको बोलते हैं Interval ऑफ कंसीडरेशन, ठीक है। ये हमारा Interval है जिसपे हम चर्चा करेंगे, ये हमारा वो Interval है जिसपे हम क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो जो आपका Interval ऑफ कंसीडरेशन है उस पे उसको मतलब उस पे दोनों पर वैल्यू निकालो, एंड points को ज्वाइन करने वाला इनका स्लोप निकाल दो, ठीक है। ये हुआ L.M.V.T. Rolle's Theorem एकदम स्पेशल केस है इसका। Rolle's Theorem में कुछ नहीं है, this is the special case of L.M.V.T. इसमें क्या होता है, बाकी सारी चीजें सेम है, बस ये बोल रहा है कि function की वैल्यू जो है वो बराबर आ जाए अगर दोनों एक ही पॉइंट पे खत्म हो, ठीक है, सेम है बस। इसमें और इसमें फर्क देख रहे हो, यहां पर f of a should not be equal to f of b, दोनों बराबर नहीं होनी चाहिए। यहां पर बोल रहा है कि सर function की वैल्यू जो है वो बराबर आ जाए। अगर एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी अगर बराबर हो गए तो यहीं देखकर बता ये क्या हो जाएगा, ऊपर वाला numerator, sir f of b और एफ ऑफ ए बराबर तो ये जीरो, तो एफ डैश सी बराबर क्या बन जाएगा, जीरो। समझे बब्बा? हाँ बबुआ समझे कि नहीं समझे? अरे सर बेहतरीन समझे। ले फिर एक डायग्राम और बना ले। अब तो बोर्ड भी चिल्ला रहा है कि सर हमें जान दो जान दो, अबे रुक जा, बस दस मिनट और, एंड में आ चुके हैं एकदम। मेरी बात ध्यान सुनिएगा प्लीज। सर आप ही की बात हम ध्यान से सुन रहे हैं। मैंने कहा ठीक है। अब की बार खास कंडीशन यही है कि ए और बी पर वैल्यू जो है बेटा कैसी आनी चाहिए, बरोबर। ए और बी पर वैल्यू कैसी आनी चाहिए बेटा, बरोबर।
मतलब ये जो पॉइंट है this is f of a बराबर एफ ऑफ बी। ये पॉइंट है एक्स बराबर ए और ये पॉइंट है एक्स बराबर बी। अब की बार एंड points को ज्वाइन करने वाली लाइन होगी हॉरिजॉन्टल, जिसका स्लोप होता है जीरो। बिल्कुल सही सर, आप कम से कम एक ऐसा सी ए और बी के बीच में ढूंढ सकते हैं जहां पर खींची गई टेंजेंट का स्लोप जो है वो जीरो होगा, जहां पर खींची गई टेंजेंट का जो स्लोप है वो जीरो होगा, जहां पर खींची गई टेंजेंट का स्लोप जो है वो जीरो होगा ऑब्वियसली। क्या आपको ये बात समझ में आती है? तो रोल्स और L.M.V.T एप्लीकेबल है कि नहीं और उस पर सी निकलेगा कि नहीं वो देखते हैं, ठीक है। क्या ये ठीक है। <clears throat> एक पूछ रहा है सर ये सर आएंगे कि नहीं, वो सर आएंगे कि नहीं। बेटा अब तो रात के एक बज रहे हैं, अब कोई सर नहीं आएंगे, सिर्फ यही सर रहेंगे, समझ गए। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, फिर jee mains के सवालों की ओर चलते हैं। मैंने आपको एक सवाल दिया, f x is equal to sine x upon e की पावर एक्स, और Interval ऑफ कंसीडरेशन, देख मेरा ध्यान सुनना, Interval ऑफ कंसीडरेशन है जीरो से लेके पाई। सवाल जो है एकदम बढ़िया सा, Rolle's Theorem और L.M.V.T जो भी एप्लीकेबल है, मतलब पहली चीज तो मैं यही पूछ रहा हूं एप्लीकेबल है कि नहीं, ठीक है। और अगर है आप बोलो if yes then find C, if yes then find C. इस सी को आप याद रखिएगा, ये सी जो है ये बिना किसी Introduction के यूज होता है सवालों में। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ये जो है, ये जो सी है ये यूज होता है बिना किसी, हाँ सीधा सीधा बोलेगा कि भैया लैग्रेंजेस मीन वैल्यू थ्योरम में जो सी होता है वो बताइए। क्या मेरी बात समझ गए? है ना? चलिए, <clears throat> बहुत सारे एकदम आपने हल्का सा बेसिक सा सवाल दिया है, मैंने कहा बिल्कुल सही। चलिए ध्यान सुनना। अब मैंने पूछा पहली चीज तो एप्लीकेबल है कि नहीं, तो सर बहुत आसान है, ध्यान सुनना। एप्लीकेबल के लिए हमें क्या चीजें चेक करनी होती है? Continuity, Differentiability और value at the end points. End points मतलब Interval ऑफ कंसीडरेशन। ये है हमारा ए और ये है हमारा बी, Interval ऑफ कंसीडरेशन। समझ गए? सामने देखते रहना।
लक्ष्यंस हेयर, अबे तुम लोग कहाँ आ गए, सामने देखो फटाफट। सर पहली चीज, ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, नीचे वाला फंक्शन भी कॉन्टिन्यूअस, और ये कभी जीरो नहीं होता, तो this is always continuous, continuity checked rule से। साइन एक्स हमेशा कॉन्टिन्यूअस, ई की पावर एक्स हमेशा कॉन्टिन्यूअस, और ई की पावर एक्स कभी जीरो भी नहीं होता। वाह। फिर सर ऊपर वाला हमेशा डिफरेंशिएबल, नीचे वाला भी हमेशा डिफरेंशिएबल, और नीचे वाला फंक्शन कभी जीरो नहीं हो रहा, दिस इज ऑलवेज डिफरेंशिएबल, तो Continuity डिफरेंशिएबल होगी। अब बात आती है एंड points पर। अगर मैं एफ ऑफ जीरो और एफ ऑफ पाई की बात करूं तो दोनों पर ही वैल्यू जीरो आ रही है, तो मतलब सर एंड points पे अगर वैल्यू बराबर आए तो कौन सी थ्योरम एप्लीकेबल होती है? आर टी इज एप्लीकेबल, ठीक है, R T is, Rolle's theorem is applicable, क्योंकि एंड पॉइंट पे वैल्यू बराबर आ रही है ना, ठीक है। इसके बाद में चाहे आर टी हो चाहे L.M.V.T हो, हमें एफ डैश सी निकालना होता है, ठीक है। मतलब एफ डैश सी का क्या मतलब है? फंक्शन का डेरिवेटिव निकालो पहले। तो सर अगर एफ एक्स ये है तो what is f dash of x, u upon v rule लगाओ। सर डिनोमिनेटर का स्क्वायर, सुनता जाना, न्यूमरेटर का derivative cos x into denominator as it is minus numerator as it is into denominator का डिफरेंशिएशन, ठीक है। ये एफ डैश एक्स है तो एफ डैश सी क्या हो जाएगा सर? कॉस सी ई की power c minus sine c e की पावर सी अपॉन ई की पावर सी का होल स्क्वायर। बस सर L.M.V.T और Rolle's Theorem में लास्ट स्टेप में आके जाके फर्क आता है। एफ डैश सी तो दोनों में निकालोगे, रोल्स में हम यहां पर जीरो लिखते हैं, L.M.V.T में थोड़ा हमारा काम बढ़ जाता, दैट इज हम एंड points पर दोनों के पॉइंट बनाते हैं और फिर वहां से स्लोप निकालते हैं, f of b minus f of a upon ये, ठीक है। यहां से सॉल्व कर लो बेटा। सर ये वाला पार्ट तो इधर गया, तो ई की पावर सी कॉमन लूंगा तो यहां से आ जाएगा cos c minus sine c बराबर जीरो। सर ये वाला फैक्टर तो नॉन जीरो है, यहां से आ गया कॉस सी बराबर साइन सी। अब कॉस सी बराबर साइन सी के केस में कब कब होते हैं भैया ये दोनों बराबर? सर पाई बाय फोर पर, फिर आप बोल सकते हो फाइव पाई बाय फोर पर थर्ड क्वाड्रेंट, और ऐसे। बट आपको जानकर मजेदार ये बात लगनी चाहिए कि सिर्फ एक ही वैल्यू होगी, क्योंकि जो L.M.V.T है ना बेटा, L.M.V.T जो जवाब देती है वो ए और बी के बीच में ही देती है। L.M.V.T जो जवाब देती है वो ए और बी के बीच में ही देती है। तो ए और बी के बीच में जीरो और पाई के बीच में सिर्फ पाई बाय फोर है, तो हमारे हिसाब से आंसर इज दिस, ये हमारे जवाब नहीं होंगे क्योंकि इसके बीच में लाई करने वाला हमें आंसर चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक ही होगा, हो सकता है ज्यादा हो। L.M.V.T तो खुद बोलती है, Rolle's Theorem भी ये बोलती है कि एक से ज्यादा जवाब आ सकते हैं, बट जो इसके अंदर लाई करेगा वही, जो इसके अंदर लाई करेगा वही हमारा जवाब है।
शाबाश। फाइव पाई बाय फोर जवाब नहीं है बच्चों, ये इससे बाहर लाई करता है। कितनी बार समझाएं, थ्री पाई बाय फोर पे बेटा ये पॉजिटिव ये नेगेटिव कैसे बराबर हो जाएंगे? मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? <laughs> सर आपकी बात तो आप खुद नहीं समझ पा रहे। जल्दी से देख पा रहे हो, लैंग्वेज का फॉर्मेशन देख रहे हो, सीधा सीधा भैया बोल रहे हैं कि लैग्रेंजेस मीन वैल्यू थ्योरम के हिसाब से वैल्यू ऑफ सी बताओ। हाँ वैसे ही दिख रहा है पॉलिनोमियल फंक्शन है, ऑलवेज कॉन्टिन्यूअस ऑलवेज डिफरेंशिएबल, ठीक है <clears throat> ठीक है। और जीरो और वन पे वैल्यू बराबर नहीं आएगी। Sir what is f of zero, check कर लेते हैं। सर एफ ऑफ जीरो है इलेवन, सुनना जरा ध्यान से। और एफ ऑफ वन कितना है बेटा? सर वन है one minus four plus eight plus eleven, सोलह। कितने लोगों को बात समझ में आई? सोलह का डोला, अबे यही है ना, देख लेना रे, बारह और चार सोलह, बिल्कुल सही। <clears throat> अब ध्यान सुन ओ भाई, यहां से अगर मैं पॉइंट बनाऊं तो x की वैल्यू जीरो ली तो y की वैल्यू आई इलेवन, यहां पे आपने x की वैल्यू वन ली तो y की वैल्यू आई सिक्सटीन, ठीक है। मैं आपको सिंपल भाषा में समझा भी दूं, अगर ये आपका a है तो ये बेटा f ऑफ a है, ये अगर आपका b है तो ये आपका f ऑफ b है। अब मुझे एक बात बता तो ईमानदारी से, कैसे करते हैं सर? अगर आपको c निकालना है तो फंक्शन का डेरिवेटिव निकालो, उसमें x की जगह c पुट करो। मैंने कहा ठीक है भाई, किसी और को मत बताना ये बात। चलिए f डैश ऑफ c कितना हो जाएगा, सीधा सीधा लिख दूं सर, इसका डेरिवेटिव होगा थ्री एक्स स्क्वायर, तो ये हो जाएगा three c square minus eight x, तो minus eight c plus eight, ये एफ डैश सी के बराबर है। इसको आप लिखो f of b minus f of a upon, मतलब इन दोनों points को एंड पॉइंट के बना लिया आपने, जीरो पर वैल्यू ग्यारह, एक पर वैल्यू सोलह, पॉइंट निकाल ले फटाफट, स्लोप निकाल ले, ठीक है। स्लोप निकाल लेगा कि नहीं निकाल लेगा? सर बिल्कुल निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे? वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस सोलह माइनस ग्यारह अपॉन वन माइनस जीरो, सर ये आ रहा है पांच और ये लिखा हुआ है three c square minus minus eight c plus eight. समझ में आया? मैंने इसका डेरिवेटिव किया है, पहले डेरिवेटिव x के टर्म्स में लिख, फिर x की जगह c पुट कर दे। <coughs> सर ये कितना हो गया? Three c square minus eight c plus three बराबर जीरो, है ना। सर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाना चाहिए, बोलो हाँ हाँ कि ना, सही सी बताना। अब इतना लेट हो ही गए हैं तो दो चार मिनट और ढंग से पढ़ लोगे तो कुछ हो जाएगा क्या? बोले नहीं सर।
<clears throat> देखो भैया, तुम लोग बैठ के पढ़ रहे हो, घुटना जरूर कभी कभी टिका रहा हूं, बैठा नहीं हूं, ठीक है। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि कोई बैठने से मना कर रहा है, सर बैठ जाओ, काहे अपनी टांगे जला रहे हो, बट समझ में एक माहौल भी तो कुछ होता है। जल्दी से आ जाओ सर, एक डायलॉग हो जाए मोटिवेशनल वाला, वो तुमसे बोलेंगे और बार बार बोलेंगे और अपनी हरकतों से ये दिखाएंगे भी कि तुमसे नहीं हो पाएगा, और जब तुम करने जाओगे तो तुम्हें रोक भी लेंगे, बोले रुक जा यार, क्या कहां कहां, ऑनलाइन भी कोई पढ़ाई होती है क्या, ये है वो है। तो वो तुमसे बार बार बोलेंगे कि तुमसे नहीं हो पाएगा। तुम्हारा जवाब होना चाहिए, बोलकर भी और कामों से भी, कि मैं तो कर दूंगा, तू सह नहीं पाएगा। समझ में आया? और फिर वो करके भी दिखाना है, ऐसे नहीं है सिर्फ बोल के आगे, ऊपर का टशन नहीं भैया, आईआईटीएन अंदर से सॉलिड होते हैं, समझ में आया? आ जाइए sir, minus b plus minus root under b square minus four a into c that is nine whole divided by two a, ठीक है बेटा। एट प्लस माइनस ये कितना हो गया यार, चौसठ में से छत्तीस गया, <clears throat> ये तो समस्या है, आठ अट्ठाईस है ना, हम्म अट्ठाईस आ गया two root seven upon two. अब मुझे एक बात बता, ये आ जाएगा बेटा फोर इंटू थ्री भी है यहाँ पे, ध्यान रखना, टू टू उड़ा देगा तो फोर प्लस रूट सेवन और minus root seven upon three. आपको सिर्फ ये देखना है कि इनमें से कौन सी वैल्यू वन से छोटी है, दोनों नहीं। आपको ये देखना है कि कौन सी वैल्यू वन से छोटी है, दोनों नहीं ले सकते, एक प्लस है एक माइनस है, ध्यान रखना, दोनों नहीं ले सकते आप। कौन सी वैल्यू लोगे जल्दी से बता दो सर। प्लस वाली जो है ऑब्वियसली वो रिजेक्ट हो गई, और four minus root seven upon three, क्योंकि सर इसकी लगभग वैल्यू जो आएगी वो कितनी आएगी, नौ होता तो तीन आता, चार होता तो दो आता, तो this is two point something, four minus two point something is one point something, one point something upon three is obviously less than one. तो ये रिजेक्ट, मतलब ये एक्सेप्ट होगी, ये रिजेक्ट होगी, बिकॉज ये इस जोन में नहीं लाई करती। तो four minus root seven upon three is the correct answer, option A बिल्कुल सही। देख रहे हो, फटाफट सीधे सीधे सवाल आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा प्लीज, सीधे सीधे सवाल आ रहे हैं, ध्यान रखिएगा प्लीज, हम्म, जल्दी से। हाँ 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 हाँ, हेलो हेलो, नजरें एकदम स्क्रीन पर बेटा, रात को डेढ़ बजने के आए हैं, अब नजरें इधर उधर नहीं है, अब तो सर नजरें ऐसे बंद हो रही हैं, उनको ऐसे खोलो पांच दस मिनट के लिए और जोर से बोलो, सारे बोलो, ओपी ओपी, हाँ। C is a point at which Rolle's theorem holds for this function. इसके लिए जो है वो सी एक ऐसा पॉइंट है जहां पर Rolle's Theorem होल्ड करती है, ठीक है, इन दिस Interval. और ये ठीक है, अगर Rolle's Theorem इसमें होल्ड करती है तो एक बात बताओ, ये है हमारा एंड पॉइंट ए और बी, तो पक्का सर एफ ऑफ थ्री बराबर एफ ऑफ फोर होगा। मैंने कहा बिल्कुल सही है ना। एफ ऑफ थ्री कितना हो जाएगा? Continuity Differentiability सब गई क्योंकि ये कॉन्टिन्यूअस डिफरेंशिएबल है, हम तो सीधा ही इस बात पे आए। तो ये हो जाएगा sir L N of x की जगह थ्री रखा तो नाइन प्लस अल्फा है ना अपॉन ट्वेंटी वन बराबर फोर रखोगे तो कितना आ जाएगा जरा बताना। <clears throat> L N of sixteen plus alpha upon seven into four अट्ठाईस, ठीक है। फटाफट अल्फा सॉल्व करते हैं पहले। L N of nine plus alpha upon twenty one minus L N of sixteen plus alpha upon twenty eight बराबर zero. Log m minus n वाली प्रॉपर्टी सर वो होती है लॉग एम अपॉन एन, तो nine plus alpha upon twenty one, इसको जब आप इससे डिवाइड करोगे तो सिक्सटीन प्लस अल्फा यहां आ जाएगा और ट्वेंटी एट यहां चला जाएगा। काटा पीटी शुरू कर दी गई है, ये चार पर, ये तीन पर, और सर ये जीरो। कितने लोग एग्री करते हैं जब मैं लॉग हटाऊंगा तो ये सर ऊपर लिखा हुआ है nine plus alpha into four upon sixteen plus alpha into three, और ये लॉग मतलब ई की पावर जीरो वो हो जाएगा वन। मेरे ख्याल से आप सभी लोग भी सॉल्व कर रहे हैं साथ में। हाँ सर, हमें आपकी कैलकुलेशन में रत्ती भर भरोसा ना है, रत्ती भर भी भरोसा ना है। मैंने कहा ठीक है, बिल्कुल सही, पैरेलल सॉल्व करो बेटा। 48 प्लस थ्री अल्फा का है जे का करवा के माना को अल्फा ये इधर आ गया, अड़तालीस में से छत्तीस गए, बारह होते हैं क्या? हाँ बारह, बोले हाँ <laughs> बारह। ऐसा लग रहा है जैसे ये मैथमेटिकल ये जो हिंदी वाले बने थे <clears throat> जब कोई लड़ रहा था, पहले बोला बारह, हाँ बोले आ गया, तेरह, बोले क्या तेरह, <laughs> कुछ नहीं बोले बारह तेरह। <laughs> वाह, पुराने जमाने में भी कितना कंफ्यूजन और कितनी चीजें रही होगी। हमें तो बनी बनाई मिल गई तब हमसे नहीं पढ़ा जा रहा, उन्होंने तो बनाई फिर पढ़ी, कितने दिन पढ़ी वो नहीं पता। सर ये तो अल्फा की वैल्यू ट्वेल्व आई है, वो पूछ रहा है एफ डबल डैश सी। भाई साहब क्या करवा के माना मुझे? पहले तो एक काम करो, सी ये तो अल्फा आया, Oh my god sir alpha आ गया, मतलब अल्फा आपने यहां पे लिख दिया बारह। अब मेरी बात ध्यान सुनना, <clears throat> वो जो Rolle's Theorem वाली बात होती है वो यही तो बोलती है कि एफ डैश सी निकालो और उसको जीरो के बराबर कर दो। एफ डैश सी बताना चाहोगे, इस पूरे का डेरिवेटिव वन अपॉन पूरा का पूरा x square plus alpha, obviously x की जगह बाद में सी पुट कर देंगे, और ऊपर आ जाएगा सेवन एक्स मल्टीप्लाइड बाय, समझ में आया, लॉग का डेरिवेटिव निकाल रहा हूं और उसमें एक्स की जगह बाद में सी पुट कर दूंगा। सर यहां पे आ जाएगा सेवन एक्स का होल स्क्वायर, ऊपर वाले का derivative is two x into denominator as it is minus numerator is as it is x square plus बारह और इंटू डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन इज सेवन। इसको जीरो कर लो बेटा, एक्स लिखाओ सी लिखाओ तुम संभाल ही लोगे। यहां से एक तो एक्स की वैल्यू जीरो आ रही है, ठीक है, वो रिजेक्ट होगी, क्यों? क्योंकि वो इस Interval में नहीं है। और बाकी तुम सॉल्व कर सकते हो क्या? <laughs> सर हम तो कर सकते हैं, आपके बारे में क्या ख्याल है? मैंने कहा अभी बोल, देख ये क्या लिखा हुआ है, चैलेंज सर, ये लिखा हुआ है seven into two fourteen x square है ना, x into x x square, और ये लिखा हुआ है sir minus seven x square, बहुत बढ़िया, और माइनस बारह इंटू सात, तो सर ये लिखा हुआ है सेवन एक्स स्क्वायर है ना is equal to बारह इंटू सात। तो सर आप बोल सकते हो हाँ एक्स की वैल्यू आ गई प्लस माइनस रूट बारह। ऑब्वियसली सर जो सी होगा ना वो आएगा प्लस रूट बारह, समझ में आया? अरे एक्स ही सी था, समझ पा रहे हो? अरे डेरिवेटिव निकालने के बाद में एक्स की जगह सी पुट कर देना यार, सॉल्व करके जीरो ही तो करना है, तो प्लस बारह आ गया। अब भैया इसके आगे तुम खुद सॉल्व करोगे, हाँ अपनी हिम्मत जवाब दे चुकी है। अब ये रहा फंक्शन, इसका डबल डेरिवेटिव निकाल, हे भगवान, फिर सी पर वैल्यू निकाल। भाई साहब जिसने सवाल बनाया था ना, हाँ वो लगता है घर से ऑफिस या ऑफिस से घर आ रहा था, बोले बनाता ही गया बनाता ही गया बनाता ही गया, भाई साहब क्या चाहिए, ठीक है। इसके आगे अभी कहानी खत्म नहीं हुई, इसका एक बार और डेरिवेटिव करो भाई साहब, मतलब इस पूरे तामझाम का एक बार और डिफरेंशिएशन, इसको सिंप्लीफाई कर लेना डिफरेंशिएशन करने से पहले, मतलब ये seven x seven x cancel होगा, फिर एक बार और डिफरेंशिएशन, एक्स की जगह या सी की जगह आपको या एक्स की जगह रूट ट्वेल्व रखना है, ठीक है।
एक मजेदार सवाल जो मतलब मेरा पर्सनल फेवरेट है, क्योंकि जितने भी सवाल आईआईटी में पूछे गए जिनमें फंक्शन नहीं दिखता ना, वो ज्यादा मजेदार होते हैं। जिनमें फंक्शन ना दिखे, हालत खराब बच्चों की। बोले सर अब क्या करें, बोले कुछ नहीं, अब सवाल छोड़ देते हैं। F and G are differentiable function zero से लेके वन, Interval ऑफ कंसिडरेशन आपको दिख गया बिकॉज ये बड़े अपने आप में ताकत रखता है। जीरो और ये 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 देख रहे हो, एफ डैश सी और जी डैश सी। <clears throat> मैंने आपको इस पूरे लेक्चर में दो टाइप के रिजल्ट्स बताए हैं। एक होता है बेटा इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम, एक होती है इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम, ठीक है। इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम <clears throat> समझ में आया? इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम में क्या था, फंक्शन के बारे में कमेंट किया जाता है, फंक्शन की वैल्यू के बारे में कमेंट। Rolle's Theorem और L.M.V.T जो है फंक्शन के डेरिवेटिव के बारे में कमेंट करती है। ये बात आप अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा। जो Rolle's Theorem है और L.M.V.T है वो फंक्शन के डेरिवेटिव के बारे में, मतलब उसका डिफरेंशिएशन। तो यहां पर देख रहे हो आप ऑप्शंस में डेरिवेटिव छपे हुए हैं, ठीक है, और मुझे जानकारी है दे नहीं रखी, तो ध्यान सुनना। Interval ऑफ कंसिडरेशन है जीरो से लेके वन, और ऑब्वियसली फंक्शन अगर डिफरेंशिएबल दे दिया तो कॉन्टिन्यूअस तो है ही। अगर मैं एफ डैश सी की बात करता हूं, ठीक है, ठीक है, ये मत बोल देना सर ये मिसप्रिंट है, ऐसा लिखने का मतलब होता है जीरो से लेके वन ओपन, ये उल्टा लगा देता है ना, तो इसका मतलब जीरो से लेके वन ओपन, समझ गए? ये ब्रैकेट ऐसे लगा हुआ था ये। अच्छा सर इसके लिए एक काम करो, पहले ये बताओ a बराबर है जीरो तो x बराबर अगर जीरो है तो a पर f ऑफ जीरो कितना आ रहा है, समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? एंड पॉइंट्स में निकाल रहा हूं। F ऑफ जीरो है टू और f ऑफ वन है सिक्स, देख पा रहे हो? एंड पॉइंट्स पे वैल्यू दे रखी है, तो अगर मैं इसका पॉइंट बनाऊं तो जीरो पर वैल्यू आई टू और वन पर वैल्यू आ रही है सिक्स। मैंने बोला एफ डैश सी कितना होना चाहिए सर, एंड पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप, एंड पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप, छह में से दो गया अपॉन वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस अपॉन एक्स कोऑर्डिनेट का difference, this is four. F dash C zero और वन के बीच में पक्का कभी ना कभी फोर होगा, क्योंकि कॉन्टिन्यूअस है, डिफरेंशिएबल है और L.M.V.T लगी है इस पे। क्यों L.M.V.T क्यों? क्योंकि दोनों एंड पॉइंट्स पे वैल्यू बराबर नहीं आ रही, ठीक है। कितने लोगों को बात समझ में आई? अरे बोलो। एंड पॉइंट्स पर स्लोप निकाला वो आ रहा है फोर, और सर इसमें L.M.V.T लगी है बिकॉज दोनों पर एंड पॉइंट पर वैल्यू बराबर नहीं आ रही, समझ गए? सिमिलरली आप इस पे लगाइए, x बिलोंगिंग टू जीरो से लेके वन है, ठीक है, ठीक है। ए जीरो पर g ऑफ जीरो कितना है सर? G ऑफ जीरो है जीरो, और g ऑफ वन कितना है?
सर जी ऑफ वन की वैल्यू है टू, समझ पा रहे हो? तो मैंने पूछा यहां पर पॉइंट बता दे सर, एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की भी वैल्यू जीरो, एक्स की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू टू, तो इसमें भी L.M.V.T लगेगी। आप बोल सकते हो जी डैश सी, सी इन दोनों के बीच में कोई नंबर है जीरो और वन ओपन में, तो वो कितना होगा सर? एंड पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप, वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस अपॉन एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, तो ये टू, ठीक है, आया ना। अब इन दोनों को मिलाकर क्या आप ये बोल सकते हो कि जो एफ डैश सी है वो जी डैश सी का दुगना है, two times g dash c, आया ना, ठीक है, two times g dash c, बिल्कुल सही। ये टू आ रहा है, ये फोर आ रहा है, तो इसका दुगना है। कौन सा ऑप्शन हो गया? तो f dash c is two times g dash c. इसको सॉल्व करते वक्त बच्चे को एक दिमाग में डाउट ये आता है कि सर दोनों फंक्शन अलग अलग हैं, तो जीरो और सी वन के बीच में एक डाउट आपने पूछा नहीं बट मैं बता देता हूं, जीरो और वन के बीच में हो सकता है ये वाला जो सी हो ये अलग हो। मैंने कहा हाँ बिल्कुल सही, वन बाय फोर हो सकता है, बिल्कुल सही। और सर ये वाला जो सी है ये हो सकता है वन बाय टू हो, तो जब वन बाय फोर और वन बाय टू है तो आप फिर ये कैसे कंपेयर कर सकते हो? मैंने कहा आपने बिल्कुल सही सोचा, बट आप फिर इसको ऐसे सोचो, आप क्या नेगेटिव में सोच रहे हो। उसने एक वर्ड यूज किया है फॉर सम सी, क्या ऐसा हो सकता है कि दोनों पर सेम सी बराबर आ जाए? हाँ, सम सम कोई भी ऐसा हो सकता है कि नहीं? तो हो सकता है, ऐसा हो सकता है, बनाया जा सकता है ऐसा फंक्शन, हाँ है ना? कौन है? ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा प्लीज। ये jee mains 2014 का सवाल है। वापिस जिसमें फंक्शन ना दे रखा हो और L.M.V.T Rolle's Theorem का सवाल मेरा पर्सनल फेवरेट है, ठीक है। इधर आ जाओ फटाफट, ध्यान सुनना, सीधा सीधा आपको समझ में आ जाएगा। Interval ऑफ कंसीडरेशन, एक्स की वैल्यू होती है ध्यान रखना माइनस सेवन से जीरो, डिफरेंशिएबल है और ये सब, तो सर हमें Interval ऑफ कंसीडरेशन है माइनस सेवन से लेके जीरो, बिल्कुल सही। उसने बोला इस बात को देख पा रहे हो कि आप डेरिवेटिव जब भी निकालोगे, कोई बस कोई सा भी एफ डैश एक्स निकालो, कोई सा भी एफ डैश एक्स, वो हमेशा टू या टू से छोटा होगा। मैंने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने बोला फटाफट मुझे बता एफ ऑफ माइनस सेवन कितना है, सुनता जाना, एफ ऑफ माइनस सेवन कितना है सर? एफ ऑफ माइनस सेवन है माइनस थ्री। फिर मैंने बोला एफ ऑफ जीरो कितना है? आ, <clears throat> सर एफ ऑफ जीरो नहीं पता, एफ ऑफ जीरो हमें नहीं पता। मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं। इसका पॉइंट जब बनाएगा तो एक्स की वैल्यू माइनस सेवन और वाई की वैल्यू माइनस थ्री, बिल्कुल सही। और जब आप इसका पॉइंट बनाओगे तो एक्स की वैल्यू जीरो, वाई की वैल्यू एफ ऑफ जीरो, समझ पा रहा है? वाई की वैल्यू जीरो और एफ ऑफ जीरो, समझ पा गए नहीं समझ पाया? ठीक है, Interval of consideration end point पे वैल्यू निकाली। <clears throat> पक्का सर, पक्का जो इसका एफ डैश सी होगा ठीक है, फॉर एफ डैश सी होगा, कोई भी एफ डैश सी, ठीक है, इन दोनों के बीच में लाई करने वाले किसी नंबर पर जो डेरिवेटिव आएगा वो इनके एंड points को ज्वाइन करने वाली लाइन के स्लोप के बराबर होगा। F of zero minus of minus three plus और zero minus of minus seven, तो ये हो गया। ठीक है, ये समझ में आता है? ठीक है, ये समझ में आता है कि नहीं आता है? सर बिल्कुल समझ में आता है। <clears throat> तो एफ डैश सी जो होगा वो इसके बराबर होगा। अब उसने बोला कोई सा भी डेरिवेटिव निकाल लो, चाहे आप एफ डैश सी निकालो, हाफ निकालो, थ्री निकालो, सर ये हमेशा टू या टू से छोटे हैं। मैंने कहा ठीक है, तो ये जो आपका एफ डैश सी है क्या ये टू या टू से छोटा है? तो आंसर इज सर यस। तो यहां से f of zero plus three, ये प्लस सेवन लिखा हुआ बेटा, यहां जाएगा तो ये फोर्टीन। मैं आपसे पूछूं कि एफ ऑफ जीरो ये कितना आ जाएगा? सर ये यहां जाएगा तो ग्यारह। एफ ऑफ जीरो ग्यारह से छोटा होगा, बिल्कुल सही, एफ ऑफ जीरो जो है वो ग्यारह से छोटा होगा। अब एक मजेदार चीज मैं आपके सामने लेके आना चाहूंगा। सर यहां पर एफ ऑफ माइनस वन आया है। इन प्रकार के सवालों में थोड़ा सा आपको आगे चलकर सोचना होता है। सर एफ ऑफ जीरो तो चलो एंड पॉइंट पे था, यहां पर एफ ऑफ जीरो दिखा। मैंने कहा यार ये एफ ऑफ माइनस वन कैसे दिखेगा, माइनस वन तो एंड पॉइंट है ही नहीं। कोई बात नहीं सर, जबरदस्ती माइनस वन को एंड पॉइंट बनाओ। मैंने कहा यार ये कैसे बनता है? बोले सर ले कोई भी बात आपको परेशान करे तो मुझे बताइएगा जरूर, ये लो इसमें क्या दिक्कत है। जब वो गिवन function माइनस सेवन से लेकर, जब गिवन function माइनस सेवन से लेकर जीरो तक कॉन्टिन्यूअस डिफरेंशिएबल है तो वो माइनस सेवन से लेकर माइनस वन तक भी कॉन्टिन्यूअस डिफरेंशिएबल होगा। Interval आप डिसाइड करेंगे। अब तक आपको ऐसा लग रहा था कि भैया जो function दे रखा हो, मतलब जो Interval ऑफ कंसिडरेशन हो उस पर ही आप उसके टुकड़े कर सकते हैं, जैसे मैंने यहां किया, बिल्कुल कर सकते हैं, क्या दिक्कत है। कोई सा भी Interval ले लो, बस उसमें कॉन्टिन्यूअस डिफरेंशिएबल ये होना चाहिए है। जब इस पे है तो इसका तो मैंने सबसेट ही लिया। समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो? बोलो भाई, है ना? तो ऐसा बना सकते हैं। सर कैसे पता चला एफ ऑफ माइनस वन, मतलब आपको माइनस वन पे रुकना है ये देखकर। अब इस पे लगा सर वापस माइनस सेवन पर value minus three, sir minus one पर वैल्यू नहीं पता। मैंने कहा कोई बात नहीं, मत टेंशन ले। पॉइंट अगर मैं बनाने की बात करूं तो आप इसमें पॉइंट बोलोगे सर माइनस सेवन पर वैल्यू आ रही है माइनस थ्री, और आप बोलोगे कि माइनस वन पर वैल्यू आ रही है एफ ऑफ माइनस वन। अब की बार जो सी है ना, फिर मैं यहां पर लगाता हूं एफ डैश सी, वो अब की बार इन दोनों के बीच में है, ठीक है। एंड points को ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप, तो f of minus one plus three, y coordinate का डिफरेंस माइनस वन माइनस सेवन, तो वो हो जाएगा प्लस, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है sir f of minus one plus three upon six. वापस आप चाहे कोई सा भी डेरिवेटिव निकालो, डेरिवेटिव की हमेशा वैल्यू टू या टू से छोटी होगी। मतलब सर दिस इज गिवन कि this is less than equal to two. इसको इधर भेजा बारह, f of minus one less than equal to nine, है ना। अब अगर मैं इन दोनों को ऐड कर देता हूं तो ऐड करने पर लेफ्ट हैंड साइड क्या आई, f of zero plus f of minus one, और सर ग्यारह और नौ जो है वो बीस, ग्यारह और नौ जो है वो बीस। तो आप बोल सकते हो बीस या बीस से छोटा, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट। बीस या बीस से छोटा, ऑप्शन बी इज करेक्ट। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? है ना? बस हाँ, एक एक सवाल और, क्या ये बात समझ में आई? हाँ है ना? Is this clear? अरे बोलो भाई कुछ। सर यहां पर देखकर आपको पता चला, ये वाले क्वेश्चन बच्चे नहीं सोच पाते, जबकि है कुछ भी नहीं। आपको एक Interval कंसीडर करना है, कुछ वैल्यू वैल्यू दे रखी होगी, बस इसमें एक नया उसने लतूफा जोड़ दिया कि जो भी डेरिवेटिव निकालोगे वो टू या टू से छोटा। तो हम सी पर डेरिवेटिव निकाले तो वो टू या टू से छोटा, ये भी टू या टू से छोटा, बस। कितने लोगों को मेरी बात समझ में आई, ईमानदारी से बताना। ऐसे सवालों से घबराना नहीं चाहिए, सबसे आसान होते हैं, ठीक है। एंड पॉइंट पर वैल्यू दे रखी होगी, कॉन्टिन्यूअस डिफरेंशिएबल की बात करेगा, कोई पॉइंट अगर आपको एंड पॉइंट में ना दिखाई दे, जबरदस्ती बीच में घूमता हुआ दिखाई दे, तो Interval को काट दो वहां पर। हाँ, यहाँ पे मुझे माइनस <clears throat> माइनस थ्री दिखता मान लो, एफ ऑफ माइनस थ्री, तो मैं माइनस थ्री पे काट देता इसको, समझ में आया? माइनस टू पे तोड़ देता, माइनस सेवन से लेके माइनस टू कंसीडर कर लेता। यस और नो? समझ में आई तो एक बार खुल के यस सर भेज दो बस। <clears throat> ठीक है, फटाफट ये और देख लो यार, ध्यान सुनना, ये ग्राफिकल बेस सवाल है, देखती समझ में आ जाएगा। एफ डैश एक्स जो है वो पॉजिटिव है, इसका मतलब ग्राफ जो है वो इंक्रीजिंग है, graph is increasing. Double derivative जो है वो नेगेटिव है। वैसे तो आपको जब हम एओडी पढ़ाएंगे, जब हम आप लोगों को एओडी पढ़ाएंगे, <clears throat> thank you so much, thank you, thank you, it means a lot, believe me. और तो कोई नहीं है यहाँ पे आसपास तुम्हारे, ये जो yes sir, thank you sir, love you sir, इन्हीं से ही हिम्मत आ रही है, ठीक है। पी तो पानी ही रहे हैं, <laughs> ऐसा कोई एनर्जी ड्रिंक भी नहीं है। हाँ, पिछले साल जब manzil ली थी तब तो भैया बहुत रेड बुल पीते थे, हाँ बहुत रेड, वो बाहर एक फ्रिज लगा होता था, उस फ्रिज में क्या है रेड बुल ही रेड बुल रखी होती थी भैया, गए ब्रेक में ठोक ली। अब यहाँ पे ऐसी कोई फैसिलिटी है भी नहीं और जरूरत भी नहीं महसूस हो रही, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ठीक चल रहा है, है ना। प्लीज मेरा नाम ले लीजिए, अतुल अरोड़ा जी, बहुत बढ़िया। धर्मेश हैं, जयंत मिश्रा हैं, तनीषा हैं, पिंकी चंद्रा हैं, शिवानी शर्मा है, ऋषभ वर्मा है। जो लोग अभी भी रुके हुए हैं उनका नाम लेना तो बनता है यार। सचिन जाखड़ है, <laughs> वो तो मैं हूँ भाई, ठीक है। हाँ, सत्यम जी हैं, बहुत बढ़िया। हिमांशु कुमार हैं, बहुत बढ़िया। सविता त्रिपाठी जी हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। रेगुलर स्कूल लूँ या सर डमी लूँ? बेटा that depends, अगर आप घर पे पढ़ सकते हो, जो कि नहीं होता है, ध्यान रखना, ठीक है। अगर आप घर पे पढ़ सकते हो, अपना हंड्रेड परसेंट टाइम सुबह से लेके शाम तक, स्कूल वाला टाइम आपका बच गया, आप आई I T JEE को दे सकते हो, क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, तो, तो आप डमी लीजिए, ठीक है। वरना अगर आपको लगता है कि नहीं भैया मैं तो परेशान हो जाऊंगा, ठीक है, मतलब डमी लेने का मतलब ये नहीं कि आप ग्यारह बजे उठ रहे हो, दो बजे तक टीवी देख रहे हो, खाना खा रहे हो, फिर तीन बजे मुंह धोकर तैयार हुए, थोड़े बहुत सवाल सॉल्व किए और चार बजे से क्लास देखना स्टार्ट कर दिया। अगर ये आपके डमी का मतलब है तो कभी मत लीजिएगा डमी, ठीक है। स्कूल जाओ, कम से कम एनर्जी रहेगी, ठीक है, कम से कम प्रेशर रहेगा, ये वाली चीज़ें वो वाली चीज़ें कुछ करोगे तो सही, वरना डमी ले लोगे तो घर पे भी व्यर्थ पड़े हो, स्कूल का भी कुछ नहीं पता, कोचिंग का तो सर हम जानना नहीं चाह रहे। तो डमी सिर्फ और सिर्फ उन बच्चों के लिए है जो सिंसियर हो, ठीक है, आया ना, जो सिंसियर हो। और कौन है? प्रखर है, उमेश है, ठीक है, आदित्य है बेटा, बहुत बढ़िया, ऑफिशियल राज थ्री पॉइंट ओ है, प्रतीक सिंगल है, बहुत बढ़िया, शाबाश, ठीक है। आ जाइए, बस लास्ट सवाल है। <clears throat> F double dash x का नेगेटिव का मतलब होता है कॉन्केव डाउनवर्ड, कॉन्केव डाउनवर्ड। तो मैं आपको यही बता रहा था कि जब हम एओडी पढ़ाएंगे तो significance of higher order derivative वहां पढ़ाया जाता है। Significance of higher order derivative एक टॉपिक आता है, उसमें हम ये बताते हैं। तो डबल डेरिवेटिव नेगेटिव है मतलब कॉन्केविटी डाउनवर्ड है। तो आपको एक function बनाना है, ध्यान सुनना, ग्राफिकल सवाल है और ऐसे सवाल आते हैं। ए से लेके बी तक, ठीक है, ट्वाइस डिफरेंशिएबल है मतलब दो बार डेरिवेटिव एग्जिस्ट करेगा। ए से लेके बी तक ग्राफ इंक्रीज करना चाहिए और कॉन्केव डाउनवर्ड होना चाहिए। तो ग्राफ इंक्रीजिंग में दो ही शेप बन सकती है, ये वाली बनेगी नहीं क्योंकि कॉन्केव अपवर्ड है, ये कॉन्केव अपवर्ड है, और डबल डेरिवेटिव नेगेटिव है तो कॉन्केव डाउनवर्ड, तो यही शेप बनेगी, ठीक है। ठीक है जी, बोलो बोलो, ये x बराबर b है और ये x बराबर a है, ठीक है। ये शेप बना ली उसने जो दिया। अब a और b के बीच में कोई c लिया गया, for any c between a and b, बहुत बढ़िया, ये ठीक है, ठीक है। अब इन points को लिखना स्टार्ट करो, points को लिखना स्टार्ट करोगे तो सर ये पॉइंट आ जाएगा b comma f of b, है ना। सर ये वाला जो पॉइंट है ये आ जाएगा c comma f of c, और सर ये वाला जो पॉइंट है ये आ जाएगा a comma f of a। Basically गणित इसलिए टफ मानी जाती है because आपको कुछ चीजें जो है वो सामने देखकर समझ में आनी चाहिए। ध्यान सुनना, कितने लोगों को ये समझ में आ रहा है ये स्लोप ऑफ ए लाइन लिखा हुआ है, मतलब जब हम कब वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस हम कब लेते हैं, जब हम स्लोप निकालते हैं, समझ गए, आया ना, ठीक है। हाँ चलिए अब यहां आ जाओ। <clears throat> एक काम करो, मैं आपको दो लाइंस ज्वाइन करके दिखा रहा हूं, ठीक है, सामने देखना, दो लाइन, एक लाइन ये वाली और एक लाइन ये वाली। अब मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाह रहा हूं कि सच में शेप ऐसी है, कोई सा भी पॉइंट ले लो, सच में शेप ऐसी है। आपने पॉइंट सी यहां लिया तो इसको इससे ज्वाइन करो और इसको इससे ज्वाइन कर, इन दोनों में से किसका लाइन का स्लोप ज्यादा होगा? ठीक है, किसका लाइन का स्लोप जो है वो ज्यादा होगा, ध्यान सुनना। ये है लाइन का स्लोप AC, ये पॉइंट ए और सी के बीच का, और ये है लाइन का स्लोप BC। इनमें से किस लाइन का स्लोप ज्यादा है, ज्यादा एंगल बना रही है positive direction of x axis से? जल्दी से बता दे बस कमेंट करके, लास्ट सवाल है। तो obviously sir we can say slope of AC जो है वो ज्यादा है स्लोप ऑफ BC से, है ना। सीधा सीधा हमें सर डायग्रामेटिकली ये बात पता चल रही है, है ना। किसका स्लोप ज्यादा है बेटा? इस लाइन का स्लोप ज्यादा है ना भाई, हाँ एसी का स्लोप ज्यादा है, तो मैं ये बात लिख सकता हूं। एसी का स्लोप बताना जरा कैसा लिखा जाएगा। <coughs> एसी का स्लोप सर वाई कोऑर्डिनेट का difference f of C minus f of A upon C minus A, ठीक है। यहां आ जाओ सर, यहां बताना जरा बीसी का slope f of B minus f of C upon B minus C, ये ठीक है, आया ना समझ में आया? यही है, एसी का स्लोप ज्यादा है। अब मैं आपसे सिर्फ ये वाली चीज बनाने के लिए बोल रहा हूं, इसको इधर डिवाइड और इसको इधर मल्टीप्लाई। सर आप इनइक्वालिटी के साथ डील कर रहे हो, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मैंने कहा बेटा ये पॉजिटिव है, कैसे? क्योंकि फंक्शन जो है वो इंक्रीजिंग है, इंक्रीजिंग है तो बी और सी में से वैल्यू ज्यादा किस पर आ रही है सर? बी पर, क्योंकि बी राइट में है, क्योंकि आपने बोल दिया कि ए लेफ्ट में है और बी राइट में है जब आप ऐसा लिखते हो, सी इनके बीच में है, तो बी पर वैल्यू ज्यादा सी पर कम, तो ये पॉजिटिव नंबर लिखा हुआ है। वैसे sir C minus A positive है, तो इनको इधर उधर आप कर सकते हो, तो यहां बचेगा f of C minus f of A whole divided by f of B minus f of C is, यहां जाएगा बेटा C minus A upon B minus C, C minus A upon B minus C, C minus A upon B minus C. वो पूछ रहा है ये किससे ग्रेटर होगा? सर इससे ग्रेटर होगा, ऑप्शन सी इज करेक्ट, है ना। शानदार, जोरदार, जिंदाबाद, बहुत बढ़िया। <clears throat> कुछ क्वेश्चन जिनके पास pw का मॉड्यूल है, जिनके पास कुछ कुछ क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूं, जिनके पास pw का मॉड्यूल है वो इन क्वेश्चंस को लगा सकते हैं। ये चार सवाल तो इस पेज पर है, ठीक है जी। इन सभी मॉड्यूल्स का जो डिस्क, ये जो क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूँ ये pw मॉड्यूल से है बेटा, पहली चीज तो, ठीक है। दूसरी चीज, आप एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए, कई बार बच्चे बोलते हैं सर हमें होमवर्क भी दिया करो, समझ में आया कि आप स्लाइड में तो सारे क्वेश्चन सॉल्व करके निकल जाते हो, तो कुछ रिलेवेंट क्वेश्चन जो हमें इंस्पायर करे jee mains और एडवांस के सवालों की तरफ, तो आप वैसा एक हमें होमवर्क भी दो। तो चार सवाल तो ये हैं और चार सवाल ये हैं, ये टोटल आठ सवाल मैं आपको दे रहा हूं, इनका आपको टेक्स्ट सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। आपको इनको क्या मिल जाएगा, टेक्स्ट सॉल्यूशन, ठीक है, हाँ वीडियो सॉल्यूशन नहीं, टेक्स्ट सॉल्यूशन मिल जाएगा। और इसके साथ साथ एडिशनल होमवर्क जो है that is all PYQs of JEE mains plus advance of 2021, 2021 वाले आप सारे PYQs खुद सॉल्व करेंगे। मैंने 2021 का एक भी सवाल नहीं लेके आया, वो आपके लिए है। कहां से मिलेंगे सर? आप नेट पे से वो निकाल सकते हो। This is try yourself, ठीक है, बाय योरसेल्फ, ये आपको खुद करना है जी। और 2021 jee mains में बहुत सारी शिफ्ट हुई थी, 2021 jee mains में बहुत सारी शिफ्ट्स हुई थी, और बहुत सारी शिफ्ट अगर हुई थी तो सर हमारे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे Continuity Differentiability के, L.M.V.T के, Rolle's Theorem के, ठीक है। तो आप उन सभी क्वेश्चंस को निपटाएंगे, ठीक है। चलिए भैया, thanks to all future IITians, बहुत अच्छा लगा <laughs> इतनी लंबी क्लास लेकर। I hope and believe आपको भी मजा आया होगा, ठीक है। साथ साथ में समझने वाली चीजें भी है, सारे points को अच्छे से देख लीजिए। ऐसा हो सकता है कि इतने बड़े लेक्चर में कुछ पॉइंट हमें थोड़ा कम समझ में आया हो या फिर कहीं पर हमें डाउट रह गया हो, तो उसका सबसे बढ़िया इलाज है आप एक काम करें, वापस से एक बार जाएं, वापस से एक बार जाएं <clears throat> और पूरे लेक्चर में जहां जहां पे आपको डाउट लग रहा है तो वो वाला पार्ट वापस देख लें, ठीक है, आया ना, वो वाला पार्ट वापस से देख लें। <clears throat> चलिए अब थोड़ा एंटरटेनमेंट चालू किया जाए, बहुत हो गया। हाँ भाई आ जाओ सभी लोग, <laughs> ठीक है, पढ़ाई की कहानी खत्म हो चुकी है, अब पाँच दस मिनट और फिर सोएंगे आराम से। मतलब तुम अलग सो जाना, मैं अपने घर जाके सोऊंगा। हाँ जो लोग जल्दी में है, गुड नाइट गुड नाइट में है, वो जा सकते हैं।
ठीक है, आया ना। अच्छा, इसमें एक चीज बच गई, दैट इज continuity <clears throat> differentiability के साथ ही एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स का कहानी नाम जोड़ दिया जाता है। सॉरी, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स नहीं, मेथड्स ऑफ डिफरेंशिएशन। एक डिफरेंशिएशन नाम का टॉपिक है ना, उस पर सवाल आते हैं, उसमें कई अच्छी अच्छी चीजें भी है भैया। कुछ लोग बोलेंगे हमें डिफरेंशिएशन आता है, जैसे differentiation of inverse function, Leibniz rule और सीरीज वाले सवाल, ये सब चीजें, ठीक है, और लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन और ऐसी बहुत सारी चीजें। तो बेसिकली आज मैं ऐसे मैं कोशिश करने वाला था कि मैं आज ही कवर करवा दूं, बट मुझे लग गया था कि ये चैप्टर थोड़ा बड़ा जाएगा, L.M.V.T और रोल्स करवाऊंगा, क्योंकि इसमें क्या है, इंस्टीट्यूट वाइज कुछ लोग L.M.V.T और रोल्स को एओडी में करवाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, अपने ने यहाँ पढ़ लिया। तो इसमें एक बच गया हमारे पास मेथड्स ऑफ डिफरेंशिएशन। तो मेथड ऑफ डिफरेंशिएशन का एक आपको छोटा लेक्चर <clears throat> रिकॉर्डेड मिल जाएगा, ठीक है। थोड़ी थोड़ी चीजें उसमें देख लीजिएगा जरूर, बिकॉज सवाल आते हैं, ठीक है। उसमें मैं कई चीजें अच्छी अच्छी सारी जितनी भी है मेंस और एडवांस ओरिएंटेड सारी हम कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो वो आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगा, किस दिन मिलेगा नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है जी। नितिन टंडन जी बार बार लिख रहे हैं कि मेरा नाम ले लीजिए, बेटा टंडन <laughs> टन हो रही है, शाबाश बेटा। बैकलॉग के आंसू बहाने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। बैकलॉग के आंसू, मैं आपको बोलूं कि यार मेरा वजन ज्यादा है, रोज मिलूं जब यही बोलो यार बहुत वजन है मेरा, क्या करूं यार, मोटा होता जा रहा हूं यार, मैं तो परेशान हो गया, मोटा बता, कीटो डाइट ये वो, क्या करूं बता, मोटा हो गया। एक बार बताओगे आप कि सर जिम चले जाओ, ढंग से खाओ, तला फूला मत खाओ, दो बार बताओगे, तीन बार बताओगे, सुबह शाम मिल रहे हो तो आप बैकलॉग का इलाज ढूंढे जा रहे हो, कोई इलाज नहीं है बेटा, ठीक है। या तो आप एक्सेप्ट कर लो, आपने एक्सेप्ट कर लिया है, जैसे कि कुछ लोग हैं, मैंने तो नहीं किया है <laughs> कुछ लोग हैं अपना मोटापा एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हाँ भाई मैं मोटा ही हूँ। वैसे ही कुछ लोग बैकलॉग अपनी एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हाँ मेरे पास रहेगी, बट अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हो तो फिर उससे फाइट करो, समझ में आया, समझ में आया। वैसे ही अगर आप मोटापा नहीं एक्सेप्ट कर पा रहे हो तो भैया फिर वजन कम करो और क्या, या फिर एक्सेप्ट कर लो, दोनों में से ये बोर बार बार बोलने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। हाँ है ना, ठीक है। हाँ एक शायरी हो जाए, शायरी का जो शिक्षक है, ध्यान सुनना, हाँ, हाँ, नहीं सॉरी <laughs> शिक्षक बोल रहा हूँ, शायरी का जो शीर्षक है, हेडलाइन जो है, दैट इज मामूली शिक्षक, ठीक है। ऐसे ही बैठा बैठा मैं कई बार ऐसे ही लिख लेता हूँ, तो मेरे दिमाग में ये टीचर्स के बारे में कुछ आया तो मुझे लगा शेयर करना चाहिए बच्चों से, ठीक है। तो क्या है कविता का शीर्षक, मामूली शिक्षक, ध्यान सुनना। <clears throat> मैं तो बस एक मामूली सा शिक्षक हूं, मैं तो बस एक मामूली सा शिक्षक हूं, मुश्किल बात को सरल तरीके से कह जाता हूं, मैं तो सिर्फ एक मामूली सा शिक्षक हूं, मुश्किल बात को सरल तरीके से कह जाता हूं। कल बच्चों को अच्छे से समझ में आए, कल बच्चों को अच्छे से समझ में आए, इसीलिए कई रातें जाग कर बिताता हूं। कल बच्चों को अच्छे से समझ में आए, इसीलिए कई रातें जाग कर बिताता हूं। मुझे चिंता सत्तर परसेंट से नीचे वालों की खाती है, मुझे चिंता सत्तर परसेंट से नीचे वालों की खाती है। कहां कमी रह गई होगी पढ़ाने में, यही बात बार बार सताती है। कहां कमी रह गई होगी पढ़ाने में, यही बात बार बार सताती है। समझाता हूं, दोबारा बताता हूं, समझाता हूं, दोबारा बताता हूं, जरूरत पड़ने पर धमकाता भी हूं। समझाता हूं, दोबारा बताता हूं, जरूरत पड़ने पर धमकाता भी हूं। बट कैसे बताऊं मैं तुम सबको, कैसे बताऊं मैं तुम सबको, अपने परिवार से भी ज्यादा तुम्हारी कामयाबी चाहता हूं। अपने परिवार से भी ज्यादा तुम्हारी कामयाबी चाहता हूं। निराश तुम नहीं, निराश मैं भी होता हूं। निराश सिर्फ तुम नहीं, निराश मैं भी होता हूं। तुमसे क्या छुपाऊं अब, मैं भी छुप छुप के कभी कभी रोता हूं। निराश तुम नहीं, निराश मैं भी होता हूं, तुमसे क्या छुपाऊं अब, मैं भी छुप छुप के कभी रोता हूं। ठीक है, कामयाब हो जाओ तुम कल, कामयाब हो जाओ तुम कल, तो याद रखना मिला था शिक्षक एक जिसने दिया था वक्त अपना। कामयाब हो जाओ कल, तब ये याद रखना मिला था शिक्षक एक जिसने दिया था वक्त अपना। सबसे प्रीशियस चीज होती है वक्त, ठीक है। और लास्ट लाइन अगर आप तक पहुंचे तो थम्स अप की झड़ी लग जानी चाहिए, ध्यान सुनना। तुमसे मेरी पहचान है, तुम्ही से मेरी आन बान और शान है। तुमसे मेरी पहचान है, तुम्ही से ही मेरी आन बान और शान है। खूब मेहनत करो, तरक्की करो, खूब मेहनत करो, तरक्की करो, तुम्हारे आगे खुला आसमान है। लिव योर ड्रीम्स और live them to a king size, ठीक है। और वो किंग साइज में तभी पहुंचेंगे जब आप अपनी मेहनत में कोई कमी नहीं आने देंगे, ठीक है जी। Thank you so much, love you all, बहुत बहुत शुक्रिया, ठीक है, इतना पेशेंटली मुझे सुनने के लिए और सारी चीजें समझने के लिए, सपोर्ट करने के लिए। Love you all, thank you so much, ठीक है।
बाय बाय, खूब पढ़ते रहिए प्लीज़, अभी आपके पास टाइम है, ठीक है। जेई मेंस का अटेम्प्ट वन भी है, अटेम्प्ट टू भी है, jee advanced है। अभी हार मानने का कोई वक्त नहीं है, अभी हार मानने का कोई वक्त नहीं है बेटा जी। आपको अपनी मेहनत में कोई कमी नहीं छोड़नी है, ठीक है। थोड़ी बहुत कमी अगर अब तक करते आए हो तो आज से मत करिएगा प्लीज़, कोई बात नहीं, हम लोग सभी तो स्टार्ट तो करते ही हैं, बट सर अब आपने बोल दिया है तो अब हम बिल्कुल नहीं कमी करेंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई करेंगे, at least ten to twelve hours a day. उसके बाद में फिर जो होगा वो तो खुदा की मर्जी है, हम क्या कर सकते हैं। कम से कम ये तो बोलेंगे हमने भैया हमारा हंड्रेड परसेंट दिया, इससे ज़्यादा मैं नहीं पढ़ सकता था, काम खत्म। पहले इस स्टेटमेंट तक तो पहुंचो। ये स्टेटमेंट अगर आप कभी बोल भी देते हो तो आप ऊपर वाले मन से बोलते हो, आप अंदर जानते हो, अंदर से इस बात को झूठ आप खुद जानते हो कि ये झूठ है कि आपने इतना पढ़ा ही नहीं, और उतना पढ़ लोगे तो फिर कामयाबी मिलेगी, रैंक तुम्हारी नहीं आएगी, दस दस घंटे पढ़ने वालों की नहीं आएगी तो फिर किन की आएगी। <laughs> भगवान तो पेपर देते नहीं है, तो लड़के ही देते हैं, लड़कियां ही देती हैं, बच्चे ही देते हैं, ठीक है। चलिए bye bye, thank you so much, love you, good night everyone, thumbs up भेज दीजिए प्लीज, बाय। <laughs> एग्जिट।